अरे मैं यहे क्या सुन रहा हूँ आपने भी शेर मार्केट में पैसा लगा रखा है घरवालों को तो बताया होगा या फिर चुपके चुपके करोणपती बनने का इरादा है लेकिन देखो मैं तो यही सला दूँगा कि यह एक्स्ट्रा और आसान कमाई का चकर छोड़ो और काम पर ध्यान दो नहीं तो शेर मार्केट के साथ साथ काम भी हाथ से जाएगा क्या आपने भी इस तरह की डरावनी सलाहें सुनी है अगर सुनी है तो कमेंट बुक्स में मुझे अवर्ष्य बताएं ताकि उनका भी समाधान खोजा जा सके इस तरह की डरावनी सलाह देने बाले आपका हित चाहते हैं वे यह नहीं चाहते कि आप भविश्य में किसी आर्थिक संकट में फास जाएं क्योंकि उन्होंने अपने आसपास सो में से 95 टेडर्स को फेल होते देखा है यही उनके डर का असली कारण है हिंदी ओडियो बुक का यही एकमात्रू देश्य है कि इस तरह की और भी बहुत सारी शंकाओं के हल खोजे जाएं और यही हमारा आज का एजेंडा है इसमें आज जो बुक शामिल है वह है मार्केट एक्सपर्ट मार्क डगसल दवारा लिखित ट्रेडिंग इंदा जोन जिसके बारे में आप पहले ही इंट्रोडेक्शन में सु अगर आपने इसका इंट्रोडेक्शन नहीं सुना है तो नीचे दिये गए लिंक पर क्लिक करके इसे अभी सुनें आपकी सुविधा के लिए मैंने बुक को चैप्टर वाइज कमेंटरी के रूप में रिकोर्ड किया है यह है इसलिए कि किसी भी बुक को जैसी वह है उसी बहुत सारे लिसनर्स के लिए उसे समझना बेहत मुश्किल हो जाता है क्योंकि यह दूसरी भाषा में लिखी गई है इसका दूसरा सबसे बड़ा कारण कानूनी पेचितगियां भी है बुक जैसी लिखी गई है उसे बिना उसके राइटर या पबिलिशिंग हाउस की एड अपनाया है वह कमेंटरी फोर्मेट है इस फार्मेट में सभी के लिए इसे अपनी मात्र भाषा हिंदी में समझना बेहत आसान हो जाता है मेरा यह पूरा आर्ट वर्क कोपिराइट एक तुनिस सो सतावन के फेर यूज रूल की मूल भावना को बनाए हुए है और यह इसक के पहले चेप्टर के बारे में जिसका नाम है दा रोड ओफ टू सक्सेस फंडामेंटल टेकनिकल और मेंटल एनालिसिस यानि सफालता के राजमार्क तक पहुचने के लिए हमें शुरुआत में ही अपना मौलिक और तकनिकी लेवल यानि मेंटल लेवल का एनलिसिस सबसे पहले करना होगा जिससे हमारे पास अपने सोचने के पैटर्न का सही सही ब्लूप्रिंट हो जिससे हम रिस्की मार्केट के लिए अपने अगले सक्सेस्पूल स्टेप के लिए तयार हो सकें इन्वेस्टमेंट डिसेजन लेते समय रिसर्च और एनलिसिस के मुख्यत है दो तरीकों का उपयोग किया जाता है मौलिक यानी fundamental analysis और technical analysis टेडिंग इंदा जोन आडियो बुक के chapter 1 की शुरुआप सबसे पहले fundamental analysis से की गई है बुक में डंगलस ने सबसे पहला प्रशन जो उठाया है वह यह है कि कौन भरोसा करेगा कि वह भी एक समय था जब fundamental analysis को ही trading decision लेने का एकमात्र proper और real तरीका माना जाता था मैं जब इस बुक को पढ़ रहा हूँ तो किवल शब्द ही नहीं पढ़ूँगा इसके अर्थ भी समझाऊँगा जैसे यहाँ पर fundamental analysis का क्या अर्थ है जब हम fundamental analysis के बारे में जान रहे हैं तब आपके मन में यह सवाल उठ रहा होगा कि इसके founder कोन है तो मैं आपको बताता च और fundamental analysis के तीन मुख्य पार्ट भी हैं जिसमें पहला है economics analysis दूसरा है industry analysis और तेसरा है company analysis कुनात्मक analysis में goodwill, market condition, brand value और company performance का मुल्यंकन किया जाता है इसके विबरीत मात्रात्मक analysis statically रूप से संचालित होता है fundamental analysis के तोलना अक्सर तक्निकी analysis से की जाती है जिसके बारे में हम आगे जानेंगे fundamental analysis स्टोक के real या fair market value को निधारित करने का एक तरीका है जो fundamental analysis होते हैं वे उन शेरों की खोज करते हैं जो वर्तमान में अपने real value से अधिक या कम price पर trade कर रहे है fundamental analysis अकाउंटिंग और finance में एक business के health, competitor और market को समझने के लिए finance statement का analysis है इसके साथ साथ यह business economy की overall condition जैसे interest, production, earning, employment, GDP, housing, manufacturing और management आदी के indicator factors पर भी विचार करता है जब आप लंबे time के लिए invest करना चाहा रहे हैं तब fundamental analysis सबसे परभावी तरीका होता है उन companyों में invest करें जिनके product अभी भी 15-20 सालों के लिए उपयोगी रहेंगे अब हमें यह समझना होगा कि किसी भी stock का fundamental analysis कैसे करते हैं तो इसे समझने के लिए इन steps को note कर लें नमबर एक company को समझें नमबर दो financial reports का अध्यन करें नमबर तीन company पर कितना करज है इसकी जांच करें नमबर च्यार company के प्रतिस परदियों का पता लगाएं नमबर पांच बहविश्य की संभावनाओं का analysis करें और नमबर च्यार समय समय पर सभी पहलों की समिक्षा करें किसी भी business की profitability को समझने के लिए fundamental analysis का इस्तेमाल किया जाता है अगर कोई investor लंबे समय के लिए market में invest करना चाहता है तो उसको उस business को ठीक से समझना जरूरी होता है जिसमें वह invest कर रहा है fundamental analysis बिजनस को कई तरह से समझने और देखने में मदद करती है investor के लिए जरूरी है कि वो अपने stock से समझने के लिए बिजनस के कामकाज पर नजर रखे fundamentally मजबूत कमपनियों के share रोकी कीमत समय के साथ बढ़ती है और investor को फाइदा होता है fundamental analysis को समझने के लिए Indian market का उधरन देखे भारतिय मार्केट में ऐसे कई example हैं जैसे Infosys, TCS, Page Industry, Aisher Motors, Bose India और Nestle India इन में से हर company ने 10 साल से ज़्यादा समय तक average 20% से ज़्यादा का compound annual return यानि CAGR दिया है इसे समझने के लिए कह सकते हैं कि इन में पैसा लगाने वाले हर investor का पैसा साड़े तीन साल में डबल हो रहा था company की CAGR return जितने ज़्यादा मजबूत होगी आपके invested पोंजी उतनी ही तेजी से बढ़ेगी अभी बताई गई लिस्ट में से बोस इंडिया जैसे कुछ कमपनियों ने तो 30% तक का CAGR भी दिया है अब आप यह समझ सकते हैं कि fundamental तोर पर मजबूत कमपनियों में invest करके तेजी से ज़्यादा पैसा कमाया जा सकता है investment से पैसा बनाने के लिए यह जरूरी है कि आप कमाई वे नुक्सान कराने वाली कमपनियों के फर्क को पहचाने कमाई कराने वाली कमपनियों में कुछ गुन होते हैं जो पहचानने जरूरी है इसी तरह पैजा डुबोने वाली कंपनियों के भी कुछ खास पहचान होती है जिसे एक अच्छा इन्वेस्टर फंडामेंटल एनलिसिस का प्रियोग करके पहचान लेता है इसलिए फंडामेंटल एनलिसिस वो टेक्निक है जो आपको एक सही कंपनी को पहचान कर लंबे समय क इन्वेस्टमेंट का भरोसा देती है एक अच्छे फंडामेंटल एनलिसिस्ट के लिए कुछ आवशक चीजें हैं जिने जानना और सीखना बेहत जरूरी होता है जैसे नंबर एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट को समझना और सीखना नंबर तो हर बिजनस को उसकी एक्टिव में समझना और उसे सीखना नंबर तीन जरूरी मैथमेटिकल एनलिसिस को जानना डगलस बताते हैं कि जब उन्होंने 1978 में ट्रेड करना शुरू किया तब टेकनिकल एनलिसिस का उपयोग केवल कुछ ही ट्रेडर करते थे लेकिन तब उन्हें मार्केट कम्यूट पागल समझती थी इतना ही नहीं अभी कुछ समय तक भी वाल स्टेट और अधिकांस परमुक फंडों के फाइनेंसियल इंस्टिटूट सोचते थे कि टेकनिकल एनलिसिस एक प्रकार का सीक्रेट फ्रोड है लेकिन आज लगबग सभी अनुबहुई ट्रेडर तो अपने ट् प्रकार के टेकनिकल एनालिसिस का सहरा लेते हैं लेकिन अकैडमिक कम्यूटी में कुछ खेत्रों को छोड़कर विशुद्ध रूप से फंडामेंटल एनालिसिस लगबग विलुप्त हो चुका है डगलस कहते हैं कि इस नाटकिय बदलाओं का मुख्य कारण पैसा रहा है आप में से जो फंडामेंटल एनालिसिस से परिचित नहीं है उन्हें डगलस इसे इस तरह से समझाते हैं फंडामेंटल एनालिसिस उन सभी वैरियेबल्स यानि घटकों को ध्यान में रखने का प्रियास करता है जो किसी विशेश स्टोक, कमोडिटी या फाइनेंशियल इं इन बैलेंस को अफेक्ट कर सकते हैं मुख्य रूप से जब इसमें मैथमेटिकल मॉडल का उप्योग हो रहा हो जो विविन फेक्टर्स यानि इंट्रेस्ट रेट, बैलेंस सीट, वेदर पैटर्न, आदी के महतों का आंखलन करके एक एनलेटिकल प्रजेक्शन करता है कि फ ट्रेडर्स शायद ही कभी इन वेरियेबल्स का फेक्टर के रूप में प्रियोग करते होंगे। ज़्यादा दर ट्रेडर्स फ्यूचर के बारे में अपनी धारनाओं यानि बिलिप्स और एक्स्पेक्टेशन को सेंटर में रखते हुए कीमतों को आगे बढ़ाते हैं माड ट्रेडर्स को नहीं। डगलस कहते हैं कि फैक्ट यह है कि एक मोडल सभी रेलिवेंट वेरियेबल के आधार पर एक लोजिकल और रीजनेवल प्रोजेक्शन करता है। यदि एक ट्रेडर को इन मोडलों के बारे में पता नहीं है या वह उन पर विश्वास नहीं करता है त जो कीमतों को नट के रूप से उपर नीचे करने की क्षमता रखते हैं वे ही फंडामेंटल सप्लाई और डिमांड फैक्टर की थूड़ी सी भी परवान नहीं करते। इसके अलावा उनकी सभी ट्रेडिंग एक्टिविटी एमोशनल फैक्टर से प्रभावित होती है जो फ परक संगत तरीके से कारियन नहीं करते। फंडामेंटल एनलिस्ट यह सटीक अनुमाल लगा सकते हैं कि फ्यूचर में किसी पॉइंट पर किमते कहां होनी चाहिए। वे इस बारे में एक सही सही बहुश्यवणी भी कर सकते हैं लेकिन इसी दोरान प्राइस मूवमेंट इत प्राइस और वोल्यूम के स्टडी के मध्यम से कीमतों की दिशा का एनलिसिस और पूरवा नुमाल लगाने के लिए एक एनलिसिस पदती है। चाहे आप ट्रेडिंग के लिए नए हैं या अभी कुछ समय से ट्रेडिंग कर रहे हैं आपका परीचय टेकनिकल एनलिसिस शब से हुआ होगा। जब आप किसी भी एसेट क्लास या मार्केट में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो ट्रेड को समझने के लिए आपको आसान जानकारी के आवशक्ता होती है। इसके लिए आपको दो प्रकार के एनलिसिस के आवशक्ता होगी फंडामेंटल और टेकनिकल एनलिसि एक ट्रेडर के रूप में आपको निर्णे लेने के लिए Fundamental और Technical Analysis के सहयोजन की आउशकता होगी Fundamental Analysis, अर्थव्यवस्ता, उद्ध्योग और अन्य बातों के बीच Income Report का अध्यन करके Stock या Acet के आंतरिक मुल्य का आंकलन करता है और Technical Analysis ट्रेडर और पैटरन्स की पहचान कर आपको यह समझने में मदद करता है कि भविशय में Stock कैसा प्रदर्शन कर सकता है Technical Analysis, Price Factor के सब कुछ के रूप में एक Security के आंतरिक मुल्य को मापने के बारे में खुद की चिंता नहीं करते Technical Analysis तब तक ही रहा है जब तक Organized Markets ने एक्सचेंजों के रूप में काम करना शुरू कर दिया लेकिन Trading Community ने साल 1970 के दसक के अंद या फिर कह सकते हैं कि 1980 के दशक के शुरुआत तक पैसा बनाने के लिए एक वाइबल टूल के रूप में Technical Analysis को स्विकार नहीं किया था लेकिन Technical Analysis को यह पता चल चुका था कि Main Stream Market Community के जनरेशन ने इसे अपनाना शुरू कर दिया था हर मार्केट में एक सीमित संख्या में एक ग्रूप होता है जो मार्केट्स में भाग लेता है इस ग्रूप में कई ट्रेडर्स पैसा कमाने के लिए एक ही तरह की चीजें बार-बार करते हैं इसे अगर दूसरे शब्दों में कहें तो इंडिविजूल बिहेवियर पैटर्न्स डेवलप करते हैं और इन इंडिविजूल का एक ग्रूप दूसरे ग्रूप के साथ लगातार आधार पर बाचित के माध्यम से कलेक्टिव बिहेवियर पैटर्न का निर्मान करते हैं यह बिहेवियर पैटर्न देखने में मातरात्मक लगते हैं यह अपने आपको स्टेटिकल रिलाइबिलेटी के साथ बार-बार रिपीट करते रहते हैं टेकनिकल एनलिसिस का एक ऐसा तरीका है जो इस collective behavior को पहचानने योग्य पैटर्न में organized करता है जो एक first संकेत दे सकता है कि अगर एक चीज बदलती है तो इसका आसर दूसरी चीज पर इस मात्रा में होना संभावित है technical analysis आपको market का mind पढ़ने की अनुमती देते हैं इससे आप यह ठिक ठिक अनुमान लगा सकते हैं कि आगे क्या होने की संभावना है यह उस तरह के pattern पर आधारित है जो market पिछले कुछ समय से उत्पन कर रही थी future के price moment की projection के लिए एक method के रूप में technical analysis, fundamental approach से कहीं बहतर साबित हुआ है इस पर focus करने की बजाए कि mathematical model को fixed logical और reasonable आधार पर market को क्या करना चाहिए यह traders को इस बात पर focus रखता है कि market अब एसा क्या कर रही है जो उसने past में किया है दूसरी और fundamental analysis जो करता है उसे Douglas क्या होना चाहिए और क्या है के बीच का reality gap कहते हैं यह reality gap कुछ भी करना बेहत मुश्किल बना देता है लेकिन इस से बहुत लंबी आउदी की prediction का फाइदा उठाना मुश्किल हो सकता है भले ही वे सही हो इसके वेपरीत technical analysis, reality gap को खत्प करके trading को benefit लेने के लिए unlimited possibilities उपलब्द करवाता है यह traders के लिए कई और संभावनाओं को खोलता है क्योंकि यह उन behaviors pattern को पहचानता है जो हर समय एक समान आउदी में बार बार दोहराई जाते हैं दूसरे शब्दों में टेकनिकल analysis मार्केट में खुद को समरद करने के आउसरों की एक अंतहीन धारा में बदल देता है यदि कोई एक टेकनिक बड़िया तरीके से काम कर रही है तब उसे कोई क्यों छोड़ना चाहेगा यही बात टेकनिकल analysis के लिए भी फिट पैटती है जब यह अच्छी तरह से काम कर रही थी तो trading community ने अपना ध्यानी से छोड़ स्वेय के mental analysis यानि personal trade psychology पर क्यों shift कर लिया था इसका उत्तर आपको स्वेम से यह प्रशन पूछने पर मिल जाएगा कि आपने यह audio book सुनने का फैसला क्यों किया है डगलस इसका सबसे संभावित कारण यह बताते हैं कि आप अपने अंदर पैसे कमाने की जो ऐसमित क्षमता है उसके और आप वास्तों में जो कमाते हैं उसके बीच के अंतर से ऐसन तूछते हैं अगर आप इसे समश्या मानते हैं तब technical analysis के साथ यही समश्या है एक बात जब आप एक खास pattern की पहचान करना और market को पढ़ना सीख लेते हैं तो आप पाते हैं कि market में पैसा बनाने की unlimited opportunity आपके सामने है लेकिन आप यह पहले से ही जानते हैं कि markets के बारे में आपकी समश्या और उस ग्यान को लगातार profit में बदलने की आपकी क्षमता के बीच एक बड़ा अंतर हो सकता है बुक में दिये एक उधरन से इसे समझें और इस बारे में सोचें कि आपने जितनी बार भी price chart को देखा और अपने आपसे कहा हम ऐसा लगता है कि market तो बहुत नीचे जा रही है लेकिन फिर भी जैसा मैं सोच रहा था result वैसा ही profitable मिल रहा है इसमें यह है खास बात रही कि आपने market की चाल को देखने के अलावा और कुछ नहीं किया ने तो इसमें invest किया और ने ही कोई और investment का decision लिया अब आप दूसरों के द्वारा बनाई गए पैसों पर दुखी होने के अलावा और क्या कर सकते हैं market में कुछ होने वाला है इसकी भविश्यवानी करने यानि आपके दूआरा कमाए जा सकने वाले पैसे के बारे में सोचने और वास्तों में ट्रेड करने की वास्तिविक्ता के बीच में एक बड़ा अंतर होता है डगलस इस अंतर को एक साइकलोजिकल गैप कहते हैं जो ट्रेड को सबसे कठिन काम बना सकता है या निश्चित रूप से सबसे रहशे में भी बना सकता है अगला बड़ा सवाल यह है कि क्या ट्रेडिंग में महारत हासिल की जा सकती है जब आप केवल मार्केट देखते हुए सफलता के बारे में सोच रहे हैं इस समय जो सहस्ता और साधगी आपके विचारों और मन में होती है क्या इसी तरह ट्रेड का अनुभव करना संभव है इसका उत्तर ने केवल एक सपष्ट हाँ है बलकि यह वही उत्तर है जिसके लिए यह ओडियो बुक डिजाइन की गई है जिसके आपको ट्रेड में उतर को पूरा सुनने के बाद वास्तों में ट्रेडिंग करना उतना ही आसान सरल और तनावमुक्त हो जाता है जितना तब लगता है जब आप मार्केट को देख रहे होते हैं और इसे करने के बारे में सोचते हैं कुछ को यह एक लंबा करम लग सकता है और कुछ को असंभव भी लग सकता है लेकिन असल में ऐसा नहीं है एसे बहुत सारे सामान्य लोग हैं जिनोंने ट्रेड की कला में महारत हासिल कर ली है जिनोंने उपलव संभावना और अपनी परपॉर्मेंस के बीच के गैप को खत्म कर लिया है हालांकि इन विनर्स की लिस्ट उन ट्रेडर्स से क लं है जो अभी हाताशा का अनुभव कर रही है वे यह सोचकर परेशान हो चुके हैं और अ दोनो खगोल्य पिंड है जो एक ही सोर मंडल में मोजूद हैं इसलिए उन में कुछ समानताई भी है परन्तु प्रकरती और विशेष्टाओं में दोनों एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं। उसी प्रकार जो कोई भी ट्रेड करता है वह एक ट्रेडर होने का दावा कर सकता है। लेकिन जब आप उन मुठी बड़ लगातार जीतने वालों की विशेष्टाओं की तुलना अन्य ट्रेडर्स की विशे निदित्यों करता है तो हम कह सकते हैं कि चंद्रमा तक पहुंचना संभव है हालांकि यत्रा बेहत कठिन है और इसे केवल कुछ मुठी भर लोगों ने ही पूरा किया है यहां प्रत्वी से देखने पर हमें आम तोर पर चंद्रमा इतना करीब लगता है कि हम बस इस पर अभी पहुंच सकते हैं और इसे चू सकते हैं ट्रेडिंग भी सफलता पूर्वक उसी तरह महसूस करती है मार्केट कभी भी और किसी को भी जो ट्रेड करने की क्षमता रखता है उसे बड़ी मात्रा में धन उपलब्द कराता है क्योंकि मार्केट लगातार गती मान रहती है इस पैसा भी लगातार बहे रहा है जो सफलता की संभावनाओं को बहुत बढ़ा देता है लेकिन वह आपको आपकी समझ से ही दिखाई देता है डगलस कहते हैं कि वे उनके लिए जिन्होंने ट्रेडिंग को सीख लिया है या जिसे वे ठ्रेस होल्ड ओफ कंसिस्टेंसी कहते ह हैं उसे पार कर लिया है वे पैसों को अपने इच्छा से हासिल कर सकते हैं वे ट्रेडर्स इन दोनों समझों के बीच अंतर करने के लिए सेमिंगली शब्द का उपयोग करते हैं डगलस को यकीन है कि कुछ को यह चोंकाने वाला लगेगा लेकिन यह सच है इसमें कुछ सीम हैं लेकिन ज्यादातर ट्रेडर्स के लिए पैसा खातों में इतनी आसानी और सहस्ता से आता है कि यह सचमुच अधिकांस लोगों के दिमाग को चक्रा देता है ट्रेड के बारे में एकमात्र चीज जो ट्रेडर्स के बड़े ग्रूप के अनुरूप है वह है इमोशनल दर हाँ उनके पास कुछ खुशी के क्षण जरूर होते हैं लेकिन ज्यादातर समय वे क्रोध, धै, हताशा, चिंता, निराशा, विश्वास घात और अफसोस की स्तिति में बने रहते हैं तो फिर ट्रेडर के इन दो ग्रूप को वह है कौन सी चीज है जो अलग करती है क्या यह है इंटेलिजेंस यानि बुद्धी है क्या कंसिस्टेंट वीनर दूसरों से ज्यादा स्मार्ट होते हैं क्या वे ज्यादा हार्ट वर्क करते हैं क्या वे बहतर एनलिस्ट होते हैं क्या उनकी पहुंच बहतर ट्रेडिंग सिस्टम तक होती है क्या उनके पास इनहेरेंट प जग्यानिकों, CEO, अमीर रिटाइड और एंट्रोप्रेनर से बना है इसके अलावा इंडस्ट्री के अधिकान सर्वस रेष्ट मार्केट एनलेस्ट सबसे खराब ट्रेडर होते हैं इंटेलिजेंस और अच्छा मार्केट एनलेसिस सफलता के मार्ग में योगदान दे सकता है लेकिन वे डिफाइंट फैक्टर नहीं है जो कंसिस्टेंट वीनर्स को बाकी सबी से अलग करते हैं फिर अगर यह इंटेलिजेंस या बेहतर एनलिसिस नहीं है तो और क्या हो सकता है डगलस कहते हैं कि उन्होंने बिजनस में सबसे अच्छे और सबसे खराब ट्रेडर्स क ट्रेडर लगातार औरों से बेहतर प्रशन करते हैं वे आगे कहते हैं कि अगर उन्हें इन सभी कारणों में से किसी एक को चुनने के लिए कहा जाए तो वे बस इतना कहेंगे कि सबसे अच्छे ट्रेडर्स बाकी सभी से अलग तरीके से सोचते हैं हो सकता है कि यह बात आप इस पर गहनता से विचार करें कि अलग तरीके से सोचने का क्या मतलब है तब इसका आप पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ेगा किसी एक लेवल तक हम सभी एक दूसरे से अलग सोचते हैं हम इस तथ्य के प्रती हर समय सचेत नहीं होते हैं हमारे लिए यह मान लेना स् दूसरे लोग भी घटनाओं के बारे में हमारी तरह ही सोच रहे हैं और घटनाओं की व्यक्षा कर रहे हैं हमारी यह दारना हमें तब तक सही लगती है जब तक कि हम स्वयम को किसी एसे व्यक्ति के साथ मूल भूत मौलिक फंडामेंटल ऐस सहमती में नहीं पाते हैं जिसे हम दोनों अनुभव करते हैं, हमारी भोतिक विशेष्टाओं के अलावा जिस तरह से हम सोचते हैं, वह हमें एदवितिय बनाती है, जो शायद हमारी विशेष्टाओं से भी अधिक एदवितिय है, मार्केट में बने रहने के लिए सबसे अच्छा व्यापारी क्या सोचता है और जो अभी भी संगर्च कर रहे हैं, वे कैसे सोचते हैं, हालांकि मार्केट सब के लिए समान अंतहीन आउसरों से भरी है, यहाँ पर हर ट्रेडर किसी ने किसी तरीके से निरंतर प्रतिकूल मनोवेगनिक स्थितियों का सामना करते हैं, जिससे वे खुद को निखार सकते हैं, हर ट्रेडर के लिए मार्केट में सीखने के दोरान कुछ ऐसे पॉइंट हमेशा सामने आते हैं, जो इस और इशारा करते हैं कि यहाँ आउसर मौजूद है, लेकिन इसका मतलब यह बिलकुल नहीं है कि खरीदने या बेचने के आउसर की पहचान करना सीखने से आपने एक ट्रेडर की तरह सोचना सीख लिया है, अगर हम डेफिनेशन की बात करें, तो जो बात कंसिस्टेंट वीनर को दूसरों से अलग करती है, वह यह है कि वीनर्स ने उन माइंड सेट को पा लिया है, जहां उन्होंने एक युनिक सेट आफ एटिटूट बना लिया है, जिस सेवे हारने और ट्रेडिंग में गलती करने के डर से भैबीत नहीं होते जो हर किसी को परिशान करते रहते हैं, ट्रेड करने वाला हर व्यक्ति, मार्केट के बारे में कुछ ने कुछ हर समय सीखता रहता है, इन में से बहुत कम लोग होते हैं, जो एसे एटिटूड सीखते हैं, जो उनके रवये से आएगी, जो वे ठ्रेस ओल्ड आफ कंसेस्टेंसी से आगे बनाते हैं, इस दोरान वे अपने इमोशनल और फाइनेंशियल दोनों दर्द का अनुभाव किये बिना इसे सीखते हैं, ताकि वे प्रभावी डंग से कारिया कर सकें, इसमें कुछ अप की दुनिया में इमोशनल दर्द और फाइनेंशियल डिजास्टर इतने कोमन क्यों हैं, डगलस ने बुक में इसका उत्तर कुछ इस तरह से दिया है, कि हम प्रोपर गाइडेंस के साथ अपने ट्रेडिंग करियर की शुरुवात करने के लिए उतने भग्यशाले नहीं थे, जितने की दूसरे थे, वैसे देखा जाए तो कारण इससे कहीं अधिक गहरे हैं, डगलस ने पिछले सत्रे साल ट्रेड के पीछे की साइकलोजिकल डाइनमिक्स को सीखने में बिताए हैं, ताकि वे सकसेस के प्रिंसिपल को सीखाने के लिए प्रभावी तरीके डेवलप कर सकें, उन्होंने जो डिसकवर किया है, वह यह है कि ट्रेड पेरडोक्स यानि विरोधाबासों से भरा है, जिससे यह सीखना बेहत मुश्किल हो जाता है कि इसमें सफल कैसे होना है, डगलस कहते हैं कि अगर उन्हें एक शब्द चुनना पड़े, जो ट्रेड के नेचर को इनकैपसिलेट करता हो, तो यह है पेरडोक्स यानि विरोधाबास होगा, ट्रेडर के बीच फाइनेंसियल और एमोशनल डिजास्टर आम बात है, क्योंकि कुछ ऐसे प्रस्पेक्टिव और एटिचूड हैं, जो सही समझ में आते हैं और हमारे दैनिक जीवन में काफी कामी के साथ करते हैं कि एक ट्रेडर होने का क्या मतलब है, इसके लिए आवशक स्किल्स और उन स्किल्स को किस गहराई तक डेवलप करने की आवशकता है, इसे समझने के लिए बुक में एक उधारन दिया गया है, जिसके अनुसार ट्रेड वास्तविक रूप से रिस्की है किसी भी ट्रेड का कोई भी गारंटिट रिजल्ट पहले से तै नहीं होता है, इसलिए इसमें गलत होने और पैसे खोने की संभावना हमेशा मुझूद रहती है, तो जब आप कोई ट्रेड करते हैं, तो क्या आप खुद को रिस्क लेने वाला मान सकते हैं, हालांकि यह एक ट्रिकी सवाल की तरह लग सकता है, परन्तु ऐसा नहीं है, इस प्रशन का लोजिकल उत्तर स्पस्ट रूप से हाँ है, अगर कोई ऐसी एक्टिविटी में भाग लेता है, जो नॉर्मली रिस्की है, तो उसे रिस्क टेकर कहना चाहिए, यह किसी भी ट्रेडर के लिए पू केवल एक कोरी कलपना से ज्यादा कुछ नहीं है, बेशक जब आप ट्रेडिंग शुरू करते हैं, तो कोई दूसरा ट्रेडर रिस्क उठा रहा होता है, तब इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है, कि आप भी रिस्क उठाएंगे, दूसरे शब्दों में, सभी ट्रेड रिस्क होते हैं, क्योंकि इनके रिजल्ट संभावित होते हैं, गारेंटेट नहीं, लेकिन क्या ज्यादातर ट्रेडर्स वास्तों में यह मानते हैं, कि जब वे ट्रेडिंग करते हैं, तो वे रिस्क उठा रहे हैं, क्या उन्होंने रियल में यही एक्सेप्ट कर लिया है, कि ट्रेडिंग का संभावित रिजल्ट हमेशा गारेंटेट नहीं होता इसके अलावा क्या उन्होंने संभावित रिजल्ट को पूरी तरह से एक्सेप्ट कर लिया है इस प्रशन का उत्तर स्पष्ट रूप से ना है ज्यादातर ट्रेडर्स को यह सपष्ट नहीं है कि सक्सेस ट्रेडर्स रिस्क के बारे में कैसे सोचते हैं क्योंकि सबसे अच्छे ट्रेडर्स ने केवल रिस्क लेते हैं बलकि उन्होंने उस रिस्क को एक्सेप्ट करना और गले लगाना भी सीख लिया है इन दोनों बातों में यह है एक बड़ा psychological difference है कि आप trading करते हैं इसलिए आपको risk taker कहलवाने का पूरा हक है या फिर आपने हर trade में नहीत risk को पूरी तरह से समझ कर स्विकार कर लिया है जब आप risk को पूरी तरह से स्विकार कर लेते हैं तब आपकी performance पर इसका गहरा प्रभाव पड़ेगा सबसे अच्छे traders बिना किसी जीजक के trade करते हैं उतनी ही नीडरता से वे तब भी यह भी स्विकार करते हैं कि यह काम नहीं कर रहा है वे बिना किसी emotional दर्द के नुक्षान के साथ भी trade से बाहर निकल सकते हैं दूसरे शब्दों में trade के risk किसी भी सर्वस्रेश trader को अपना अनुशाशन ध्यान या आतम विश्वास्त नहीं खोने देते हैं यदि आप थोड़ी सी भी emotional परेशानी जैसे किसी भी प्रकार के भैके बिना trade करने में ऐसमर्थ हैं तो आपने यह नहीं सीखा है कि trade के risk को कैसे accept किया जाई यह एक बड़ी समश्या है कि जिस हद तक आपने risk को accept नहीं किया है उसी हद तक आप risk से बसते नजर आएंगी किसी ऐसी चीद से बचने की कोशिश करना जो आवशक हो सफलता पूरुक trade करने की आपकी क्षमता पर विना accept करना सीखना कठिन हो लेकिन यह तब और ज़्यादा कठिन हो जाता है जब आप इसे यह देखते हुए सीखते हैं कि दाओं पर क्या है वैसे हम आम तोर पर किस से सबसे ज़्यादा डरते हैं मरने या फिर stage पर बोलने के अलावा निश्चित रूप से अपना पैसा खोने और गलत होने दोनों से डरते हैं एक तो यह accept करना कि मैं गलत हूँ और दूसरा starting में ही अपना पैसा खोना बेहत दर्दनाग तब होता है जब इस से बचने के कई उपाई मोजूद हो फिर भी trader के रूप में trade करते समय हम लगबग हर पल इन दो संभावनाओं का सामना करते ह हैं जब आप यह सोच रहे होंगे कि इन से बचने के लिए मैं जो कुछ भी कर सकता हूँ वह करना मेरे लिए उचित है डगलस आप से सहमत हैं लेकिन यह वास्तविक प्रवर्ती भी है कि जो सबसे साधारन दिखता है वह ही trade को बेहत मुश्किल बना देता है trade हमें इस fundamental paradox के साथ present करता है कि हम अनुशाशित, केंदरित और लगातार एनिश्चित्ता का सामना करने वाले कैसे बने रहे हैं जब आपने एक trader की तरह सोचना सीख लिया तो आप अपने trading activity को फिर से इस तरह परिभाशित करना जो आपको risk को पूरी तरह से accept करने के अनुम trading skill है जब आप risk accept करने की trading skill सीखते हैं तब market ऐसे जानकरी उत्पन करने में सक्षम नहीं होती जिसे आप define कर सकें यदि market द्वारा उत्पन information में आपको emotional दर्द देने की क्षमता नहीं है तो यह सिर्फ information है जो आपको बता रही है कि possibilities क्या है इसे एक objective perspective कहा जाता है जो केवल यह बताता है कि आप जिस से डरते हैं वह नहीं होने जा रहा है बहुत सारी ऐसी गलतियों में से कुछ AC होती है जो traders बार बार करते हैं वे market से उत्पन तूटिया नहीं है बलकि ये तूटिया market से नहीं आती है market neutral है यह बस चलती रहती है और केवल अपने बारे में consistently information create करती रहती है market के movement और information हमें पहुत कुछ करने का आफसर परदान करती है लेकिन market के पास कोई power नहीं है जिससे वह हमें इस information को समझा सके हमारे द्वारा की जा रही गलतियां हमारे faulty trading attitude का result है faulty attitude हमारे trust और confidence के बजाए हमारे डर को पढ़ावा देते हैं service race trader डरते नहीं हैं वे इसलिए नहीं डरते हैं क्योंकि उन्होंने एसे attitude develop किये हैं जो उन्हें trade के अंदर और बाहर flow यानि प्रवा करने के लिए mental flexibility की सबसे बड़ी degree देते हैं जिससे market उन्हें अपने perspective से possibility के बारे में बताती रहती है साथ ही सबसे अच्छे trader ने एसे attitude develop किये हैं जो उन्हें लापरवा होने से रोकते हैं क्योंकि हर किसी को डर लगता है और जब किसी को डर नहीं लगता तो वे लापरवा हो सकते हैं और अपने लिए उस तरह की परिस्तितियां पैदा कर सकते हैं जिससे वे भैभीत हो जाए आपके द्वारा किये गए trading errors में से 75% आपके attitude से उपजा हुआ होता है जिसे डगलस चार primary trading भै कहते हैं वैसे मुझे इस बारे में पता नहीं था मैंने तो हमेशा यही सोचा था कि traders को markets का एक healthy डर होना चाहिए यह है पूरी तरह से logical और उचित धरना है लेकिन जब trading की बा कारिय करेगा की आप वही करेंगे जिससे आप वास्तों में ढरते हैं यदि आप गलत होने से ढरते हैं तो आपका डर market की information की आपकी धारना पर इस तरह से कारिय करेगा जिससे आप कुछ ऐसा करेंगे जो आपको गलत कर देगा जब हम बहभीत होते हैं तो हम अन्या परिस्तितियों से भागने पर मजबूर कर देता है mentally यह हमें अपना focus अपने डर की वस्तु पर focus करने का कारण बनाता है इसका मतलब है कि अन्या संभावनाओं के बारे में विचार करने से दूर कर देता है आप market के बारे में सीखी गई सभी rational things के बारे में तब तक नहीं सोचेंगे जब तक कि आप डर नहीं जाते है और घटना स्माप्त नहीं हो जाती तब आप स्विम सोचेंगे मैं यह जानता था तब मैंने इसके बारे में क्यों नहीं सोचा या तब मैं उन पर action क्यों नहीं कर सका यह समझना अत्यंत कठिन है कि इन समझ्चाओं का source हमारा अपना अनुचित व्यवहार है हमारे ट्रेड पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाले कई thinking patterns natural तरीके से कारिय करते हैं जिसमें हमारे दुनिया के बारे में सोचने और देखने के तरीके को प्रभावित करने की क्षमता है वे thinking patterns इतनी गहराई से जुड़े हुए है कि हमें शायद ही कभी यह है एहसास होता है कि हमारे ट्रेडिंग कठिनायों का source आंत्रिक है जो हमारी state of mind से जुड़ा होता है वास्तों में मार्केट में किसी समश्या के source को बहारी रूप से देखना आधिक natural लगता है और ऐसा लगता है कि मार्केट ही हमारे धर्द, निराशा और ऐसंतोस का कारण है जाहिर है कि ये abstract concept है निश्चित रूप से यहां ऐसा कुछ नहीं है जिससे ट्रेडर्स कुद को नुकसान पहुंचाने वाला है फिर भी विश्वासों, द्रिष्टी कोणों और धारना के बीच संबंदों को समझना ट्रेडर्स के लिए उतना ही fundamental है जितना कि टेनिस की service कर करना सीखना और market के information के बारे में अपने perception को समझना और नियंतरित करना केवल उस हद तक महतोपोन है जब तक आप consistently result प्राप्ट करना चाहते हैं डगलस ऐसा इसलिए कह रहे है क्योंकि trading के बारे में और कुछ भी है जो उनके द्वारा कहे समान ही सकते हैं आपको अपने बा पर एक अच्छा शोट मारने के लिए टेनिस रैकेट या गोल्फ कलब को स्विंग करने का उचित तरीका कौन सा होगा पहली बार जब डगलस ने गोल्फ खेला तो उन्होंने पूरे खेल में कई अच्छे शोट मारे हलांकि उन्होंने कोई विशेज तकनीक नहीं सीखी थ लेकिन फिर भी उनका स्कोर अभी भी 18 होल के लिए 120 से अधिक था जाहिर है अपने कम्पलीट स्कोर में सुधार करने के लिए उन्हें तकनीक सीखने की आवशकता थी ट्रेडिंग के लिए भी यही सच है हमें कंसिस्टेंसी हासिल करने के लिए टेक्निक की जरूरत है लेक समझते हैं तो हमारे विश्वास और द्रिष्टिकोन मार्केट के जानकारी के बारे में हमारी धारणा को कैसे प्रभावित करते हैं तब एसा लगता है कि यह मार्केट का व्यवहार है जो स्थिर्था की कमी का कारण बन रहा है नतीजन यह तरक हमेशा काम करता है कि नुकसान से बचने और मार्केट में लगातार बने रहने का सबसे अच्छा तरीका मार्केट के बारे में अधिक जानना होगा यह लोजिक एक ट्रैप है इसमें लगबग सभी ट्रेडर किसी ने किसी बिंदू पर गिरे हुए है और इसे सही समझ बैठते हैं लेकिन यह तरीका काम नही करता मार्केट इस तरह के बहुत सारे एक दूसरे के विरोधी वेरियेबल पैदा करता रहता है इसके अलावा मार्केट के बिहेवियर की कोई लिमिट नहीं है यह किसी भी खशन कुछ भी हो सकती है तथ्या के रूप में प्रतेक व्यक्ति जो ट्रेड करता है वह एक मार्क के बिहेवियर के बारे में जितना भी सीख लें चाहे आप कितने भी शांदार एनलेटिक्स क्यों न बन जाएं आप कभी भी यह अनुमान लगाने में समर्त नहीं होंगे कि मार्केट आपको कभी गलत ने साबित कर सके या आप पैसे ने खो सकें इसलिए यदि आप गलत हो ने या पैसे खोने से डरते हैं तो इसका मतलब है कि आप कभी भी उन नकारात्मक प्रभावों की भरपाई करने के लिए परियाप्त नहीं सीखेंगे जो इन शंकाओं का आपकी निश्चित होने की क्षमता और बिना किसी हिच किचाहट के कारिय करने की आपकी क्षमता पर है जब तक आप एनिश्चित परिणाम की संभावना को पूरी तरह से स्विकार करना नहीं सीखते आप किसी भी संभावनाओं से बचने के लिए सचेत या अंजाने में परियास करेंगे जिसे आप दर्दनाक रूप से परिभाशित करते हैं इस प्रक्रिया में आप अपने कि मार्केट एनलेसिस या मेथोडोलोजी की आउशकता नहीं है हालांकि हम इनका प्रियोग निश्चित रूप से करते हैं मार्केट एनलेसिस कंसिस्टेंट रजल्ट का मार्ग नहीं है यह है लेक ओफ कॉन्फिडेंस अनुशाशन की कमी या इंप्रोपर फोकस के कारण उ अधिक से अधिक मार्केट वैरियेबल एकठा करने के लिए प्रेडित होंगी इसके बाद क्या होता है तब आप अभी भी मार्केट से बार बार निराश होते हैं और धोका खाते हैं क्योंकि आपने कुछ ऐसा नहीं देखा या प्रयाप्त ध्यान नहीं दिया तब आपको वेसा लगेगा कि आप मार्केट पर भरोशा नहीं करते ही लेकिन हाकिकत यह है कि आप खुद पर भरोशा नहीं करते हैं आतम विश्वास और भै मन की विरोदा बासी अवज थाएं हैं ये दोनों हमारे बिलीफ और एटिटूड से उत्मन होती हैं हमें आश्वस्त होकर एसे environment में कार्य करना होगा जहां हम आसानी से रिस्क से ज़्यादा खो सकते हैं इसके लिए अपने आप पर पूर्ल विश्वास की आउशकता होती है हालांकि आप उस विश्वास तक तब तक नहीं पहुँच पाएंगे जब तक कि आप अपने दिमाग को परशिक्षित नहीं कर कि आप अपने स्वभाविक जुखाओ को एसे तरीकों से बदल दें जो कंसिस्टेंड सक्सेस ट्रेडर होने के प्रतिकूल है मार्केट के बिहेवियर का एनलेसिस करना सीखना उचित पर शिक्षन नहीं है आपके पास दो विकल्प हैं आप जितने संभव हो उतने करने का प्रयास कर सकते हैं या फिर आप सीख सकते हैं कि कैसे अपनी ट्रेडिंग एक्टिविटी को इस तरह से फिर से डिफाइन करें कि आप वास्तों में रिस्क को स्विकार करते हैं और आप डरते नहीं है जब आपने इस तरह का स्टेट ओफ माइंड बना लिया है जहा आप मार्केट की information को painful तरीके से define करने की क्षमता को खत्म कर देते हैं तो आप rationalization और hesitate होने की tendency यानी प्रवर्ती को भी खत्म कर देते हैं और उम्मीद करते हैं कि मार्केट आपको पैसा देगी या उम्मीद करते हैं कि मार्केट आपको नुकसान से बचाएगी जब तक आप error के लिए अतिस सम्वेदिन सिल रहेंगे तब तक तरक संगत, ओचित्य, जिजक और उम्मीद का परिणाम यह होगा कि आप खुद पर भरोसा नहीं कर पाएंगे यदि आप अपने आप पर objective होने और हमेशा आपने सरोत्तम हित में कारिये करने के लिए भरोसा नहीं कर सकते ह तो consistently result प्राप्त करना असंभव होगा। कुछ ऐसा करने की कोशिश करना जो आपको बेहद आसान लगता है वह सबसे ज़्यादा परिशान करने वाली चीज हो सकती है जिसे आप करने की कोशिश करेंगे। जब आपने इसे पहले पहल शुरू किया था। तो फिर इसका समाधान क्या है आपको ट्रेड के बारे में अपने attitude और belief को इस तरह से adjust करना सीखना होगा कि आप डर के बिना ट्रेड कर सकें। लेकिन साथ ही एक एसा structure बनाई रखें जो आपको लापरवा नय होने दे। ठी इस तरह के सफल ट्रेडर बनना चाहते हैं। वह है आपका बहविश्य का projection है जिसे आपको विक्सित करना है। ग्रोथ का अर्थ है विस्तार, सीखना और अपने आपको व्यक्त करने का एक नया तरीका विक्सित करना। यह सच है। बले ही आप पहले से ही एक सफल ट्रेडर हैं और अधिक सफल बनने के लिए इस ओडियो बुक को सुन रहे हैं। आप जिन नए तरीकों से खुद को व्यक्त करना सीखेंगे। उन में से कई उन विचारों और धर्णाओं के साथ सीधे संपर्क में होंगे जो आप वर्तमान में ट्रेड की प्रवर्ति के बारे में र संतोस जनक रजल्ट्स के बावजूद चीजों को वैसा ही रखने का तर्क देगा जैसे वे हैं। ये इंटरनल आर्ग्यूमेंट्स निचरल हैं। इस ओडियो बुक में डगलस की चुनोती इन तर्कों को यथा संबव कुशलता से हल करने में आपकी साहिता करना है। अन्य कोस्ट रूप से सीखने की प्रकिरिया को तेज और आसान बना देगी। अध्याए एक समापत हुआ। आईए अब बढ़ते हैं अध्याए दो की ओर। अध्याए एक को सुनने के लिए आपका धन्यवाद। हिंदी ओडियो बुक डोट कॉम आपका दिन शुब हो। हलो फ्रेंड्स हिंदी ओडियो बुक के ट्रेडिंग जोन में आपका स्वागत है। यह जानकर खुशी हुई कि आप पहले चैप्टर के बाद अब मार्क डगलस की इस बेहतरीन ट्रेडिंग ओडियो बुक कमेंटरी का दूसरा चैप्टर सुन रहे हैं। चलिए जल्दी स हम पहले चैप्टर में जो कुछ सिखा है उसे रिवाइज कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमने जिस टॉपिक के बारे में सिखा है वह है है फंडामेंटल एनालेसिस जिसका मतलब है कि यह है अकाउंटिंग और फाइनेंस में बिजनस के हेल्थ, कम्पिटेटर और मार्केट को समझने के लिए फाइनस स्टेटमेंट का एनलेसिस है इसके साथ साथ यह है बिजनस एकोनिमी की ओवराल स्थिटी जैसे इंट्रेस्ट, प्रोडेक्शन, अर्निंग, इंप्लोईमेंट, जीडीपी, हाउसिंग, मैनुफेक्चरिंग और मैनेजमेंट आदी के को समझने के लिए फंडामेंटल एनलेसिस का इस्तेमाल किया जाता है अगर कोई इनवेस्टर लंबे समय के लिए मार्केट में इनवेस्ट करना चाहता है तब उसको उस बिजनस को ठीक से समझना जरूरी होता है जिसमें वह इनवेस्ट कर रहा है फंडामेंटल एनलेसिस कई तरह से देखने और समझने में मदद करती है इन्वेस्टमेंट के लिए जरूरी है कि वो अपने स्टोक से समंदित बिजनस के कामकाज पर नजर रखे फंडामेंटल तोर पर मदबूत कंपनियों के शेर के कीमत समय के साथ बढ़ती है और इन्वेस्टर को फाइदा होता है जब आप लंबी अवदी के लिए इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तब फंडामेंटल एनालिसिस सबसे प्रभावी होता है उन कंपनियों में इन्वेस्ट करें जिनके प्रडेक्ट अभी भी 15-20 सालों के लिए उप्योगी रहेंगे दूसरा टोपिक जिस पर हमने बाचित की थी वह है टेक्निकल एनालेसिस इसके बारे में हमने सीखा है कि जब आप किसी भी एसेट क्लास या मारकेट में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो ट्रेड को समझने के लिए आपको आसान जानकरी की आउशकता होती है और इसी जानकरी को पाने के लिए फाइनेंस में कंपनी के पिछले मारकेट डेटा मुख्य रूप से प्राइस और वोल्यूम के स्टडी के माध्यम से भविशय में कीमतों की दिशा क्या होगी इसका एनलेसिस और पूरुवा नुमान लगाने के लिए तकनिकी एनलेसिस पदती का उपयोग किया जाता है इसके बाद तीसरा टोपिक जिस पर हमने बातचित की है वह है कलेक्टिव बेहवियर पैटर्न जिसका अर्थ है कि हर मार्केट में एक सिमित संक्षा में एक गरुप होता है जो मार्केट में भाग लेता है इस ग्रुप में कई ट्रेडर पैसा कमाने के लिए एकी तरह की चीजे बार-बार करते हैं इसे अगर दूसरे शब्दों में कहें तो इंडिविजुवल्स बिहेवियर पैटरंस डेवलब करते हैं और इन इंडिविजुल्स का एक ग्रूप दूसरे ग्रूप के साथ लगातार आधार पर बातचित के मध्यम से कलेक्टिव बिहेवियर पैटर्न का निर्मान करता है। चोथा टोपिक था रियलिटी गैप यानि डगलस के अनुसार क्या होना चाहिए और क्या है इसके बीच को ही रियलिटी गैप कहते हैं। प्रांचमा टोपिक था मेंटल एनालिसिस। इसका मतलब यह है कि ट्रेडिंग करते समय ट्रेडर किस माइंड सेट को अपनाता है, मार्केट रिस्क को वह किस तरह से समझता है। इसी से यह तै होता है कि वह इस सोदे में प्रोफिट कमाएगा या लोस उठाएगा। आपका एटिटूड ही यह तै करता है कि आप एक कंसिस्टेंट विनर होंगे। इस बुक के सेकिंड चैप्टर की शुरुवात में ही डगलस लिखते हैं कि उन्हें जनवरी 1994 में शिकागो में फोर्चून पत्रिका द्वारा आयोजित एक ट्रेडिंग कॉनफरेंस में बोलने के लिए कहा गया। कॉनफरेंस के दोरान लंच के समय एक ट्रेडिंग बुक पब्लिशर का एक एडिटर उनके पास बैठा हुआ था। डगलस और एडिटर के बीच में यह बात्चित चल रही थी कि इतने सॉलिड होने के बावजूद लोग ट्रेडिंग में इतने कम सक्सेस क्यों होते हैं। इसी दोरान एडिटर ने डगलस से पूछा कि क्या यह कारण हो सकता है कि लोग गलत कारणों से ट्रेडिंग कर रहे थे यानि वे ट्रेडिंग के लिए ट्रेड नहीं करते बलकि ट्रेडिंग की लट से ग्रस्त हैं इसलिए ट्रेडिंग करते हैं। मैं जब इस बुक को पड़ी जिसे 5 नमबर 2021 को पबलिश किया गया था इस ब्लोग में मुझे दो लोगों की कहानी पढ़ने को मिली जो ट्रेडिंग इन दा जोन आडियो बुक से मेल खाती है इन दोनों कहानियों के पात्रों के नाम करमसा मैट डेंजिको और जिरका है आप जानते हैं कि आज मेट जब कभी कुछ खरीदारी करने जाता या कहीं भी पैकिंग पर उसे क्रिप्टो करंसी का लोगो दिखाई देता वहे बस उसे देखते ही खरीदने के बारे में सोचने लगता उसके मन में धेर सारे विचाराने लगते मैट को यह बिलकुल भी एहसास नहीं था कि जब क किसी के लिए दिवानगी इस हद तक बढ़ जाती है तो उसे लट कहते हैं डेंजिको को भी डिजिटल करंसी की लट लग गई थी वहे भी दुनिया भर में इस तरह की सारी करंसियों का दिवाना बन गया था स्पेन के बार्सिलोना के 49 वर्सिया 89 मैट डेंजिको का यह कहना है कि क्रिप्टो करंसी ट्रेडिंग में फंसने के बाद उसने कई रातें जाग कर बीताई क्योंकि वहे उनके प्रति जुनूनी था वहे कहता है कि उसे महसूस होने लगा था कि वहे अपनी मानसिक शमताओं को खोने लगा है डेंजिको एक डिजाइनर के साथ साथ एक कीमतों में उतार चड़ाओ की अटकलों में खोया रहता था इस बारे में मैट का कहना है कि इस वज़े से उसे गंभीर भावनात्मक संकट और चिंता का भी सामना करना पड़ता था मैट डेंजिको का कहना है कि बिटकोईन या इथेरियम जैसी क्रिप्टो करंसी बहुत ही करंसी ट्रेडिंग से होने वाला लाब आम तोर पर कुछी मिंटों में खत्म भी हो सकता है दुनिया भर में करोडों लोग इस लेंदेन में लगे हुए हैं इसके बारे में यह भी कहा जाता है कि डिजटल करंसी के प्रती इतना आशक्त रहने वालों की मानशिक स्थिती रो परन्तों उसके खाली बैंक खाते इसके चीक-चीक कर गवाही देते हैं डिजटल करंसी के इस जुनून से उबरने के बाद वहें अमेरिका लोटाया अब वहें डिजटल करंसी के इस जुनून पर काबू पाने में सफल हो गया है डेंजिको का कहना है कि अगर आपको डिज दूसरी कहानी जिसमें जिरका ट्रेडिंग करते करते सड़क पर आ गया यह जिरका जो चेक नागरिक है उसकी कहानी है यह पहली कहानी से ओर ज्यादा भयानक है इसमें वहे रातो रात अमीर बनने का सपना देखते देखते डिजिटल करंसी के निरंतर गिरते मुल्य के कारण करज के भयानक जाल में फंस गया जिरका की कहानी ट्विटर पर काफी वाइरल हुई थी जिरका आब अवसाद और बेघर था इसे अब दूसरों से मदद मांगने में भी शर्माती थी जिरका अपने ट्विटर हैंडल पर लिखता है कि जब मैंने अपनी मां को फोन किया तो मैंने कहा कि सब ठीक है मेरे पास अच्छी नोकरी सोने की जगए आदी है लेकिन वास्तों में मैं भूख से मर रहा था लेकिन अब जिरका अपने जिन्दगी की नए सिरे से शुरुआत करने की कोशिश कर रहा है ब्लोग में बताए अनुसार स्कोटलेंड के एक स्वास्ते देखवाल के अंदर कैसल क्रेग ने क्रिप्टो करेंसी की लट को आधुनिक समय की महामारी बताया है इसके अनुसार इस डिजिटल रोग के सिकार ज़्यादा तर पूरुस ही होते हैं क्योंकि महिलाओं को एसी करनसी में ट्रेडिंग करने में कम ही रूची होती है वैसे कई बार ट्रेडिंग ने करना भी सबसे अच्छी ट्रेडिंग साबित होती है यह लत बहुत आसानी से लग जाती है बहुत सारे लोग तो ट्रेडिंग इसलिए शुरू करते हैं क्योंकि यह उन्हें दिल्चस्प और रोमान्चक लगता है लेकिन हार्ड ट्रूथ तो यह है कि एसा ट्रेडर नए बना जाए तो ही बेहतर है जब भी आपको लगे कि आपके जीवन को ट्रेडिं हो कि आप सिर्फ अपनी आदत की वज़े से ट्रेडिंग कर रहे हैं वैसे इस तरह की स्थिति के आधार पर ट्रेडिंग के आकार को बदलने की इस स्ट्रेडेजी को ट्रेड साइजिंग कहते हैं इस तरह नापकर ट्रेडिंग करने से आप खुद को वीनर बनाने की इवान बियाजी जो एक ट्रेडिंग कंपोजर एक ट्रेडर और मेडिटेशनल टीचर है और साथ ही साथ वह अपने आपको फिलोस पर आप मार्केट्स कहलवाना भी पसंद करता है आज दुनिया भर में डेड़ लाग से अधिक लोग इवान के डेली रिफलेक्शन के लिए इने फुलो करते हैं इसका कहना है कि आत्म विश्वास का आर्थ यह नहीं है कि मैं इस ट्रेड से लाब उठाऊंगा आत्म विश्वास का आर्थ होता है कि यदि मैं इस ट्रेड से प्रोफिट नहीं कमाऊंगा तो भी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है इसे दूस आने में कटोती करके ट्रेडिंग से कमाई करने के एक्स्ट्रा प्रेसर में है तब सभल होने के बहुत कम चांस है जीवन व्यतीत करने के लिए ट्रेडिंग का निरने केवल उस स्थिति में लिया जाना चाहिए जब आपके जीवन के बाकी सभी खर्चों को कवर करने के लिए इंकम का एक अन्य बड़ा सोर्स आपके पास वर्तमान में उपलब्द हो क्योंकि यह हार्ड फैक्ट है कि जिनकी इंकम का कोई एक दूसरा बड़ा सोर्स होता है और वे खर्च के दवाव में नहीं होते आज वे ही ज़्यादा लाब कमा रहे हैं याद रखें कि ट्रेडिंग आपका जीवन नहीं है ट्रेडिंग इंकम का एक रोमांचक तरीका है यदि आपको ट्रेडिंग में आनंद की बजाए टेंशन हो रही है या फिर आप लगातार लोस में है तो इसे अभी रोक दें इस खराब स्थिती को या फिर कह सकते हैं कि मिस्टर ट्रेड्स को अपनी परसनल लाइफ खराब ने करने दे क्योंकि हमेशा एक और ट्रेड हर समय उपलब्द होता है यदि यह शेयर मार्केट में नहीं है तो कहीं और सही ट्रेडिंग का आकर्शन इस बारे में विचार करते हुए डगलस आगे लिखते हैं कि इस बारे में सोचने के लिए उन्हें एक पल के लिए रुकना पड़ा फिर वे कहते हैं कि वे इस बात से सहमत हैं कि लोगों को ट्रेडिंग करने के लिए मोटिवेटेड करने के कई विशिष्ट कार्ण होते है जैसे कोई जबरदस्ट एक्षन करने का विचार, एंतुजियाजम, हीरो बनने की इच्छा अपने आपको जीत दे हुए देखकर खुशी महसूस करने के लिए या फिर आत्म दया में बने रहने की भावना को पूश्ट करना जो हारने से आती है लेकिन अगर किसी का ट्रेडिंग करने का कारण ये भावनाई है तब यह केवल समश्चाएं ही पैदा करती है जो अंततय ट्रेडर को उसकी परफॉर्मेंस और ओवराल सक्सेस से अलग कर देती है लेकिन ट्रेडिंग के लिए रियल इनर अट्रेक्शन इससे कहीं ज़्यादा मौलिक और यूनिवर्सल होते हैं ट्रेडिंग एक ऐसी एक्टिविटी है जो परसनली रूप से क्रियेटिव एक्सपरेशन की अनलिमिटेड फ्रीडम परदान करती है लेकिन इस फ्रीडम ओफ एक्सपरेशन को हम में से ज़्यादातर ने अपनी लाइफ से गुडबाई कह दिया है डगलस आगे कहते हैं कि एडिटर ने उनसे इस बारे में अपनी राय जानना चाही कि डगलस इस बारे में क्या सोचते हैं डगलस ने एडिटर को इस पर अपने विचार व्यक्ट करते हुए कहा कि ट्रेडिंग इंवर्मेंट में हम सभी किसी ने किसी तरह के रूल्स बनाते हैं और उन्हें फोलो करते हैं इससे उनका मतलब है कि हम स्वेम खुद को कैसे व्यक्त करते हैं इस बारे में हम सोतंत रहें इसका चुनाव करने के लिए हमारे उपर बहुत कम restrictions या कहें limits लगाई गई हैं हाँ लेकिन कुछ formalities अवश्य हैं जैसे कि floor trader बनने के लिए exchange का member होना आउशक है या brokerage account खोलने के ल होता है यदि एक trader के रूप में आप trading शुरू करने जा रहे हैं तब आपके पास इसके लिए unlimited संभावनाई होती है डगलस ने एडिटर को एक seminar का उधारन दिया डगलस ने कई साल पहले इसे अटेंड किया था जिसमें बताया गया था कि यदि आप bond futures, bond option और cash bond market सब को मिला तो आठ बिलियन से अधिक expected spread combination बनते हैं अब यह आप पर depend करता है कि आप market की मौझूदा स्थितियों को कैसे पढ़ते हैं इसके आधार पर अपने आने वाले समय को कैसे देखते हैं जब आपके पास trade unlimited option चुनने के लिए एक साथ available हो फिर editor एक पल के लिए रुका और उसने डगलस से आगे पूछा लेकिन इस तरह के unrestricted environment तक पहुँच होने के बावजूद भी trader लगातार फिल क्यों होते हैं डगलस ने editor को उतर दिया इन unlimited possibilities के साथ साथ इनका लाब उठाने की unlimited freedom व्यक्ति को unique और space-light psychological challenge भी साथ में लाती हैं यह ऐसे challenge होते हैं जिन से निपटने क लिए बहुत कम लोग ठीक से equipped होते हैं या इनके बारे में aware होते हैं और लोग इसे control करने के लिए काम भी नहीं करते यहां तक कि उन्हें यह पता भी नहीं है कि यह एक problem भी है freedom ही जीवन है मैं यहां freedom पर विश्व के दो महान व्यक्तियों के बारे में बात करूँगा जिन बलकि पूरे विश्व में एकमात्र ऐसे महापुरुश हैं जिनोंने freedom के लिए 19701 दिन यानि 54 साल दो महिने और आठ दिन लगा कर unconditional surrender किया और आखिरकार 15 आगस्त 1947 को अपना लक्षय प्राप्ट किया गांधी जी का freedom के बारे में यह कहना था कि हर किसी को अपने duty ठीक से करन करता हूं तो मैं दूसरों की सेवा करने में भी सक्षम हो जाऊंगा और मैं इसे बार बार repeat करने के लिए freedom चाहूंगा गांधी जी आगे कहते हैं कि हम सोतंतरता के लिए जो करना चाहते हैं वह करने योग्य है और इसे किया जाना चाहिए वह इसलिए नहीं कि हम से चली आ रही रंग भेध निती के खिलाब बोलने के हिम्मत दिखाई इसी रंग भेध विरोधी संगर्श के कारण उन्होंने 27 वर्ष रोबन दूइब की जेल में बिताए जहां उन्हें कोईला खनिक के रूप में कठोर काम करना पड़ता था उन्होंने लगातार 50 साल त नेल्सन मंडेला का सोतंतरता के बारे में कहना था कि सोतंतर होना अपनी गुलामी की जंजीर को उतार फेंकना मातर नहीं है बलकि इसे अपना जीवन इस तरह से जीना है कि इस से औरों का सम्मान और सोतंतरता बढ़े और सिर्फ सोतंतर लोग ही समझोता कर सकते हैं कैदी सम लिए प्रयास भी करते हैं यहां तक कि इसके लिए लालाईत भी रहते हैं लेकिन इसका मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि हमारे पास मौझूद unlimited resources से किसी के लिए या फिर अपने लिए भारी मुसिबत खड़ी करें लगवग हम सभी को कुछ mental adjustment करने की आवशकता होती है चाहे हमारी educational background, intelligence या किसी अन्य फिल्ड में वे कितने भी success क्यों नहीं हो Douglas जिस तरह से adjustment की बात कर रहे हैं वह है एक internal mental structure बनाने के साथ साथ trader को कुछ भी करने की freedom वे financial और psychological loss दोनों को feel करने की मौजूद क्षमता के बीच सबसे बड़ी मात्रा में balance परदान करता है जो उस freedom का direct result है लेकिन यह भी सही है कि एक mental structure बनाना काफी कठिन हो सकता है खास कर तब जब आप जो structure establish करना चाहते हैं वह है आपके पहले से establish belief के विपरीत हो लेकिन हम में से जो trader बनना चाहते हैं उनके लिए appropriate structure बनाने की कठिनाई हमेशा mental resistance के एक established backlog की वज़े से और ज़्यादा जटिल होती है जो हमारे जीवन के शुरुआती चरणों में develop होना शुरू हो जाती है हम सभी किसी ने किसी प्रकार के social environment में जनमे हैं फिर चाहिए वह है एक family, city, state या country हो ये सभी उस social structure के existence को दर्शाता है यह social structure कुछ rules, restrictions, boundaries और विश्वाशों का एक group होता है यह हमारे behavior का एक code बन जाता है जो उस social structure के अंतरगत आने वाला व्यक्ति उसे व्यक्त कर सकता है या नहीं कर सकता है इसके अलावा social structure की अधिकांस boundaries हमारे जनम से पहले ही establish हो चुकी होती है इसे समझने के लिए दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि जब तक हम में से कोई भी यहां तक पहुशता है तब तक हमारे personal expression को गवर्न करने वाले अधिकांस social structure अपनी जगे और अच्छी तरह से establish हो चुके होते हैं इससे यह समझना हमारे लिए और भी आसान हो जाता है कि किसी समाज की सरंजना और व्यक्ति की self expression यानि आत्म अभी व्यक्ति दोनों में विरोधावास यानि paradox क्यों होता है हर व्यक्ति फिर चाहे आप हो या मैं जो भी ट्रेडिंग की skill में expert होना चाहता है उसे भी इसी तरह के fundamental conflict का सामना करना पड़ता है डगलस अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए पूछते हैं कि पृत्वी पर पैदा होने वाले हर बच्चे की वह कौन सी एक खास बात होती है जो उसकी व्यक्तिकत अभी व्यक्ति का एक रूप है यह समन्यत है सभी में पाई जाती है भले ही बच्चा किसी भी स्थान संस्क होता है हम कह सकते हैं कि बच्चे एक छोटी सीखने की मशीन की तरह होते हैं जो सब कुछ सीखने के उत्सुक होते हैं आईए थोड़ा जिग्यासा की प्रकरती पर विचार करें जिग्यासा का शाब्दिक अर्थ जानने की इच्छा है मनुष्य में जिग्यासा अनादी काल से ही विद्यमान रही है मनुश्य हमेशां से ही क्या कौन और कैसे के उत्तर खोजने में लगा रहा है हर आविशकार जिग्यासा का ही परिणाम है इसी से ही सबसे पहले पहीये का आविशकार हुआ था जिग्यासा ही मुख्यतर दो परकार की होती है पहली जिग्यासा वह होती है जिससे फिजिकल नौलेज की ग्रोथ होती है अंग्रे जी की कहावत के अनुसार क्यूरियोसिटी यानि जिग्यासा इंटेलीजेंस की जन्नी होती है वास्तों में संसार भर में जितना भी ज्ञान और विज्ञान हमें दिखाई देता है उसके पीछे मनुस्य के क्यूरियसिटी की ही महतोपूर्ण भूमिका रही है इसी के कारण अनेको विशों का ज्यान प्राप्त कर मनुश्य ने आदिम आवस्था से आज इतनी प्रगती की है इसी से वह संसार के सभी जीवों पर नियंतर्ण पासका है दूसरी जिग्यासा आत्म तत्तों से संबंतित ह व्यक्ति को आत्मा और पर्मात्मा के बारे में जानने की उतकंठा ही आत्म ग्यान कहलाती है ब्रह्म सुत्र या वेदांत दर्शन का आरंब ही अथातों ब्रह्म जिग्यासा से हुआ है जिसका भावार्त है कि जगत की नश्वर्ता के बाद अनंत अखंड महान ब्रह्म को जानने की जिग्यासा होती है इसलिए अपने अंतरमन में जिग्यासा की जोती को जलाई रखिए यह जोती आपके ग्यान विज्ञान का आधार बनेगी जिग्यासा की शक्ति अनंत अनंत है यह किसी को भी नई उंचाईयों पर ले जा सकती है जिग्यासा एक शक्ति है वास्त यहें उन पर छोड़ दीजिए फिर वे अपने आप नोर्मली अपने आसपास को एक्सप्लोर कर लेंगे इस इनर डायरेक्टेड फोर्स का भी अपना एक एजेंडा है दूसरे शब्दों में यहें सच है कि सभी बच्चे जिग्याशू होते हैं लेकिन सभी बच्चे समान च डायरेक्ट करता है आप यहें तो अच्छे से जानते हैं कि शिश्वों को भी यहें पता चल जाता है कि उन्हें क्या चाहिए और क्या नहीं जब बड़े इस युनीक प्रदर्शन को देखते हैं तब वे आम तोर पर सर्प्राइज हो जाते हैं शिश्वों के इसी इनर डा इसी को सीखने और अनुभव करने के लिए बहुत कुछ परदान करता है लेकिन इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि हम में से हर एक के सीखने या अनुभव करने में नॉर्मल या इमोशनल इंट्रेस्ट एक जैसा हो हमारे कुछ internal mechanism है जो हमें naturally selective बनाता है अब यदि आ है भी लिष्ट बना लेते हैं कि आपको इसमें बिल्कुल भी इंट्रेस्ट नहीं है अब आप सोचते हैं कि मैं जानता हूं कि और भी बहुत कुछ है जो मैं कर सकता था अब आप अपने थोड़े बहुत इंट्रेस्ट की चीजों की एक और लिष्ट भी मना सकते हैं और अ emotional interest कहां से आता है डगलस कहते हैं कि उनका यह personal opinion है कि यह हमारे existence यानि अस्तितों के सबसे गहरे स्थर से आता है जो हमारी real identity यानि वास्तिविक पहचान का level होता है यह हमारे उस हिस्से से आता है जो हमारे सामाजिक पालन पोशन से प्राप्त होने वाली विसेस्ताओं और हमारे व्यक्तितों के लक्षणों से परे मुझूद है खत्रे हमारे existence के सबसे गहरे स्थर पर हमारे अंदर conflict यानि संगर्स की संभावना हर समय मौझूद रहती है जिस social structure में हम पैदा हुए है वह इन inner directed जरूरतों और हितों के प्रती संवेदन सिल भी हो सकती है और नहीं भी इसे एक उधारन से समझते हैं कि हो सकता है कि आप एक बेहद competitive athlete family में पैदा हुए हो फिर भी आपका emotional interest classical music या किसी तरह के art में हो सकता है हो सकता है आपके पास naturally athletic ability हो लेकिन athlete events में भाग लेने में आपको कोई ज्यादा interest नहीं हो क्या यहां conflict की कोई संभावना है अपने भारतिय समाज में एक सामन्य परिवार की यह tendency आम होती है कि परिवार के ज्यादातर सदश्य आप पर अपने भाईयों बहनों या माता-पिता के नक्षगदम पर चलने का बहुत दवाव डालते हैं वे ज्यादातर आपको अपने तरीके सिखाने के लिए और अपनी आप यह है कि आप यह नहीं समझ पाते हैं कि आखिर आप को नहीं होनाँ होने चाहते हैं हमें क्या बनना चाहिए इस बारे में हमें जो सिखाया जाता है उसके परिजिस्टेंस के सबसे गहरे स्तरों पर और रिफलेक्ट होने वाली फिलिंग बिलकुल भी ऐसा मान्यन नही डगलस कहते हैं कि बहुत से लोग एक परिवार या सांस्कृतिक वातावर्ण में बड़े होते हैं जो उन मुल्यों का समर्थन करते नजर आते हैं जिसमें वे खुद को व्यक्त करने के लिए मजबूर मेहसूस करते हैं इस समर्थन में केवल प्रोचाहन की कमी ही नहीं बलकि यह उतना ही गहरा हो सकता है जितना हम अपने आपको अभिव्यक्त करने के किसी खास तरीके से पूरी तरह से इनकार करना चाहते हैं इसे एक उधरन से समझते हैं एक नॉर्मल सिच्वेशन में एक बच्चा जो जीवन में पहली बार कोफी टेवल पर इसे देखता है जिसे अर्थ है कि उसमें एक इनर पावर है जो उसे इस वर्ष्टू का एक्सपिरियंस यानि आनुभव करने के लिए मजबूर कर रहा है एक अर्थ में यह ऐसा है जैसे यह पावर उसके मन में एक खालीपन पैदा कर देती है जिसे उसके इंट्रेस्ट के विशे से भरना होता ह तो वहे फूलदान पर फोकस करता है और जान बुझ कर इरादे से कमरे के फर्ष पर क्रोल करता हुआ काफी की टेबल तक पहुंच जाता है जब वहे मेज के किनारे तक पहुंच जाता है तब अपना संतुलन बनाई रखने के लिए एक हाथ मेज पर मजबूती से रखते नहीं इसे मत छूओ यह गिर जाएगा बच्चा चौक जाता है और अपने बट पर गिर जाता है और फिर रोने लगता है जाहिर है यह बहुत आम बात है बच्चे के लिए यह गटना एकदम चौक आने वाली है लेकिन आप जानते हैं कि बच्चों को इस बात का बिलकुल पर यह अंदाजा नहीं होता कि वे इस से खुद को गाहिल कर सकते हैं या फिर यह कितना मुल्यवान हो सकता है बच्चों के लिए यह सबक सीखना बहुत आवशक है कि क्या करना सेफ है और कौन सी चीज़ कितनी वैल्यूएबल है यह समझ बेहद आवशक साइकलोजिकल डा आप तब कैसा महसूस करेंगे जब आपको अपनी इच्छा के अनुसार खुद को प्रेजेंट यानि व्यक्त करने के आवसर से वन्चित कर दिया जाए या फिर आपको अपने आपको इस तरह से प्रेजेंट करने के लिए फोर्स किया जाए जो आपकी नेचरल सिलेक्शन के अनुरूप ने हो इस तरह का एक्सपीरियंस परेशान करता है अपसेट होने का आर्थ है इंबैलेंस यानि एसंतुलन लेकिन वास्तों में बैलेंस से बाहर क्या है आउट आप बैलेंस होने के लिए कुछ ऐसा होना चाहिए जो बैलेंस में हो या पहले स्थान पर समान अनुपात में हो यह कुछ एसा है जो हमारे इंडर मेंटल एन्वार्मेंट और एक्स्टरनल एन्वार्मेंट के बीच मौजूद रिलेटिव डिगरी है जहां हम अपने जीवन को महसूस करते हैं दूसरे शब्दों में हमारी जरूर्ते और इच्छाएं हमारे मेंटल एन् बैलेंस की स्थिति में होते हैं और हमें संतोष्टी या खुशी की अनुभूती होती है यदि ये एन्वार्मेंट बैलेंस में नहीं है तो हम ऐसंतोष क्रोध और निराशा का अनुभव करते हैं जिसे आम तोर पर एमोशनल पेन कहा जाता है हम जो चाहते हैं वह हमें क्यों नहीं मिल रहा है हमें किसी विशेश तरीके से खुद को व्यक्त करने की फ्रीडम से वंचित होने से हमें भावनात्मक दर्द का अनुभव होता है डगलस की पर्सनल थियोरी है कि नीड और डिजायर यानि जरूरतें और इच्छाएं मेंटल वेक्यूम पैदा करती है जिस उसे भरने की और अग्रेसर हो जाता है इस बारे में फिलोस पर स्पीनोजा ने सद्यों पहले कहा था कि नेच्चर वेक्यूम से ग्रहना करता है आपने यह एक्सपेरिमेंट बच्पन में खुब किया होगा कि एक बोतल के मूँ पर अपना मूँ लगा कर उसमें से पूरी ह होगा आवशक्ता आविशकार की जन्नी है इस वाक्य के पीछे की डाइनेमिक्स भी तो यही है कि आवशक्ता एक मेंटल वेक्यूम क्रियेट करती है जिसे ब्रमांड प्रेरक विचारों से भर देता है यदि आपका मन ग्रहन सील है तब आपके विचार बदले में एक्सप माने पर ब्रमांड की तरह काम करता है एक बार जब हम किसी आवशक्ता या इच्छा को पहचान लेते हैं तो हम एक्स्टरनल एन्वायरमेंट में एक अनुभव के साथ वेक्यूम को भरने के लिए आगे बढ़ते हैं यदि हमें इस आवशक्ता या इच्छा का पीछा करने के अवसर से वन्चित कर दिया जाता है तो यह ऐसा लगता है जैसे हम संपूर्ण नहीं है या कि कुछ गाइब है जो हमें ऐस अंतुलन या भावनात्मक दर्द की स्थिति में डाल देता है इसका सबसे आसान एक्सपेरिमेंट करने के लिए आप एक बच्चे से वह खिलोन रिस्पोंस यानि इमोशनल पेन होगा इस बुक में डगलस आगे कहते हैं कि आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि एक बच्चा 18 वर्ष की उम्र होने तक प्रत्वी पर लगबग 6570 दिन बिता चुका होता है इस दोरान यह कितनी बार इस तरह के डायलोग सुन चुक मैं तुम्हें बता दूँगा यह नहीं किया जा सकता तुम्हें क्या लगता है कि तुम यह कर सकते हो तुम्हें यह करना होगा क्योंकि तुम्हारे पास और कोई विकल्प नहीं है ये कुछ अच्छे तरीके के उधरन है जिनके द्वारा हमें अपने परसनल एक्सप्रेश यानि व्यक्तिकत अभिव्यक्ती से वन्चित कर दिया जाता है। हो सकता है, हम इन्हें दिन में एक दो बार ही सुनें, लेकिन हम व्यस्कों होते होते, हजारों बार इनकार सुन चुके होते हैं। मार्क डगलस इस लेंड ओफ एक्सपिरियंस को सीखने के लिए denied impulses यानि एस्वीकार आवे कहते हैं। ये वे impulses हैं जो हमारी inner need पर based होते हैं, जो हमारी natural selection process से, हमारी पहचान के गहरे हिस्से से उत्पन होते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन सभी impulses यानि आवेगों का क्या होता है, जिने आज तक denied किया गया है, या ये बस योहीं चले जाते हैं इसके बारे में डगलस आगे कहते हैं कि ये impulses अगर हम या कोई और कुछ करता है और किसी तरह से हमारे विचारों से मेल खा सके तो ये कुछ कर सकते हैं इन्हें हम हमारे mental environment के साथ balance में ला सकते हैं लेकिन क्या यह संभव है कि हम अपने mental environment को वापस balance में ला सकते हैं हाँ इसके लिए कई तकनिके उपलब्द हैं एक बच्चे के लिए तो सबसे natural तरीका यह है कि उसे बस रोना है क्योंकि इन एस्विकरती और अधूरे आवेगों को समेटने के लिए रोना एक natural mechanism यानि प्राकरतिक तरीका है इस बुक के अनुसार व लोना हमारे मन में negative रूप से charged power को पाहर निकाल देगा और हमें वापस balance की स्थिते में ले आएगा भले ही हमारा मूल आवेग कभी पूरा नहीं हुआ हो लेकिन इसके साथ समश्या यह है कि ज़्यातर समय गटनाओं को इस तरह से अपना natural course पूरा करने की अनुमती नहीं द जाता है जबकि अब तो हम बच्चे भी नहीं रहे हैं बहुत से कारणों से कई adults यह पसंद नहीं करते कि उनके बच्चे विशेश कर लड़के रोएं इसके लिए वे वह सब कुछ करते हैं जो वे कर सकते हैं बहुत से कारणों से adult बच्चों को यह समझाने की आवशकता मह जबूर किया जा रहा है जो वे नहीं करना चाहते हैं यहां तक कि अगर adults इसकी कोशिश भी करते हैं तो इस बात की कोई guarantee नहीं है कि वे अपने इस imbalance को समेटने के लिए प्रयाप्त परभावी होंगे अब आप सोचिए कि यदि इन आवेगों को समेटा नहीं गया तब क्या होगा धीरे धीरे ये आवेग accumulate होते रहते हैं और किसी दिन आप उन्हें देख सकते हैं कि वे अपने आपको नशे की लत में प्रकट करते हैं और इसी तरह का कोई एक कंपल्सिव behavior pattern अपना लेते हैं डगलस आगे कहते हैं कि एक lose thumb rule के अनुसार अगर हम सोचते हैं कि हम adult होते होते हम आसानी से addict बन सकते हैं बुक में दिये गए उधारन के अनुसार बहुत से लोग attention के addict होते हैं ये वो लोग होते हैं जो अपनी और दूसरों का ध्याना करशित करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं इसका सबसे आम कारण यह है कि उनका मानना है कि जब वे छोटे थे तब उन्हें परियाप्त ध्यान नहीं मिला या जब यह उनके लिए महतोपूर्ण था तो उन्हें यह नहीं मिला किसी भी मामले में इस तरह का अभाव अनसुल जी emotional energy बन जाती है जो उन्हें उन तरीकों से व्यवहार करने के लिए मजबूर करती है जो addiction को satisfy करेंगे हम सबी के अंदर विद्यमान इन ऐसंगत ऐस्विकरत आवेगों के बारे में हमें इसलिए जानना और इन्हें समझना महतोपूर्ण है कि यह हमारे focused रहने और हमारे trade के लिए अनुशाशित और consistent approach अपनाने की हमारी ability को कैसे प्रभावित कर सकते हैं सुरक्षा कर्मी trading environment में effectively काम करने के लिए हमें अपने behavior को direct करने के लिए rules और boundaries की आवशकता होती है trade का यह है एक simple fact है कि समभावित trader खुद का जो हम सोच सकते हैं उससे भी बारी नुकसान कर सकता है जो नुकसान उसके अनुपाद से बाहर हो सकता है डगलस के अनुसार ऐसे कई प्रकार के trade होते हैं जिसमें loss का risk unlimited होता है इस तरह से खुद को नुकसान पहुचाने की possibility को रोकने के लिए हमें specialized mental discipline के perspective के रूप में एक internal structure बनाने की जरूरत है जो हमारे behavior के लिए एक guide की तरह काम करे ताकि हम हमेशा अपने सरवत्तम हित में कारिया कर सकें यह structure हम सभी में मौझूद होनी चाहिए क्योंकि society की तरह market यह हमें नहीं सिखाती है market तो behavior pattern के रूप में केवल खरीदने या बेचने के आवसर की और इशारा करती है यही इसका structure है इसी simple indication के साथ ही यह structure समाप्त भी हो जाता है इसके अलावा आपके behavior को direct करने के लिए कोई और formal rule नहीं है market एक धारा की तरह है जो निरंतर गती में है यह ने तो शुरू होती है ने ही रुकती है और ने ही किसी की प्रतिक्षा करती है market जब बंध होती है तब भी कीमतों में मंदी तेजी बनी रहती है आज तक एसा कोई नियम नहीं बना है कि किसी दिन की शुरूआती कीमत एक दिन पहले बंध होने वाली कीमत के समान होनी चाहिए समाज हमें एसे boundaryless environment में प्रभावी डंग से कारिय करने के लिए तयार नहीं करता है कुछ लोग trading को gambling कहते हैं जो सरवता सही नहीं है क्योंकि gambling में inbuilt structure होते हैं जो उन्हें trade से बहुत अलग बनाते हैं यह trade से बहुत कम खतरनाक भी होते हैं उधारन के लिए यदि हम black jake खेलें तो सबसे पहले हमें यह तय करना होगा कि हम कितना दाओं पर लगाने जा रहे हैं या कह सकते हैं कि कितना risk उठाने जा रहे हैं gambling का यह एक ऐसा option है जिसे हम खेल के नियमों द्वारा अपनाने के लिए मजबूर है अगर हम selection नहीं करते हैं तो हमें gambling का मोका नहीं मिलेगा लेकिन trading में आपको swim को छोड़ कर कोई भी पहले से यह तय करने के लिए मजबूर नहीं करेगा कि आप कितना जोखिम उठाएंगे यहां हमारे पास वास्तों में एक unlimited environment है जहां किसी भी क्षण कुछ भी हो सकता है ट्रेडिंग में केवल consistent winner ही ट्रेड करने से पहले अपने जोखिम को define करते हैं बाकी सभी रिस्क को पहले से define करने की वास्तों का सामना करने की बज़ाई यह मान बैठे हैं कि प्रतेग ट्रेड का एक संभावित result होता है वह कोई trade कितना भी आच्छा हो वह उसमें भी हार सकता है external structure के बिना एक विशिष्ट trader को अन्यथा सोचने के लिए force किया जाता है वह किसी भी प्रकार के justification, rationalization और destroyed logic को मान कर यह विश्वास करते हुए कि वह loss दे ही नहीं सकता और trade में कूद पड़ेगा उनका यही bullet proof confidence उनके इस advanced risk assessment को relevant बना देता है gambling की तरह यह trading में सच नहीं है trade में कीमते लगातार गती में रहती है कुछ भी तब तक शुरू नहीं होता जब तक आप इसे तै नहीं करते यह तब तक चलता रहता है जब तक आप चाहते हैं और यह तब तक समापत भी नहीं होता जब तक आप इसे खत्म नहीं कर देते हैं हो सकता है कि आपने जो भी योजना बनाई है या आप कुछ करना चाहते हैं उसके बावजूद कई psychological factor आपके रास्ते में आ सकते हैं जिससे आप विचलित हो सकते हैं अपना मन बदल सकते हैं आप डर सकते हैं या आप अति आत्म विश्वासी हो सकते हैं दूसरे शब्दों में आपको एनिश्चित तरीके से व्यवहार करने के लिए मजबूर करने के कई कारण उभर सकते हैं जिनके बारे में आपने कभी सोचा तक नहीं था, जो अनपेक्षित थे, गैंबलिंग का एक फॉर्मल अंत होता है, लेकिन ट्रेडिंग का कोई फॉर्मल अंत नहीं होता है, मार्केट आपको तब तक ट्रेड से बाहर नहीं करेगी, जब तक आप खुद ट्रेड को स्माप्त करने के लिए एक reliable mental structure को develop ने कर लें जो हमेशा आपके सर्वत्तम हित में काम करे या फिर आप एक inactive loser बन सकते हैं इसका सीधासा मतलब यह है कि जब आप loss वाले trade में होते हैं तब आपको loss के लिए कुछ भी करने की आशकता नहीं है आपको इसकी तरफ देखना तक नहीं है अपना काम बखू भी करेगी और आपसे आपकी हर चीज यानि बहुत कुछ आपसे छिन लेगी डगलस के अनुसार trade के कई paradox में से एक यह भी है कि यह एक ही समय में आपको gift भी दे सकती है और एक अभिशाब भी दे सकती है trade का gift यह है कि आप जो कुछ भी करते हैं उस पर आपका पूरा control हो सकता है और अभिशाब यह है कि आपके behavior को guide करने के लिए कोई external rule या boundaries नहीं है जब हम consistent winning के लिए कुछ उपाई कर रहे होते हैं तब trading environment के unlimited features के साथ काम करने के लिए यह आवशक है कि हम कुछ हद तक सैयम और आत्म नियंतरन यानि self control के साथ काम करें हमारे behavior को direct यानि निर्देशित करने के लिए हमें जिस structure की आवशकता है वह है आपके mind में आपकी स्वतंत्र इच्छा से एक सचेत कारिये के रूप में उत्मन होती है नहीं तो आने वाले समय में बहुत सारी problems का सामना करना पड़ सकता है समश्या नियम बनाने की इच्छा क्या आप अभी तक किसी एसे व्यक्ति से मिले हैं जो ट्रेडिंग में तो विश्वास रखता हो लेकिन सेट आफ रूल्स की थियोरी का विरोध करता हो एसा व्यक्ति डगलस को भी उनके जीवन में कभी नहीं मिला प्रतीरोध कभी स्पष्ट नहीं होता बलकि यह बहुत सुक्षम होता है डगलस इस बारे में बिना किसी लाग लपेट के स्पष्ट रूप से कहते हैं कि हम एक तरफ तो यह कहते हैं कि यह नियम बेहद कारगर है लेकिन दूसरी तरफ इन्हें अपनाने का हमारा कोई इरादा भी नहीं है यही प्रतीरोध का लोजिकल सोर्स है हमारे ज्यादातर मेंटल स्ट्रक्चर हमें हमारे सामाजिक पालन पोसन से और अन्य लोगों दुबरा किये गई विकल्पों के आधार बने हैं यह हमारे दिमाग में तो बस गई थे लेकिन इन्हें पैदा होने का मौका नहीं मिला था जो एक महतोपूर्ण बेहद है हमारे मेंटल स्ट्रक्चर को अपनाने की प्रोसेस में हमारे एक्सपिरियंस और आवेगों ने ही नेचर ओफ एक्जिस्टेंस को ट्रांसफर करने उन्हें व्यक्त करने और सीखने के लिए नकार दिया था जो हमारे अंदर नेराशा, क्रोध, अपरादबोध और ग्रणा क के रूप में मौझूद है, इस नेगेटिव फिलिंग्स का कलेक्शन ही हमारे मेंटल एनवर्मेंट में एक पावर के रूप में वर्क करता है, इससे हम उन सभी चीजों का विरोध करते हैं, जो हमें हमारी उस फ्रीडम से दूर कर देती है, जिससे हम जो चाहते हैं और कारण होता है, यही वह कारण है जिससे हमें रूल्स और बाउंडरीज के डिवलिप्मेंट के लिए एक नेचरल बेरियर महसूस होता है, जो हमारे बीहेवियर को उचित रूप से डायरेक्ट कर सकते हैं, यह ऐसा लगता है जैसा की हमें एक ऐसा टापू मिल गया है, जहां हमें कुछ भी करने की complete freedom है, और फिर आचानक से, पीछे से कोई हमारे कंदे को थपतपाता है, और कहता है, अरे आपको rules बनाने होंगे, और इतना ही नहीं, आपको उन rules पर चलना भी होगा, यानि उन्हें 100% follow करने के लिए discipline में रहना होगा, rules की आवशक्ता तो पूरी तरह कैसे समझ में आ सकती है, लेकिन उस समय इन्हें बनाने के लिए प्रेड़ना उत्पन करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, जब हम अपने जीवन के ज्यादातर हिस्चे को rules से मुक्त करने का प्रियास कर रहे होते हैं, एक structural trading system develop करने और उसका पालन करने के लिए हमारे प्रत अपनी सभी निराशाओं को समेटना पड़ेगा और आपको इनका दर्द भी महसूस नहीं होगा, डगलस ने कई traders के साथ काम किया है, जिनोंने अपने consistent के objective को achieve किया है, और उन्होंने अपने denied impulses के backlog को solve करने के लिए कुछ भी नहीं किया था, हालांकि आपको उस तरह के mental structure क develop करने में कितना प्रियास और ध्यान करना पड़ सकता है, जो negative impressions की भरपाई करके denied impulses को structure में ला सकता है, यह आपको आश्वस्त करेगा कि आप एक trader के रूप में कितने success होंगे, समश्या, जिम्मेदारी लेने में विफलता, कुछ दिन पहले मैं internet पर कुछ सर्च कर रहा था उसी दोरान मैंने एक blog post पड़ी और उस में से कुछ बातें मैंने अपने diary में note करके रख ली, उस website का नाम है iitv-bandhu.org जो शायद एक iitian speak जैसा कुछ blog था, मैं जिस blog का जिकर कर रहा हूँ, उसका title था, क्या ऐस फलता के डर से आप पिछड रहे हैं, इस blog में से जो बाते म उनमें लिखा था कि कोई भी ऐस सफल होना पसंद नहीं करता है, जो 100% सही बात है और इससे कोई भी ऐस एहमत नहीं होगा, शायद आप भी नहीं, लेकिन इस ऐस सफलता का डर कुछ में इतना जादा होता है कि वे इसकी डर की वज़े से नई चीजों की कोसिस करना भी देते हैं, इस डर को छोडने के लिए आपको शुरुआत करने के कुछ सिंपल स्टेप्स इस ब्लोग में बताए गए हैं, जिने इस ब्लोग पर जाकर आप डिटेल से पढ़ सकते हैं, वे स्टेप्स इस परकार से हैं, नमबर एक, आप जो भी पोजिटिवली करना चाहते ह उसकी अभी शुरुवात कर दें, नमबर दो, केवल अपने कंट्रोल की चीजों पर फोकस्ट रहें, नमबर तीन, माइंडफुलनेस का अभ्यास करें, नमबर चार, इसे सिर्फ अपने पास ने रखें, नमबर पांस, उन परिस्टितियों को पहचाने, जो आपको बुरा म महसुस कराती है, और नमबर च्छे, इस बात पर गोर करें, कि आप खुद से क्या कह रहे हैं, इस ब्लोग में मुख्यता यह कहा गया है, कि हम से संबंदित कोई भी काम, जब तक हम शुरू नहीं करते, तब तक यह शुरू नहीं हो सकता, यह तब तक चलता है, जब तक हम होता, जब तक हम रुकने का फैसला नहीं करते, हमारी सभी स्टार्टिंग, वर्किंग और क्लोजिंग, हमारे पास उपलब्द जानकारी पर डिपेंड होती है, कि हम उपलब्द जानकारी की कैसे इंटर्प्रेटेशन करते हैं, और अपने इंटर्प्रेटेशन पर कैसे का चाहते हैं जो ट्रेडर अपने interpretation और कारियों के results के लिए जिम्मेदारी स्विकार करने के लिए तयार नहीं है वे बस अपने लिए problems ही create करते हैं वह है एसी किसी भी activity में भाग नहीं लेगा जो उसकी पसंद की complete freedom देता है वह है इसलिए इसमें participate नहीं करता क्योंकि वह है जिम्मेदारी से बसता फिरता है ट्रेडिंग की सबसे important खास बात यह है कि यदि आप इसमें consistent results पाना चाहते हैं तब आपको इस आधार से starting करनी होगी कि results चाहे जो भी हो आप इसके लिए पूरी तरह से responsible हैं कुछ ट्रेडर इस responsibility के level को trading की starting से पहले ही accept कर लेते हैं जो trader responsibility के बिना trading करते हैं उसे random trading कहते हैं जो कि बिना किसी trading strategy को define किये होती है जिसे डगलस unplanned trading के रूप में define करते हैं यह trading की unorganized approach है जो आपको यह पता लगाने की permission नहीं देता है कि क्या चीज consistently काम करती है और कौन सी चीज काम नहीं करती है यह randomness आपको बिना responsibility की unstructured freedom देती है जो आपके corpus को कभी भी डूब हो सकती है कुछ traders के मन में यह प्रशन या कहें एक logic हो सकता है जो सभाविक है कि अगर consistent रहना possible नहीं है तो फिर हमें वास्तों में responsibility लेने की क्या उशकता है परन्तों इस logic के साथ में एक समश्या है कि market का हमारा direct experience हमें इस से कुछ अलग कहानी बताता है कि same behavior pattern खुद को बार-बार present करते हैं भले ही हर personal pattern का result random हो लेकिन pattern की एक series का result statical रूप से विश्वश्वश्णिया होता है यह market का एक विरोदाबास यानि paradox ही है लेकिन इसे आसानी से एक disciplined organized और consistent approach के साथ solve किया जाता है यहां डगलस कहते हैं कि उन्होंने बहुत सारे से traders के साथ काम किया है जो next day के लिए market analysis और trade की योजना बनाने में घंटों खर्च करते हैं लेकिन फिर अगले दिन वहें नहीं किया जो उन्होंने इन घंटों के analysis के दोरान सर्च किया था बलकि कुछ और ही किया उनकी अगले दिन की trade का base आम तोर पर उनके friends के विचार या फिर दलालों के सुझाव ही होते थे दरसल जिन ट्रेडों की उन्होंने मूल रूप से planning की थी उन पर action नहीं किया और अगले दिन के वे share ही winner थे जब हम अपने swim के विचारों पर कारिय करते हैं तो हम अपनी रचनात्मक शमताओं पर कारिय कर रहे होते हैं इससे हमें तुरंत यह reaction मिलता है कि हमारे विचारों ने कितनी अच्छी तरह से काम किया दूसरी और जब हम एक unplanned random trade करते हैं तो friend या agent को उनके गलत विचारों के लिए दोश दे कर अपनी responsibility को transfer करना बहुत आसान है यह एक fact है कि किसी भी trade में winner बनने का potential होता है लेकिन फिर भी कुछ trader नियमों को अन देखा करते हुए अपने गलत दाओं चलते हैं और फिर इस गलती को trade पर डालने की कोशिश करते हैं अगर आप एक consistent winner trader बनना चाहते हैं तब आपको trading के नियमों को follow करना ही पड़ेगा यह चाहे आप अभी करें या फिर थोड़े समय के बात कर लें डगलस ने बुक में इस problem को समझने के लिए एक मज़ेदार उधरन दिया है इसके अनुसार यदि आप एक बंदर को कोई एक काम करना सिखा देते हैं फिर हर बार इसे करने के लिए उसे लगाता reward देते हैं तो बंदर जल्दी ही इन results को अपने परियासों के साथ जोड़ना सीख जाता है फिर अगर आप इस काम के लिए उसे reward देना बंद कर देते हैं तो बहुत कम समय में ही बंदर उस काम को करना बंद कर देगा बंदर अपनी पावर को कुछ ऐसा करने में बिलकुल भी बरबाद नहीं करेगा जिसके लिए उसे reward नहीं मिलेगा लेकिन अगर आप उसे बिना किसी सेडूल के रेंडम ले रिवार्ड देना शुरू कर देते हैं तब बंदर को यह नहीं पता चलेगा कि उसे किस काम को करने के लिए रिवार्ड मिल रहा है अब बंदर के दृष्ट कोन से काम बंद करने का कोई कारण नहीं है वह उस काम के लिए रिवार्ड के के लिए कहा जाए तो वे कहेंगे कि इसका शायद उत्सा उत्प्रेरक रसाइनों यानि यूफेरिया इंडूसिंग कैमिकल से कुछ लेना देना हो सकता है ये हमारे दिमाग में तब रिलीज होते हैं जब हम किसी सुखद आस्चरिया का अनुभव करते हैं इसका मतलब है कि ज और रिसोर्च को बिना किसी मुश्किल के खर्च करना जारी रखते हैं कहीं यही अडिक्शन हमारे अंदर तो नहीं क्योंकि वास्तों में कई लोगों के लिए यह बहुत व्यस्नी हो सकता है और उन्हें इसके बिना अपना जीवन खाली सा महसूस होने लगता है वे इसी व इस रजल्ट की अपेक्शा करते हैं और हम उसे पाने में बार बार फेल हो रहे होते हैं तब हम निराश होते हैं और बुरा महसूस करते हैं इस बार बार फेल होने के परिणाम सुरूप यह संभवना बिलकुल भी नहीं है कि हम कुछ ऐसा करते रहेंगे जो हमें पता है कि ह हमें emotional दर्द देगा, हम इसे अब बंद करने के भी सोच सकते हैं। किसी भी तरह की addiction के साथ यह समश्या है, कि यह हमें choice-nessless, यानि विकल्प हिंता की स्थिते में लाकर छोड़ देता है। हमारा addiction, जिस हद तक हमारे मन पर हावी होगा, उसी हद तक हमारा focus और हमारे efforts उस addiction के objective को पूरा करने के लिए परियास करेंगे। इसके अलावा अन्य possibilities जो अन्य जरूरतों को पूरा करने के लिए मौजूद होती है, इस स्थिति में उन्हें नजर अंदास कर दिया जाता है या फिर खारिज कर दिया जाता है। हम अपनी addiction को संतूष्ट करने के अलावा किसी अन्य तरीके से कारिय करने में शक्ती हीन महसूस करते हैं। Random Rewards की लत ट्रेडर्स के लिए विशेश रूप से बहुत दुखत होती है, क्योंकि यह काम में consistency पैदा करने वाले mental structure बनाने के resistance का एक और source होता है। Mental Environment Development से यह तातपरिय है कि व्यक्ती की उन सभी मानसिक योग्यताओं और क्षमताओं में व्रदी और विकास से है, जिसके परिणाम सोरूप व्यक्ती बदलते हुए परिवेश के साथ ठीक परकार एड़ेस्ट करता है और समस्त कठेनाईयों का हल डूडने अपनी मानसिक शक्तियों को समर्थ पाता है। हमारा जन्म जिस भी सोशल एंवार्मेंट में हुआ है, उसमें हमारे पालन पोशन ने हमें कारिया करने के लिए प्रोग्राम किया है। उसमें से ही हमने अपनी जरूर्तों, चाहतों और इच्छाओं को पूरा करने के लिए थिंकिंग स्ट्रेटेजी पैटर्न बनाने की पावर हासिल की है। हमने केवल अपनी जरूरतों चाहतों और इच्छाओं को पूरा करने के लिए एक दूसरे पर निर्वर रहना ही नहीं सिखा है बलकि हम जैसा चाहते हैं उसके अनुरूप सब के साथ तालमेल बैठा कर अपने गोल्स को अचीव करना सिखा है ट्रेडिंग मार्केट भी हमें सोशल एंवर्मेंट की तरह लग सकती है क्योंकि इसमें बहुत सारे लोग शामिल होते हैं लेकिन ऐसा नहीं है यदि आज के आधुनिक समाज में हमने बुनियादी जरूरतों को पूरा करने के लिए एक दूसरे पर निर्वर रहना सीख लिया है तो हम मार्केट के माहुल को एक साइकलोजिकल जंगल के रूप में destroy कर सकते हैं जहां हर आदमी या औरत खुद के लिए काम करते है यहां पर ने के बने हम अपने profit के लिए कुछ भी करने के लिए मार्केट पर निर्वर नहीं रह सकते हैं क्योंकि मार्केट में जो कुछ फिरफेर करना सीख कर अपनी जरूरतों चाहतों और इच्छाओं को पूरा करने में परभावी हो गए हैं। लेकिन फिर भी हम अपने आपको एक ट्रेडर के रूप में एसे माहूल में पाते हैं जो किसी भी चीज को नहीं जानता। वह किसी की परवान नहीं करता या किसी भी तरह की प्रतिकरिया नहीं देता है एसे माहुल में हमारे लिए यह जानना बेहद इंपोर्टेंट है कि वह हमें कहां पर पहुंचा कर छोड़ता है। तक हम सभी ने external environment को अपने internal environment के अनुरूप बनाने की तकनीक सीखी या विक्षित की है लेकिन समझा यह है कि इन में से कोई भी तकनीक मार्केट में काम नहीं करती है जब तक आप बहुत बड़े ट्रेडर नहीं हो तब तक मार्केट किसी भी तरह से kontrol या हेयर फेर का की बजाए अपने स्विम के behavior को market information के बारे में अपने perception और interpretation को control करना सीख कर उसे और बेहतर बना सकते हैं अगर हम सोचते हैं कि हम यह कैसे सीखें कि हमारा परिवेश जैसा हम सोचते हैं उसके अनुरूप हो और उसका remote control हमारे हातों में होना चाहिए तो डगलस की यह बुक कहती है कि आपको इसकी बजाई यह सीखना चाहिए कि हम खुद को वह अपने विचारों को कैसे कंट्रोल करें वास्तों में तभी हम market की किसी भी information को most objective द्रिश्टिकोंड से देख और समझ सकते हैं जिसमें हम अपने profitable mental environment structure को बेहद मजबूत बना सकें ताकि हम एक trader के रूप में हमेशा उस तरीके से बिहेव करें जो हमारे trading objective के हमेशा सरोतम हित में हो धन्यवाद hindi audiobook.com आपका दिन शुब हो trading in the zone chapter 3 जिम्मेदारी उठाना hindi audiobook.com में आपका स्वागत है आज के chapter पर बात करने से पहले हम पिछले chapter number 2 के important topics को revise कर लेते हैं ताकि हम जिम्मेदारी से आगे बढ़ सकें chapter 2 का title है trading की लट और इसके खत्रे जिसमें सबसे पहले तो हमने यह जाना कि हमारा यह attraction कहीं एक दिमाग का कीड़ा शांत करने के लिए तो नहीं है अगर ऐसा है तो अभी से इस लट को छोड़ने का प्रियास करना चाहिए जब आप chapter 2 को सुनते हैं तब आप यह बखुबी सीखते हैं कि इस कीड़े की पहचान कैसे की जाए इसका दूसरा topic था कि हमें बाहरी खत्रों से ज़्यादा अपने आंत्री खत्रों से सावदान रहने की आउशकता है इसका सीधा सा मतलब है कि बाहरी खत्रों को हम समय से पहले भाब कर अपना बचाव कर लेते हैं लेकिन आंत्री खत्रे हमें इसका आउसर नहीं देते इन आंत्रीक खत्रों की जड़े हमारे बच्चपन में होती है जिने पहचानना काफी मुश्किल होता है इसलिए इन से तब तक नहीं बचा जा सकता जब तक हम स्वेम अपने मानसिक खत्रों की पहचानने कर लें। इस चैप्टर में हमने जिस तीजरे टोपिक पर बात की थी वह है था सेफगार्ड यानि हम अपने ट्रेडिंग करियर के इंटरनल और एक्स्टरनल इनवायरमेंट को कंट्रोल और बैलेंस कैसे रखें। इसमें मौझूद खत्रों से कैसे निप्टें हमें ट्रेडिंग के खत्रों से बचने के लिए किस तरह के बुलेट फूरूप सेफगार्ड की आवशकता है जिसके बारे में चैप्टर दो सबसे बहतरिन तरीके से आपको सिखा सकता है कि आप एक बहतरिन ट्रेडिंग स्ट च्रक्छर को कैसे डिवल्प कर सकते हैं… दूसरों पर डालना चाहते हैं तीसरी समश्या है कि हमें स्पेसिफिक रिजल्ट नहीं बलकि कभी भी और कुछ भी मिलने की उमीद हर समय रहती है हलांकि जिसकी कोई गारंटी नहीं है लेकिन अपने सैटिसफेक्शन के लिए ट्रेडिंग के रूल्स को ब्रेक करते रहते हैं उनका ठीक से पालन नहीं करते और चोथी समश्या यह है कि हम बहुत कम ही बार यह प्रियास करते हैं कि हमारे इंटरनल और एक्स्टरनल एन्वार्मेंट में तालमेल स्थापित हो हम जीवन में बहुत कम बार ही अपने समश्याओं पर ध्यान देते हैं और यह तब होता है जब तक हमारा किसी बड़े खत्रे से सामना नहीं हो जाए जिसकी वज़े से हम यह नहीं समझ पाते हैं कि आखिर हमारे चीप रेजल्ट्स के लिए कौन से कारण जिम्मेदार हैं हम उनसे कैसे निवट सकते हैं और एक ऐसे ट्रेडर बन सकते हैं जो कंसिस्टेंट विनर के तोर पर ट्रेडिंग करे आईए अब बढ़ते हैं बेताब जी के नाम से एक पोस्ट लिखी गई जिसका टाइटल था सफलता के लिए जिम्मेदारी लेना जरूरी है जो मार्क डगलस की इस फेमस बुक ट्रेडिंग इंदा जोन के और विसेसकर चैप्टर तीन पर एकदम सटिक बैठती हैं इस पोस्ट के अनुसार यदि आ दूसरों की जिम्मेदारी समझना है अगर किसी भी काम का रिजल्ट गल्त हो जाए उसकी जिम्मेदारी लोग दूसरों पर डाल कर खुद को उस बाहर से मुक्त समझ लेते हैं और ऐसे बिहेव करने लगते हैं मानो उन्हें इसके बारे में कुछ भी मालूम नहीं है इसके जिम्मेदारी लेना उसे समझना और उसे पूरा करना सफलता की और पहला कदम होता है क्या आपको लगने लगा है कि आप हालात के मारे हुए एक मजबूर इंशान है जिसके जीवन में बहुत कुछ बस के बाहर है यदि आपको वास्तों में ऐसा लगने लगा है तो यह पोस्ट में प्रचारिय जी ने अपने सोले वर्षों के प्रचारिय के तोर पर किये गए कारियगा अनुभव भी शेयर किया है जिसे आप इस पोस्ट में अवश्य पढ़ हैं अगर आपके द्वारा किये गए काम का रिजल्ट आपकी अपेक्षा के अनुसार नह आए तो इसका कारण स्वयम में ढूनना चाहिए और फिर उसमें सुधार लाने के प्रयास किये जाने चाहिए किसी भी खराब रिजल्ट के लिए अगर आप हर समय अपना बचाओ करते रहेंगे और इसका कारण किसी दूसरे व्यक्ति परिश्टिति या फिर कोई दूसरे कारण को म भानी होगी आप अपने जीवन में क्या बनना चाहते हैं ट्रेडिंग से क्या रजल्ट लाना चाहते हैं इसके बारे में आपका क्या निरने होगा इन सब कामों की जिम्मेदारी किसी और की कैसे हो सकती है यह तो केवल आपकी ही जिम्मेदारी है इसलिए पूरी जिम्मेद के सपने साकार कर सकें जो व्यक्ति अपनी जिम्मेदारी स्विकार करता है वह अपनी सारी उर्जा संचित करके कारिये करता है और यही सत्य है अपने जीवन के जिम्मेदारी लेना आपको शक्ती, सफलता वह मांसिक बल देता है आपके स्वाभिमान को बढ़ाता है और यही आपके जीवन की खुशियों का कारण बनता है अपने जीवन की जिम्मेदारी लें अपनी किस्मत को कोसने के बजाए अपनी गाड़ी का स्टेरिंग स्विम संभालें इस खूब सूरत और प्रेणादायक लेक के लिए मैं अपनी वै आप सभी की और से प्रिंसिपल आलोग बेताब जी का दिल से हार्दिक धन्यवाद करता हूँ हालांकि जिम्मेदारी लेना शब्द सुनने में सरल लगता है लेकिन इसकी आवधारना को समझना और इसे ट्रेड में व्यवहार में लाना आसान नहीं है डगलस के अनुसार अपने ट्रेड में जिम्मेदारी लेना और सभलता के उप्यूक्त सिधान्तों को सीखना एक दूसरे से जुड़ा हुआ है आपको यह समझना होगा कि एक ट्रेडर के रूप में आपकी सभलता के लिए आप किस तरह से जिम्मेदार है तब ही आप उन विशेस्ताओं को अपना सकते हैं जो आपको उन चुनिंदा ट्रेडर के ग्रूप में शामिल कर पाएगा जो मार्केट में कंसिस्टेंटली सभल हो रहे हैं चैप्टर एक के लास्ट में डगलस ने कहा है कि आप जो कंसिस्टेंट सक्सेस ट्रेडर बनना चाहते हैं वह अभी तक मौजूद नहीं है इसके लिए जैसे एक मूर्तिकार एक मोडल को रूप देता है वैसे ही आपको अपने एक फ्यूचर का नया एडिशन ल जो आपके सक्सेस के पैशन से प्रेरित हो इन टूल्स को यूज करने का आपका मीडियम क्या है क्योंकि एक मूर्ति बनाने वाला मूर्तिकार मूर्ति बनाने के लिए कई माध्यमों में काम करना चुन सकता है जैसे मिट्टी, संगमरमर और धातुवादी यदि आप अपनी परसनेलिटी का एक नया कंसिस्टेंट वीनर एडिशन बनाना चाहते हैं तो आपके पास इसके लिए केवल आपका बिलिफ और एटिटूड ही आपके काम आएगा डगलस इसके बारे में कहते हैं कि आपके इस आर्टिस्टिक एवेंडर का मीडियम आपका मेंटल एन्वार सकते हैं इस बुक में राइटर मानते हैं कि आपका अल्टिमेट गोल कंसिस्टेंसी है यदि आप अधिकांस ट्रेडर की तरह सोचते हैं तो आपको उपलब्द अपर्चनिटी के पूरे पोटेंसियल का एहसास नहीं है इस पोटेंसियल को फील करने और जीवन में रियल ब सोचते हैं उन्होंने एक एसे मेंटल स्ट्रेक्चर को डेवलप कर लिया है जो उन्हें बिना किसी धर के ट्रेडिंग करने की परमिशन देता है और साथ ही साथ उन्हें लापरवा बनने और भै आधारित गलतियों को करने से रोकता है इस माइंड सेट में कई कमपोनेंट् लेकिन असल में सक्सेस ट्रेडर ने अपने ट्रेडिंग पर भै और लापरवाई से पढ़ने वाले इफेक्ट को लगबग समाप्त कर दिया है ये दो फंटामेंटल यानि मूल भूत आवशकताएं सक्सेसफूल ट्रेडर्स को कंसिस्टेंट रेजल्ट प्राप्त करने की जिस समय आप भी इस मेंटलिटी को डेवलप कर लेंगे तब आप भी बिना किसी डर के ट्रेड करने में सक्षम हो जाएंगे जिससे आप कई तरह की भै आधारित गलतियों के प्रती समवेदन शिल नहीं होंगे जो रेशनल आइजिंग यानि किसी भी गलती को युक्ती बनाने आउचेतन रूप से विक्रत जानकरी और हैजिटेटिंग यानि जिजगने से होती है एक बार जब आपका यह डर खत्म हो जाता है तो इसके बाद इन गलतियों को दोबारा करने का कोई कारण शेष नहीं बचेगा और इसके परिनाम सो रूप वे आपके ट्रेड से लगवग गाइब हो जाएंगी किसी भी समीकरण के दो पहलू होते हैं उसी तरह डर को खत्म करना केवल आधा समीकरण है इसका दूसरा आधा पहलू अपने आप में संयम विक्षित करने की आवशकता है उतकरष्ट एकसिलेंट ट्रेडर ने यह सीख लिया है कि उत्सा के नकारात्मक प्रभावों या जीतने वाले ट्रेडों से आने वाले अति आत्म विश्वास का मुकावला करने के लिए आंत्रिक अनुशाशन और मांसिक तंत्र होना बेहदावशक है डगलस के अनुसार अगर आपने एक ट्रेडर के रूप में अपने आपको मोनिटर और कं एक ट्रेडर की मेंटेलिटी डेवलप करने के अपने एफर्ड्स पर फोकस करना चाहिए तब हमें यह देखना होगा कि आखिर यह इतना आसान होने के बावजूद इतने सारे ट्रेडर सक्सेस क्यों नहीं होते हैं लेकिन वास्तों में ऐसा नहीं है क्योंकि नए ट्रेडर consistent winner traders की तरह सोचना सीखने के बजाए वे सोचते हैं कि वे market के बारे में सीख कर ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कैसे कमा सकते हैं नए trader के लिए इस तरह के trap में नए पड़ना लगभग असंबहुसी बात है ऐसे कई psychological factor है जो यह मान लेना बहुत आसान बना देते हैं कि यह वही है जो आप markets के बारे में नहीं जानते हैं जो आपके loss और consistent results की कमी का कारण बनते हैं लेकिन यह बस इतना ही नहीं है आप जो consistency अपने trading में चाहते हैं वह आपके mind में है ने की market में जिस समय आप अपने बारे में अच्छा महसूस कर रहे होते हैं तब गलत होने, पैसे खोने और लापरवा बनने की परवर्ती के बारे में यह attitude और belief हैं जो की तकनीक या market ग्यान के अलावा सबसे अधिक नुक्षान का कारण बनता है यहां डगलस इसे समझने के लिए एक उधारन देते हैं कि यदि आप अपने पैसे के लिए एक fund manager का चुनाव करना चाहते हैं और इसके लिए आपके पास दो traders के option उपलब्द हैं अब आप किसे select करेंगे इसमें से पहला trader simple और mediocre trading technique का use करता है लेकिन उसके पास एक ऐसा दिमाग है जो trading के डर से बहबित नहीं होता है और दूसरा trader एक जबरदस एनलिस्ट है लेकिन वह market के डर से हमेशा बहबित रहता है हलांकि एक trader के रूप में यह डर नहीं होना चाहिए इसमें आपका सही selection स्पस्टर रूप से पहला trader ही होगा क्योंकि यह आपके पैसे से कहीं better result देगा याद रखें कि attitude हमेशा analysis या technique की तुलना में overall better result देता है यदि आपके पास सही attitude है सही mentality है तो trade आसान है डगलस यहाँ कहते है कि मुझे पता है कि इस पर विश्वास करना मुश्किल हो सकता है खास कर तब जब आप market के बारे में सब कुछ सीखने के लिए वर्षों से संघर्ष कर रहे हैं यहाँ दिल्चस्प बात यह है कि अधिकांश trader अपने करियर में किसी भी अन्य समय की तुलना में पहली बार ट्रेड शुरू करने के तरीके के ज़्यादा करीब होते हैं और बहुत से लोग तो ट्रेडिंग के खत्रों की एक बहुती ऐवास्त्विक अवधारना के साथ ट्रेड करना शुरू करते हैं जब आप विशेश रूप से पहले ट्रेड में जीत जाते हैं तब यह संभावना सबसे ज़्यादा हो जाती है कि आप दूसरी ट्रेड में बहुत कम या बिना किसी डर के जाते हैं और अगर इसमें भी जब वह ट्रेडर जीत जाए तब वह अगली ट्रेड में और भी कम चिंता के साथ जाएगा इसी तरह हर जीत आपको इस बात के लिए आश्वर्ष्ट करती है कि डरने की कोई बात नहीं है ट्रेड तो पैसा बनाने का सबसे आसान संभव तरीका है और यही डर की कमी आपके मन की एक लापरवा स्थिति में बदल जाती है आपने यह अनुवाव किया होगा कि ऐसी मन की स्थिति होने पर जिसमें आपको बिलकुल भी कोई डर नहीं होता है और आप सहज रूप से कारिया करते हैं और प्रतिकिरिया भी करते हैं आप अन्य ओप्शन पर विचार भी नहीं करते हैं ने ही आप रजल्ट पर विचार करते हैं, और ने ही स्विम इसका कोई अनुमान लगाने की कोशिश करते हैं, एसी स्थिति में आप जो कुछ भी करना चाहते हैं, ठीक वैसा ही होता है, यह है आपके आउचेतन मन से स्वभाविक ही होने लगता है, यह है आपके मन की एक एसी अवस्था होती है जिसमें आप स्वभाविक रूप से रचनात्मक होते हैं और जब आप अपने कामों के बारे में तरक संगत या फिर सचेत रूप से सोचना शुरू करते हैं तो आप इससे बाहर निकल जाते हैं इस तरह आप एक पोजिटिव जीत के एटिटूड को डेवल होंगे जो आपके इन परियासों से पोजिटिव रजल्ट की उम्मीद के रूप में आपकी पोजिटिव जीत के एटिटूड को डिफाइन कर सकते हैं महान एथिलिटों के पास भी जीतने वाला यही एटिटूड होता है जो उन्हें आसानी से अपनी गलतियों से आगे डेवलप नहीं करते लेकिन ट्रेडिंग की क्यूरियस अनामली यानि जिग्यासु विसंगती यह है कि यदि आप एक विनिंग ट्रेड से शुरू करते हैं तो आप ओटोमेटिक रूप से उस तरह की लापरवा मेंटलिटी का आनुभाव करेंगे जो कि खुद को डेवलप हैं इस तरह की लापरवास्थिती सफलता के लिए एक आवशक घटक है लेकिन यह उचित एटिटूड पर आधारित नहीं है यह तो बस अत्यधिक गलत फैमी के लिए एक नुस्खे का काम करती है जो ट्रेडिंग के लिए इमोशनल और फाइनेंशियल डिजास्टर दोनों का कारण बनती है शुरुवात में जीतने का मतलब यह नहीं है कि आप एक ट्रेडर बन गई है यह तो हमें उस मानसिक लेवल तक ले जाता है जिसे केवल सबसे कुशल लोग लगातार आधार पर अनुभाव करते हैं फैक्ट यह है कि अगर आपको लगता है कि जीतने वाले ट्रेड के लिए किसी तरह के स्किल की आवशकता नहीं है तो निश्चित रूप से आप ट्रेडिंग के लिए ट्रेड नहीं करते बलकि मेंटल कीडे को शांत करने के लिए ट्रेडिंग करते हैं किसी भी एफ़र्ट्स में जीतना ज्यादातर एटिटूड का काम होता है हाल इसे खेलों की competition activity के लिए प्लेयर को strategy बनाने के लिए physical skills के साथ साथ mental skills को भी develop करना होता है जब एक कम expert व्यक्ति एक बेहतर competitor को हरा देता है तब उसका निर्धरन कारक क्या होता है तो इसका जवाब है attitude आपको trading सीखने के लिए बहुत सारी skills की आशकता नहीं है आपको तो बस एक वास्तिविक जीतने वाले attitude सीखने की आवशकता है कभी कभी नए trader शुरुआती जीत की वज़े से अपने आपको एक विजेता की तरह महसूस कर सकते हैं और उन्हें market के so called guru लोग उनकी इस जीत को अपना हत्यार बना लेते हैं लेकिन इन analyst के पास skill तो है परन्तु जीत जीतने का attitude नहीं है ये analyst तो बस डर के मारे काम कर रहे हैं लेकिन नए trader को जीतने वाले attitude की भावना का अनुभव होता है क्योंकि वह डरता नहीं है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि उसके पास वास्तों में जीतने का attitude है हारना और गलत होना ट्रेडिंग की inevitable reality यानि एपरि बचा सकता मार्केट आज भी बेहत uncertain है और इसमें किसी भी trader के लिए हर बार सही होने का विचार करने के लिए बहुत सारे variables available है तब क्या होता है जब एक नए ट्रेडर हार जाता है डगलस इस सवाल का जवाब कुछ इस तरह से देते हैं कि एक नए ट्रेडर ट्रेडिंग कर अपनी अपेक्षाओं और अनुभाव की व्याख्या कैसे करता है यह है उसके belief और attitude पर निर्भर करता है लेकिन तब क्या होगा अगर वह नया ट्रेडर इस विश्वास से काम करे कि ट्रेडिंग में नुक्सान से बचने का कोई संभावित तरीका ही नहीं है क्योंकि हारना ट्रेड का एक स्वभाविक रेजल्ट होता है इस mental attitude से यदि market वह रेजल्ट नहीं देता जो वह चाहता है तो इस स्थिती में उसे emotional pain होने वाला है जैसा कि डगलस ने chapter 1 में संकेर दिया था कि उन्हें यह emotional pain तब नहीं उठाना पड़ता जब ये सबसे अच्छे ट्रेडर स उसका समन्य अनुभव था लेकिन जब तक वे इसे महसूस नहीं कर लेते तब तक उन्हें लगातार सफल होने के लिए सोचने की आवशकता भी महसूस नहीं होगी यह उनके attitude में एक fundamental बदलाव है जो उनकी success के लिए जिम्मेदार है नहीं कि यह market के बारे में कुछ शांदा आहसास जैसा कि ज्यादातर लोग गलती से मान बैठते हैं यह गलत दारना ट्रेडर में केवल इसलिए प्रचलीते हैं क्योंकि उनमें से बहुत कम लोग वास्तों में गहरिस तर पर इसे समझते हैं कि किसी भी सभलता का निर्धारन करने में attitude कितना important role play करता है इस आधार प बाद हमारा नया ट्रेडर emotional pain की स्थिति में पहुंच जाएगा और इसका नतीजा यह होगा कि उसके ट्रेड करने के तरीके में पूरी तरह से नई गुनवत ता ले आएगा वह निश्चत रूप से अपने मन की उस लापरवास्तिती को छोड़ देगा लेकिन इससे भी महत अब इस बारे में सोचें कि हमारे जीवन में फिसेश रूप से जब हम छोटे बच्चे थे जिस समय हम अपने खिलोने से खेल रहे थे और उसका हम वास्तों में आनन्द ले रहे थे लेकिन उसी समय हम से ज्यादा पावर और अधिकार वाले किसी व्यक्ति ने हमें उस समय और कुछ दूसरा करने के लिए मजबूर किया लेकिन यह हमारे साथ नहीं होना चाहिए था हम से वो चीजें छीन ली गई जो हम चाहते थे या जिने करने में हम योग गय थे हमें अपने मन की करने से रोका गया मुद्दा यह है कि इन में से कई परिस्तितियों में हमारे सा इसका निर्णे हमारे हाथ में नहीं था, यह अचानक ही हमारी इच्छा के विरुद गटित हुआ था, शायद उस समय हमें यह समझाया भी गया हो, कि हमारे साथ जो कुछ हो रहा था, उसके लिए हम स्विम्जिम्मेदार थे, हलांकि हमें उस समय इस पर विश्वास ने हुआ हो या इसका मतलब भी समझ में ने आया हो, हमने इस से ने केवल यह सीखा, कि अच्छा महसूस करना, हमारी अपनी गलती के बिना तुरंत महसूस करने से बदला जा सकता है, डगलस के अनुसार, यहां यह कहना महतवपूर्ण है, कि हमारे कई अतीत, इमोशनल रूप से दर् बच्चे से वह खिलोना ले लो, और बच्चा अपने उस इमोशनल दर्द को व्यक्त करने के लिए रोएगा, जो वह अनुभव कर रहा है, यदि हम बहुत चोटे बच्चे के साथ इस तरह का व्यवहार कर रहे हैं, तो इसके पूरी संभवना है कि वह हमारी किसी भी सही ब बूच कर अपनी व्यक्तिकत समश्याओं को किसी ऐसे व्यक्ति पर थूपते हैं, जिसे वे अपने से कम पावर का देखते हैं, इससे भी बुरी बात यह हैं कि बहुत से लोग जो दूसरों को इमोशनल दर्द देने की परवर्ती रखते हैं, वे काफी चतुर होते हैं, वे हमारे पेनफुल एक्सपिरियंस को हमने स्विम चुना हैं, हमें यह इसलिए करना होगा क्योंकि एक अडल्ट के रूप में जब हम ट्रेड मोड में आते हैं, तब हमें यह महसूस ही नहीं होता कि हमारी खोशी और हमारे इमोशनल दर्द में जो तातकालिक बदलाव हो रहे हैं, इनका आपस में क्या कनेक्शन है, डगलस का कहना है कि यदि हमने ट्रेड के रिस्क को स्विकार करना नहीं सिखा है और हम यह भी नहीं जानते कि अपने अतीत और वर्तमान के बीच इन नेचुरल रिलेशन से कैसे बचा जाई, तब हम अपने रिजल्ट के लिए मार्क कुछ ही बेस्ट ट्रेडर हैं, जो उस लेवल पर पहुंचे हैं, जहां वे किसी विशेश ट्रेड के नतीजे के लिए पूरी रिस्पोंसिबिलिटी स्विकार करते हैं, हर ट्रेडर किसी ने किसी हद तक यह मानता है कि उसने रिस्पोंसिबिलिटी को एकसेप्ट कर लिया ह लेकिन वास्टविक्ता तो यह है कि वे चाहते हैं कि मार्केट उनके लिए responsibility उठाए और उसकी उमीदों, आशाओं और सपनों को 100% पूरा करे डगलस का इस बारे में आगे कहना है कि हमारी society इस तरह से काम करती है लेकिन मार्केट निश्चित रूप से इस तरह से काम नहीं करती society में हम दूसरों से उचित और जिम्मेदार तरीके से विवहार करने की अपेक्षा कर सकते हैं लेकिन यहां हमारे किसी भी विवहार से हमें कोई परिणाम भुगतना पड़ता है तो society इस imbalance को सुधार ने और हमें फिर से ठीक होने के लिए मोका देती है लेकिन दूसरी और मार्केट की इस तरह की कोई जिम्मेदारी नहीं है कि वह हमें ठीक होने का दोबारा मोका दे जिससे हमें फाइदा हो आपने देखा होगा कि जब भी मार्केट का कोई advertisement आपके सामने आता है तब इसे इस तरह से present किया जाता है जैसे यह बहुत ही secure और profitable है लेकिन वास्तों में यह इस तरह का बिलकुल भी नहीं होता है आप advertisement के बारे में बखु भी जानते है कि इसे दिखाने वाला अपने फाइदे के लिए ऐसा करता है किसी भी trader को तभी फाइदा हो सकता है जब किसी अन्य trader को loss हो फिर चाहे यह loss future trade में real dollar में हो या stock trade के रूप में इसे Douglas कुछ इस तरह से समझाते है कि जब भी आप या फिर दुनिया का कोई भी trader trade करता है तब तो उसका एकमात तरूधिश्य market से पैसा बनाना होता है और market का एकमात तरूधिश्य आप से पैसा या आफसर निकलना होता है इस तरह से अगर market उन लोगों का एक समूझ है जो एक दूसरे से पैसे निकालने के लिए आपस में बाचित कर रही है इस स्थिते में ट्रेडर के लिए परसनल तोर पर मार्केट की क्या जिम्मेदारी होती है इसके लिए डगलस का सुझाव है कि इस एक्टिविटी को सुविदा जनक बनाने के लिए उपलब्द रूल्स फोलो करने के अलावा और कोई जिम्मेदारी नहीं है अगर आपने भी कभी खुद के लोस के लिए मार्केट को दोस दिया है या विश्वासगात महसूस किया है तो आपको जीरो इन्वेस्टमेंट के साथ भी ट्रेडिंग करने के लिए प्रियाप्त विचार करना चाहिए मार्केट पर दोशारोपन का मतलब है कि आपने अभी तक इस वास्तविक्ता को स्विकार नहीं किया है कि मार्केट पर आपका किसी तरह का कोई एहसान नहीं है जो आप इसे कुछ भी चाहते हो या सोचते हो अगर आप अपनी सोशिल वैल्यू को ट्रेडिंग में चलाने का प्रियास करते हैं तो आप यह नहीं समझते कि यह मार्केट में काम नहीं करती है अगर आप मार्केट पर अपनी आशाओं, सपनों और इच्छाओं को यह मानते हुए जारी रखेंगे कि यह पूरा होने जा रहा है जब ऐसा नहीं होता है तो आप क्रोधित, निराश, भावनात्मक रूप से व्याकुल महसूस करेंगे अब आप समच चुके होंगे कि जिम्मेदारी लेने से डगलस का क्या आर्थ है इनके अनुसार जिम्मेदारी अपनी पहचान के सबसे गहरे हिस्से में यह स्विकार करना है कि मार्केट नहीं बलकि आप एक ट्रेडर के रूप में अपनी सफलता या विफलता के लिए पूरी तरह से जिम्मेदार है माना कि मार्केट का एकमा तरोधिश्य आपके पैसे लेना है लेकिन इस प्रोसेस में यह है आपको पैसे कमाने के लिए unlimited opportunity भी provide करवाती है मार्केट में जब भी कीमतों में swing यानि उतार चड़ावाता है तो यह moment उस समय सभी के accumulative काम को represent करता है इस समय मार्केट अपने बारे में information create करने के साथ साथ ट्रेडों में in और out को बेहद आसान बनाती है जब आप मार्केट में ठगा सा महसूस करते हैं तो आप मार्केट के accumulative action से यह अपेक्षा कर रहे होते हैं कि मार्केट इस तरह से काम करें जो आपको वह देता रहे जो आप चाहते हैं लेकिन आपको अपने लिए यह सीखना होगा कि आप मार्केट से क्या चाहते हैं, उसे कैसे प्राप्ट करें और इस प्रोसेस में पहला बड़ा कदम पूर्ण रूप से जिम्मेदारी लेना है और जिम्मेदारी लेना यानि अपने आप पर यह विश्वास करना है कि आपके सभी रिजल्ट्स के लिए आप स्विम्म रिस्पोंसिबल हैं और आपके ये रिजल्ट्स आपकी मार्केट के इन्फॉर्मेशन के इंटर्पडेशन आपके द्वारा लिए गए निर्नेओ और आपके द्वारा किये जाने वाले एक्शन पर आधारीत है अगर आप पूरी जम्मेदारी स्विकार नहीं करते हैं तो यह दो परमुक साइकलोजिकल बाधाओं को स्थापित करता है जो आपकी सभलता को रोक देते हैं सबसे पहली बाधा तो यह उत्पन होगी कि आप मार्केट के साथ एक प्रतिकूल संबन स्थापित करेंगे जो आपको आउसरों के निरंतर परवा से बाहर ले जाती है और दूसरी बाधा यह उत्पन होगी कि आप अपने आपको यह जूटा विश्वास दिलाएंगे कि आपकी बिजनस प्रोब्लम और सकसेस की कमी को मार्केट एनलिसिस के द्वारा ठीक किया जा सकता है आईए अप पहली बाधा पर विचार करें जब आप अपने नुक्षान को कम करने के लिए कुछ काम करते हैं तो मार्केट अपने आप ही आसानी से आपकी विरोधी होने के गुण को अपना लेती है और हारना आपको दर्द, क्रोध, आक्रोश और शक्ति हिंता की उसी बच्पन की भावनाव में ले जाएगा जो हम सभी ने तब महसूस किया था जब किसी ने हमसे कुछ छिन लिया और वापिस नहीं दिया हालां कि कोई भी वन्चित रहना महसूस नहीं करना चाहता, खास कर तब जब हम मानते हैं कि हम जो चाहते हैं उसे प्राप्त करने से हमें खुशी होगी जब कोई बाहरी पावर हमारी इच्छाओं और अपेक्षाओं की इंटरिनल पावर के विरुदकारिया कर रही थी तब मार्केट को बाहरी ताकत की पावर सोपना स्वभाविक लगता है जो या तो देता है या फिर छिन लेता है लेकिन यह भी फैक्ट है कि मार्केट यह नहीं जानती कि आप क्या चाहते है या इससे क्या उमीद लगाई बैठे है और यह नहीं इसकी परवा करती है कि आप किस स्थिति में ट्रेड करते हैं जबकि हर ख्षण, हर बोली और हर प्रस्ताव आपको कुछ करने का आउसर दे ट्रेड में आप ट्रेडिंग कर सकते हैं, मुनाफा ले सकते हैं या लोस उठा सकते हैं अगर आप एक फ्लोर ट्रेडर हैं तो आपको तेजी से और अधिक फोकस करना होगा या इन क्षेतरों में आपकी जो भी सीमाई हैं उन्हें ध्यान में रखना होगा और फिर ट्रेड करना होगा market के लिए हर पल neutral है लेकिन आपके लिए हर पल value परिवर्तन के एक observer के रूप में काम कर सकता है डगलस कहते हैं कि इसका क्या आर्थ है फिर वे आगे कहते हैं कि इसका आर्थ आपके द्वारा सिखी गई बातों पर आधारित होता है जो आपके दिमाग में जो इसकी पेशकर करेंगे इसके अलावा market यह भी नहीं जानती कि आप किसी opportunity या loss को कैसे define करते हैं आप इसमें opportunity की एक endless stream देख सकते हैं या इसे एक लालची राक्षस के रूप में देख सकते हैं जो किसी विक्षन आपके पैसे खाने के लिए तयार है यदि आप एक trader के र तब आप अपने सरोत्तम हित में कारिय करने और अपने अनुभवों से सीखने के लिए तयार होंगे दूसरी और यदि आपको लगता है कि market में यह कुछ दर्दनाक अनुभव हो सकता है तो आप स्वभाविक रूप से चेतन या आउचेतन रूप से उस दर्द से बचने की कोशिश करेंगे जब आप उस information को ब्लोग करने की process में अपने आपको कमाई के कई आउसरों से वंचित कर लेते हैं डागलस ने इसे दूसरे शब्दों में कहा है कि आप अपने आपको उस आउसर प्रवा से काट कर अलग कर देते हैं अब आपको लगेगा कि यह market आपके ख का पैसा अवश्य हडपना चाहती है और साथ ही साथ यह है आपको जितना आप चाहते हैं उतना लेने का आउसर भी प्रदान करती है एसी स्थिति का अधिकतम लाब उठाने का एक तरीका यह है कि जहां आपको अपने लिए कुछ करने की unlimited पेशकर्ष की जा रही हो वहां अगर आपने आउसरों को पहचानना नहीं सीखा है तब आप इस परवा को पहचानने में ऐसमर्थ होंगे और यह है आपके लिए एक विरोदावास यानि पेरडोक्स होगा यदि आप मार्केट के इस फ्लो को महसूस करना सीखना शुरू करना चाहते हैं तो सबसे पहले अ नेगेटिव फिलिंग्स को फील करने का कोई कारण नहीं होगा यानि आप अपनी रिस्पोंसिबिलिटी को एकसेप्ट कर लेते हैं अपनी रिस्पोंसिबिलिटी एकसेप्ट करने से आप इसके बारे में और ज़्यादा जागरुक होने जा रहे हैं आप कुछ प्रयास करन जीत सकते हैं तो फिर कुछ जानने के बाद आपका जल्वा कुछ अलग ही होगा लेकिन यहां एक बड़ी समश्या यह है कि बहुत कम ही ट्रेडर्स हैं जो ट्रेडिंग में होने वाले नुकसान के बारे में पूरुआ नुमान लगा सकते हैं उनका मार्केट के बारे में सीख आया था और हमने भी अभी थोड़ी देर पहले उसका जिक्र किया था कि खुशी से अचानक दर्द में जाना आम तोर पर एक साइकलोजिकल सेट बैक यानि आगहात जैसा जटका देता है बहुत कम लोग होते हैं जो इस प्रकार के अनुभों को स्वस्त तरीके से समेटना स ट्रेडर के लिए बदला लेने का एकमात्र तरीका मार्केट को जीतना है और मार्केट को जीतने का एकमात्र तरीका मार्केट के ग्यान के मध्यम से है डगलस के शब्दों में नया ट्रेडर मार्केट के बारे में क्या सीख रहा है वह यह सीख रहा है कि मार्केट पर कैसे पा सके और कुछ साबित कर सके वह सबसे महतोपून बात यह है कि मार्केट से वह दुबारा चोट ने खाए वह मार्केट को केवल जीतने के उदेश्चे से सीखना चाहता है ने की ट्रेडिंग का एक व्यवस्ति तरीका खोजने के लिए वह तो दर्द से बचने या परिपेक्ष यानी प्रस्पेक्टिव से देखने से उसका कोई लेना देना नहीं है उसे यह एहसास नहीं है लेकिन जैसे ही उसने अपनी यह धारना बना ली कि मार्केट के बारे में कुछ जानने से दर्द से बचा जा सकता है उसी समय उसने इस एपरिवर्तनिय इधा को पक्का कर लिया कि हारना उसकी किस्मत में ही लिखा है यह अच्छा है कि वह अब सीख रहा है कि मार्केट के सामोहिक व्यभार पैटर्न को कैसे पहचानना और समझना है वह अब इस बात से मोटिवेटिड है कि उसे विजेता बनना सीखना है इसके परिणाम वह है अब ट्रेड लाइन्स, चार्ट पैटर्न, केडलेस्टिक, मार्केट प्रोफाइल, पॉइंट और लाइन चार्ट, इलियट वेव, फाइबुनेचिक रिट्रेस्मेंट, आसी लेटर्स, रेलिवेंट पावर, स्टोकेस्टिक और इसी तरह की कई अन्य चीजों के बा वह हिचक चाता है, अनुमान लगाता है, या फिर ट्रेड ही नहीं करता है, आपको नहीं लगता कि यह तो पागलपन की हद है, जिसके लिए इतनी पढ़ाही की, उसका तो कोई मतलब ही नहीं रहा, क्योंकि वह काम तो हुआ ही नहीं, उसने वही किया, जो ज़्यादातर ल इस बात पर कभी भी इस फेक्ट को एकसेप्ट नहीं करेंगे, कि उसने सीखने के लिए अपने समय का समर्पन करके कुछ गलत किया है, और यह केवल और केवल उसने गलत कारणों से किया है, डगलस के अनुसार जब इमोशनल पेन और इसके नेगटिव रिजल्ट से बचने की बात आती है, तब बहुत कम ट्रेडर्स होते हैं जो इस मोशन को समझते हैं, अतै आपको अपने आप में यह एक बेहद आवशक डेवलेप्मेंट करना ही होगा, कि आप इन नेगटिव इफेक्ट को कंट्रोल करना समझ और सीख सकें, ताकि आप अपने गोल्स को करें और हमारे लोस के अनुभव पर विचार करें, जब मार्केट आपके अपोजिट लगातार अप और डाउन हो रही हो, और आप यह इसलिए एकसेप्ट नहीं करते कि आप लोस वाले ट्रेड में हैं, क्योंकि आपने अपना सारा फोकस लेवल उन टिक्स पर किया हुआ ह जो आपके पक्ष में है, इन में से ओस्तन आपके पक्ष में उन सभी चार-पांच टिक्स में से केवल एक टिक ही आपकी फेवर में है, जब भी यह टिक आपके पक्ष में होता है, तब आप यह सोचते हैं, कि अब यह मार्केट उलट गया है, और सभी टिक्स आपके करिया होती है कास मेरे लोज को प्रोफिट में बदलने के लिए जब मेरे पास मोके उपलब्द थे तब मैंने ऐसा क्यों नहीं किया हालांकि इस ट्रेडिंग के आउसर को आसानी से पहचान कर कैश किया जा सकता था लेकिन ट्रेडिंग के समय हमने इसे अंदेखा कर दिया था क्योंकि इस indication वाली information को हमने ठीक से define ने करके अपनी awareness को block ही कर दिया था ऐसी स्थिते में दरसल होता यह है कि जब हमारे अंदर बैठे trader ने पहली बार trading करनी शुरू की थी तब उसे मज़ा आ रहा था वहे उस समय बिना किसी personal agent के एक लापरवा trader था जब तक शुरुआत में वहे जीत रहा था तब उसने अपने trader को कभी ने हारने वाला perspective से देखा वहे जीतना अधिक जीतता गया उतना ही अधिक वहे कभी हारने की संभावना को चोटा समझता गया और जब अंत में वहे हार गया तो यहे उसके बरदास से बाहर हो गया इस स्थिति में उसने यहे मानने के बजाए कि उसके दर्द का कारण उसकी गलत अफिक्षा थी उसने market को दोष देना शुरू कर दिया उसने लापरवाई से नुक्षान से बचकर दर्द को रोकने के लिए अपने एटिटूड में जो नाटकिये बदलाव किया उससे समझ्चा हल होने वाली नहीं थी क्योंकि यहे फैक्ट है कि ट्रेडर के लिए लोस से बचकर पेन को रोकना संभाव नहीं है मारकेट बिहेवियरल पैटर्न उत्पन करती है और पैटर्न खुद को बार बार दोराते हैं लेकिन यह हर बार नहीं होता डगलस की तरह आपके मन में यह प्रशन उठ रहा होगा कि क्या खोने या गलत होने से बचने का कोई समभावी तरीका नहीं है डगलस इस बारे में आगे कहते हैं कि यह तब तक समभाव नहीं है जब तक ट्रेडर को ट्रेडिंग रियलिटी का एहसास नहीं होगा इस ट्रेडिंग रियलिटी का उसे तब तक एहसास होना मुश्किल है जब तक वह इन दो सम्मोहक ताक्तों का पीछा नहीं छोड़ देता जिसमें पहली है कि वह अपने पिछले लोस को रिकाउर करके ही रहेगा फिर चाहे उसे जो भी करना पड़े और दूसरी यह है कि वह म सोचने की विधा में चला गया तो उसका एटिटूड कब पोजिटिव से नेगिटिव में ट्रांसपर हो जाएगा उसे पता ही नहीं चलेगा डगलस बताते हैं कि इस तरह का नेगिटिव एटिटूड उस खिलाडी से अलग नहीं है जो गलती नए करने की कोशिश करने पर फोकस्ट रहता है और वह गलती ने करने की कोशिश में ज्यादा गलतियां करता है खेलों में इस तेंकिंग पैटरन को पहचानना ट्रेडिंग के मुकावले काफी आसान है क्योंकि खिलाडी के फोकस और रिजल्ट के बीच आधिक ऐसंतोस जनक रिलेशन है लेकिन ट्रेड जितना अधिक जीतना चाहेगा उसके पास किसी भी इनफॉर्मेशन को समझने के लिए उतनी ही कम सहन सिलता होगी जो यह संकेत देती है कि उसे वह नहीं मिल रहा है जो वह चाहता है जितनी अधिक इनफॉर्मेशन कलेक्ट करने की उसकी क्षमता होगी उतना ही कम वह अपन उतना ही वह स्वभाविक रूप से मार्केट से ज़्यादा की उम्मीद करेगा और जब मार्केट ऐसा रजल्ट नहीं देगी तो उसके लिए यह और अधिक ऐसेहनसिल हो जाएगा। उसने जाने अन जाने में अपने चारों और एक दूस करम डिवेलप कर लिया है। जहां इतना अधिक वह सीखता है उतना ही अधिक और कमजोर होता जाता है। यह चक्र तब तक चलता रहेगा जब तक कि वह या तो फरॉस्टेशन में ट्रेडिंग ने छोड़ दे या फिर कभी भी यह नहीं मानता कि उसके बिजनस प्रोवलम्स का रोट यानि कारण यानि अपनी सक्सेस का सोर्स खोज लिया है। इस बारे में बुक कहती है कि हर ट्रेडर को अपनी सफलता के सही सोर्स का पता लगाने में कुछ समय लगता है। अपने सोर्स तक पहुंचने के रास्ते में कुछ ट्रेडर ट्रेड पर अपनी पकड मजबूत बनाते रहते हैं, जिसे आम तोर पर बूम और बूश्ट साइकल कहते हैं। अभी पिछले कुछ पैराग्राफ्स में आपने जिस नए ट्रेडर के बारे में सुनकर कुछ ने जो अनुमान लगया है, उसके वीपरीत हर किसी का नेगिटिव एटिटूट नहीं होता है, कि हर समय नया ट्रेडर लगातार हारने के लिए ही अभी शब्त होगा। मार्केट में ऐसे भी ट्रेडर हैं, जो मार्केट के स्ट्रॉंग स्टूडेंट हैं, वे हर समय विनिंग एटिटूट रखते हैं और वे कई कठेनाईयों के बावजूद अंततै पैसा बनाना सीख जाते हैं। और सेल्फ वेंडलिजम ये दो पावरफुल साइकलोजिकल फोर्स हैं, जिनका हमारी बोटम लाइन पर नेगिटिव इफेक्ट पड़ता है। लेकिन जब तक आप लगातार जीतना शुरूर नहीं कर देते हैं, तब तक आपको अपने आपकी चिंता करने के लिए कोई भी ताकत फोर्स नहीं कर सकती। और यह एक बड़ी समश्या है, आप यह तो जानते हैं कि जब आप जीत रहे होते हैं, तो किसी भी समभावित समश्या से चिंतित होना स्वभाविक है। यह तब होता है, जब आप जीत रहे होते हैं, जब आप बिना विवेक पूर्ण सीमा के गलती करने, ओवर ट्रेडिंग करने या नियमों का उलंगन करने के प्रती बहुत सेंसिटिव हो जाते हैं। इस स्थिति में, इस बुक के हिसाब से, आप इस हद तक सोचने की चरम सीमा तक पहुंच सकते हो, कि आप ही मार्केट हैं, क्योंकि उस समय मार्केट आप से सहमत होती है, लेकिन जब यह ऐस सहमत होती है, तब आप लोस में होते हैं। डगलस ने सभी ट्रेडर्स को उनके रेजल्ट के आधार पर, मोटे तोर पर, तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है। का अनुभाव करते हैं, जो किसी भी ट्रेडिंग सिस्टम का एक हिस्सा होते हैं। इसमें आगला ग्रूप हैं, जिसमें वे कंसिस्टेंटली हारे हुए, 30-40% एक्टिव ट्रेडर शामिल हैं। इनके एक्विटी कर्व, कंसिस्टेंट वीनर्स के कर्व की मीरर इमेज होते हैं। लेकिन ये इनके अपोजिट साइड में होते हैं। भले ही ये ट्रेडिंग में कितने भी पुराने खिलाडी क्यों ने हो। फिर भी इन्हें वेह कुछ सीखने की आवशकता है, जो उन्हो के नेचर के बारे में काफी ब्रहम होता है और ये इस ब्रहम के आदी हो जाते हैं, जिससे इनका वीनर बनना लगबग असंबव हो जाता है। डगलस के अनुसार, अगला सबसे बड़ा ग्रूप वेह हैं, जिसमें बाकी बचे हुए 40-50 प्रतिशत वे एक्टिव ट्रेडर हैं, जो बूम्स और बश्ट के हिस्से हैं, इस ग्रूप के मेंबर्स ने ट्रेडिंग से पैसा कमाना तो बखुबी सिख लिया है, लेकिन यह नहीं सिखा कि इनके दुआरा कमाई गए पैसे को बनाई रखने के लिए बिजनस स्किल का एक पूरा सेट है, जिसकी माश्टरी बेहद आफशक है, इनके एक्विटी कर्व ज्यादातर समय एक रोलर कोस्टर की सवारी करते हुए नजर आते हैं, ये एक पल बहुत बहतर स्थिति में होते हैं, और दूसरे ही पल तेज डाउन फाल में चले जाते हैं, इसी तरह इनका यही रोलर कोस्टर करम चालू रहता है, इनका उटसा जैसे ही जोर पकड़ता है, इनकी ट्रेडिंग पर साथी साथ खत्रे के बादल मंडराने लगते हैं, वैसे ही आत्म विश्वास और उटसा की स्थिति में ये किसी भी रिस्क को महसूस नहीं करते हैं, क्योंकि यहे आपको विश्वास दिलाता है, कि आपक और विश्वासी ट्रेडर की एक सामान्य स्थिती ऐसी ही होती है अब जैसे ही आप सामान्य से थोड़ा ऐसामान्य कंडिशन में आते हैं तब आप खत्रे में पड़ जाते हैं यह स्थिती जितनी बड़ी होगी इनका financial effect भी उतना ही बड़ा होगा एक्विटी पर कीमत में छोटे से छोटे उतार चड़ाओ का भी बड़ा impact होगा आखिर market में ट्रेडिंग के दोरान कोई जीतना क्यों नी चाहता डगलस का अगला सवाल यह है आगे वे इसका जवाब देते हैं कि हमें विश्वाश है कि सभी ट्रेडर ट्रेडिंग में जीतना चाहते हैं फिर भी जीत को लेकर अक्सर विवाद होते रहते हैं कभी-कभी यह संगर्स इतने ज्यादा शक्तिशाली होते हैं कि हमारा व्यवहार, हम जो चाहते हैं, उसके सीधे विरोध में आ जाता है। ये सभी प्रकार के कन्फिलिक्ट, धार्मीक, पालन पोशन, कारियनिती या कुछ प्रकार के बच्पन के आगात से उत्पन हो सकते हैं। अगर आपके अंदर भी ये कन्फिलिक्ट हैं, तो इसका मतलब है कि आपका मेंटल एन्वारिमेंट आपके गोल्स के साथ पूरी तरह से मेल नहीं खाता है। बुक में बताए अनुसार डगलस कहते हैं कि ट्रेडिंग में एक ट्रेडर के तोर पर आप प्रोफिट से ज़्यादा लोस में होते हैं तब आपके लिए ट्रेडिंग बंद करने के अलावा कोई दूसरा उप्शन नहीं होता। यदि आप जीतते हैं परंतु आपने आतुविश्वास और सहियम के बीच एक स्वस्त बैलेंस बनाना नहीं सिखा है या इसे इस तरह से कह सकते हैं कि आपने स्विम को नश्ट करने की किसी भी संभावना को पहचानना या इसकी क्षति पूर्ति करना नहीं सिखा है तो लेर सवेर हार जाएंगे। ट्रेडर्स को मुश्किल से हजम होने वाली अवधारनाओं में से एक यह है कि मार्केट आपके एटिटूड या स्टेट ओफ माइंड का निर्मान नहीं करती। यह तो केवल एक मीरर के रूप में कारिय करती है। जो आपके अंदर क्या है यह दि केवल एक बनाई रखते हैं क्योंकि आप लगातार सीख रहे हैं। इसके विपरित यदि आप घवराए हुए हैं और डरते हैं तो ऐसा इसलिए है क्योंकि आप कुछ हद तक यह मानते हैं कि मार्केट आपके रिजल्ट्स मनाती है। आपके रिजल्ट्स से आपका कोई ले प्रमेदार नहीं हैं तो आप मान सकते हैं कि आपके लिए सीखने के लिए कुछ भी नहीं है और आप जैसे हैं वैसे ही रह सकते हैं। आप ने तो आगे बढ़ेंगे और आप ने ही बदलेंगे। नतीजन आप गठनाओं को बिलकुल उसी तरह से देखेंगे जैसा आप मन में सोचते हैं इसलिए उसी तरह से उनका जवाब देंगे और फिर वही ऐस अंतोस जनक परिनाम प्राप्ट करेंगे या आप यह भी मान सकते हैं कि आपकी समश्याओं का समाधान ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट ग्यान प्राप्ट करना है हाँ यह सही है कि सीखना एक सद्गुन है लेकिन इस मामले में यदि आप अपने एटिटूड के जिम्मेदारी नहीं लेते हैं तो यह आपको अनुप्यूक्त तरीकों से सीखी गई चीजों का उप्योग करने के लिए प्रेरित करेगा इसे महसूस किये विना आप जोखिम लेने के जिम्मेदारी से बचने के लिए अपने ग्यान का उप्योग करेंगे इस प्रिकिरिया में आप अन्त में उन अजीब चीजों का निर्मान करते हैं जिन से आप अपने आपको दर्द और ऐसंतोस से बचाने की कोशिश कर रहे हैं आप उस दर्द से परिचित अवश्य होंगे जब आपने गलती से किसी नुकिले पदार्थ से अपने आपको गायल कर लिया था इसी तरह जब आप ट्रेडिंग में ऐसा करते हैं तब इसके परिणाम सोरूप होने वाली दर्दनाक भावनाओं को रोकने के लिए इसके दोश को ट्रांसपर करते हैं यह ट्रांसपर एक ऐसा काम है जैसे आपने घाव पर एक बेंडिड लगा दिया है इस फर्स्टेड के बाद आप सोचते हैं कि आपने समश्या का समाधान कर दिया है लेकिन समश्या बाद में फिर से उभरने वाली है जिसका रेजल्ट पहले से भी बत्तर और दर्दनाक होगा यह है इसलिए होगा क्योंकि आपने इसा कुछ भी नहीं सिखा है जिसके कारण आप होने वाले इन्फेक्शन को रोक सकें इंटर्प्रेटेशन अगर आप किसी दिन घर के बाहर गली में पैसे को खुली जगह पर रखकर घर में जाकर यूट्यूब पर सेफटी और सेक्योरिटी के उपर वीडियो देखकर अपने पैसों की सुरक्षा करना सिखते हैं और फिर दो गंटे बाद बाहर आकर अपने पैसे देखते हैं वे वहाँ पर आपको नहीं मिलते अब आप बहुत दुखी और नाराज होकर पूरे समाज नहीं बलकि संसार को भला बुरा कहते हुए इसका दोश औरों को देने लगते हैं हालांकि आपने इनकी सुरक्षा के लिए दुनिया की बेहतरिन टेक्निक सिखी है फिर भी आपका लोस हो जाता है जब हम हारते हैं तो एसे कई तरीके हैं जिनसे हम दोश को मार्केट में ट्रांसफर कर सकते हैं और जिम्मेदारी स्विकार करने से साफ बच सकते हैं लेकिन क्या इस लोस के लिए मार्केट किसी तरह से दोशी है मार्केट ने कुछ नहीं किया उसने हमें वही दिया जैसा हमने एक्ट किया हमने किसी भी कारण से अपोर्चनिटी मिलने पर उचित रूप से कार्या करने में सक्षम नहीं थे मार्केट क्या करती है या क्या नहीं करती है इसके लिए आप जिम्मेदार नहीं है बलकि आप अपने बिजनस है जो आपके द्वारा खोजे जाने की प्रतिक्षा कर रही है आपको सफल होने के लिए यह जानने का सबसे कुशल मार्ग एक विनिंग एटिट्यूड डेवलप करना है क्योंकि यह एक स्वभाविक रूप से कंस्ट्रेक्टिव प्रस्पेक्टिव है आपको जो सीखने की आवशकता है उसके प्रति आपका एटिट्यूड एक मेंटिलिटी का ग्राउंड भी डेवलप करता है जो किसी अनुभव की खोज करने के लिए सबसे अनुकूल होता है विनिंग एटिट्यूड डेवलप करना आपकी सफलता की कुँजी है कई ट्रेडर्स के लिए समझा यह है कि उन्हें लगता है कि यह तो उनके पास पहले से ही मुझूद है और एक यह है भी कि वे उमीद करते हैं कि मार्केट उन्हें विनिंग ट्रेड देकर उनके लिए एटिटूड डेवलप करेगी लेकिन आप अपने विनिंग एटिटूड के डेवलपमेंट के लिए स्विम जिम्मेदार है मार्केट आपके लिए यह नहीं करने वाली है आप जो चाहते हैं वहे आपको उसके अनुरूप अपने मेंटल एन्वार्मेंट को डेवलप करना होगा मार्केट के इन्फोर्मेशन से आपको वहे बढ़त मिलेगी जो आपको कुछ जीतने वाले ट्रेडों को पहचानने के लिए चाहिए लेकिन अगर आपके पास विनिंग एटिटूड नहीं है तो आपकी बाढ़त आपको लगातार विजेता नहीं बनाएगी हो सकता है कि आपके मन में यह प्रशन उठ रहा हो कि कुछ ट्रेडर्स इसलिए हार जाते हैं क्योंकि वे मार्केट्स के बारे में परियाप्त नहीं समझते हैं इसलिए वे आम तोर पर गलत ट्रेडों को चुनते हैं इस बारे में डंगलस का कहना है कि यह है उनका एक्सपिरियंस रहा है कि लोस के attitude वाले traders गलट ट्रेडों को चुनते हैं, भले ही वे markets के बारे में कितना भी जानते हों, फिर भी वे हार जाते हैं। दूसरी और विनिंग एटिटूड वाले ट्रेडर्स जो मार्केट्स के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं वे कमाते हैं और यदि वे मार्केट के बारे में बहुत कुछ जान लेते हैं तो वे और अधिक कमाएंगे यदि आप ट्रेडिंग के अपने अनुभाव को भैसे आत्म विस्वास में बदलना चाहते हैं यदि आप रिजल्ट्स को एक अंसर्टन एक्विटी करों से कंसिस्टेंटली प्रोग्रेसिव करों में बदलना चाहते हैं तो इसके लिए आप पहला काम यह करें कि अपने जिम बंद कर देते हैं, तो आप यह देखकर चकित रह जाएंगे, कि आप कितनी जल्दी यह पहचान लेंगे, कि आपको क्या सीखना चाहिए, और आप इसे कितनी जल्दी सीखेंगे, जिम्मेदारी लेना एक विनिंग एटिटूड की आधारशिला है, धन्यवाद, हिंदी ओडि आपने अभी तक इसके तीन चैप्टर द्यान से सुन लिये हैं, और उनके नोट्स भी ले लिये हैं, आपने यह भी जान लिया है, कि किसी भी ट्रेडर के लिए विनिंग एटिटूड वाला स्टेट ओफ माइंड होना पहली और आखिरी शर्त है, आपने एक कहावत अवश दुनिया में सबसे हटके होता है, हाँ आप भी, मैं यहाँ पर एक हिंदी ओडियो बुक कोपीकेट मार्केटिंग 101 की बात करना चाहूँगा, जिसे बर्क हेजेज ने लिखा है, इसे आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दिये लिंक पर क्लिक करके भी सुन सकते हैं, इस है सची दोलत बनाना, आएए थोड़ा नकल की पावर के बारे में बात करते हैं, इसके बाद हम उन कारणों पर गोर करेंगे, जिस वज़े से ज्यादातर लोग दोलत बनाने की नकल का तरीका नहीं खोज पाते हैं, हम सभी में कुछ खास गुण और योग्यताइं जन्मज आदी फिल्ड्स के माहिर होते हैं, लेकिन अगर अरीजीत और सचिन तेनूलकर को एक दूसरे के फिल्ड बदलने को कहा जाए, तो शायद वे उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, जितना वे अपने फिल्ड में कर पाते हैं, लेकिन इस एक बात में कोई विवा कूट-कूट कर भरी होई है, हम कोपी कैट यानि नकल करने में जीनियस हैं, और आपको यह जानकर हैरानी होगी, कि इस मामले में पूरी दुनिया के लोग एक जैसे परतिबावान है, इसमें शक की कोई गुंजाई सही नहीं है, कि हमारे जीवन की छोटी-छोटी आदतों स कैसे सीखा, जैसे कंप्यूटर, मोबाइल ओपरेट करना, और कपड़े पहनना, और ये सब आप बच्चों को कैसे सिखाते हैं, इसका एक मात्र उत्तर है, नकल करके, यही हकीकत है, साइकलोजिस्ट इसे मोडलिंग और मिरिरिंग कहते हैं, यानि पेशे वर नकल ची, हम प प्रतिबा जन्म जात हैं, अब जरा इस कहावत में थोड़ा बदलाव कर लें, कि केवल अकेला, बंदर ही जैसा देखता है, वैसा नहीं करता है, बलकि लोग भी जैसा देखते हैं, वैसा ही करते हैं, अभी तक, आपने डगलस की इस बुक के, तीन चैप्टर सुनने के बा की उचित टेकनिक नहीं सेख सकता है, जैसा की बर्क ने कहा है, कि हर इनसान नकल में माहीर होने के बावजूद, ज्यादातर ने दोलत बनाने के तरीके की नकल करना अभी तक नहीं सिखा है, आईए थोड़ा जानते हैं, कि ट्रेडिंग साइकलोजी क्या होती है, प्रोफे ऐसे एक शेर से दूसरे शेर पर दाउन लगाता रहता है, छोटे छोटे प्रोफिट की डिगरी, रिलीज की गई डोपामाइन की क्वांटिटी के सीधे प्रोपोर्शनल होती है, पता है हमारे दिमाग में डोपामाइन कब-कब रिलीज होता है, आप जब-जब बहुत इसी का रेजल्ट होती है, यह है खुशी हमें किसी अचानक मिले सुखद सर्प्राइज की वजए से होती है, इनके अनुसार जो ट्रेडर अभी-अभी ट्रेड में जीत कर आया है, और एक कोकीन एडिक्ट के डिमाग की अगर MRI की जाए, तो इनके बीच का फर्क बताना एक डोक्टर के लिए impossible होगा, डगलस के अनुसार लगबग हर नया ट्रेडर इसी ट्रेडिंग साइकलोजी के माइंड सेट के साथ ट्रेडिंग करता है, इसमें कोई दोर आई नहीं है कि आप हर तरह के प्रियोग करने के लिए सोतंत रहें, लेकिन अगर आप एक सफल, कंसिस् तोर पर इसे बेहत गंभीरता से लेना चाहिए, वोल स्टीट की एक पुरानी कहावत है कि मार्केट सिर्फ दो भावनाओं से चलती है, पहली भावना है लालच और दूसरी भावना है डर, डगलस कहते हैं कि ये दोनों ही इंटरनल इमोशनल कंडिशन मार्केट के बारे मे हमारे अंदर अंसर्टिनिटी यानि एनिश्चिता पैदा कर देती है, अगर कोई ट्रेडर इन भावनाओं के जाल में फंस किया, तो उसके पोर्टफोलियो पर इसका बेहत खराब प्रभाव पर सकता है, इस बारे में स्वरगी अराकेश जुन-जुन वाला ने कुछ नमबर च्यार, इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग पॉर्टफोलियो अलग-अलग बनाएं, और नमबर पांच, स्टोक टिप्स से दूर रहें, वे अपने बारे में भी आगे कहते हैं, कि अगर आप किसी बड़े इन्वेस्टर की सला से शेयर खरीद लेते हो, और कुछ दिनों बाद किसी गटना के चलते, इनमें बदलाव हो जाता है, जिसकी आपको समझ नहीं है, तब आपको जिसने शेयर खरीदने को बोला था, वो तो निकल जाएगा, लेकिन आप फंस जाएंगे, इसलिए इन्वेस्ट से पहले और बाद में एनलेसिस करना और करते रहना बहुत आशक है, स्वरगिय राकेस जुझन वाला से किसी ने एक सवाल पूछा कि क्या वह उनके पोर्टफोलियो को फोलो कर सकता है, उन्होंने कहा कि ऐसी गलती कभी मत करना, आप मुझे फोलो तो कर सकते हैं, लेकिन मेरी कोपी बिलकुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस से आपको बहुत बड़ा लोस भी हो सकता है, कंसिस्टेंसी यानि स्टेट ओफ माइंड, डगलस ने पहले भी कई बार इस पर जोर दिया है, कि सबसे अच्छे ट्रेडर को जो बाकी सभी से अलग करता है, वह यह है, कि वे किसी भी ट्रेड में ट्रेडिंग का डिसिजन ले आपके दिमाग में है, नहीं कि मार्केट में, कंसिस्टेंसी, मन की एक ऐसी स्थिती है, जिसके मूल में कुछ फंडामेंटल थिंकिंग स्ट्रेजी होती है, जो ट्रेड के लिए युनिक होती है, हालांकि शुरुवात में जीतने वाले को विश्वास हो सकता है, कि ट्रेड और परचेज किया था वह है आपके लिए एक आसान डिसीजन था अब अगर आप इस फैक्ट के अधार पर इस बात का अंदाजा लगाएंगे कि जीतने और बिना किसी खास प्रियास के प्रोफिट कमाने से मिलने वाली पोजिटिव फिलिंग को आपस में मिला दें तो एक ट् किलकियों है इस पैराडोक्स से जूज रहे इतने सारे ट्रेडर की समझ से यह अभी तक इतनी दूर कियों है एक और बात अगर सच में ट्रेडिंग इतनी आसान है और यह ट्रेडर्स जानते भी है और उन्होंने इसका एक्सपेरियंस भी किया है तब यह कैसे संभव है कि वह नहीं कर सकते जो उन्हें बखो भी करना आता है जबकि मार्केट भी उनके लिए बार-बार काम करती है दूसरे शब्दों में हम ट्रेड के बारे में जितना जानते हैं और विश्वास करते हैं और हमारे ट्रेडिंग के एक्चुल रेजल्ट के बीच इतना विरोधावास क्यों है हमारी नौलेज और ट्रेडिंग के बीच कोई संबंद क्यों नहीं है ट्रेडिंग के बारे में हमारी सोच ट्रेडिंग उतना ही मज़ेदार और आसान है जितना आपने इसे अपने प्रोफिट कमाने के बाद में समझाता लेकिन इसे इस प्रस्पेक्टिव में महस आपके बिलीफ, एटिटूड या आपके माइंड सेट का काम है। यह वैसा ही है जैसा एक ही अर्थ के लिए दो शब्दों का यूज करना। उसी तरह विनिंग यानि जीतना और कंसिस्टेंसी भी खुशी, मोजमस्ती और संतुष्टी की तरह ही हमारे मन की अवस्ताएं हमारे मन की यह स्थिति यानि हमारा स्टेट आफ माइंड, हमारे बिलीफ और एटिटूड का ही बाई प्रोडेक्ट है। आप सही बिलीफ और एटिटूड के बिना कंसिस्टेंसी बनाने की कोशिश कर सकते हैं। क्योंकि आप इसके लिए सुतंत रहें, आपको इसके लिए कोई नहीं रोकेगा लेकिन इसका रेजल्ट वैसा ही होगा जैसा रेजल्ट आप बिना प्रसंता के खुशी महसूस करने के प्रयास में पाएंगे यह संभव है कि आपकी परिस्थितियां अचानक इस तरह से बदल जाएं जिससे आपकी बोरियत खुशी में बदल जाएं तब यह केवल बाहरी बदलाओ की वज़ए से होगा ने की आंतरिक बदलाओ की वज़ए से यदि आप अपनी खुशी के लिए बाहरी परिस्थितियों पर नेरवर हैं तो इस बात की बहुत कम संभवना है कि आप लगातार खुश रहेंगे जिस तरह बाहरी बदलाओं के साथ जादा समय तक खुश रहना मुश्किल है ठीक उसी तरह एक ट्रेडर के रूप में लग अब आपको जो लोग अपने आसपास वास्तों में खुश दिखाई दे रहे हैं उन्हें खुश रहने के लिए एक्स्ट्रा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है वे उन चीजों में खुश हैं जो वे करते हैं जो ट्रेडर कंसिस्टेंटली सक्सेस होते हैं वे नेचुरल आप इसके अंतर को समझें आप कंसिस्टेंट बने रहने की कोशिश नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह कोशिश आपको मेंटली रूप से अपोर्चनिटिव लो से आउट करके आपके इंटेंट को नकार देगा जिससे आपके जीतने की बजाए हारने की संभावना अधिक बन ज और अनावशक एनरजी भी खर्च नहीं होगी जैसा कि आपने बताया था कि आपके सबसे अच्छे ट्रेड बहुत ही सरल और आसान थे उन्हें आसान बनाने की आपको किसी भी तरह की कोशिश नहीं करनी पड़ी थी वे तो बस आसान थे उनमें कोई कंफलिक्ट नहीं था आपने तो ठीक वही देखा जो आपको उस समय देखने की जरूरत थी आपने उस समय जो देखा उसी पर एक्शन किया यह इसलिए था क्योंकि आप उस पल अपॉर्चुनिटी फ्लो का एक हिस्सा थे जब आप फ्लो में होते हैं तब आपको प्रियास करने की आउशक्ता न उस समय कुछ भी छिपाया नहीं जा रहा होता है आपके इस कारिया में कोई भी स्ट्रगल या फिर रजिस्टेंस नहीं होता इसलिए यह बहुत ही आसान लगने लगता है लेकिन जब किसी काम के लिए हम जिस भी डिगरी में एफ़र्ट यानि प्रियास करते हैं तो इस से चलता है कि किस हद तक स्ट्रगल या रजिस्टेंस है जैसे पानी के बहाओ के वीपरीत तैरने में ज़्यादा एफ़र्ट्स की आवशकता होती है उससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि कितना स्ट्रगल है जैसे जैसे बहाओ तेज होता जाएगा आपके स्ट्रगल की डि भी चाहते हैं और उसे पाने का जितना ज़्यादा प्रियास करते हैं तो इसमें कितना रेजिस्टेंस है यह हमें स्वभावी की अंदाजा लग जाना चाहिए अगर हम इसे एग्नोर करते हैं तब वास्तों में यह हमारा एक प्रोस्पेक्टिव है जो कठेनाईयों से भरा बेहतरीन ट्रेडर फ्लो यानि बहाव के साथ तैरते हैं क्योंकि वे मार्केट से कुछ भी प्राप्त करने की कोशिश नहीं करते बलकि वे तो बस उस बहाव में स्विम को उपलब्ध कराते हैं जिस से वे मार्केट में किसी भी समय की पेशकर्स का लाब उठा सकें पहली क तरह यह भी एक प्रस्पेक्टिव है लेकिन दोनों में बहुत बड़ा आंतर है डगलस ने चैप्टर तीन में हमें इस बारे में डिटेल में बताया था कि कैसे ट्रेडर फीजिकल और इमोशनल दोनों तरह के दर्द से बचने के लिए कितना कुछ करते हैं जब आप इस प पेक्षाओं को पूरा करें आप मार्केट से जो चाहते हैं वह नहीं मिल रहा है उस समय इस अंतर की भरपाई के लिए आपका मेंटल डिफेस मेकेनिजम एक्टिव हो जाता है जिससे आपको किसी भी इमोशनल पेन का अनुभव ने हो मानव मस्तिस को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि यह ओटोमेटिक रूप से एसी जानकारियों को ब्लोक करने का एक तरीका खोज लेता है जो हमें एमोशनल दर्द दे सकती है इसी वज़े से हम स्वभाविक रूप से इसे उस समय महसूस करते हैं जब हमें वह नहीं मिलता जो हम चाहते हैं जब यह गटित हो जो हमारी अपएक्षा के अनुरूप हो ताकि हम अपने मन को दर्द से मुक्ति दिला सकें इस मन की दर्द मुक्ति के चक्कर में हम अपने आपको अपरिशनीटी फ्लो से बाहर कर लेते हैं और हो सकता है होना चाहीए होगा इस तरह के thought flow में फंस जाते हैं सब कुछ जो आपके पास हो सकता था होना चाहिए था जो अभी एद्रश्य दिखाई देता है यह सब हमें तब दिखाई देता है जब opportunity flow हमारे बहुत नजदीक से गुजर जाता है consistent बनने के लिए आपको trading के बारे में इस तरह से सोचना सीखना होगा कि अब आप सचेतन या आउचेतन रूप से उन mental process के प्रती अती समवेदन सील नहीं है जो आपको ऐस पस्ट बलोक या जानकरी के आधार पर किसी चुनाओ का कारण बनती है बस खुश रहो अपने आपको दर्द से बचाने के लिए काम मत करो अपने आपको तो बस वहे दो जो तुम चाहते हो क्या आप जानते हैं कि ट्रेडिंग में पिच्चानमें परतिस्थ गल्तियों का सोर्स भै होता है और यह भै दर्द से उत्पन होता है यदि आप एक ट्रेडर के रूप में लगातार गल्तियां कर रहे हैं तो आप कंसिस्टेंट नहीं हो सकते हैं आप फलो को महसूस नहीं कर सकते इस बह की वज़े से ही आप जो चाहते हैं या जो आप उम्मीद करते हैं वहे आपके लिए साकार नहीं होगा इस सब के अलावा एक ट्रेडर के रूप में आप जो कुछ भी करने का प्रयास करते हैं वहे एक स्ट्रगल के सिवा कुछ भी नहीं होगा इस दोरान आपको ऐसा लगेगा जैसे मार्केट आपके और आप मार्केट के साथ संघर्स कर रहे हैं और इस से बढ़कर यह भी लग सकता है कि मार्केट परसनली तोर पर आपके खिलाफ है लेकिन हकीकत यह है कि असल में यह सब आपके दिमाग में चल रहा है मार्केट एसी कोई भी इनपोर्मेशन प्रवाइड नहीं करती जिससे आप संघर्स महसूस करें अगर कोई स्ट्रगल है तो यह केवल और केवल आपके एचिचूड और प्रस्पेक्टिव के बीच है और यह आपके दिमाग और टीवी के बीच भी एक संघर्स है अब आप सोच रहे होंगे कि मैं अपनी मेंटल प्रोसेस के प्रती अति संवेदन सील हुए बिना सही इनफोर्मेशन के साथ भै मुक्त होकर कैसे ट्रेड करने के बारे में सोच सकता हूँ डगलस का इस बारे में आपके लिए सीधे तोर पर उत्तर है जोखिम को स्विकार करना सीखें यानि learn to accept the risk जोखिम को वास्तों में समझना responsibility के अलावा डगलस ने पिछले चैप्टर 3 में जिन मुद्दों पर चर्चा की थी वे ट्रेडिंग से कम और आपकी सक्सेस से संबंदित मुद्दे ज़्यादा है उसमें डगलस ने यह भी चर्चा की है कि रिस्क को accept करने के concept को भी काफी ट्रेडर गलत धंग से समझते हैं और चैप्टर 1 में कहा है कि ज़्यादातर ट्रेडर गलती से यह मान लेते हैं कि वे एक ट्रेडर है इसलिए वे एक risk taker भी है लेकिन यह है उनका और confidence से ज़्यादा कुछ नहीं है रिस्क को accept करना यानि emotional परेशानी या इसके भै के बिना ट्रेडिंग के result को accept करना होता है इसका मतलब है कि हमें सीखना है कि ट्रेडिंग और market के साथ अपने स्विम के relation के बारे में इस तरह से कैसे सोचना शुरू करें कि गलती होने लोस उठाने या market से गाइब होने की संभावना हमारे मानसिक रक्षा तंतर को प्रभावित ने कर सके और हमें opportunity flow में बनाई रखे यदि आप result से डरते हैं तो ट्रेडिंग का risk आपके लिए अच्छा नहीं है क्योंकि आपका यहब है आपके information के बारे में interpretation और आपके behavior पर आप जिस तर से बचने की कोशिश कर रहे हैं यही इस तरह से हावी होगा कि आप नए चाहते हुए भी गलती कर बैठेंगे यहां Douglas एक specific thinking strategy सुझा रहे हैं जो आपको हर पल flow में बनाई रखेगी जो हमारे belief के एक group से बनी होती है इसे सीख कर आप trading से बचने की कोशिश नहीं करेंगे बलकि आप market में मौझूद रहे कर opportunity flow को इस तरह से define करने लगेंगे कि यह हर स्थिती में आपको benefit देगा क्योंकि जब आप किसी opportunity का लाब उठाने के लिए swim को उपलब्द कराते हैं तो आप market के behavior पर कोई सीमा या अपेक्षाई नहीं थोपते इसे market आपके लिए शशर्त जो भी करने जा रही है उसे आप opportunity के रूप में define करेंगे और इसे आप fill भी करेंगे इसे आप अपने full potential के साथ opportunity पर कारिय करने लगेंगे अब आपका state of mind यानि आपकी मन स्थिति market के behavior पर निर्वर नहीं रहेगी और नहीं इसे प्रभावित होगी यदि आप अपना state of mind यानि अपने मन की स्थिति को ऐसा बनाना सीख जाते हैं जो market के व्यवहार से प्रभावित नहीं हो तब आप swim और market के बीच के mental struggle यानि मानचिक संघर्स का अस्तितो ही समाप्त कर देते हैं जब आपका यह internal struggle समाप्त हो जाता है तब आपके लिए सब कुछ आसान हो जाता है उस समय आप अपनी analytical या कहें सभी skills का full potential के साथ एक trader के रूप में लाब उठा सकते हैं अब आपके मन में एक प्रशन उठ रहा होगा कि जिस risk से आप डर रहे हैं उसके मौझूद रहते आप emotional परेशानी और भै के बिना trade के risk को कैसे accept कर सकते हैं यानि जब आप पूरी तरह से इस बात के लिए आश्वश्ट है कि आप गलत हो सकते हैं आप अपने पैसे खो सकते हैं या आप चूक सकते हैं तब आप कैसे आश्वश्ट और दर्त मुक्त रहे सकते हैं इस तरह आपको अपना डर और बेचैनी की भावना पूरी तरह से उचित और तरक संगत लग सकती है जब आप मार्केट में चर्चा करके उस पर विचार करते हैं तो उन में से प्रतेक संभावना वास्त्विक लगने लगती है लेकिन ये संभावनाएं सभी ट्रेडर के लिए नहीं होती और नहीं मार्केट का डर सभी को समान रूप से डरा सकता है हालांकि आपको इस समय यह लग सकता है कि यह डर सभी में समान रूप से होता है लेकिन डगलस आपको यह विश्वास दिलाते हैं कि ऐसा नहीं है वे कहते हैं कि जब आप डरते हैं तो उस समय आप जो emotional परेशानी महसूस करते हैं वहें इतनी वास्त्विक लगती है कि आप यहें विश्वास करने लगते हैं कि यहें सभी में होती हैं यहें मानव सभाव हैं कि आप जिस चीज से डरते हैं तो आप यहें मानकर चलते हैं कि बाकी सभी को भी उसी चीज से डरन चाहिए लेकिन साथ में वे यह भी मानते हैं कि सबसे अच्छे ट्रेडर किसी तरह अपने डर को साहस और आत्मन नियंतरन से बे असर कर देते हैं ट्रेडिंग में हमारे सामाजिक नियम लागू नहीं होते हैं आपने यह पहले कई बार सुना है जो सही है निश्चित रूप से साहस, सेल्फ कंट्रोल या इनके जैसी कई ऐसी चीजें एक या सभी विशेस्ताइं किसी भी टोप ट्रेडर में मौजूद हो सकती है लेकिन इसमें जो सच बात नहीं है वह यह है कि ये विशेस्ताइं उनके बहतर प्रदर्शन में कोई भूमिका नहीं निभाती है साहस या सेल्फ कंट्रोल जैसे गुणों की आवशकता वहां होती है जहां एक इंटरनल स्ट्रेडल होगा ट्रेडिंग से जुड़ा कोई भी स्ट्रगल प्रियास या डर आपको फ्लो से बाहर ले जाएगा और आपके रिजल्ट को कम कर देगा यह वही टर्निंग पोइंट है जहां प्रोफेशनल ट्रेडर अपने आपको बाकी भीड से अलग कर लेते हैं जब आप एक प्रोफेशनल की तरह रिस्क को एकसेप्ट कर लेते हैं तो आपको यह भी ऐसा नहीं लगेगा जो खतरनाक हो जब तक कोई प्रतेक्स दमकी नहीं दे रहा हो तब तक डरने की कोई बात नहीं है इसका मतलब है कि यदि आप डरते नहीं है तो आपको ज़्यादा साहस की आवशकता नहीं है यदि आप तनावगरस्त नहीं है तो आपको स्टील की नसों की आवशकता भी महसूस नहीं होगी इसी तरह अगर आप लापरवापन की क्षमता से नहीं डरते हैं क्योंकि आपके पास उचित निगरानी तंतर मौजूद है तो आपको सेल्फ कंट्रोल की भी ज़्यादा आवशिक्ता नहीं होती है। डगलस यहां आपके द्वारा उठाएगे सवाल के जवाब में कहते हैं कि वे चाहते हैं कि आप इन बातों को हमेशा ध्यान में रखें। जैसे हम लापरवाई से शुरुआत करते हैं फिर हम डर जाते हैं जिससे लगातार हमारी क्षमता कम होने लगती है। जो ट्रेडर इस साइकल को तोड़ते हैं और इसे अपने अनुरूप बनाते हैं वे इससे बचना बंद करना सीखते हैं और रिस्पोंसिबिलिटी वे रिस्क को एक्सेप्ट करना शुरू कर देते हैं। इस साइकल यानी चकर को ट्रेडर तब तक सफलता पूर्वक तोड़ने का प्रियाश शुरू ही नहीं करते जब तक उन्हें बड़े लोस से एमोशनल दर्द से ने गुजरना पड़ा हो और इसका उन पर पोजिटिव परभाव ने पड़ा हो। इस चकर को तोड़ने वाले अपने mental environment में हो रहे बदलाओं के बारे में तब तक अंजान थे जब तक उन्होंने उन पोजिटिव परभावों को मार्केट के बारे में नए एटिटूड के साथ बाचित करने के तरीकों को महसूस यानी अनुभाव नहीं किया था। यही कारण है कि बहुत कम टोप क्लास ट्रेडर वास्तों में इस बारे में बता सकते हैं कि उनकी सफलता के लिए कौन से अकाउंट जिमेदार हैं अपने mental environment को align यानी व्यवस्तित करें। और में से अधिकांस को आपको वास्तविक कारिय करने के लिए तैयार करने के लिए डिजाइन किया गया था। डगलस अब आपको एक thinking strategy सिखाने जा रहे हैं जिसका core principle यह है कि वे आपको संभाव नाओ और इसके edge पर belief कैसे develop करें यह सिखाना हैं। कि market के साथ आप नए तरीके से संबंद कैसे स्थापित करें जो ट्रेडिंग के risk को minimum कर दे। जब लोस के दर्द का खत्रा दूर हो जाता है तो डर अपने आप गाइब हो जाएगा। फिर आप डर आधारित गल्तियों के लिए अतिसंवेदन शील नहीं होंगे। तब आप एक ऐसे mental structure को develop कर पाएंगे। जो यह देखने के लिए स्वतंतर रूप से जो उपलब्द है उस पर कारिय करे। बार बार लोस उठाने की बजाए एक लापरवा और नीडर state of mind को प्राप्त करने में बहुत मेहनत और समय तो लगेगा ही। लेकिन यह इतना मुश्किल नहीं है जितना आप सोच रहे हैं। डगलस का मानना है कि जब तक आप इस audio book को पूरा सुनेंगे तब तक आप में से अधिकांस यह जानकर वास्तों में चकित रह जाएंगे कि आपकी problems के solutions वास्तों में कितने आसान हैं। और यहां पर कई माइनों में तो इतने आसान solutions मिलेंगे कि जैसे कि आपका state of mind या कह सकते हैं कि mental perspective बदलते ही ये हल आपके सामने पर कट हो जाएंग जैसा कि software को unlock करने के लिए एक सही code मिलने पर होता है। हालांकि हर कोई error के साथ शुरुवात करता है। लेकिन जब आपको इस error के source का पता चल जाता है तब आप इस error के solution से मात्र एक कदम की दूरी पर होते हैं। हालांकि जब आप इसे सीखना शुरू करते हैं तब आप मे reading की प्रकृति के बारे में एक या दो गलत धार्णाओं को रिप्रेजेंट करता हो जिसे यह audio book हल कर सकती है। जैसे किसी घर की electric wiring में कोई एक छोटा सा error पूरी wiring को बरबाद कर सकता है। ठीक वैसे ही आपके मानशिक तंतर में एक error पूरे mental structure को stuck कर सकता है। जब आप इस error को इस audio book की साहिता से खोज लेते हैं तो आप इस तरह के internal mental बदलाओ को आहा मोमेंट की तरह महसूस कर सकते हैं। हम सभी ने कभी ने कभी इस तरह के आहा मोमेंट को महसूस अवश्य किया है। बस इसमें फरक यह है कि इसे हर कोई अलग तरह से feel करता है। जब आप इसे अन आपने मुझे यह पहले क्यों नहीं बताया या यह पूरे समय मेरे सामने था लेकिन मैंने इसे कभी देखा ही नहीं या यह इतना आसान है तो मैं इसे क्यों नहीं देख सका। इस आहा अनुभव को महसूस करने के लिए हर किसी को अलग अलग समय लग सकता है। हो सकता है कि एक success trader बनने के लिए आपको जो कुछ जानने की आउशकता है आप उसे पहले से ही जानते हो लेकिन अभी यह आपकी आउंखों से ओजल हो सकता है कई trader हो सकता है की यह नहीं जानते हो कि वे असल में market को अपने तरीके से चलाने की कोशिश कर रहे है जिसका रजल्ट उन्हें financial और emotional बर्बादी के रूप में मिलता है आपने ट्रेडिंग को लेकर अपने जीवन के लिए कुछ goals अवश्य बनाई होंगे आप इस बारे में सपष्ट हो सकते हैं कि market से आप क्या चाहते हैं लेकिन कैसे इस बारे में थोड़ी पढ़ाही करने की आफशकता है इसलिए इसकी पढ़ाही आप डगलस के अनुसार इस बुक से कर सकते हैं जो आपके लिए हिंदी में ओडियो बुक के रूप में उपलब्द है जो आपको वह सिखाएगी जो अभी आपकी आँखों से ओंजल है आप जो चाहते हैं उसे प्राप्त करने के लिए आसान और ज्यादा संतोस जनक तरीके आज मार्केट में उपलब्द है लेकिन पहले आपको अपना दिमाग ठीक करने के लिए तैयार रहना होगा धन्यवाद हिंदी ओडियो बुक डोट कॉम आपका दिन शुब हो अभी तक के अध्यायों में आपने यह जान लिया है कि हमारी गलत धारनाओं की वज़े से हम बहुत बार सही इन्फॉर्मेशन की गलत इंटर्प्रेटेशन कर देते हैं जिसकी वज़े से हमें भारी लोस उठाना पड़ता है इसके बारे में हम दिन प्रते दिन सुनते रहते हैं कि इस मामले में फलां व्यक्ति का दृष्टी कोण कैसा है कोई व्यक्ति किसी गटना, समू, व्यक्ति, वस्तू वे इन्फॉर्मेशन के प्रती कैसा नजरिया रखता है यह उसकी सोच को प्रकट करता है व्यक्ति या व्यक्तियों का नजरिया ही किसी भी बदलाओ के लिए साफ तोर पर जिम्मेदार होता है यदि किसी व्यक्ति का किसी खास काम के प्रती अगर पॉजिटिव व्यू है तो वह उस काम में अपना बेहतरीन योगदान देगा वहीं अगर उसका एटिटूड नेगिटिव है तो वह उसमें बोरियत फिल करेगा और आखिर में उसे छोड़ भी देगा किसी के फोकस को एक दिशा में मोडने के लिए यह मनोब्रती यानि एटिटूड ही जिम्मेदार है इसी वज़े से एक व्यक्ति अन्य दिशाओं को छोड़ कर एक खास दिशा में अपनी पूरी शक्ति लगा देता है एक कहावत के अनुसार किसी विशेश वस्तू के प्रती जिस जुकाव या नकारातमक्ता को अभिवक्त किया जाता है वह आसल में एक मनोवज्यनिक जुकाव होता है इसी साइकलोजिकल इफेक्ट की वज़े से हमारे द्वारा जीवन में लिये जाने वाले लगबग सभी निर्णे हमारी पसंद और नापसंद पर निर्भर करते हैं एटिटूड को हम विशेवस्तू के हिसाब से अलग-अलग नामों से प्रेजेंट करते हैं जैसे जब हम अपने बारे में अपने एटिटूड की बात करते हैं तो उसे सेल्फ एस्टीम यानि आत्म सम्मान कहते ह किसी ग्रुप के परती हमारे नेगिटिव एटिटूड को पूर्वा ग्रै कहा जाता है इस बुक के माध्यम से डगलस भी यही सिखाते हैं कि मार्केट इन्फॉर्मेशन से इमोशनल पेन के खत्रे को कैसे दूर किया जाए हाला कि मार्केट इस तरह की कोई भी इन्फॉर्मेशन प्रोड्यूस नहीं करती है जिसमें आपको खुश करने या फिर दुखी करने के गुण हो यह तो केवल एक इन्फॉर्मेशन होती है लेकिन आपकी तरह ही लगबग हर किसी को यह लगता है कि यह आपकी भावनाओं को संतोष्ट या फिर दुखी करती है लेकिन असल में ऐसा नहीं है यह तो बस आपके मेंटल स्ट्रक्चर पर निर्भर करता है कि आप इस इन्फॉर्मेशन को कैसे इंटर्प्रेट करते हैं उसे कैसे फील करते हैं जिससे आप फ्लो में सहस्ता से जाएंगे ताकि आप उस फ्लो में उपलब्द अपोर्चनिटी को हासिल कर सकते हैं प्रोफेजनल ट्रेडर्स का मेंटल स्ट्रक्चर इस तरह से डिजाइन किया होता है कि वे मार्केट की इन्फोर्मेशन के बारे में एसा कुछ नहीं सोचते हैं जिससे उन्हें इसमें कोई खत्रा महसूस हो और आप जानते हैं कि जब कोई खत्रा ही नहीं है तो उसके बचाओ के लिए कुछ भी नहीं करना पड़ता क्योंकि उन्हें अपने मेंटल स्ट्रेक्चर को सचेतन या आउचेतन रूप दोनों से मानसिक रक्षा तंतर को स्टार्ट करने के लिए कोई प्रयास नहीं करने पड़ते हैं इसी वज़े से प्रोफेशनल लोग वह देख सकते हैं जो बाकी सभी के लिए एक चमतकार से कम नहीं होते उन्हें प्रोफेशनल इसलिए कहते हैं क्योंकि वे हमेशा फ्लो के साथ रहते हैं इस समय वे अपोर्चुनिटी की एक एंडलेस टीम यानि आउसरों की एक अंतहीन धारा को फिल कर रहे हैं लेकिन जब वे इस फ्लो में नहीं होते हैं तब भी वे उस सबसे बेहतरिन फैक्ट को पहचान लेते हैं जिससे वे या तो वापस स्केलिंग करके या फिर ट्रेडिंग ने करके लोस की भरपाई कर लेते हैं डगलस पूछते हैं कि क्या आप भी इनके जैसे बनना चाहते हैं इनकी तरह ट्रेडिंग करने में सक्षम होना चाहते हैं तो आपको बिना किसी डिस्टोर्शन के एक अबजेक्टिव व्यू आप पोइंट से मार्केट को देखने में सक्षम होना पड़ेगा जिससे आप बिना किसी जिजक के पोजेटिव बैलेंस के साथ ट्रेडिंग करने में सक्षम हो जाएंगे और एक ट्रेडर का एटिटूड अपना लेंगे तब आपको अपनी सफलता के बारे में बार बार सोचने की आउशकता नहीं रह जाएगी आपके इस उदेश्य यानि गोल को पूरा करवाने में डगलस की इस बुक की यह ओडियो बुक कमेंटरी बहुत मदद करेगी इसमें आप अभी मार्केट की इनफॉर्मेशन के साथ आपके संबंद को फिर से डिफाइन करने का एक तरीका सीखने जा रहे हैं जिससे इनफॉर्मेशन को एक खत्रे के रूप में देखने की संभावना बहुत कम या फिर नए के बराबर हो जाएगी डगलस यहां आपको रीडिफाइन करने के बारे में सिखाना चाहते हैं जिसका मतलब है कि आप अपने पुराने मेंटल स्ट्रेक्चर को छोड़ कर उस एटिटूड को अपनाएं जो आपको अवेलेबल अपोर्चुनिटी पर फोकस्ट रखे मेंटल सोफ्ट्वेयर की डीबगिंग डर वाली मानशिक्ता के अंधेरे से बाहर निकलने के लिए सबसे बहतरीन तरीका अपने मस्तिस्क को परशिक्षित करना होता है कोई भी थोड़े से प्रयास से अपने एटिटूड को बदल कर पोजिटिविटी की और बढ़ सकता है आप सोच रहे होंगे कि डगलस ने हमें यह तो ध्यान करवा दिया कि डर की मेंटिलिटी की वजह से हम बार बार लोस उठा रहे हैं लेकिन अब हमारे सामने यह बड़ा प्रशन है कि इस मेंटिलिटी को पोजिटिव कैसे बनाया जाए आपने इमेनुवल जेम्स रोन जिनने जिम रोन के नाम से ज़्यादा जाना जाता है उनके बारे में अवश्य सुना होगा जो एक अमेरिकी अंट्रप्रियनर लेखक और मोटिवेटर स्पीकर थे उन्होंने और दे सीक्रेट बुक की लेखक रहेंडा ने बताया है कि आप वास्तों में जो चाहते हैं आपका मस्तिस्क सुथे ही आपको उस दिशा में खींच ले जाता है यानि वीचियार किसी व्यक्ति के जीवन को बदलने के लिए सीधे तोर पर जिमेधार होते हैं इसलिए negativity से positivity के उजाले में आसानी से जाया जा सकता है इसके लिए आपको तो बस अपने attitude में बदलाओ करना है और यह हो जाता है आप जानते हैं कि मानसिक भेह का result कितना घातक हो सकता है यह हमारे जीवन और करियर दोनों को mentally और physically रूप से बरबाद कर सकता है इस बहसे बचने का एकमात रूपाए अपने mind को train करना है असल में हमारा mind अभी जिस अवस्था में है चाहे यह positive अवस्था में हो या फिर negative अवस्था में यहां तक आने के लिए इसे वर्षों तक train किया गया है इसकी present situation उसी training का result है आपने इसे जिस तरह से पहले train किया था अब उसी तरह से नई दिशा में इसे train करना होगा अपने mental structure को redesign करना होगा यह process तब बहुत आसान हो जाती है जब आपने अपने attitude को बदलने का दरड़ संकल्प ले लिया है और अगर यह मन में आपने पकाठान लिया है तो आप बिना किसी जारा प्रयास के इसे आसानी से बदल देंगे मैं यहाँ पर सिरिबद भागवत गीता के अध्याए 2 के शलोक नंबर 61 के भावारत के बारे में बताऊंगा क्योंकि डगलस इस चैप्टर में हमें यही सिखाने जा रहे हैं इस शलोक का सब्दार्थ है स्रद्धा रखने वाले अपने इंद्रियों पर सैयम और ग्यान प्राप्त कर लेते हैं वहीं ग्यान मिल जाने पर जल्द ही परम शान्ती को प्राप्त होते हैं इसका बहवर्त यह है कि सिरी कृष्ण के अनुसार परम शान्ती का सोर्स ग्यान है और बिना स्रद्धा के ग्यान पाना असंबव है क्योंकि ग्यान पाने का यही एकमातर सहारा है ग्यान के क्षत्र में स्रद्धा का एक अर्थ किसी को जानने की उतकंट इच्छा भी होती है और यह तो आप जानते ही है कि अगर किसी को जानने की इच्छा हमारे अंदर ने हो तो हम किसी को भी नहीं जान सकते जब हम किसी को जान लेते हैं तब ही हम उसे मान लेते हैं जब हम मान लेते हैं तब हमारी उसके प्रती स्रधा पूर्णता पा लेती है जिसमें जानने और मानने की अगाद इच्छा होती है उसी को स्रधालू कहा जाता है और वही ग्यानी भी है जब हम जान लेते हैं और मान लेते हैं यानि ग्यान प्राप्ट कर लेते हैं तब हमारा mental imbalance यानि मानसिक हलसलस माप्त हो जाती है हमारे इंद्रियां हमारे भीतर व्यवस्तित और स्थिर हो जाती है तब हम अपने passion को feel करने लगते हैं तब हमारा mental structure बैलेंस्ट हो जाता है, हमें परमशान्ति का अनुभव होता है, हमारा mental software डीबग हो जाता है, हम चाहते हैं कि हमारा mental software बग फ्री हो जाए और ठीक हो जाए, हम अपनी mental power को समझ कर इसका यूज अपने perspective को बदलने के लिए प्रभावी तोर पर कर सकते हैं, जो market information के बारे में हमारी guide में unwanted, negative, emotional और उल जलूल reaction क्रियेट कर रहा है, डगलस इस बारे में कहते हैं कि आप इस बात से चकीत रह जाएंगे, कि कैसे कुछ simple change करके आप अपने trading results में भारी अंतर ला सकते हैं, क्योंकि trading की process एक opportunity को समझने से शुरू होती है, और बिना किसी opportunity perception क हमारे पास trading करने का कोई कारण नहीं है, डगलस अब आगे बढ़ने के लिए यह कह रहे हैं कि यहां यह उचित होगा कि हम अब इस perception की process को तोड़कर अपनी mental energy को परखना शुरू करें, perception के dynamics यानि धरना की गतिशीलता, एक प्रशन मन में आता है कि जैसा हम सोचते हैं, वै अग्यानिक fact है, जिसमें से हमें कुछ चुनिंदा ही याद रहते हैं, आखिरवे कौन से fact हैं, जो यह निर्धारित करते हैं, कि हम किसी information को कैसे देखते हैं, उसके संबन में हम क्या अनुभाव करते हैं, किसी भी क्षन हम, जो feel करते हैं, उस से हमारी perception यानि धरना कैसे के dynamics को समझने का शायद सबसे आसान तरीका यह हैं, कि हर उस चीज के बारे में सोचना, जो गुणों, विशेस्ताओं और लक्षनों के बारे में उस जानकारी को उत्पन करती हैं, जो उन्हें विशिष्ट बनाती हैं, जो वे हैं, यह information हमारी पांच physical sense यानि बहुतिक हमारे माइंड में एक चाप छोड़ देती हैं, जिसे हम energy structure कहते हैं, यही यादें, भेद और विश्वास, जिनें हम अपने पूरे जीवन में collect करते रहते हैं, वे हमारे mental environment में एक structured energy के रूप में हमेशा मौजूद रहते हैं, यह structured energy एक abstract concept है, abstract concept यानि अमूर्त अवधारना जिसका मतलब है कि इसका कोई भोतिक रूप नहीं होता, यह किसी भी subject के बारे में सभी information को एक structured रूप में हमारे mind में coding energy के रूप में store करती है, जब हम इससे संबंदित subject को देखते हैं या feel करते हैं, तब हमारा mind इसकी सभी coding information को decode करके हमारे सामने प्रकट कर देता है, अम जैसे सोच आदी बेहतर उधारन हैं, अब आप अपने आप से पूछ रहे होंगे कि energy कैसे आकार ले सकती है या रूप ले सकती है, यहां डगलस कहते हैं कि इसका उत्तर देने से पहले वे एक और अधिक मोलिक यानि fundamental प्रशन का उत्तर देना चाहते हैं, वह प्रशन यह है कि हम कैसे जानते हैं कि हमारी स्मरतियां, भेद और विश्वास सबसे पहले पावर के रूप में exist करते हैं, इस बारे में वे कहते हैं कि उन्हें नहीं पता कि यह वेग्यानिक रूप से सिद्ध है या नहीं, लेकिन mental fact किसी ने किसी रूप में मौजूद होते हैं, हम यह त दारनाओं और भावनाओं को देखा जा सकता है, वेग्यानिक कमूनिटी ने माइंड के हर जीवित और मृत उत्तकों में इन्हें खोज लिया है, लेकिन अभी तक किसी ने भी इन्हें इनके natural रूप में नहीं देखा है, अगर हमारी feelings बहुतिक पदार्थ के रूप में मौ हो सकता है, हमारी दुहनी तरेंगी फोन को अलादी microwave पावर के रूप में काम करती है, लेजर लाइट भी एनरजी का ही एक रूप है, ये और इनके जैसे सभी उधारन यह दरसाते हैं कि एनरजी कैसे याकार, रूप और structure बदल सकती है, मेरे मन में एक प्रशन और आ रहा है कि वे ऐसे सपने क्या होते हैं, डगलस कहते हैं कि वे आप से यह नहीं पूछ रहे हैं कि सपनों का क्या मतलब होता है, वे सपनों के बारे में आगे कहते हैं कि मान लेजिए आपके सपने आपकी खोपड़ी की सीमा के भीतर होते हैं और वे परवानों और अणों से भी नही बने हुए हो सकते क्योंकि अगर ऐसा होता तो हमारे सपनों में मौजूद होने वाली सभी चीजों के लिए हमारी खोपड़ी में प्रयाप्त जगे नहीं होती सपने हमारे अनुभवों की केवल यादे होते हैं जो हम जागते समय अपनी पांचों इंद्रियों से महसूस करते हैं और यह तभी संभव है जब सपने एबस्ट्रेक्ट एनरजी के रूप में हों क्योंकि एनरजी किसी भी आकार या आयाम को धारन कर सकती है इसके लिए वे कोई स्थान नहीं गेरती है इसका मतलब है कि एक्स्टर्नल एनुअर्मेंट की हमारी यादे और विश्वास और हमारे काम करने के जो तरीके हमने सीखे हैं वो हमारे मेंटल एनुअर्मेंट में एनरजी के रूप में मोजूद है जैसा कि आपने जाना है कि एनरजी कोई जगए नहीं गेरती है तब यह कहा जा सकता है कि हमारे पास सीखने की unlimited power मौजूद है हमें शीखने के प्रती रिजर्व रहने की कोई आफशक्ता नहीं है क्योंकि हमारे पास एनरजी की storage power अनंत है अगर आप इस बात पर गोर करेंगे तो यह बेहतरीन तरीके से समझ सकते हैं कि आज मानो अपनी सीखने की कपैस्टी में निरंतर सुधार कर रहा है इसे आप अपने आसपास हर समय महसूस कर सकते हैं जिसे आम तोर पर एज गैप के नाम से भी जाना जाता है इसे परखने के लिए आप अपने से कम उमर के बच्चों से इलेक्टोनिक गैजट के बारे में इनफॉरमेशन कैच करने की पावर का इनलेसिस कर सकते हैं तब आपको यह पता चल जाएगा कि एज गैप बुरा नहीं है बलकि अपनी एनरजी को ज्यादा यूज करने का बेहतरीन वर्जन है खैर जैसा डगलस कहते हैं कि अगर हम मोटे तोर पर मानव के विकाश की बात करें तो जो हम अभी जानते हैं और जो कर सकते हैं उसे देखकर आज से सो साल पहले के किसी भी व्यक्ति के दिमाग को चक्रा देगा वह बस यही कहेगा कि आप अद्बूत हैं आपकी शक्तिया आनंत हैं और आप कुछ भी कर सकते हैं पर्शेप्शन और लर्निंग सीखने से संबन्दित सभी प्रियोगों से यह स्पर्ष्ट हैं कि हम बार बार प्रियास करके एवं गल्तियों में सुधार करके अपने गोल्स को अचीव करते हैं हमारे सीखने का मोटिव, निश्चित, स्पर्ष्ट और जीवनों प्योगी होना चाहिए जब सीखने वाला इसे समझ लेता है तब वह फोकस्ट होकर सीखना शुरू कर देता है क्योंकि हर किसी की यही परवर्ति होती है कि वह उसी काम को जल्दी करता है जो उसे सुख देता है या सुख देने वाला होता है डगलस इस बारे में हमें सावधान कर रहे हैं कि हमें हमारी unlimited energy storage capacity और learning capacity को एक जैसा समझने की गलती नहीं करनी चाहिए आज market में सीखने के लिए जो अथा ग्यान का बंधार उपलब्द है उसमें से मुझे क्या सीखना चाहिए इस बारे में हमें जागरुक रहना होगा क्योंकि यह हमारी storage capacity का काम नहीं है अगर हमारी storage capacity यह तै करती तो फिर आज हम सब कुछ सीख चुके होते हमें हर तरह की समझ होती लेकिन unlimited capacity होने के बावजूद ऐसा नहीं हुआ वह कौन सा कारण है जिसने हमें पीछे रोक के रखा हुआ है आखी रहा में वह क्यों समझना है कि हमारे mental components यानी यादें और विश्वास energy के रूप में कैसे मुझूद है और energy के बारे में यह सच है कि energy में अपने आपको व्यक्त करने का potential मुझूद है ठीक यही तो हमारी यादें और विश्वास act करते हैं वे अपने आपको अंदर से हमारी इंद्रियों पर एक force के रूप में व्यक्त करते हैं और इस process में हमारी code के रूप में store information, decode होकर present situation से तालमेल करने की कोशिश करती है अगर यह तालमेल उसके अनुरूप हुआ तो information accept हो जाती है और अगर यह उसके विपरीत हो तो यह reject हो जाती है लेकिन इस गलत perception के coding set से तालमेल के चक्कर में उपलद information में जो छिपी हुई opportunity होती है वह चुट जाती है हमारे लिए environment हर पल अपने गुणों, विशेस्ताओं और लक्षणों के बारे में भारी मात्रा में valuable information जनेट कर रहा है जिसमें से कुछ तो हमारे इंद्रियों की शारेडिक सीमा से परे है जैसे हमारी आँखें हर light wave को नहीं देख सकती और हमारे कान हर sound को नहीं सुन सकते हैं लेकिन क्या बाकी बची सभी information को हम महसूस करते हैं? बिल्कुल नहीं हमारे अंदर की energy स्पष्टरूप से उसी sensory mechanism से काम करके इस information को limited या block कर देती है जैसे external environment काम करता है उधारन के लिए बहुत से ऐसी information उपलब्द है जिसे हम केवल इसलिए नहीं समझते क्योंकि हमने अभी तक उनके बारे में सीखा नहीं है इस बारे में यहां डगलस एक easy illustration करके बताते हैं कि जब आपने पहली बार किसी price chart को देखा था उस समय आपके विचार कैसे थे उस पर विचार करें तब आपने इसमें क्या देखा और क्या समझा जब आपको इसका कोई experience नहीं था तब आपने भी दूसरे किसी भी नए trader की तरह एक bunch of lines यानि कुछ lines के गुच्छे के अलावा कुछ नहीं देखा था और आपके लिए इस समय इसका कोई मतलब नहीं था धीरे धीरे आपने उस chart की information के बारे में सीख लिया जैसे की trends, trend lines, consolidation, sport and resistance, retracement और volume के बीच significant relationship, open interest वे price action आदी अब आपने यह सीखना शुरू कर दिया कि market के behavior में इन में से प्रतेक distinction यानि भेद किसी personal need, goal या desire को पूरा करने की opportunity को represent करता है हर distinction का आप आपके लिए एक अर्थ है, जिसके साथ कुछ relevant मात्रा में importance जुड़ी हुई है डगलस अब चाहते हैं कि अब आप अपने उस price chart पर दोबारा जाएं और देखें क्या आब और सबसे पहले देखने में कोई अंतर है, बिलकुल होगा उस समय की वे bunch of lines में आप उन सभी distinction को देखेंगे और साथ ही उन सभी opportunities को भी देख पाएंगे, जो वे distinction आपको दिखाना चाहते है इस चार्ट में पहली बार में देखने के समय जो कुछ आपकी आँखों से ओंजल था, अब वह सपस्ट होने लगा है लेकिन वह information उस price chart में उस समय भी मौजूद थी और अब भी मौजूद है अब आप यह सपस्ट तोर पर पहचान सकते हैं कि यह फर्क कहां पर पड़ा है इस समय आपके अंदर जो जो ग्यान unstructured energy के रूप में store है उसने आपकी आँखों पर एक force के रूप में कारिय किया जिस से आप उन various distinction को पहचान सकते हैं जिनके बारे में आपने सिखा है पहली बार चार्ट को देखते समय वह है energy वहाँ पर मौजूद नहीं थी इसलिए वे opportunity आपको उस समय नहीं दिखी जो आपके लिए उस दोरान मौजूद थी इसके अलावा जब तक आपने चार्ट में मौजूद variables के बीच सम्बंद के आधार पर distinction करना नहीं सिखा यानि भेद करना नहीं सिखा तब तक वे आपकी आँखों से ओंजल रहेंगे हम हर समय जिस information के contact में रहते हैं उसमें नही एद्रश्य opportunity के बारे में कभी भी सीखने का प्रयास नहीं करते हैं इसी वज़े से वे हम से ओंजल रहती है हम जिस चीज़ को महसूस कर सकते हैं उसे सीख सकते हैं लेकिन एक बंद लूप है जिसकी वज़े से हम सीखने से ब्लोक हुए रहते हैं इसके लिए हमारा perceptual close loop जिम्मेदार है यह हम सभी में मौजूद होता है क्योंकि यह perceptual close loop हमारी mental energy के रूप में हमारे इंद्रियों पर खुद को व्यक्त करने में naturally capable होता है यहां डगलस एक प्रचलित काहवत के बारे में कहते हैं लोग वही देखते हैं जो वे देखना चाहते हैं इसके बजाए लोग वही देखते हैं जो उन्होंने देखना सिखा है उन्होंने अभी तक जो नहीं सिखा है वहे उनकी आँखों से ओंजल है किसी भी ट्रेडर के मन में लोज का भै दो वज़ों से हो सकता है पहला अधिकांस लोग किसी ने किसी तरह के अपने स्यम के प्रतेक्स अनुभव से या किसी एसे व्यक्ति के अनुभव के माध्यम से इस बहश से सम्वन्दित हो सकते हैं जिसे वे जानते हैं दूसरा जैसा कि हम energy के attitude से इस अनुभव को internal dynamics का analysis करते हैं जिसके बारे में हम जानने जा रहे हैं की नमबर एक हमारी thinking process design के बारे में, नमबर दो प्रोसेस की जानकारी, नमबर तीन इनके बारे में हमारे experience, और नमबर च्यार new opportunity को recognize का हमारा potential. हमारे पास मूल रूप से दो प्रकार की mental energy होती है, positive और negative energy. हमारी यह energy कि इस emotion से charge होती है, हमें इसका source पहचान ना है, जब आप अपनी mental energy के charging source को पहचान लेते हैं, कि यह positive energy से charged है या फिर negative energy से, तब आप अगले कदम की और बढ़ जाते हैं. perception और risk, अभी तक की चर्चा से आप क्या सीखे, कहीं आपने यह तो नहीं सीख लिया है, कि ट्रेडिंग से डरने की कोई आउशकता नहीं है, आईए इस बारे में Douglas से समझते हैं, कि हमारे risk के बारे में क्या perception है, माल लीजिए एक trader आज बुरी तरह से loss उठा कर घराया है, अब कल ट्रेडिंग करने से पहले, उसके डर या जिजग की डिगरी ज्यादा होगी या कम, इस बारे में एक टोप trader कहेगा, कि आपका यह loss का डर तरक ही नहीं है, क्योंकि इस present time की opportunity और आपके पिछले trade का आपस में कोई connection नहीं है, क्योंकि हर trade एक possible result के साथ शुरू होती है, इसलिए आपके डर पूरी तरह से निराधार है, अब आप देख सकते हैं कि एक व्यक्ति के risk perception को दूसरे द्वारा तरक हीन सोच के रूप में माना जा सकता है, हालांकि risk relative है, लेकिन जो व्यक्ति इसे मानता है, वह तो बस डरता है, और कुछ नहीं, यह उसके पुराने अनुभव या belief के आधार पर तब तैह होता है, जब वह अपने perception को बदलने की कोई कोशिश नहीं करता है, इस स्थिति में वह अपने आपको उसी situation में relate करता रहता है, जब उसे कभी loss हुआ था, power of association, किसी भी information को पहली बार देखने पर यह जितनी जटिल लग सकती है, उन में से अधिकांस को आसानी से डिकोड किया चा सकता है, हमारे mind की एक inbuilt design विशेस्ता यह है, कि हमारे internal environment में मौझूद किसी भी चीज़ से, हमारे mind में मौझूद गुणवत्ता, विशेस्ताओं, गुणों या लक्षणों के आधार पर उस से जोडने का कारण बनती है, हमारे mind के साथ किसी भी समान गुणों वाली चीज़ से जोडने की यह स्वभाविक परवर्ती है, यह स्वभाविक परवर्ती एक अचेतन मांसिक कारिया है, जो स्वेचालित यानि ओटोमेटिक रूप से होती रहती है, इसके बारे में हमें सोचना या निर्ने नहीं लेना पड़ता, जैसे हमारे दिल की धढ़कन, जिस तरह हमें दिल को धढ़कने की प्रोसेस के बारे में सोचने की जुरूरत नहीं है, उसी प्रकार हमें अपने अनुभवों और उनके बारे में अपनी भावनाओं को आपस में जोड़ने के बारे में सोचने की जुरूरत नहीं है, वे अपने आप ही जुड़ जाती है, यह हमारे दिमाग की सूचनाओं को रिसोर्स करने के तरीके का एक स्वभाविक कारिया है जो दिल की धड़कन की तरह एक ऐसा कारिया है जिसका हमारे जीवन में अनुभों के तरीके सीखने पर गहरा प्रभाव पड़ता है डगलस कहते हैं कि वे उस मानसिक तंतर को नहीं जानते जो यह निर्धारित करता है कि दो या दो से अधिक सूचनाओं के सेट को जोडने के लिए हमारे दिमाग को कितनी कम समानता की आशकता है हालांकि सभी के दिमाग एक ही तरीके से काम करते हैं हमारे दिमाग जब यह पहचान लेते हैं कि relation positive है तब वह नेगटिव रूप से charge की गई energy को मुक्त कर देता है जिससे ट्रेडर का पूरा शरीर पूरुवा भास या आतंक की एक बहुती एस एस भावना से उबर जाता है ट्रेडर जिस बेचैनी या emotional दर्द का अनुभव करता है वह उस आगहात की डिगरी के बरावर होगा जो उसे अपने पहले लोस के परिणाम सुरुप हुआ था ट्रेडर का शरीर अब positive energy से भर जाता है अब वह ट्रेड के साथ एक emotional संपर्क में है अब उसका दिमाग जो भी information आंखो या कानों से अनुभव कर रहा है वह उसे दर्दनाक energy से जोड़ता है जिससे उसे ऐसा लगता है कि उसके दर्द और भैका source वह लोस है जिसे वह इस पल महसूस कर रहा है मनो वेगेनिकों ने इस बारे में कहा है कि यह प्रोसेस दूसरे लोस के कारणों को भी वैसा ही मानती है जो कि ट्रेडर के memory bank में है बले ही दूसरा लोस अपने व्यवहार के बारे में जो जानकारी उत्पन कर रहा है वह व्यवहार उस पुराने के समान नहीं है यहां पर दो लोस हैं एक ट्रेडर के दिमाग में और दूसरा दिमाग से बाहर यह दोनों उसे बिलकुल एक जैसे महसूस होते हैं इसके बावजूद कम संभावना है कि ट्रेडर दूसरे लोस के व्यवहार में किसी भी प्रकार का distinction करने में सक्षम होगा यानि भेद करने में सक्षम होगा इसलिए ट्रेडर संभावीत अगले लोस को ट्रेड की प्रकरती के बारे में कुछ नया सीखने की opportunity के रूप में देखने की बजाई वह इसे खतरनाक ट्रेड मानने लगता है हालां कि उसने जो दर्द और भे अनुभव किया वह परम सत्य था लेकिन उन संभावनाओं के बारे में क्या जिने उसने महसूस किया क्या वे सही थी डगलस कहते हैं कि हमारे attitude से वे सही नहीं थी लेकिन ट्रेडर के लिए सही थी इसके अलावा ट्रेडर के पास और क्या option हो सकते थे सबसे पहले तो इस situation में वह उन समभावनाओं को नहीं समझ सकता जिसके बारे में अभी तक उसने सीखा ही नहीं है फिर भी अगर वह ट्राई करे भी तो डरते समय कुछ भी नया सीखना बेहद मुश्किल है हमारा डर एनरजी का एक बहुती कमजोर रूप है यह हमें पीछे हटने अपनी रक्षा करने के लिए तयार होने दोडने और हमारे फोकस को कम करने का कारण बनता है लेकिन इसकी बजाए अगर डर का समझदारी से सामना किया जाए तो यह सीखने के अनंत ओप्षन उपलब्द करवाता है दूसरा जैसा कि डगलस ने पहले ही संके दिया है कि जहां तक लोस खाए ट्रेडर का संबन है यह लोस उसके दर्द का सोर्स है जो उसके लिए 100% सच है ट्रेडर उसे पहले से ही दिमाग में मुझूद दर्द से जोडने के लिए प्रेडित करता है लेकिन वास्तों में यह उस दर्द का असली सोर्स नहीं था यह तो एक पोजिटिव रूप से चार्ज किया गया ट्रेड था जो एक स्वेचालित अनेचिक मानचिक प्रक्रिया द्वारा ट्रेडर की नेगिटिव रूप से चार्ज की गई एनरजी से जुड़ा हुआ था जो तेजी से काम कर रहा था तो फिर सवाल यह है उठता है कि यदि वह संभावी ट्रेड के बारे में जो सोच रहा है वह पूर्ण सत्य नहीं था तो फिर वह डरता क्यों है क्या ट्रेडर के लिए अपने खुद के अनुभवों से खुद के लिए डर्ब उत्पन करना संभव है डर और इमोशनल दर्द क बारे में जब वे मार्केट के साथ बाचित करते हैं और पूरी तरह से आश्वस्त होते हैं कि उनका दर्द और डर परिश्थितियों से पूरी तरह से उचित था एक ट्रेडर के रूप में उपलब्द आउसरों को समझना आपकी जिम्मेदारी है ने की दर्द के खत्रे को समझना आउसरों पर ध्यान के अंदरित रखने का तरीका जानने के लिए आपको खत्रे के सोर्स को ए निश्चित सब्दों में जानने और समझने की आउशकता है निश्चित रूप से यह सोर्स मार्केट तो नहीं है मार्केट तो केवल नीट्रल रूप से एटिटूड से आगे बढ़ने की आपकी क्षमता के बारे में जानकारी उत्पन करता है साथ ही वह आउसरों की एक अंतहिन धारा प्रदान करता है जब भी आपको भैका अनुभव हो तब आपने आपसे यह प्रशन पूछें क्या मार्केट की यह इन्फोर्मेशन स्वभाविक रूप से खत आते हैं लेकिन साथ ही आप लोस के चाबुक की मार भी नहीं खाना चाहते जब तक ये दोनों विचार एक साथ चलते रहेंगे तब तक डगलस के अनुसार आप कुछ नहीं करेंगे क्योंकि आप इस स्ट्रगल से पंगू बनकर रह जाते हैं आप इसकी सफाई में यह कह सक सकते हैं कि मार्केट बहुत रिस्की है और साथ में आप जो ट्रेडर प्रोफिट कमा रहे हैं उसे देखकर अंदर ही अंदर कोईला हो सकते हैं अगर आपके साथ भी ऐसा है तो आप अपने आप से पूछें कि क्या जिस समय आप जिजक रहे थे क्या आप उस समय वास्तों म यह समझ रहे थे कि मार्केट आपको क्या देना चाहती है जैसी आपकी मनस्थिति यानि स्टेट ओफ माइंड होगा उसी अनुरूप मार्केट आपके सपनों को सच करने की क्षमता से लोड़ेड है मार्केट के इन्फोर्मेशन को पोजिटिव या नेगिटिव मानना आप की आउचेतन मेंटल प्रोसेस है हमारा दिमाग लगातार हमारे इंटरनल एन्वार्मेंट को ऐसी चीज से जोड़ता है जो पहले से हमारे दिमाग में मौजूद है इससे हमें यह लगने लगता है कि हमारी परिस्थितियां और हमारी यादेवे विश्वास भी इन पश्ट और गहराई से नहीत है कि हर ट्रेडर सोचता है कि यह हमारे साथ नहीं होने वाला इन्हें समझना सचेतन रूप से जागरुक होना और फिर सीखना कि मन की ऑटोमेटिक प्रवर्ती को कैसे आपस में जोड़ा जाए कैसे मान्सिक स्थिति को विक्सित बनाई रखना है जो दर्द के खत्रे या अति आत्म विश्वास के कारण होने वाली समझ्याओं के बिना मार्केट के आउसर परवा के साथ बहाव में हो इसके लिए आउशक होगा कि आप एसोशेशन प्रोसेस पर सचेत नियंतरन रखें धन्यवाद हिंदी ओडियो बुक डोट कॉम अभी तक आपने जाना कि कोई भी काम करने के पीछे जो शक्ति काम करती है वह है हमारे विचारों की शक्ति हमारे ये विचार संसालित होते हैं हमारे प्रस्पेक्टिव से आपने पिछले पांच चैप्टर्स में यह तो अच्छे से जान लिया कि हर ट्रेडर के लिए मार् प्रस्पेक्टिव का सही होना आउशक है आईए इसे और गहराई से समझने के लिए चलते हैं Trading In The John Book के 6th chapter में जिससे डगलस से समझते हैं की हमारे प्रस्पेक्टिव के साथ-साथ मारकेट का प्रस्पेक्टिव कैसे हमारे लिए काम करता है हिंदी ओडियो बुक के इस फुल कमेंटरी सिरीज में आपका स्वागत है यह चैप्टर yeslab.com की और से स्पोंसर्ड है जहां पर आप अपने बिजनस को कैसे ओनलाइन रन कर सकते हैं यह सीखते हैं आईए अब बात करते हैं चैप्टर 6 के बारे में जिसमें डगलस के अनुसार ज्यादातर ट्रेडर का प्रस्पेक्टिव उनके पिछले दो तिन ट्रेड के रेजल्ट पर डिपेंड करता है जो इन पिछले ट्रेड्स का रेजल्ट रहा है ट्रेडर्स का प्रस्पेक्टिव ज्यादातर समय उसी के अनुसार काम करता है लेकिन जो बेस्ट ट्रेडर होते हैं उन्होंने अपने माइंड सेट को इस तरह से डिजाइन कर लिया है कि वे इससे अफेक्ट नहीं होते पिछले दो तीन ही नहीं बलकि कई सारे रिजल्ट्स मिलकर भी उन्हें अपने ट्रेडिंग डिसीजन से हिला नहीं सकते फिर वे चाहे नेगटिव रिजल्ट रहे हो या फिर पोजिटिव रिजल्ट इसलिए डगलस कहना चाहते हैं कि अगर आप अपने माइंड सेट को बेस्ट ट्रेडर के लेवल पर ले आए हैं तब आपको फिक्र करने की कोई आवशकता नहीं है क्योंकि किसी भी ट्रेडिंग सिच्वेशन में फिर जाहे वह पर्सनल वेरियेबल हो या फिर साइकलोजिकल आपका पर्सेप्शन ओफ रिस्क उससे प्रभावित होने वाला नहीं है यहां पर एक साइकलोजिकल डिफरेंस है जो ट्रेडर को यहे विश्वास दिला सकता है कि जो बेस्ट ट्रेडर होते हैं उनके माइन में इनहेरेंट यानि अंतरने ही डिजाइन के गुण पहले से मौजूद होते हैं जो उनके और कम सक्सेस ट्रेडर के बीज में डिफरेंस के लिए जिम्मेदार हैं हालांकि यहां कुछ भी नहीं है डगलस इस बात के लिए आपको आश्वष्ट करते हैं कि यहे केवल कलपना से ज़्यादा और कुछ नहीं है क्या आप भी ऐसा मानते हैं अपना उत्तर आप कमेंट बोक्स में लिख कर बताएं ताकि अगले चैप्टर में इस बारे में बात की जा सके एक बात जो टीचर्स सिखाते हैं उनमें सबसे कोमन यह हैं कि वर्तमान में कैसे रहा जाए यह सिखना जीवन के हर लक्षे को हासिल करने की पहली सीड़ी है डगलस भी यही कहते हैं कि उन्होंने जिस भी ट्रेडर के साथ काम किया उसे यह सिखने के लिए प्रेरित किया कि नाव यानि प्रेजेंट मॉमेंट के अपोर्चुनिटी फ्लो में ठीक से फोकस्ट रहने के लिए अपने माइंड को ट्रेंड करने के लिए सबसे ज़रा प्रियास किया जाएगी यह किसी अकेले की प्रोब्लम नहीं है बलकि यह तो एक गलोबल प्रोब्लम है जो हमारे दिमाग को हर समय गलत ट्रेक पर ले जाती है डगलस आगे जो डिशकंश करने जा रहे है वह है एक ट्रेडर के रूप में आपकी सक्सेस के लिए सबसे इंपोर्टेंट और फंडामेंटल बिल्डिंग बलोक है हमारी अवेरनेस से बाहर जब विचारों के साथ छेड़ चाड़ हो जाती है तब इसका रेजल्ट हमेशा एनिस्चित रहता है जिसका अनुमान लगाना बेहद मुश्किल है इसे डगलस अनसर्टिनिटी प्रिंसिपल यानि एनिस्चिता का सिधानत कहते हैं कुछ लोग मार्केट के नेचर के बारे में बात करते हैं कि यह तो ऐसा है या वैसा है डगलस के अनुसार मान लिजी अगर ट्रेडिंग का नेचर है तो यह ऐसा होगा कि उसमें बिना डर या ओवर कॉन्फिडेंस के यह फिल करें कि मार्केट अपने प्रस्पेक्टिव से नव मुमेंट अपोर्चुनिटिव फ्लो में आपके लिए क्या पेशकश कर रहा है फिर अपने आपको उसमें पूरी तरह से फोकस्ट करके ओटोमेटिक रूप से जोन में प्रिवेस करें ताकि आप अपने प्रोफिट और ग्रोथ को मजबूत होने का आडिक विश्वास पराप्त कर लें बेस्टेडर ने अपने माइंड को उस पॉइंट तक डेवलप किया है जहां वे बिना किसी आउट या इंटरिनल कन्फलिक्ट के यह विश्वास के साथ मानते हैं कि कुछ भी हो सकता है इतना ही नहीं इनका अंसर्टरिनेटी के प्रती इतना पावरफुल विश्वास होता है कि यह उनके माइंड को नाव मॉमेंट और हालिया रजल्ट को आपस में जुडने ही नहीं देता जब उनके माइंड के अंदर यह गटवंदन होने से रुक जाता है प्रेजेंट करना एक एसा एटिट्यूड है कि जो इनफोर्मेशन आपके सामने प्रेजेंट हो रही है उससे आप वह पहचान लेते हैं कि वह आपके गोल्स के रिलिवेंट है भी या नहीं डगलस के अनुसार हमारे माइंड किसी भी खशन में खुद को प्रेजेंट करने वाले हर आउसर को ओटोमेटिक रूप से नहीं समझते क्योंकि यूनिवर्सल टूथ को भी हम अपने प्रसनल प्रस्पेक्टिव से ही देखते हैं जिसे परसेप्चुल ब्लाइननेस यानि आउधारनात्मक अंदापन कहते हैं ट्रेडिंग और मार्केट बिहेवियर में जो डिफरेंस होता है उसे आप आम तोर पर आसानी से समझ सकते हैं परंतु यह डिफरेंस आपको तब समझ में नहीं आता जब आप डर से काम कर रहे होते हैं और हमें ट्रेड में ट्रेडिंग की डिरेक्शन और अपोर्चुनिटी भी तब तक नहीं दिखाई देते जब तक हम ट्रेड से बाहर नहीं हो जाते इसके अलावा एसी बहुत सारी अपॉर्चुनिटी भी हमारे आसपास अवेलेबल होती है जो हमें इसलिए नहीं दिखाई देती क्योंकि हमने उनमें अब तक भेद करना नहीं सीखा जो हमें उन्हें समझना सीखाते हैं इसके लिए आपको चैप्टर पांस में वैल्यू चार्ट वाली डिसकुशन को एक बार दोबारा से सुनना होगा जिसके अनुसार हमने अभी तक जो नहीं सीखा है वह हमारे लिए एद्रश्य है और वह तब तक एद्रश्य रहता है जब तक हमारा दिमाग पावर के आदान के लिए खुल नहीं जाता यह पावर हमारा एक एटिटूड है जिससे हम खुद को उपलब्द कराते हैं जो ग्यात और अग्यात दोनों को ध्यान में रखता है अपने आपको उपलब्द कराने से आप होश पूरवक अपने आपको यह पता लगाने के लिए खोलते हैं कि आगे क्या होने वाला है इस से एक आटोमेटिक मेंटल प्रोसेस को रास्ता देने के बज़ाए इस एटिटूड को अपनाने से आपका दिमाग आंतरिक प्रतिरोद से मुक्त हो जाता है अब आपका दिमाग पावर के आदान परदान के लिए खुला है आप ने केवल उस मा प्रिमाग और मार्केट एक साथ है जो नेक मेंटल प्लेस है जहां आप कलेक्टिव माइंड को पढ़ने के अलावा और भी बहुत कुछ कर रहे हैं वे आप इसके साथ प्रफेक्ट हार्मनी में भी हैं जिन ट्रेडर्स ने मार्केट की कलेक्टिव कंसिसनेस का अनुभव क किया है वे इसका दोहन कर रहे हैं हालांकि आपके और मार्केट के बीच इस मेजिकल सिंकिंग को अनुभव करने के लिए सबसे फेवरेबल मेंटल कंडिशन को इस्टेबलिश करना कोई आसान काम नहीं है इसके लिए दो मेंटल वेरियेबल को दूर करना होता है पहला वेर है माइंड के लेफ्ट और राइट दोनों हिस्सों के बीच काम का सही से बंटवारा करना सीखना हमारे माइंड की लेफ्ट साइड तरक संगत सोच में माहिर है जो हम जानते हैं इन विचारों के दो तरीकों के बीच हमेशा एक संगर सोता रहता है कि तरक संगत यानी लोज को ट्रेंड नहीं करते हैं, ओके तो यह है टाइम है इस चैप्टर की पहली एड़र्टाइजमेंट का, क्या आप अपना ब्लोग शुरू करना चाह रही हैं, लेकिन वेबसाइट डेजाइन करना सीखने का समय नहीं मिल रहा, इसका समाधान है yeslab.com, डिस्क्रिप्शन में दि राइट साइड क्रियेटिव थिंकिंग में माहिर हैं, जो हमारी सची रचनातमक्ता के लिए जिम्मेदार है, इसके माध्यम से यह कुछ ऐसा सामने लाती है, जो पहले मौजूद नहीं था, हमेशा कंस्ट्रेक्टिव कारिये करने के लिए विश्वार्ष और गोल्स में क् होती है, यदि हमारे द्वारा किये जाने वाले कारियों का सोर्स रचनातमक्त और हमारे लोजिकल माइंड को इस सोर्स पर भरोसा करने के लिए ठीक से ट्रेंड नहीं किया गया है, तब इस इन्फॉर्मेशन पर कारिये करने की प्रकिरिया में, हमारा लोजिकल माइंड हमा आ रहे हैं जीवन में कुछ ऐसे चीज़े हैं जो इन प्रेरित विचारों को पहचानने में हमें सक्षम होने से दूर करती रहती है इसलिए डगलस अपने प्रेजेंट मॉमेंट के अपॉर्चुनिटी फ्लो में पूरी तरह से फोकस्ट कैसे रहना है यह सिखाने के लिए चैप्टर और अगले चैप्टर साथ को पढ़ेंगे तब तक आप बिना किसी संदे के समझ जाएंगे कि एक ट्रेडर के रूप में आपकी मनचाही सफलता तब तक क्यों नहीं मिल सकती जब तक आप इस एनिश्चित तामें एक द्रड और अडिग विश्वास विक्सित न यह वह कदम है जहां ट्रेड से जुड़ी अधिकांस रह्षय मैता शुरू होती है बहुत कम लोग हैं जो ट्रेडिंग का डिशिजिन लेते हैं लेकिन वे यह सोचने का प्रियासी नहीं करते कि एक ट्रेडर होने का क्या मतलब है ज्यादा तर ट्रेडिंग शुरू करने व रोल निभा सकता है लेकिन यह ज्यादा ध्यान देने और महतव देने लाइक नहीं है मार्केट के बिहेवियर पैटर्न में बहुती अनोखी साइकलोजिकल विशेस्ताइं छुपी हुई है जो यह निर्दारित करती है कि मार्केट के माहुल में प्रभावी डंग से काम करन है जैसे यदि आप किसी खास उदेश्य से विदेश जाकर रहने का प्रोग्राम पना रहे हैं तब आपको सबसे पहले वहां की स्थानिय परंपराओं और रिती रिवाजों से परीचित होना होगा ताकि आप उस एन्वार्मेंट में सफलता पूर्वक कारिया कर सकें लेकि पहला कारणी यह है कि प्रोफिटेबल ट्रेड के लिए किसी भी एक्स्ट्रा स्किल की आवशक्ता नहीं है दूसरा यह है कि आपको ट्रेडिंग के लिए कहीं जाने की आवशक्ता नहीं है बस आपको तो एक फोन तक पहुँचना होता है क्योंकि हम अपने पर्सनल एन्व जिसे हम अच्छे से पहचानते हैं, वहां से मार्केट तक पहुँच सकते हैं और बाचित कर सकते हैं, हमें ट्रेड के लिए और ट्रेड को हमारे लिए सोचने के तरीके में किसी विशेश चीज की आवशकता नहीं होती। जब किसी चीज को वास्तों में स्विकार कर लिया जाता है, तो वह हमारे mental environment के किसी component के साथ conflict में नहीं होती है। ट्रेडर क्यों बनते हैं? क्योंकि वेकेवल उन कई conflict को solve करने के लिए जरूरी mental exercise नहीं करते जो वे जानते हैं और विश्वास करते हैं। जबकि आप यह जान चुके हैं कि कैसे successful trade के लिए बहुत सारे principles को लागू करने के conflict के source के रूप में paradox कारिया करता है। ट्रेडिंग के लिए free flowing state of mind वाली stage में एंटर करना और उनका advantage उठाने के लिए आवशक हैं कि उन conflict को पूरी तरह से solve किया जाए। मार्केट की fundamental विशेषता जैसा कि Douglas लिखते हैं कि मार्केट का सबसे basic fundamental यह है कि यह अपने आपको लगवग unlimited तरीकों के combination में express कर सकती है। मार्केट की यह भी खाशित है कि यह कभी भी और कुछ भी कर सकती है। हालां कि यह देखने में काफी इसपस्ट लग सकता है क्योंकि हम सभी में इस विशेषता को हलके में लेने की प्रवर्ती होती है जिस वजए से हम बार बार सबसे fundamental लेवल की trading गलतियां करते हैं। लेकिन अगर traders को trading की इस विशेषता पर विशवाश है कि market में कभी भी कुछ भी हो सकता है तो unsuccessful trader काफी कम हो जाएंगे और consistent winners की संख्या बढ़ जाएगी। अब आपके मन में यह सवाल उठ रहा होगा कि हम यह कैसे जान सकते हैं कि यह कुछ भी कभ हो सकता है और इसे कैसे पहचाना जाए। डगलस लेखते हैं कि इस fact को समझना बेहद आसान है। हमें तो बस इतना काम करना है कि market को उसके component level पर अलग-लग करना है और देखना है कि इसके पूर्जे कैसे काम करते हैं। उसी तरह किसी भी market का सबसे basic component उसके trader होते हैं। हर ट्रेडर परसनल लेवल पर प्राइस पर एक फोर्स के रूप में कारिया करता है, जिससे वे या तो बिडिंग प्राइस बढ़ा देते हैं, या फिर इसे गटा देते हैं. अब बात आती है कि ट्रेडर प्राइस से ज़्यादा की बिड और ओफरिंग कम क्यों लगाते हैं, इसे समझने के लिए हमें यह समझना होगा कि लोग ट्रेडिंग क्यों करते हैं, ट्रेडिंग करने के लिए हर ट्रेडर की प्रेड़ना के पीछे कई कारण और उदेश्य हो स कैसे बनाने के लिए ट्रेडिंग करना और इसके लिए ट्रेडर दो चीजें करता है वे हैं खरीदना और बेचना और हर ट्रेड के दो संभावित रिजल्ट होते हैं प्रोफिट और लोस इसलिए हम यह मान सकते हैं कि ट्रेड के किनी भी कारणों की परवा किये बिना बॉटम और फिर high price पर बेचें या पहले high पर बेचें और low पर खरीदें अब यदि हम मानते हैं कि हर कोई profit कमाने के लिए trading करता है तो केवल एक ही कारण से कोई trader अगले high level पर price की बूली लगाइगा क्योंकि उसका मानना है कि वहे फ्यूचर में किसी पॉइंट पर हाई प्राइस पर जो कुछ भी अब वहे बिड़ कर रहा है उसे सेल कर सकता है यही बात उस ट्रेडर के लिए भी सच है जो पिछली पोस्ट की गई प्राइस से कम प्राइस पर कुछ सेल करने को तयार है वहे ऐसाई से लिए करता है क्योंकि उसका मानना है कि वहे फ्यूचर में किसी पॉइंट पर लो प्राइस पर जो कुछ भी सेल कर रहा है उसे री बाई कर सकता है यदि हम मार्केट के बिहेवियर को वैल्यू मूवमेंट के एक फंक्शन के रूप में देखते हैं और यदि यह वैल्यू मूवमेंट ट्रेडर का एक कारिया है जो हाई विडिंग और आफरिंग डाउन करने के इच्छुक हैं तो हम कह सकते हैं कि सभी वैल्यू वैसे ही होंगे जैसा इनके future के बारे में ट्रेडर विश्वास करते हैं यानि सभी value movement इस बात पर निर्भर करते हैं कि high और low price के बारे में ट्रेडर personally तोर पर क्या मानते हैं market behavior के underlying dynamics काफी सरल है किसी भी market में तीन primary force मौजूद होते हैं उसमें पहला है कि कुछ ट्रेडर मानते हैं कि price काफी low है कुछ मानते हैं कि price ज्यादा है और कुछ बस देख रहे हैं और अंदाजा लगा रहे हैं कि price low है या high है technically तोर पर तीसरा group एक partially force constitute करता है क्योंकि ज्यादातर traders undisciplined, unorganized और random तरीके से करिया करते हैं इसलिए इनके कारण जरूरी नहीं कि किसी को trading के dynamic समझने में मदद करें कि क्या हो रहा है लेकिन जो हो रहा है उसे समझना इतना मुश्किल नहीं है अगर आफ value movement को समझ जाते हैं तब यह value movement दो primary force के बीच relative balance या imbalance का एक function है इन दो primary force में पहली है कि कुछ trader मानते हैं कि प्राइस अप हो रहे हैं और कुछ मानते हैं कि प्राइस डाउन हो रहे हैं अगर इन दोनों group के बीच balance है तो price stable हो जाएंगे क्योंकि हर group दूसरे group के function के force को absorb करेगा यदि कोई imbalance है तो price ज्यादा force के direction में आगे बढ़ेगी या जिन traders के पास अपने belief में मजबूत विश्वास हैं कि price किस दिशा में जा रही है उसके और बढ़ेगी क्या इन value movement पर exchange impose लगाने के अलावा किसी भी समय कुछ भी होने से रोका जा सकता है वास्तों में ऐसा कुछ भी नहीं है जिससे किसी भी trade की price को low या high में जाने से रोका जा सके लेकिन फिर भी दुनिया के कुछ trader यह मानते हैं कि इसे control करना संभव है इसे समझने के लिए डगलस एक उधारन देते हैं कि कुछ साल पहले एक trader उनके पास मदद मांगने के लिए आया वहे एक excellent market analyst था अब वहे वर्षों के निराशा के बाद जबकि उसने अपना सारा पैसा खो दिया वहे आखिरकार यह स्विकार करने के लिए तयार हो गया कि एक trader के रूप में उसने बहुत कुछ छोड़ दिया है डगलस ने उसकी बातें सुनकर यह result निकाला कि उसके कई serious psychological obstacle उसे success होने से रोक रहे हैं उन में से सबसे serious obstacle यह है था कि वहे इस एहंकार में रहता था कि वहे सब कुछ जानता है जिससे उसके लिए प्रभावी डंग से ट्रेड करने के लिए आवशक mental लचिलेपन की डिगरी हासिल करना असंबव हो गया है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वहे कितना अच्छा analyst था वहे जब Douglas के पास आया था तब वहे पैसे और मदद के लिए इतना बेताब था कि वहे कुछ भी सोचने को तयार था Douglas ने उसे जो पहला सुझाओ दिया वहे यह था कि किसी एक और investor customer की तलास करने के बज़ाए जो अंतता है उसका एक और ट्रेड में अंसक्सेस्पुल प्रियास होगा वहे अपने experience के हिसाब से एक नोक्री खोज ले उसकी समश्याओं को देखते हुए काम करते करते वहे एक fixed income करके अपने करज का बुक्तान कर सकेगा और पसंद की skill से भी जुडा रहेगा उसने डगलस की सला मान ली और जल्दी ही शिकागो में एक brokerage house में एक technical analyst की नोक्री खोज ली brokerage firm के अध्यक्स शिकागो बोर्ड आफ ट्रेड में पिछले लगबग 40 वरसों से ट्रेडर थे उन्हें technical analysis के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं थी क्योंकि उन्हें पैसा बनाने के लिए इसकी कभी जरूरत ही नहीं पड़ी लेकिन उन्होंने जब स्क्रीन पर ट्रेडिंग करने शुरू की तो उन्होंने इसे मुश्किल पाया इसलिए उन्होंने firm के नए भरती किये गए technical analyst को trading day के दोरान अपने साथ बैठने और उन्हें technical trade सिखाने के लिए कहा यहें नए employee के लिए एक बेहतरीन opportunity थी जिसने उन्हें एक experience और success trader को अपनी ability के show off का एक नया आफसर दिया था ओके तो यहे time है इस chapter की दूसरी advertisement का क्या आप अपने business के लिए एक website शुरू करने के बारे में सोच रहे हैं लेकिन website design करना सीखने का समय नहीं मिल रहा है इसका समाधान है yeslab.com डिस्क्रिप्शन में दिये link पर क्लिक करके आप 20 मिनिट से भी कम समय में अपनी बेहतरीन business website बना सकते हैं तो देर किस बात की अभी क्लिक करें अड़ोटाइजमेंट्स मापत हुई इन दिनों ज्यादातर analyst चारली रेंडम दुआरा डिवलेप्ट, point and line नामक एक method का use कर रहे थे जो support और resistance को accurately define कर सकते थे एक दिन जब वे दोनों सोयाबिन market को एक साथ बैठ कर watch कर रहे थे analyst ने जिस major support और resistance point का अनुमाल लगाया था market भी इन दोनों points के बीच में trade कर रहा था जैसा कि technical analyst चेर्मेन को इन दो points के महतव को समझा रहे थे उन्होंने बहुत जोरदार शब्दों में कहा कि यदि market resistance तक जाती है तो यह रुक जाएगी और reverse हो जाएगी और अगर market support के लिए नीचे जाती है तो यह भी रुक जाएगी और reverse हो जाएगी फिर उन्होंने समझाया कि यदि market के रूप में calculation किये गए value level तक नीचे चला जाता है तो उनकी calculation से indication मिलता है कि यह दिन का सबसे down level होगा जैसे वे वह वहाँ बैठे थे बीन market धीरे धीरे उस कीमत के और बढ़ रही थी जो analyst ने कहा था कि यह support से या दिन का सबसे lower level होगा जब आखिर में market वहाँ पहुँच गई तो चेरमें ने analyst के और देखा और कहा यही वह जगए है जहां market रुकेगी और उपर जाना शुरू होगी है ना इस पर analyst ने जवाब दिया बिलकुल यह दिन का सबसे low level है यह बगवास है चेरमें ने उसे कहा इसे देखो उसने फोन उठाया सोयाबीन के लिए order संभलने वाले color को में से किसी एक को बुलाया और कहा market में 2 million beans बेच दो sale का आदेश देने के 30 second में ही सोयाबीन market में 10 cent प्रती beans की गिरावटा गई चेरमें ने analyst के चेहरे पर horrified expression देखे फिर शानती से पूछा अब देखो आपने कहा था कि market यहां रुख गया है इस पर अगर मैं ऐसा कर सकता हूँ तो कोई भी कर सकता है मुद्दा यह है कि market के observer के रूप में हमारे अपने personal perspective से कुछ भी हो सकता है इसके लिए केवल एक trader की आवशक्ता होती है यह trade की high end cold reality है जिसे केवल सबसे best trader ने बिना किसी internal conflict के स्विकार किया है केवल best trader ही अपने risk को consistently pre-define कर सकते है जब market उन्हें यह indication देता है कि trade काम नहीं कर रहा है यह बिना किसी जीजक के अपने loss में कटोती कर सकते है जब market उनके trade की देशा में बढ़ने लगता है तब इस से profit कमाने के लिए केवल best trader के पास ही एक organized और systematic money management system होता है अपने risk को pre-define ने करना, अपने loss में कटोती ने करना या systematic रूप से profit नहीं कमाना ये तीन आम तोर पर सबसे महंगी trading गलतियां है जो आप कर सकते हैं केवल best trader ने ही अपने trade से इन गलतियों को निकाल बाहर किया है अपने career में कुछ points पर उन्होंने बिना किसी संदे के विश्वाश करना सीख लिया कि कुछ भी हो सकता है और जो कुछ वे नहीं जानते उसके लिए हमेशा unexpected के लिए जिम्मेदार है याद रखें कि केवल दो ही ताक्ते हैं जो price के आगे बढ़ने का कारण बनती है पहली market उपर जा रही है और दूसरी market नीचे जा रही है आप किसी भी समय यह देख सकते है कि market अब कहा है यह वहाँ नहीं है जहां यह पिछले कुछ समय में थी यदि यहाँ एक पहचानने योगे pattern मौजूद है तो वह pattern खुद को दोहरा सकता है जिससे हमें यह संकेत मिलता है कि market के सोर जा रही है यह हमारे limit है जिसे हम समझते है लेकिन बहुत कुछ ऐसा भी है जो हम नहीं जानते और तब तक नहीं जान पाएंगे जब तक हम अपने mind को इसे पढ़ना नहीं सिखाते जैसे हम नहीं जानते है कि कितने trader market में enter करने के लिए किनारे पर बैठे होंगे हम नहीं जानते कि उन में से कितने buy करना चाहते है और कितने sell करना चाहते है या वे कितने share buy या sell करना चाहते है और उन traders के बारे में आप क्या जानते है जिन की भागीदारी पहले से ही मौझूद प्राइस में दिखाई दे रही है हम नहीं जानते किसी भी समय उन में से कितने अपने विचार बदलने वाले हैं या अपने स्थिती से बाहर निकलने वाले हैं यदि वे ऐसा करते हैं तो वे अब तक मार्केट से बाहर रहेंगे और अगर वे मार्केट में वापस आते हैं तो वे किस देशा में अपना ट्रेड करेंगे ये निरंता कभी ने खत्म होने वाले अग्यात छिपे वे वेरियेबल हैं जो हमेशा हर मार्केट में काम कर रहे हैं बेस्ट ट्रेडर इन अग्यात वेरियेबल से छिपने की कोशिश नहीं करते हैं या वे यह दिखावा नहीं करते हैं कि वे मौझूद नहीं हैं नए ही वे इन्हें नेगलेक्ट करने की कोशिश करते हैं और नए ही वे इन्हें market analysis के द्वारा उन्हें सही या गलत ठहराते हैं इसके वीपरित based trader invariable को ध्यान में रखते हैं उन्हें अपने trade system के प्रतेक component में शामिल करते हैं लेकिन बाकी के लिए इसके ठीक वीपरित सच होता है वे इस perspective से trade करते हैं कि वे जो देख, सुन या महसूस कर रहे हैं वह उन्हें ना तो दिखाई देता है ना ही सुनाई देता है और ना ही महसूस होता है और नहीं वे इनमें मौझूद होते हैं अगर एक trader वास्तों में उन सभी hidden variable के existence में विश्वास करता है जो किसी भी क्षण price पर act करने की क्षमता रखते हैं तो उन्हें यह भी मानना होगा कि प्रतेक trade का uncertain result होता है अगर हर trade का real में uncertain result होता है तो trader कभी भी अपने risk को pre-define ने करने, अपने loss को कम करने या profit के लिए कुछ organized तरीके से खुद को सही ठहराने या market से बात करने के लिए कैसे कह सकता है परिष्टितियों को देखते हुए इन तीन fundamental principle का पालन ने करना financial और mental level पर suicide करने के बराबर होता है चुकि अधिकांस trader इन सिधांतों का पालन नहीं करते हैं तो क्या हम यह मान सकते हैं कि trade के लिए उनकी वास्त्विक internal motivation खुद को destroy करना है यह निश्चित रूप से संभव है लेकिन डगलस को लगता है कि trader का कुछ प्रतिशत है जो या तो होशपूर्वक या आउचेतन रूप से अपने पैसे से छुटकारा पाना चाहते हैं या किसी तरह से खुद को चोट पहुँचाना चाहते हैं इसलिए यदि financial suicide इनका प्रमुक कारण नहीं है तो किसी को एसा कुछ करने से क्या रोक सकता है जो सही समझ में आता है इसका उत्तर काफी सरल है टीपिकल ट्रेडर अपने risk को pre-define नहीं करता अपने नुकसान में कटोती नहीं करता या systematically रूप से profit नहीं कमाता है क्योंकि यह इसे आवशक नहीं मानता है वह मानता है कि वह पहले से ही जानता है कि आगे क्या होने वाला है जो वह मानता है कि किसी भी present moment में क्या हो रहा है यदि वह पहले से ही जानता है वाला एहंकार उसकी ट्रेडिंग में गलतियों का कारण बनता है क्योंकि truth और real के बारे में हमारी belief बहुत powerful inner force है वे हमारे perception, decision, action और interpretation से लेकर result के बारे में हमारी feeling तक हर aspect को control करते हैं कि हम market के साथ कैसे interact करते हैं हम जिसे सच मानते हैं उनके वीपरित act करना बेहद मुश्किल काम होता है कुछ मामलों में belief की strength के आधार पर ऐसा कुछ करना असंबव हो सकता है जो हमारे किसी belief की integrity का violation करता हो लेकिन साधारन ट्रेडर को यह है एहसास ही नहीं होता है कि उसे कुछ powerful belief के रूप में एक inner mechanism की आवशकता होती है जो उसे market को एक ऐसे prospective से देखने के लिए कंपेल करता है जो हमेशा अधिक से अधिक clarity के साथ expand कर रहा है और वहे इसके लिए भी मजबूर करता है कि आप psychological condition और value movement के nature को देखते हुए आप हमेशा उचित रूप से कारिय करें इससे most effective और functional trading belief जो वहे प्राप्त कर सकता है वहे है कुछ भी हो सकता है यह truth है जो strong रूप से कारिय करेगा यह trader के belief और attitude के development की foundation है जिसकी एक success trader बनने के आवशकता है उस belief के बिना trader का दिमाग automatic रूप से उसकी conscious awareness के बिना उसे किसी भी information को avoid, block करने या rationalize बनाने का कारण बनता है जो indicate करता है कि market कुछ ऐसा कर सकता है जिसे उसने संभव के रूप में अभी तक accept नहीं किया है अगर एक trader यह स्विकार करता है कि market में कुछ भी संभव है तो उसका mind किसी भी अंचाही condition से बचने के उपाई नहीं सोचेगा क्योंकि कुछ भी हो सकता है में सब कुछ शामिल है trader का यह विश्वास market के बारे में उसके perception पर एक जबरदस्त पाउर के रूप में कारिये करेगा जो उसे एशी information को समझने की अनुमती देगा जो उसके लिए अभी तक hide हो सकती थी ट्रेडर्स के लिए यह अब तक का सबसे essential और साथी most difficult principle है जिसे समझने और प्रभावी डंग से उनकी mental system के साथ integrate करने के लिए यह है सबसे most difficult principle है धन्यवाद hindi-audiobook.com आपका दिन शुब हो ट्रेडिंग इंदा जोन अध्याए साथ hindi-audiobook.com संभावनाओं में सोचना Probabilistic Thinking का क्या मतलब है और इसे ट्रेडर्स के लिए जानना क्यों आउशक है हम ऐसे दुनिया में रहते हैं जहां का हर पल infinite complex set of factors के द्वारा निर्धारित होता है वहाँ पर यह Probabilistic Thinking ही हमें सबसे possible result की पहचान करने में मदद करती है अगर हम इसे ठीक से जान ले तो हमारे ज़्यादातर decision ज़्यादा precise और effective हो सकते हैं इसका सबसे बहतरीन तरीके से प्रियोग करने के लिए लोग math और logic के tool का यूज़ करके किसी special outcome की possibility को सर्च करते हैं यह हमारे decision की accuracy में consistently सुधार करने के लिए सबसे अच्छे tools में से एक हैं रुकिए यहां last word consistently से Douglas का क्या अर्थ है अगर आप इसका analysis करते हैं तो आप देखेंगे कि यहां उन्होंने consistency को probability के एक function के रूप में लिया है हो सकता है कि आपको यह है एक paradox लगे जैसे आप सोच रहे होंगे कि कोई कैसे एक एसे event से consistently result produce कर सकता है जिसके results uncertain probability हों Douglas कहते हैं कि इसके answer के लिए हमें gambling industry को समझना होगा जहां लोगों को कैसेनों की और attract करने के लिए corporates अपने होटलों पर अरबों नहीं तो करोडों डोलर खर्च करते हैं यदि आप लास वेगास या अपने नजदी की किसी भी gambling कैसेनों में गई हैं तो आप यह ठीक ठीक अनमाल लगा सकते हैं कि डगलस वास्तों में किस बारे में बात कर रही हैं गेमिंग कोर्पोरेशन्स भी दूसरे कोर्पोरेशन्स की तरह ही है उन्हें अपनी financial report को मजबूत रखना होता है और अपने shareholders के विश्वास को भी बनाई रखना होता है आप suppose कीजिए कि क्या वे hotels अपने कैसीनों पर इतनी वड़ी रकम केवल इसलिए खर्च करते हैं कि उन्हें यहें लुटानी है ऐसा नहीं है उनके इस investment का primary function एक एसे event से revenue generate करना है जिसका result पूरी तरह से random होता है यहां एक interesting paradox देखिए कैसे नों दिन बदिन लगातार profit कमाते हैं और सालों साल एक एसे event को facilitate करते हैं जिसका result purely random होता है लेकिन trading का result तो random भी नहीं है फिर भी ज्यादातर traders क्यों consistently profit generate नहीं कर पाते हैं क्या एक consistent non random outcome consistent result नहीं देता है और एक random outcome consistent result produce करता है क्या casino owners, experienced gambler और best traders जो चीजें समझ सकते हैं वे एक typical trader के लिए समझना मुश्किल है डगलस आगे समझाते हैं कि the best traders trading को एक number game की तरह मानते हैं जैसे casino और professional gamblers जिस तरह से gambling को मानते हैं उधरन के लिए आए ब्लैक जेक गेम को देखते हैं ब्लैक जेक में casino में हर player के लिए loss की संभावना लगबग 4.5% मानते हैं यह उन rules के आधार पर माना जाता है जिने players को follow करने के आशक का होती है इसका मतलब यह है कि बड़े बड़े sample size यानि खेले गए लोगों की बड़ी संख्या से कैसी नो gambling में दाव पर लगाई गई प्रते एक डोलर पर साड़े चार सेंट का net profit generate करेगा साड़े चार सेंट का यह average उन सभी players को ध्यान में रखता है जो जीत नहीं पाई है हर दिन सफ़ता महिने या साल के अंत में कैसी नो हमेशा दाव की कुल राशी के लगबग साड़े चार प्रतिसत net profit कमाता ही है यह साड़े चार प्रतिसत कोई ज़्यादा माईने नहीं रखता है लेकिन इसे कुछ इस तरह से समझते है कि मान लीजिए एक वर्स में किसी कैसीनो में कुल सो मिलियन डॉलर की बलैक जेक की टेबल पर एक्यूमेलेटिव रूप से दाउन लगाया जाता है अब आप आसानी से यह अंदाजा लगा सकते हैं कि कैसीनो के पूरे साल का net profit कितना रहा यानि यह 4.5 मिलियन डॉलर net होगा कैसीनो के ओनर्स और प्रोफेशनल गेंबलर profitability के नेचर के बारे में जानते हैं कि यहां खेला गया हर दाउ statically रूप से हर दूसरे से independent होता है इसका मतलब है कि हर individual hands एक unique event है जहां result last hand या अगले hand के relevant random होता है यदि आप हर hand पर personally रूप से focus करते हैं तो जीतने और हारने के बीच एक random unpredictable distribution होगा लेकिन collective base पर ठीक इसके विपरित सच होता है यदि large numbers of hand खेले जाते हैं तो ऐसे patterns emerge होते हैं जो एक consistent, predictable और statically रूप से reliable outcome प्रडियूस करते हैं लेकिन यहां एसा क्या है जो thinking in probability यानि संभावनाओं में सोचना इतना कठिन बना देता है इसके लिए हमें belief की दो layers की आवशकता होती है जो हमें एक दूसरे के contradict में लगती है इसमें पहली layer है micro level इस level पर आपको प्रतेक व्यक्ति के hand की uncertainty और unpredictability में विश्वास करना होगा आप इस uncertainty की सचाई को जानते हैं क्योंकि day यानि ताश की गटी की stability को affect करने वाले हमेशा कई unknown variable होते हैं जिन से हर नया hand खीचा जाता है डगलस यहां एक उधरन से इसे समझाते हैं कि आप यह पहले से नहीं जान सकते कि कोई दूसरा player अपने hands से खेलने का फैसला कैसे करेगा क्योंकि वे या तो extra card ले सकते हैं या इसे deny कर सकते हैं ताश की गटी की stability पर काम करने वाला कोई भी variable जिसे control नहीं किया जा सकता या advance में नहीं जाना जा सकता किसी भी special hand के result को किसी अन्य hand के संबंद में uncertain और random दोनों बना देगा इसकी दूसरी layer micro level है इस level पर आपको यह विश्वास करना होगा कि खेले गई hands की एक series पर outcome relatively certain और predictable है certainty की degree fixed या consistent variable पर based होती है जिने पहले से जाना जा सकता है और specifically एक तरफ या दूसरी तरफ advantage देने के लिए design किया गया है यहां डगलस जिन consistent variable की बात कर रहे है वे असल में game के rules हैं इसलिए आप भले ही पहले से यह नहीं जान सकते कि sequence of wins and loss क्या होगा लेकिन अगर आप प्रियापत बार खेलते हैं तो इसमें अधिक जीत की संभावना बन जाती है certainty की degree इस बात का एक function है की age यानी limit कितना अच्छा है यह माइक्रो लेवल पर game की unpredictability में विश्वास करने की क्षमता है और साथ ही माइक्रो लेवल पर game की भविश्यवाणी में विश्वास करता है जो कैसिनो और professional gambler को उनके काम में effective और successful बनाता है हर hand की uniqueness में उनका विश्वास उन्हें हर hand के result की भविश्यवाणी करने के व्यर्थ परियास में शामिल होने से रोकता है उन्होंने सीखा है और पूरी तरह से इस तथ्य को स्विकार किया है कि वे नहीं जानते की आगे क्या होने वाला है इससे भी महतवपुर्ण बात यह है कि उन्हें लगातार पैसा कमाने के लिए यह जानने की जरूरत नहीं है क्योंकि उन्हें यह जानने की जरूरत नहीं है कि आगे क्या होने वाला है वे प्रतेक व्यक्ति के hand, spin of wheel या roll of dice यानी पासा फैंकने को emotional तोर पर कोई wishes महतों नहीं देते हैं दूसरे शब्दों में वे जो होने जा रहा है उसके बारे में unrealistic expectation के बोज तले दबे नहीं रहते हैं और नहीं उनके ego इसमें इस तरह से शामिल हैं जिससे उन्हें सही होना पड़े क्योंकि बाधाओं को अपने पक्ष में रखने और गलत तरीके से execute करने पर focus करना आसान है जो बदले में उन्हें consistently mistake करने के लिए कम समवेदन सेल बनाता है वे relaxed रहते हैं क्योंकि वे committed हैं और वे संभावनाओ probabilities को खुद से बाहर निकलने देने के लिए तयार हैं और वे जानते हैं कि यदि उनके age काफी अच्छे हैं और sample size काफी बड़े हैं तो वे निश्चित ही विजेता बनेंगे based traders, casino और professional gambler के समान thinking strategy अपनाते हैं यहें नए केवल उनके profit के लिए काम करता है बलकि इस तरह की strategy की आउशकता का समर्थन करने वाली underline dynamics trading में बिल्कुल वैसी ही होती है जैसी वे gambling में होती है दोनों के बीच एक simple comparison काफी स्पष्ट रूप से इन्हें demonstrate करेगी सबसे पहले traders, gamblers और casino सभी ग्यात और अग्यात variable दोनों के साथ काम कर रहे हैं जो हर trade या gambling event के outcome को affect करते हैं gambling में non-variable game के rule होते हैं और trade में non-variable उनके market analysis के result होते हैं और market analysis, market में participate करने वाले प्रते एक व्यक्ति के collective action में behavior pattern ढूणता है हम जानते हैं कि individuals same condition में behavior observable pattern का निर्मान करते हुए उसी तरह बार बार act करेगा उसी token से individuals के group एक दूसरे के साथ interacting करते हैं वे day by day, week by week, behavior pattern produce करते हैं और खुद को बार बार repeat करते रहते हैं डगलस के अनुसार इन collective behavior pattern को खोजा जा सकता है और analytical tools जैसे की trained lines, moving average, locillators या retracement ये बस अजारों में से कुछ tools का नाम है जो किसी भी trader के लिए जानना आवशक होता है प्रतेक analytical tool identify किये गए हर behavior pattern की boundaries define करने के लिए एक set of criteria का उप्योग करता है यह set of criteria और identify की गई boundaries ट्रेडर्स के non market variable होते हैं ट्रेडर्स के analytical tools non variable हैं जो किसी भी trade के लिए success की संभावना को ट्रेडर्स के favor में रखते हैं यह उसी तरह है जैसे की game के rules success की बाधाओं को कैसे नों की favor में रखते हैं दूसरा हम जानते हैं कि gambling में कई unknown variable हर game के outcome पर act करते हैं एवरी individual event के outcome पर force के रूप में act यानि कर्ये करते हैं इससे हर event किसी अन्य individual event से statically रूप से independent हो जाते हैं जिससे जीत और हार के बीच एक random distribution होता है ट्रेडिंग में unlimited unknown variable होते हैं जो किसी particular behavior pattern के outcome पर act करते हैं जिसका एक trader अपनी बढ़त के रूप में उपयोग कर सकता है ट्रेड में unknown variable दूसरे सभी traders होते हैं जिसके पास trade करने या उसे बंद करने के लिए market में आने की ख्षमता होती है हर trade हर समय market की स्थिति में contribute करता है जिसका अर्थ है कि हर trader चाहे high हो या low उसके बारे में विश्वास पर कारिये करता है उस समय reflect होने वाली collective behavior pattern में योगदान देता है यदि उस समय market में कोई recognizable pattern है और उस pattern को define करने के लिए उपयोग किया जाने वाले variable किसी particular trader की edge की definition के अनुरूप है तो हम कह सकते हैं कि market के आधार पर trader को low पर खरीदने या high पर बेचने का आउसर परदान कर रहा है माल लेजिए कि एक trader अपनी बढ़त का benefit उठाने के लिए trade करता है इसमें कौन से factory यह निर्धारित करेंगे कि market उसे profit देगा या loss इसका उत्तर है दूसरे traders का behavior फिलाल वह एक trade करता है और जब तक वह उस trade में रहेगा तब तक दूसरे traders उस market में भाग लेंगे वे अपने beliefs पर एक करेंगी कि क्या high है और क्या low है हर समय कुछ traders आपके साथ होंगे और कुछ आपके trade के opposite कार्या करेंगे इसमें पहले से यह जानने का कोई तरीका नहीं है कि उनके अलावा बाकी सभी कैसे behave करेंगे और उनका behavior आपके trade को कैसे affect करेगा इसलिए trade का outcome uncertain होता है तीसरा कैसीनों के owners हर personal event के result की भवेश्यवानी करने या पहले से जानने की कोशिश नहीं करते हैं वे यह अच्छे से जानते हैं कि हर game में active सभी unknown variable को देखते हुए consistently result पाना आउशक नहीं है कैसीनों operator ने सीखा है कि उन्हें बस इतना करना है कि odds को अपने पक्ष में रखना है और यहाँ events का एक बड़ा sample है जिससे उनके age को काम करने का प्रियाप्त आउसर मिल सके जिन traders में संभावनों में सोचना सीख लिया है वे लगबग उसी perspective से markets का रुख करते हैं micro level पर उनका मानना है कि हर trade unique होता है वे trade के nature के बारे में जो समझते हैं वह यह है कि किसी भी समय market चार्ट पर बिल्कुल वैसा ही दिख सकता है जैसा कि उन्होंने पिछले कुछ समय पहले देखा था लेकिन market की actual consistency एक moment से दूसरे moment तक कभी भी same नहीं होती है किसी भी particular pattern के लिए यह आवशक होगा कि हर trader जिसने उस पिछले moment में भाग लिया हो वह है present होना चाहिए और एक दूसरे के साथ ठीक उसी तरह से act करना होगा जिस तरह से पिछले pattern को देख कर किया था तब जाकर यह ठीक उसी तरह से result produce कर सकता है और ऐसा होने की संभावना ने के बराबर होती है हम market के behavior का analysis करने के लिए सभी tools का use कर सकते हैं और उन patterns को ढून सकते हैं और एक analytical perspective से यह patterns mathematically और visually दोनों तरह से एक जैसे लग सकते हैं लेकिन यदि 9 patterns बनाने वाले traders के group उस group का एक भी व्यक्ति अलग-अलग है जिसने पिछला pattern बनाया था तो present patterns का result पिछले patterns के result से अलग हो सकता है market के behavior की सबसे fundamental विशेशता यह है कि इसकी हर 9 moment हमेशा अपने swim के result के साथ एक unique और independent घटना होती है uniqueness का मतलब है कि कुछ भी हो सकता है known और unknown दोनो variable का एक consistent flow एक probabilities environment बनाता है जहां हम निश्चित रूप से यह नहीं जानते कि आगे क्या होने वाला है यह last statement काफी logical लग सकती है लेकिन यहाँ एक बड़ी problem है जो logical के अलावा कुछ और भी है uncertainty से aware होना और nature of probability को समझना probabilistic perspective से वास्तों में प्रभावी ढंग से कारिय करने की क्षमता के बरावर नहीं है संभावनाओं के बारे में सोचना मुश्किल हो सकता है क्योंकि हमारा दिमाग स्वभावी क्रूप से इस तरह के information को process नहीं करता है इसके वीपरित हमारा दिमाग हमें यह समझने का कारन बनता है कि हम क्या जानते है और जो हम जानते हैं वह हमारे past का हिस्सा है जबकि market में हर पल नया और unique होता है इसका मतलब यह है कि जब तक हम अपने दिमाग को हर moment की uniqueness को समझने के लिए train नहीं करते है तब तक हमारा perception automatically रूप से differed हो जाता है हम केवल वही देखेंगे जो हम जानते हैं बाकी सब invisible रहता है bottom line यह है कि संभावनाओं में सोचने के लिए कुछ हद तक कुछ लोग अपने considerable amount of efforts को अपने mental system की functional thinking strategy के रूप में integrate करने का काफी प्रियास करते हैं लेकिन ज्यादातर traders इसे पूरी तरह से नहीं समझते हैं जिसका result यह होता है कि वे गलती से यह मान लेते हैं कि वे संभावनाओं में सोच रहे हैं क्योंकि उन्हें concept की कुछ हद तक समझ है डगलस का कहना है कि उन्होंने सेंक्रो traders के साथ काम किया है जिन्होंने गलती से यह मान लिया था कि उन्होंने probabilities में सोचा था लेकिन इसे आगे नहीं बढ़ाया डगलस ने यहां एक trader का उधारन दिया है जिसे वे बोब के नाम से बुलाते हैं बोब एक certified trading advisor यानी CTA है जो पिछले लगबग 30 सालों से investment में लगबग 50 million डोलर को manage करता है वह डगलस की एक workshop में इसलिए आया था क्योंकि वह अपने द्वारा managed accounts पर 12-18% annual return से ज़्यादा return produce करने में सक्षम नहीं था वैसे तो यह प्रियापत return थी लेकिन बोब अपने analytical ability के कारण extremely dissatisfied था क्योंकि उसका मानना था कि उसे 1500-200% annual return produce करनी चाहिए डगलस मानते थे कि बोब probability के nature को अच्छी तरह से समझते थे क्योंकि वह concept को समझता था लेकिन वह probabilistic perspective से काम नहीं करता था वरक्शोप में भाग लेने के कुछ समय बाद बोब ने डगलस से कुछ सला लेने के लिए कोन किया बोब ने कहा कि उसने बेली ट्रेड किया है और मार्केट में स्टोप लगा दिया मार्केट ने उनके स्टोप का लगबग वन थर्ड बिजनस किया और फिर अपने entry point पर वापस लोट गया जहां से उन्होंने ट्रेड से बाहर निकलने का फैसला किया उसके आउट होने के लगबग फोरन बाद बेली इस ट्रेड की दिशा में 500 अंक तक चला गया लेकिन अब क्या हो सकता था क्योंकि वह मार्केट से बाहर था उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है सबसे पहले डगलस ने उससे पूछा कि रिस्क में क्या है उसे डगलस का यह सवाल समझ में नहीं आया वहे मान बैठा था कि उसने risk accept कर लिया है क्योंकि उसने इसे stop कर दिया था डगलस ने उसे कहा कि सिर्फ इसलिए कि उसने stop कर दिया इसका मतलब यह नहीं था कि उसने वास्तों में trade के risk को accept कर लिया था एसी कई चीजे हैं जो रिस्क में हो सकती हैं जैसे ट्रेड के लिए किसी भी अंडरलाइंग मोटिवेशन के आधार पर मनी लूज करना, गलत होना, परफेक्ट ने होना आदी डगलस ने उन्हें बताया कि किसी भी व्यक्ति के इंटरनल विश्वास हमेशा उसके कामों से प्रकट होते हैं, हम मान सकते हैं कि वह इस विश्वास से काम कर रहा था कि एक डिस्सिप्लेंड ट्रेडर होने के लिए रिस्क को डिफाइन करना होगा और इसे रोकना होगा, इस इसके लिए कभी उसके खिलाब भी काम करेगा। जिस तरह से बोब ने स्थितिका वरणन किया। डगलस को ऐसा लग रहा था। जैसे उसके साथ ठीक ऐसा ही हुआ हो। जब उन्होंने ट्रेड शुरू किया तो उन्हें विश्वास नहीं था कि उन्हें स्टोप कर दिया जाएगा। नहीं उन्हें यह विश्वास था कि मार्केट उनके खिलाब ट्रेड करेगा। वास्तों में वहे इस बारे में इतना अडिक था कि जब मार्केट अपने स्टार्टिंग पॉइंट पर वापस आया तो वहे एक टिक से उसके खिलाफ जाने के लिए मैं आपको दिखाऊंगा रवये के साथ मार्केट को सजा देने के लिए ट्रेड से बाहर हो गया जब डगलस ने उसे यह बताया तो उसने कहा कि जब उसने ट्रेड बंद किया था तो उसका भी लगबग यही एटिटूड उन्होंने कहा कि वहे इस विशेश ट्रेड के लिए हफ्तों से इंतजार कर रही थी और जब मार्केट आखिरकार इस मुकाम पर पहुँच गया तो उसने सोचा कि यह उससे पुरंट उलगा तो मैंने उसे अनुभव को देखने के लिए याद दिलाते हुए जवाब दिया कि वहे किसी एसी चीज़ की और इशारा कर रहा है जिसे उसे सीखने की जरूरत है संभावनाओं में सोचने के लिए एक शर्त यह है कि आप रिस्क को एकसेप्ट करते हैं क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते तो आप उन संभावनाओं का सामना नहीं करना चाहेंगे जिने आपने स्विकार नहीं किया है जब आपने अपने दिमाग को संभावनाओं में मान में रखने के लिए कुछ करते हैं इस तरह से सोचना लगबग असंबव है जब तक कि आपने यह जानने की जरूरत को जानने के लिए आवशक मानसिक कारिय नहीं किया है कि आगे क्या होने वाला है वास्तों में जिस डिगरी से आप सोचते हैं कि आप जानते हैं मान ले कि आप जानते हैं या किसी भी तरह से यह जानने की जरूरत है कि आगे क्या होने वाला है वह उस डिगरी के बराबर है जिसमें आप एक ट्रेडर के रूप में फेल होंगे जिन ट्रेडर्स ने संभावनाव में सोचना सीख लिया है वे अपनी पूरी सक्सेस के प्रती आश्वस क्योंकि वे हर उस ट्रेड को करने के लिए कमिटेड है जो एक एज पर उनकी डेफिनेशन के अनुरूप है वे उन एज को चुनने का प्रियास नहीं करते हैं जो वे सोचते हैं मानते हैं कि यह काम करने जा रही है और उन पर वे कारिय करते हैं नहीं वे एज से बसते हैं कि किसी भी कारण से वे सूचते हैं, मानते हैं या विश्वास करते हैं कि वह काम नहीं करेगा. यदि उन्होंने उनमें से कोई भी काम किया है, तो वे अपने विश्वास का खंडन करेंगे कि नाव मॉमेंट की स्थिती हमेशा यूनिक होती है, जो एज के किसी भी स्ट्रिंग पर विन और लोस के बीच एक रेंडम डिस्ट्रिबुशन बनाती है. उन्होंने सिखा है कि वे यह नहीं जानते हैं कि कौन से एज काम करने वाले हैं और कौन से नहीं. उन्होंने आउटकम की भविश्यवानी करने की कोशिश करना बंद कर दिया है. उन्होंने पाया है कि हर बढ़त को लेकर वे अपने ट्रेडों के सेंपल साइज को बढ़ाते हैं. वे बदले में कैसेनों की तरह ही अपने पक्ष में खेलने के लिए फुल ओप अपॉर्चुनिटी का यूज करते हैं. दूसरी ओर आपको एसा क्यों लगता है कि ऐस अफल्ड ट्रेडर मार्किट एनलेटिक्स के प्रतिक क्रेजी होते हैं? वे असल में सर्टेनिटी की भावना से काम करते हैं. वे एक निश्चित्ता चाहते हैं जो उन्हें लगता है कि एनलेसिस उन्हें यह देगा हलंकि कुछ इसे स्विकार करेंगे सचाई यह है कि ठेट ट्रेडर हर एक ट्रेड पर सही होना चाहता है वे है निश्चित्त रूप से वहाँ पर निश्चित्ता बनाने की कोशिश कर रहा है जहां पर वास्तों में यह मुझूद ही ही है विडम मना यह है कि अगर वह इस तथे को पूरी तरह से स्विकार कर लेता है कि निश्चित्ता मुझूद नहीं है तो वह निश्चित्ता पैदा करेगा जिसकी वह लालसा करता है जब आप प्रतेक एज्चित्ता और प्रतेक पल की यूनीकनेस की पूर्ण स्विकरती प्राप्ट करते हैं तो ट्रेड के बारे में आपकी निराशा श्माप्त हो जाएगी इसके अलावा अब आप उन सभी टोप ट्रेडिंग मिस्टेक को करने के लिए ज्यादा सेंसेटिव नहीं होंगे जो आपकी कपेस्टी से रिलेवेंट होने और आपकी आतम विश्वास की भावना को नश्ट करने से अलग हो जाती है यानि ट्रेडिंग से पहले अपने रिस्क को डिफाइन ने करना एक सबसे कोमन एरर है जो ट्रेडिंग की पूरी प्रोसेस को एक इन प्रोप्रियेट प्रेस्पेक्टिव से ट्रेड की पूरी प्रोसेस की शुरुवात है इसका मतलब है कि ट्रेडिंग में कभी भी कुछ भी हो सकता है क्या किसी trade को execute करने से पहले यह तै करना सही नहीं होगा कि market आपको क्या दिखाना, सुनाना या feel कराना चाहती है ताकि आप यह जान सकें कि आपकी edge आपकी बढ़त के लिए ठीक से काम नहीं कर रही है तो फिर typical trader इसे हर trading से पहले repeat क्यों नहीं करता डगलस ने पिछले chapter नमबर 6 में पहले ही इसका उतर दे दिया है typical trader किसी भी trade के risk को pre-define नहीं करेगा क्योंकि उसे विश्वास ही नहीं है कि यह trading में जरूरी है वह ऐसा इसलिए करता है कि वह मानता है कि वह जानता है कि आगे क्या होने वाला है क्योंकि वह तब तक trade की शुरुवात नहीं करेगा जब तक कि वह यह पका नहीं कर ले कि वह सही है जिस point पर वह यह पका कर लेता है वह trade एक winning trade साबित होने वाली है तो फिर risk को define करने की आवशकता क्या है क्योंकि वह सही है इसलिए इसमें कोई risk नहीं है टिपिकल ट्रेडर हर ट्रेड से पहले खुद को यह समझाने में काम्याब हो जाते की वेज सही है क्योंकि गलत होने का कोई चांस ही नहीं है अगर आपको याद होगा तो आप समझते होंगे कि हमारा माइंड एसोशेशन के काम में बड़ा माहिर होता है यह फट से हमें वैसी ही चीजों से जोड़ना शुरू कर देता है जैसी हम सोच रहे होते हैं और इसका रेजल्ट यह होता है कि किसी ट्रेड में गलत होने से किसी ट्रेडर के जीवन में किसी भी दूसरे समय का experience से जुड़े होने की एक्षमता होती है जहां कभी वह कलत रहा है जिससे जब वह loss के बारे में सुचता है तो उसे पिछले accumulated pain से आसानी से जोड सकता है इस अंसुलजे और negative power के बड़े backlog को देखते हुए यह जानना आसान है कि हर trade का profit और loss किसी को कितनी degree तक affect कर सकता है इसलिए typical trader के लिए market को महसूस करना इसे समझना एक unlimited दूविधा पैडा कर देता है एक तरफ तो वह जीतना चाहता है लेकिन उसे यह पक्का यकीन है कि उसके द्वारा select किया गया trade एक winning trade है दूसरी और यदि वह अपने risk को define करता है तो वह जान बूज कर एसे evidence इकटा कर रहा है जो किसी एसी चीज़ को नकार देगा जिसके बारे में वह पहले से ही confident है फिर वह decision making process और खुद के चुनाव दोनों में उलज जाएगा यदि वह इनपरस पर विरोधी information को accept करता है तो यह निश्चित रूप से trade के बारे में कुछ doubt पैदा करेगा यदि वह doubt फिल करता है तो इसके बहुत कम possibility है कि वह trade करने का decision लेगा यदि वह trade नहीं करता है और फिर भी वह profit कमा लेता है तो यह आगे जाकर उसके लिए बहुत painful शाबित होने वाला है बहुत सारे traders तो opportunity पहचानने की वज़े से नहीं बलकि self doubt की वज़े से trading में fail होते हैं टिपिकल यानि नए trader के लिए इस psychological dilemma से बाहर निकलने का एकमतर तरीका यह है कि वह risk को ignore करे और इस बात के लिए convince हो कि trade सही है यदि आप भी अपने आपको इस बात के लिए कभी convince करते हैं कि आप सही है तो अभी से सावधान हो जाईए अपने आपको यह समझाने की process को देखते हुए कि आप इस attitude से सही है यह थोड़ा बेतुका है है ना जिस trader ने संभावनाओं में सोचना सीख लिया है उसके लिए कोई दुविधा नहीं है risk को pre-define करना इनके लिए कोई problem नहीं है क्योंकि वे सही या गलत वाले attitude से कभी trade नहीं करते उन्होंने सीख लिया है कि trade का किसी भी trade के बारे में परसनल लेवल पर सही या गलत होने से कोई लेना देना नहीं है अलांकि best traders के पास किसी भी तरह की कोई अलग से super power नहीं होती उनके पास भी उतनी ही negative power हो सकती है जो आपके या मेरे पास है जब तक वे legal रूप से trade को एक probability game के रूप में define करते हैं उनका किसी special trade के लिए emotional response उतना ही होता है जितना कि किसी simple trade के लिए वे सिक्का उचालने वाली mentality से काम करते हैं क्योंकि सिक्का उचालने का result हर बार random होता है यदि आप मानते हैं कि result random है तो आप स्वभाविक रूप से हर बार एक random outcome की अपेक्षा करते हैं जिसका जब हम एक random result में विश्वास करते हैं तो हमारे मन में यह एक acceptance होती है कि हम नहीं जानते कि वह result क्या रहने वाला होगा जब हम किसी गठना को पहले से स्विकार कर लेते हैं कि हम नहीं जानते कि यह कैसे होगा तो उस acceptance का हमारी expectation को neutral रखने में effect पड़ता है अब हम इस बात के core को जानने में गहरे उतर रहे हैं कि typical trader की वास्तों में क्या तकलीफ है market के behavior के बारे में कोई भी expectation जो specific, well defined या rigid है वह neutral और open ended होने के बजाए unrealistic और potentially रूप से हानिकार्ख है डगलस का यहाँ unrealistic expectation के बारे में कहना है कि जो market के perspective से available possibility के अनुरूप नहीं यदि market का हर क्षण unique है और कुछ भी संभव है तो कोई भी expectation जो इन boundaryless विशेस्ताओं को reflect नहीं करती है वह unrealistic expectation है unrealistic expectation को hold करने से होने वाला संभावित damage इस बात से होता है कि यह हमारे द्वारा information को देखने के तरीके को कैसे affect करता है हमारी उम्मेदें हमारी उन बातों का mental representation करती है कि future moment कैसा दिखेगा कैसे सुनेगा इसका test कैसा होगा हम उसे कैसे smell करेंगी या हम उसे कैसे महसूस करेंगी हम जो जानते हैं उससे affect शायाती है यह समझ में आता है क्योंकि हम किसी ऐसी चीज़ की उम्मीद नहीं कर सकते जिसके बारे में हमें कोई जानकारी नहीं है हम जो जानते हैं वह उसी का एक रूप है जिस पर हमने बरोसा करना सीखा है कि external environment खुद को कैसे express कर सकता है हम जो विश्वास करते हैं वह है truth का हमारा अपना personal version है जब हम किसी चीज़ की उम्मीद करते हैं तो हम भविशय में उसकी projection कर रहे होते हैं जिसे हम सच मानते हैं हम उम्मीद कर रहे हैं कि external environment अब एक minute, एक घंटा, एक दिन, एक सब्ता या एक महीने में वैसा ही होगा जैसा हमने अपने दिमाग में इसकी रचना की है हमें इस बारे में सावधान रहना होगा कि हम future में क्या project करते हैं क्योंकि किसी और चीज़ में अधूरी उम्मीद से ज़्यादा emotional दुख पैदा करने की शक्ती नहीं है जब हम किसी से यह पूछते हैं कि जब चीज़ें ठीक वैसी ही होती है जैसी आप उनसे उम्मीद करते हैं तब आप कैसा महसूस करते हैं तब लोगों का reaction आम तोर पर अद्वुत होता है इसके वीपरीद जब आपके अपेक्षाए पूरी नहीं होती तब आपको कैसा लगता है इसका universal reaction emotional pain होता है जब ठीक वैसा ही नहीं होता जैसा हमने होने की उम्मीद की थी तब हर कोई कुछ हद तक क्रोद, आक्रोश, निराशा, असंतोस, विश्वाशगात और अफसोस का अनुभव करता है इन मेंसे बहुत सारी ऐसी problems होती है जिने हम खुद ही जनम देते हैं क्योंकि हमारी अपैक्षाईज जो हम जानते हैं उससे आती है जब हम निरने लेते हैं या विश्वास करते हैं कि हम कुछ जानते हैं तो हम स्वभाविक रूप से सही होने की अपेक्षा करते हैं। उस समय हम अब neutral या open minded स्थिति में नहीं है। और इसमें यह समझना कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है कि हम क्यों नहीं है। यदि market वह करता है जो हम करने की उमीद करते हैं या अगर ऐसा नहीं होता है तो हम बहुत अच्छा महसूस करने जा रहे हैं तो हम बिलकुल neutral या open minded नहीं हैं। इसके बिलकुल वीपरीत अपेक्षा के पीछे विश्वास की पावर हमें यह समझने का कारण बनेगी कि market के information इस तरह से जो पुष्ट करती है कि हम क्या उमीद करते हैं और हमारे emotional दर्द से बचने के mechanism हमें एसी जानकारी से बचाएंगी जो इस बात की पुष्टी नहीं क मचने में हमारी मदद करने के लिए design किया गया है यह दर्द से बचाओ के mechanism conscious और subconscious दोनों लेवल पर मौजूद है उधरन के लिए यदि कोई चीज आपके सिर्की और तेजी से आ रही है तो आप इसके रास्ते से हटने के लिए simple reaction करते हैं बचाओ के लिए conscious decision लेने की process की करने उसे अपने हाथ से दूर करने या duck करने का दिर्णे ले सकते हैं यह इस बात के उधरन है कि हम physical pain से खुड को कैसे बचाते हैं emotional या mental pain से खुड को बचाना उसी तरह काम करता है लेकिन हम आब खुड को information से कैसे बचाते हैं यह कुछ अलग तरह की mechanism की demand करता है उधरन के लिए मार्केट अपने बारे में और किसी स्पेशल डिरेक्शन में आगे बढ़ने के पोटेंसियल के बारे में इनफॉर्मेशन प्रॉइड करता है। यदि हम जो चाहते हैं या जिसकी अपेक्शा करते हैं और मार्केट जो प्रॉइड कर रहा है उसके बीच अगर कोई अंतर है तो हमारे दर्द से बचाओ की बरपाई करने के लिए हमारे डिफेंस मेकनिजम काम करते हैं। फिजिकल पेन की तरह ये मेकनिजम कॉंसियस या सबकॉंसियस दोनों लेवल पर काम करते हैं। कॉंसियस लेवल पर पेनफुल इनफॉर्मेशन से खुद को बचाने के लिए हम तर्क संगत बाहने बनाते हैं। जान बूज कर ऐसी information ही कठी करते हैं जो conflicting information के महतव को बे असर कर दे गुस्सा हो जाएंगे या खुद से सिर्फ सादा जूट बोल देंगे सबकॉंसियस लेवल पर pain से बचने की process बहुत ही subtle और mysterious है इस लेवल पर हमारा mind अन्य option को देखने की अमारी ability को block कर सकता है भले ही दूसरी अन्य conditions में हम उन्हें देखने में सक्षम हो अब क्योंकि वे हम जो जानते हैं या अपेक्षा करते हैं उसके विरोध में हैं हमारे दर्द से बचाओ mechanism उन्हें ऐसे गाइब कर सकते हैं जैसे कि वे मौजूद ही नहीं थी इसे स्वष्ट करने के लिए सबसे अच्छा उधारन वह है जो डगलस ने आपको पहले ही दिया है कि हम एक एसे ट्रेड में हैं जहां market हमारे अगेस्ट चल रही है वास्तों में market ने हम जो चाहते हैं या उमीद करते हैं उसके opposite side में एक trend establish किया है आम तोर पर हमें इस trend को पहचानने या समझने में कोई problem नहीं होगी अगर यह fact नहीं था कि market हमारे स्थिति के opposite काम कर रही थी लेकिन यहां pattern hide हो जाता है क्योंकि हमारे लिए इसे accept करना बहुत painful लगता है पैन से बचने के लिए हम एसी information पर अपना focus करते हैं जो हमें दर्द से दूर रखती है चाहे वह कितना भी mean या छोटा क्यों नहीं हो इस बीच एक trend की presence और उस trade की direction में trade करने की opportunity को clearly indicate करने वाली information invisible हो जाती है trend physical reality से unwisible नहीं होता है बलकि इसे समझने की हमारी ability गाइब हो जाती है हमारे दर्द से बचाओ के mechanism एक trend के रूप में market क्या कर रहा है इसे define करने और interpret करने की हमारी ability को block करता है यह trend तब तक invisible रहेगी जब तक market या तो हमारे favor में आ जाई या हमें trade से बाहर नहीं कर दे क्योंकि किसी के लिए भी बहुत अधिक पैसा खोने का दवाव बेहद ऐसेहनिये हो जाता है यह तब तक नहीं होता जब तक हम trade से बाहर या खत्रे से बाहर नहीं होते हैं सभी distinction जो adverse perceivable होते हैं जो एक fact के बाद पूरी तरह से सपष्ट हो जाते हैं जब हमारे दिमाग में हमारी रक्षा करने के लिए कुछ भी नहीं रहे जाता है हम सभी में self perspective pain से बचाओ mechanism में engage होने की क्षमता है क्योंकि वे हमारे दिमाग में काम करने के तरीके के natural काम है ऐसे समय हो सकते हैं जब हम खुद को ऐसी जानकारी से बचा रहे हों जिसमें गहरे बैठे emotional गहाओ या आगहात कुरेदने की क्षमता होती है जिसका हम सामना करने के लिए तयार नहीं होते हैं या इन से निपटने के लिए हमारे पास उप्यूक्ट स्किल या रिसोर्स नहीं होते हैं इन मामलों में हमारे natural mechanism हमारी अच्छी सेवा कर रही है लेकिन ज्यादातर बार तो हमारे दर्द से बचाओ mechanism हमें केवल उस information से बचा रही है जो यह इंडिगेट करेगी कि हमारी अपेक्षाएं एन्वार्मेंटल प्रस्पेक्टिव से उपलब्द नहीं है यह वह जगह है जहां खास कर एक ट्रेडर के रूप में हमारे दर्द से बचाओ mechanism हमें नुक्सान पहुंचाते हैं इस concept को समझने के लिए अपने आप से पूछें कि market information के बारे में वास्तों में खत्रा किस से है क्या यह आपको डरा रही है क्योंकि market वास्तों में negative charged information को जिस तरह से वह मुझूद है उसकी inherent विशेस्ता के रूप में व्यक्त करता है हलांकि यह ऐसा लग सकता है लेकिन सबसे fundamental level पर market हमें जो experience देता है वह है up ticks और down ticks या up बार या down बार के रूप में होता है यह उपर और नीचे के ticks pattern बनाते हैं जो age represent करते हैं अब क्या इन में से कोई भी ticks या way pattern है जो वे negative charged है फिर यह निश्चित रूप से इसा लग सकता है लेकिन market के perspective से information neutral है हर up tick, down tick या pattern केवल सूचना है जो हमें market की स्थिती बता रहा है यदि इन में से किसी भी information में negative charge होता है तो क्या इसके संपर्क में आने वाले सभी लोग emotional pain का अनुभव नहीं करेंगे उधरन के लिए यदि आप और मैं दोनों के सिर पर किसी ठो स्वस्तू से प्रहर किया जाता है तो शायद हम कैसा महसूस करेंगे इसमें बहुत अंतर नहीं होगा इससे हम दोनों को ही दर्द होगा हमारे शरीर का कोई भी हिस्सा किसी ठो स्वस्तू के संपर्क में आने पर कुछ हद तक force के साथ normal nervous system वाले किसी भी व्यक्ति को दर्द का अनुभव होगा हम अपने experience चेयर करते हैं क्योंकि हमारे शरीत मूल रूप से एक जैसे ही बने होते हैं दर्द एक tangible object के effect की वज़े से एक automatically physiological response है information चाहे words के रूप में हो या environment द्वारा इशारों के रूप में हो या market द्वारा व्यक्त किये गई उतार चड़ाओ किसी solid object से टकराने के समान ही दर्दनाक हो सकते हैं लेकिन information और objects के बीच एक महतोपूर्ण अंतर है information tangible नहीं है information में atom और molecule नहीं होते हैं information के possible effect का experience करने के लिए चाहे वह negative हो या positive बस उसे समझने के लिए एक interpretation की आफशक्ता होती है हम जो interpretation करते हैं वे हमारे unique mental framework के कारिये हैं प्रते एक व्यक्ति का mental framework दो कारणों से unique होता है सबसे पहले तो हम सभी अलग-अलग genetic group से encoded behavior के साथ पैदा हुए हैं जिसके कारण हमारी एक दूसरे से अलग-अलग जरूर्टे होती है कितना positive या environment किस हद तक इन जरूर्टों के प्रती reaction करता है प्रते एक व्यक्ति के लिए unique experience बनाता है दूसरा हर कोई विभिन प्रकार की environmentally powers के contact में है इन मेंसे कुछ force एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में समान होती है लेकिन यह बिल्कुल समान नहीं होती है यदि आप genetically encoded personality विशेशताओं के लिए possible combination की संख्या पर विचार करते हैं तो हमारे पास लगबग infinite, environmentally force के संबंद पैदा हो सकते हैं जिनका हम अपने पूरे जीवन में सामना कर सकते हैं जो सभी हमारे mental framework के निर्मान में योगदान करते हैं इसे यह देखना मुश्किल नहीं है कि सभी के लिए एक समान universal mental framework क्यों नहीं है हमारे सरीर के अपोजिट जिसमें एक सामान्य molecular structure होता है जो physical दर्द का अनुभव करता है यह हमें आस्वस्त करने के लिए कोई universal mentality नहीं है कि हम उसी तरह information के possible negative या positive effect को share करेंगे उधरन के लिए कोई आपका अपमान कर सकता है जिसका उदेश्य आपको emotional दर्द देना है environment के perspective से यह negative charged information है क्या इस से आप इच्छित negative effect feel करेंगे यह कोई जुरूरी नहीं है आपको information को negative के रूप में feel करने के लिए negative के रूप में इसके interpretation करने में सक्षम होना चाहिए क्या होगा यदि वह व्यक्ति किसी एसी भाषा में आपका अपमान कर रहा है जिसे आप नहीं समझते हैं या एसे शब्दों का उप्योग कर रहा है जिसका अर्थ आप नहीं जानते हैं क्या इस समय आप इच्छित दर्द महसूस करेंगे आप यह तब तक नहीं कर पाएंगे जब तक आप शब्दों को अपमान जनक तरीके से डिफाइन करने और समझने के लिए एक framework नहीं बनाते फिर भी हम यह नहीं मान सकते कि आप जो महसूस करेंगे वह अपमान के पीछे की मंशा के अनुरूप ही होगा नेगेटिव इरादे को समझने के लिए आप के पास एक framework हो सकता है लेकिन दर्द महसूस करने के बजाए आप एक विक्रत प्रकार के आनंद का अनुरूप कर सकते हैं डगलस कहते हैं कि उन्होंने एसे कई लोगों का सामना किया है जो केवल अपने मनोरंजन के लिए लोगों को नकारात्मक भावनाओं से भर देना पसंद करते हैं अगर इस प्रोसेस में उनका अपमान किया जाता है तो यह हैं उनमें खुशी की भावना पैदा करता है क्योंकि तब वे जानते हैं कि वे कितने सभल रहे हैं सच्चा प्यार व्यक्ट करने वाला व्यक्ति इन्वार्मेंट में पोजिटिव चार्ज इंफोर्मेशन पेश कर रहा है मान लेकि इन पोजिटिव इमोशन के प्रेजेंटेशन के पीछे का उद्श्य इसने प्रेम तोस्ति को व्यक्त करना है क्या इस बात का कोई आश्वाशन है कि जिस व्यक्ति या व्यक्तियों के लिए इस पोजिटिव रूप से चार्ज की गई जानकारी का अनुमान लगया जा रहा है वहे इसकी ठीक से इंटरप्रेशन और फिल करेंगी नहीं यह कोई ज व्यक्ति को कुछ और ही समझेगा कम आत्म सम्वान वाले व्यक्ति के मामले में यदि वहे विश्वास नहीं करता है कि वहे इस तरह से प्रेम करने के योग्या है तो उसके लिए इसे इंटरप्रेट करना मुश्किल होगा दूसरे मामलों में जहां रिस्तों में चोट और निराशा का एक महत्वपून बैकलोग है एक व्यक्ति को आसानी से विश्वास हो सकता है कि प्रेम की वास्तिविक अभी व्यक्ति अत्यंत दुरलब है यदि अस्तित वहीन नहीं है और शैर वह स्थिति को इस तरह से इंटरप्रेट करेगा ताकि वह बदले में कुछ या किसी तरह से उसका फाइदा उठाने की कोशिश करेगा गलत इंटरप्रेट करना कि कोई हमसे क्या बाचित करने की कोशिश कर रहा है या हम किसी से क्या व्यक्त करते हैं इसका गलत अर्थ लगया जा सकता है और हमारे द्वारा पूरी तरह से अनपेक्षित तरीके से अन अनुभाव करेगा यह अनुभाव करने का कोई स्टंडर्ड तरीका नहीं है कि environment क्या present कर रहा है फिर चाहे वह positive, neutral या negative information हो केवल इसलिए कि कोई स्टंडर्ड mental framework नहीं है जिसमें information को देखा जा सके विचार करें कि एक trader के रूप में market हमें हर पल कुछ ने कुछ सिखाने की को अच्चित कर रहा है यदि हम इस आधार पर शुरू करते हैं कि market जिस तरह से मौजूद है उसके inherent विसेस्ता के रूप में negative charge information प्रोडूस नहीं करता है तो हम सवाल पूछ सकते हैं और जवाब दे सकते हैं क्या information negative quality की है दूसरे शब्दों में वास्तों में दर्द का risk कहां से आता है यदि यह market से नहीं आ रहा है तो यह हमारे द्वारा उपलब्द जानकारी को define और interpret करने के तरीके से आना चाहिए जानकारी को define करना और उसके interpretation करना उस बात का एक कारिया है जिसे हम मानते हैं कि हम जानते हैं या जिसे हम सत्य मानते हैं यदि हम जो जानते हैं या है वास्तों में सत्य है और यदि हम नहीं होते तो हम उस पर विश्वास नहीं करते तब जब हम अपने बिलीफ को भविश्य के किशिक्षण में एक अपेक्षा के रूप में पेश करते हैं तो हम वास्त्विक रूप से सही होने की उम्मीद करते हैं जब हम दर्द से बचाओ तंतर द्वारा ब्लोक या महत्व में कम होने की संभावना है। यह हमारे दिमाग के काम करने के तरीके की यह विशेस विशेस्ता है जो वास्तों में हमें नुक्षान पहुंचा सकती है। ट्रेडर के रूप में हम अपने दर्द से बचने के तंतर को उस च कुछ ऐसा कर रहा है जिसके हम अपेक्षा या अपेक्षा नहीं करते हैं। उधरन के लिए जब आप कुछ भी करने के इरादे से मार्केट देख रहे हैं तो उपर या नीचे किसी भी कारण से आप क्रोधित, निराश या इससे मोभंग या विश्वासगात महसूस करते है किसी भी तरह नहीं। कारण यह है कि दाओ पर कुछ भी नहीं है। आप ऐसा कुछ भी महसूस नहीं करते हैं। आप केवल उस जानकारी को देख रहे हैं जो आपको बताती है कि उस समय मार्केट कहा है। यदि आप जो उतार चटाओ देख रहे हैं वह किसी परकार के behavior pattern में बनता है जिसे आपने पहचानना सीख लिया है तो क्या आप pattern को आसानी से पहचान और स्विकार नहीं करते हैं। हाँ इसी कारण से दाओ पर कुछ भी नहीं है। दाओ पर इसलिए कुछ भी नहीं है क्योंकि कोई उमीद नहीं है। आपने भविश्य के किसी क्षण में जो कुछ भी नहीं है। इसलिए information में खतरनाक या negative रूप से charge की गई गुणवत्ता को लेने की कोई ख्षमता नहीं है बिना किसी विशे सफिक्षा के। आपने इस बात पर कोई सीमा नहीं रखी है कि market खुद को कैसे व्यक्त कर सकता है। किसी भी mental सीमा के बिना आप market के चलने के तरीकों के प्रकृति के बारे में सीखी गई। हर चीज को समझने के लिए खुद को उपलब्द करवाएंगे। आपके दर्द से बचने के तंतर के लिए कुछ भी नहीं है जो आपके दर्द को दूर करने, विक्रत करने या कम करने के लिए आपकी रक्षा के लिए की आफशकता है। ताकि हम सेल्फ कॉन्फिडेंस की भावना प्राप्ट कर सके जो हमें एसे इनवार्मेंट में सुरक्षित रख सकता है जिसमें कुछ भी हो सकता है। हमें अपनी अपेक्षाओं में लचीला होने की आफशकता है ताकि हम सबसे बड़ी सफलता और नियमों में लचिला है और अपनी अपेक्शाओं में कठोर हैं। दिल्चश कौना पड़ता है, उलंगन करना पड़ता है ये आपने नियमों को तोड़ना पड़ता है। ताकि वह मार्केट की पेशकस के पक्ष में, जो कुछ भी चाहता है उसे छोड़ने के लिए अपनी अनिच्छा को समय उजित कर सके टेडिंग के emotional risk को खत्म करने के लिए आपको इस बारे में अपनी अपेक्षाओं को बे असर करना होगा कि market किसी भी समय या किसी भी स्थिति में क्या करेगा या क्या नहीं करेगा आप market के नजरिये से सोचने को तयार होकर ऐसा कर सकते हैं याद रखें market हमेशा संभावनाओं में सोचती है accumulative level पर हमारी limit हर द्रिष्टे से उत्तम दिख सकती है लेकिन personal level पर every trader जो value moment पर force के रूप में कारिया करने के ख्षमता रखता है उस बढ़त के positive results को नकार सकता है संभावनाओं में सोचने के लिए आपको एक mental framework या मान सिकता बनानी होगी जो एक संभावे बातावर्ण में अंतर नहीं सिधानतों के अनुरूप हो trade के कुछ fundamental सत्य हैं जो इस परकार से हैं number 1 कुछ भी हो सकता है number 2 पैसा कमाने के लिए आपको यह जानने की जरूरत नहीं है कि आगे क्या होने वाला है number 3 बढ़त को define करने वाले variable के किसी भी set के लिए जीत और नुक्षान के बीच एक random distribution होता है number 4 एक limit एक चीज़ के दूसरे पर होने की उच संभावना से संकेत से ज़्यादा कुछ नहीं है number 5 मार्केट का हर पल यूनिक होता है ज्यान रखें कि emotional pain का अनुभाव करने की आपकी क्षमता आपके द्वारा उजागर की गई जानकारी को परीभाशित और उसकी व्याख्या करने के तरीके से आती है जब आप इन पांच सत्यों को अपनाएंगे तो आपकी अपक्षाएं हमेशा मार्केट के माहूल की psychological वास्तिविताओं के अनुभूप उचित अपक्षाओं के साथ आप मार्केट की जानकारी को या तो दर्दनाक या खतरनाक के रूपे परिभाशित और व्याख्या करने की अपनी क्षमता को स्वाप्त कर देंगे और इस तरह आप ट्रेड के भावनात्मक जोखिम को प्रभावी डंग से बे असर कर देंगे विचार मन की एक लापरवास्तिती बनाने का है जो इस तद्या को पूरी तरह से स्विकार करता है कि मार्केट में हमेशा अन्नोन फोर्स एक्टिव रहती है जब आप इन टुथ को अपने विश्वास प्रनाली का पूरी तरह कार्यात्मक हिस्सा बनाते हैं तो आपके दिमाग का तरक संगत हिस्सा इन सत्यों का बचाव उसी तरह से करेगा जैसे यह किसी भी अन्य विश्वास का बचाव करता है जो आप ट्रेड की प्रकरती के बारे में रखते हैं इसका मतलब यह है कि कम से कम तरक संगत सतर पर आपका माइंड ऑटोमेटिक रूप से उस विचारिया धारना से बचाव करेगा जिसे आप निश्चित रूप से जान सकते हैं कि आगे क्या होगा यह है विश्चित परिणाम के साथ एक अनुठी घटना है और अतीत में किये गए किसी भी अन्या ट्रेड के संबन्द में रेंडम है और साथ ही यह है विश्चित रूप से जानते हैं कि आगे क्या होगा और सही होने के अपिक्षा करें यदि आप वास्तों में एनिश्चित परिणाम में विश्वास करते हैं तो आपको यह है भी उमीद करनी होगी कि वस्तुत है कुछ भी हो सकता है अन्य था जिस पल आप अपने माइड को उस धारणा पर टिकने देते हैं जिसे आप जानते हैं आप सभी unknown variable को ध्यान में रखना बंद कर देते हैं आपका दिमाग आपको इसे दोनों तरह से नहीं होने देगा यदि आप मानते हैं कि आप कुछ जानते हैं तो वहेपल यूनिक नहीं रह गया है यदि वहेपल यूनिक नहीं है तो सब कुछ नोन या जानने योग्य है यानि जानने के लिए कुछ भी नहीं है हालांकि जिस क्षण आप मार्केट की पेशकस को समझने के लिए उपलब्द होने की बजाए स्थिती के बारे में नहीं जानते या नहीं जान सकते हैं आप अपने आपको सभी विशिष्ट व्यापारिक गलतियों के लिए अतिस समवेदन सिल्ब बनाते हैं उधरन के लिए यदि आप वास्तों में एनिश्चित परिणाम में विश्वास करते हैं तो क्या आप कभी भी अपने रिस्क को पहले से डिफाइन किये बिना ट्रेड करने पर विचार करेंगे क्या आप कभी नुकसान कम करने से हिचकचाएंगे अगर आपको सच में विश्वास है कि आप नहीं जानते आप एक इसे संकेत का अनुमान कैसे लगा सकते हैं जो अभी तक मार्केट में प्रकट नहीं हुआ है यदि आप आश्वस्त नहीं थे कि आप चूकने वाले हैं यदि आप आश्वस्त नहीं थे कि मार्केट एनिश्चित काल तक आपके रास्ते पर जा रहा है तो आप एक जीतने वाले ट्रेड को हारने वाले में क्यों बदनते हैं या लाव लेने का एक व्यवस्तित तरीका नहीं रखते हैं आप किसी ट्रेड को करने में हिच्क जाते हैं या इसे बिल्कुल भी शुरू नहीं करते हैं तब तक कि आपको यह विश्वास नहीं हो जाता कि जब market आपके origin बिंदू पर था तब यह एक हरने वाला था यदि आप positive नहीं थे कि आपके पास एक निश्चित चीज है तो आप अपने equity या emotion के relevant बहुत बड़ी स्थिति में trade करने अपने धन को manage करने के नियमों को क्यों द सकते हैं यदि आपने एक सिक्का उचाला और सही अनुमान लगाया तो जरूरी नहीं कि आप अगले flip पर सही होने की उम्मीद सिर्फ इसलिए करेंगे क्योंकि आप पिसली बार भी सही थे नहीं आप अगले flip पर गलत होने की उम्मीद करेंगे यदि आप इसली बार गलत क् head के अनुक्रम में एक random distribution में विश्वास करते हैं आपकी अपेक्षाई स्थिति की वास्तिविक्टा के साथ पूरी तरह से संरेखित होती है आप निश्चित रूप से सही होना पसंद करेंगे और यदि आप होते तो यह है बहुत अच्छा होता लेकिन यदि आप गलत होते तो आपको flip से विश्वास का आप महसूस नहीं होता क्योंकि आप जानते हैं और विश्वास करते हैं कि काम पर unknown variable है जो result को प्रभावित करते हैं unknown का आर्थ है कुछ एसा नहीं जिसे आपकी तरक संगत सोच प्रोसेस से अपने ध्यान में रखती है एक trader के रूप में जब आप एक random result की उमीद कर रही होते हैं तो market जो कुछ भी करता है उस पर आप हमेशा कम से कम आश्रय चकित होंगे भले ही वह है age की आपकी definition के अनुरूप हो और आप एक जितने वाले trade के साथ खत्म कर रहे हो हाला कि एक random result की अपेक्षा करने का मतलब यह नहीं है कि आप किसी result को project करने के लिए अपने पूर्ण तरक और विशलेशनात्मक शमताओं का उपयोग नहीं कर सकते हैं या आप अनुमान नहीं लगा सकते हैं कि आगे क्या होने वाला है इसके अलावा आप प्रतेक उधारन में सही हो सकते हैं आप सही होने की उमीद नहीं कर सकते और अगर आप सही हैं तो आप यह उमीद नहीं कर सकते कि आपने जो कुछ भी किया है वह पिछली बार तो काम किया था लेकिन अगली बार फिर से भी काम करेगा भले ही स्थिति बिल्कुल वैसी ही हो जैसी पहले थी मार्केट में आप जो कुछ भी अभी मान रहे हैं वह कभी भी आपके mental environment में मुझूद कुछ पिछले अनुभाव के समान नहीं होगा लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आपका दिमाग दोनों को समान बनाने की कोशिश नहीं करेगा नव मॉमेंट और कुछ ऐसा जो आप अतीज से जानते हैं इसके बीच समानताएं होगी लेकिन वे समानताएं आपको केवल सफलता की बाधाओं को अपने पक्ष में रखकर काम करने के लिए कुछ देती है यदि आप इस द्रिष्टिकोन से ट्रेड करते हैं कि आप नहीं जानते कि आगे क्या होगा तो आप नव मॉमेंट को कुछ पहले के अनुभव के समान बनाने के लिए अपने दिमाग के स्वभविक जुखाओं को दरकिनार कर देंगे यह ऐसा लगता है जैसे अननेचुरल है आप कुछ पिछले अनुभव को अपने मन की स्थितिकों निर्धारित नहीं कर सकते यदि आप ऐसा करते हैं तो यह समझना बहुत मुश्किल होगा कि मार्केट अपने दिर्ष्टिकों से क्या संचार कर रहा है जब डगलस को ही ट्रेड करते हैं तो उन्हें उमीद है कि कुछ होगा उन्हें लगता है कि उनकी बढ़त कितनी भी अच्छी क्यों नहीं हो वे मार्केट में आगे बढ़ने या किसी तरह से खुद को व्यक्त करने के अलावा और कुछ की उमीद नहीं करते हैं हलांकि कुछ चीजी हैं जो वे निश्चित रूप से जानते हैं उन्हें पता है कि मार्केट के पिछले विवहार के आधार पर उनके ट्रेड की दिशा में आगे बढ़ने की पोसिबिलिटी कितनी अच्छी है वे एक ट्रेड में आने से पहले यह भी जानते हैं कि वे अपनी स्थिती के खिलाफ मार्केट में कितना आगे बढ़ने के लिए तयार हैं। इस बारे में पता है कि वे मार्केट से बाहर निकल जाएं। नुकसान से कोई इमोशनल ख्षती नहीं होती है क्योंकि वे फिलिंग की नेगिटिव व्यक्या नहीं करते हैं। उनके लिए नुकसान केवल बिजनस करने की लागत या जीतने वाले ट्रेड के लिए खुद को उ मुमेंट में रहते हैं क्योंकि इसमें कोई तनाव नहीं होता कोई तनाव नहीं है क्योंकि किसी ट्रेड पर वे जितना खर्च करने को तयार हैं उसके अलावा जो खिम्मे कुछ भी नहीं है वे सही होने की कोशिश नहीं कर रहे हैं या गलत होने से बजने की कोशिश नहीं करता वे पूरी तरह ऐसे स्विकार करते हैं कि मार्केट उन्हें क्या पेशकर्ष कर रहा है और वे अगले एज की परतिक्षा करते हैं धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम आपका दिन शुब हो ट्रेडिंग इन दा जोन चैप्टर आठ अपने बिलीफ के साथ काम करना हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम धारणा यानि मन को एक विशेश स्थान पर स्थिर करना यह हमारे मन की स्टेपलिटी का एक साइन होता है हमारी नॉर्मल डेली लाइफ में हमारे माइन में डिफरन टाइप के थोट्स का फ्लो रहता है जो लंबे टाइम तक स्टेबल नहीं रहते बस आते जाते रहते हैं यह हमारे मन को अन्स्टेबल करते हैं इसके opposite हमारी धारणा यानि belief में हमारे complete mind की एकागरता रहती है यानि किसी भी एक स्थान पर फिर वह चाहे inner हो या outer मन को बांधना धारणा कहलाता है धारणा एक mental process है मन को एक लक्ष विशेश में बांध देना, वहां रोकना या टिका देना धारणा यानि belief कहलाता है यहां मन को स्थान विशेश में धारण करने का अर्थ है मन को शरीर के अन्य स्थानों से हटाकर किसी एक विशेश अंस के अनुभों में बलपूरवक लगाई रखना हमारे आसपास हर दिन अलग-अलग विचार हमारे भाव अंगों को प्रभावित करते रहते हैं इन विचारों में से कई हमारी भावनाओं के द्वारा एकसेप्ट कर लिये जाते हैं और समवेदनाओं में बदल जाते हैं ये समवेधनाई हमारे मस्तिस्क में ट्रांसपर हो जाती है बदल्य में मस्तिस्क इन समवेधनाओं को इंटर। करता है और इस interpretation के बाद ही हम समझ सकते हैं कि हम उन विचारों की और क्यों attract हो रहे हैं इसलिए हम अपने आसपास की दुनिया को समझने में सबसे पहले ध्यान देते हैं इसके बाद उसे feel करते हैं और अंत में हमारे मस्तिस्क द्वारा इसकी interpretation की जाती है हमारी feelings की interpretation की इस process को धारना के रूप में जाना जाता है इसलिए धारना यानि belief में दो process शामिल है sensation और interpretation लेकिन किसी भी feeling की interpretation के लिए हमें पिछले experience की आवशकता होती है उधारन के लिए एक बच्चा जिसने पहले कभी भी हाथी को सीधे या फोटो में नहीं देखा हो वह सीधे उसकी पहचान नहीं कर सकता जबकि दूसरा बच्चा जिसने पहले उसे देखा हो वह उसकी आसानी से पहचान कर लेगा इसलिए धारना को past experience के आधार पर present feeling की interpretation के process के रूप में परिभाशित किया जा सकता है कई कारणों से हम मन को एक स्थान पर नहीं टिका पाते इसके पीछे हर किसी के लिए अनेक कारण हो सकते हैं जिन से मन धारना पॉइंट पर नहीं टिका रह पाता इन कारणों को पहले अच्छी तरह से जान लेना चाहिए फिर उनको दूर करने के लिए निरंतर अभ्यास करते रहने से मन एक स्थान पर लंबी आवदी तक तिक सकता है नए ट्रेडर्स को मार्केट को देखते हुए बीच बीच में धारना का ग्यान बनाए रखना चाहिए जिससे मन में भटकाव की अवस्था उत्पन नहीं हो पाए यह बात अवश्य याद रखनी चाहिए कि बिना धारना बनाए फोकस्ट रहना लगवग इंपोसिबल है चुकि धारना से एकागरता बढ़ती है और इससे अनेक कारिय संपन होते है इससे हमारी mental force एक पॉइंट पर इकठी हो जाती है और कोई भी चाहे छोटे से छोटा कारिय हो उसे एकागरता से करने की आवशक्ता होती है बिना एकागरता की हम कुछ भी प्राप्त नहीं कर सकते जबकि एकागर मन वाला भ्यक्ती कोई भी कारिय दक्स्ता पूर्वक कर सकता है अतै देनिक जीवन के साथ ही साथ ट्रेडिंग में सक्सेस पाने के लिए धारना यानि बिलीफ आवशक है आपने धारना के बारे में बहुत सारी कहानिया और मोटिवेशनल स्पीच सुनी होगी जैसा हम सोचते हैं वैसे ही हम बन जाते हैं क्योंकि जैसी हमारी धारना होगी ब्रमान्ड में भी वैसा ही गटित होने लगता है इसलिए जब भी सोचो कुछ अच्छा ही सोचो धारना के बारे में इतिहास अनेक उधारनों से भरा पड़ा है आज मैं आपके सामने एक एसे व्यक्ति की कहानी शेयर कर रहा हूँ जिससे आप समझ जाएंगे कि अगर हम अपनी सोच को बहुत प्रबलता और द्रड संकल्ब से किसी बात को सोचने पर फोकस करें कि वह सच हो जाए तो वह सच हो जाती है शायद आपने वाल्फ मेसिंग के बारे में सुना होगा वह जर्मनी का रहने वाला एक नव्यूवक था आईए जानते हैं कि उसकी धारणा ने उसके जीवन को कैसे बदल दिया मेसिंग का जन उस समय के रूसी सावराजय के पोलेंड के वारशा से 25 किलोमेटर साउथ एस्ट में एक गाउं गोरा कलवरिया में हुआ था मेसिंग के अनुसार उनकी साइकिक एबिलिटी का डिवलपमेंट उनके प्रारमबिक जीवन में ही हुआ था जब वे टीनेजर थे तब वे लोगों को इसका डेमोंस्टेशन करके दिखाया करते थे मेसिंग के अनुसार वे लोगों की धारणाओं को बदलने के लिए इसके बारे में hard thinking करते हैं तब brain cells, body की सभी muscle में impulses को transfer करती है। उनकी सभी movements जो आंखों से invisible होती है, मैं उन्हें आसानी से महसूस कर सकता हूँ। अक्सर मैं initiator से बिना direct contact के mental work करता हूँ। इस मामले में यहां initiator की heart beat, उसकी सांसों की frequency, उसकी आवाज की timing और उसके चलने के nature आदी मेरे लिए pointer का काम करते हैं। आईए अब मैं सिंग की कहानी पर focus करते हैं। यहां बात है, साल 1910 की, उस दिन जर्मनी की एक train में एक 15-16 वर्स का युवक बेंच के नीचे चुप कर बैठा था। उसके पास ने तो टिकेट थी और ने ही पैसे थे, क्योंकि वह घर से भाग कर आया था। लेकिन बाद में वह युवक बहुत प्रसिद आदमी बना। उसकी प्रसिद्धी का आप इस बात से अनुमान लगा सकते हैं कि हिटलर ने उसे पकड़ने के लिए लाखों का इनाम रखा था। उसका नाम वुल्फ मेसिंग था। लेकिन ट्रेन में छिपे हुए मेसि के बारे में कोई नहीं जानता था कि आगे चलकर यह डरबोक युवक इतना प्रसिद होगा कि वह स्टेलिन, आइस्टीन और गांधी जी जैसी वर्ल्ड लेवल की परसनेलिटी को प्रभावित करेगा। वुल्फ मेसिंग ने अपनी आटोबायोग्राफी लिखी जो रूस में पबलिश होई। की आवाज मेरे कानों में पड़ी और मेरी सांसे रुख गई। और इस गवराहट में मैं इस कड़कडाती थंडी सुबै में भी पसीने से तरबतर हो गया था। टिकेट चेकर ने मेरे पास आकर पूछा यंग मैन योर टिकेट तुम्हारा टिकेट कहा है। मेसिंग के पास टिकेट नहीं थी। उन्हें अचानक पास में पड़ा हुआ एक कागज का टुकडा दिखाई दिया। मेसिंग ने उसे अपने हाथ में उठाया, आँखे बंद की और संकल्प किया कि यह इस ट्रेन की एक टिकेट है और उसने उसे टिकेट चेकर को दे दिया। और मन ही मन सोचने लगा कि हे एदरश्य शक्ति इस चेकर को यह टिकेट ही दिखाई दे। टिकेट चेकर ने उस कागज के टुकडे को पंच किया और उसे वापस लोटा दिया। और मेसिंग से कहा तुम पागलो क्या जब तुमारे पास टिकेट है तो सीट के नीचे क्यों चुपे हुए हो। मेसिंग को इस पर खुद को बरोसा नहीं हुआ। लेकिन इस गठना न उसकी पूरी जिन्दगी ही बदल दी। इस घठना के बाद वह धर्ती पर धारना के संबन में सरवाधिक वह अदभुत अनुभो वाले एक एसे व्यक्ति बन गई थे। मेसिंग के पूरे जिवनकाल में उनके इस पावर आफ पिलिफ को दुनिया के बड़े-बड़े लोगों से कहा कि प्रोग्राम खत्म हो गया क्योंकि वुल्फ मेसिंग को गिरफतार कर लिया गया है फिर मेसिंग को ततकाल बंद गारी में डाल कर स्टेलिन के पास ले जाया गया और स्टेलिन के सामने पेश किया गया स्टेलिन ने मेसिंग से कहा मैं नहीं मानता कि किसी की धारणा को दूसरा व्यक्ति अपने आंत्रिक धारणा से प्रभावित कर सकता है क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो फिर आदमे सिर्फ पदार्फ नहीं नहे जाता मैंने तुमें इसलिए बुलाया है कि तुम मेरे सामने यह सिद्ध करो और यह सब मुझे भी दिखाओ तब में सिंग ने कहा कि ठीक है जैसे आपकी इच्छा जैसा आप चाहें स्टेलिन ने कहा कि तुम आज यहां बंद कमरे में रहो कल दोपैर दो बजे मासकों के सबसे बड़े बैंक में से तुम कलरक से सिर्फ धारना के आधार पर एक लाख रूबल निकाल कर लाओ पूरे बैंक को चाहुनी में बदल दिया गया उसे मिलिटरी ने गहर लिया अब दो सैनिक पिस्टोल लिये हुए में सिंग के पीछे पीछे चल रहे थे उसे यह भी नहीं पता था कि किस काउंटर पर उसे ले जाया जाएगा ठीक दो बजे उसे बैंक के अंदर ले जाया गया और ट्रेजरर के सामने खड़ा कर दिया गया में सिंग ने एक कोरा कागज निकाला उसे दो सेकंड के लिए देखा फिर उसे ट्रेजरर की और बढ़ा दिया ट्रेजरर ने इस कागज के टुकडे को कई बार उलट पलल कर देखा उसने चश्मा लगया और फिर से गोर से देखा अब उसने बैंक चेस्ट से एक लाख रूबल निकाले और मैसिंग के हाथ में थमा दिये मैसिंग ने स्टेलिन को वे एक लाख रूबल दे दिये अब स्टेलिन और ज़्यादा हैरान हो गया मैसिंग वापस बैंक गया और जाकर उस ट्रेजरर को वे एक लाख रूबल वापस कर दिये और कहा मेरा कागज वापस दे दो मेरा काम हो गया है उस कलरक यानि ट्रेजरर ने जब दोबारा उस कागज को देखा तो वहेख खाली था उसे हार्ट अटेक का दोरा पड़ गया और नीचे गिर कर बेहोस हो गया क्योंकि यह बात उसकी समझ से बाहर हो गई कि यह उसके साथ क्या हो रहा है लेकिन स्टेलिन इतने से ही संतोष्ट नहीं हुआ स्टेलिन ने सोचा कि इसमें कोई चालबाजी हो सकती है जालसाजी हो सकती है कलरक और मेसिंग के बीच कोई तालमेल हो सकता है स्टेलिन ने फिर दूसरा प्रयोग करने की ठानी और कहा कि कल तुमें एक बंद कमरे में सैनिकों के पहरे की निग्रानी में रखा जाएगा और ठीक बारा बजकर पांस मिनट पर सैनिकों के पहरे से तुमें बाहर निकल कर दिखाना होगा वुल्फ मेसिंग फिर ठीक बारा बजकर पांस मिनट पर बाहर निकल गया सैनिक अपने अपनी जगे खड़े रहे और वो किसी को दिखाई नहीं दिया वो स्टेलिन के सामने मौजूद था इस पर भी स्टेलिन को बहुरोसा नहीं हुआ लेकिन मैसिंग से परवावित चरूर हुआ स्टेलिन ने फिर भी एक तीसरे परियोग की प्रात्ना की जो कि उसने कहा कि मेरी द्रिष्टी में यह कामसरवादिक कठिन है जो तुमें करना है और वो यह है कि कल रात तुम मेरे कमरे में मेरे सामने आओ यह अत्यदिक कठिन बात थी क्योंकि स्टेलिन जितना गहरा पहरे में रहता था उतना प्रत्वी पर उस समय दूसरा कोई और नहीं रहता था किसी को भी पता नहीं होता था कि स्टेलिन किस कमरे में रुका हुआ है क्योंकि वह रोज कमरा बदल दिया करता था वह ऐसा इसलिए करता था कि पता नहीं कब कोई उस पर बंप फिंक दे सैनिकों की पहली सिक्यूरिटी लेयर जानती थी कि वह पांचमें कमरे में है दूसरी security layer जानती थी कि वहे ज़टे कमरे में है और तीसरी security layer जानती थी कि वहे 8 में कमरे में है क्योंकि 스ेलिन को लगता था कि अपने सिपाईयों से भी बचने की ज़रूरत है किसी को कोई पता नहीं होता था कि वहे किस कमरे में है स्टेलिन को लगता था कि अपने सिपाईयों से भी बचने की जरूरत है किसी को कोई पता नहीं होता था कि वह किस कमरे में है खुद उसकी पतनी भी उसके कमरे का पता नहीं जानती थी स्टेलिन के सभी कमरे जिनमें वह रहता था अलग-अलग होते हुए करीब करीब एक जैसे होते थे जिन में वह कभी भी कहीं भी सो सकता था जा सकता था उसका सारा इंतजाम हर कमरे में होता था लेकिन ठीक रात बारा बजे पहरेदार पहरा देते रहे और मेसिंग जाकर स्टेलिन की मेज के सामने खड़ा हो गया एक बा पहरा नहीं किया मैंने सिर्फ एक ही काम किया है मैं दर्वाजे पर आया और कहा मैं बैरिया हूँ बैरिया यानि रूसी पुलिस के सबसे बड़े अफसर की पोस्ट को कहा जाता है मेसिंग ने कहा कि बस मैंने यह धारना की कि मैं बैरिया हूँ और तुम्हारे सैनिक मुझे सलाम ठोकने लगे और मैं अंदर आ गया अब तुम पूरे रूस में स्टेलिन के बाद सेकंड पाउरफुल आदमी हो स्टेलिन ने कहा स्टेलिन ने सिर्व इस एक इनसान मॉल्फ मेसिंग को आ गया ती कि वो रूस में गून सकता है और यह आज तक प्रमानित है कि 1940 के बाद रूस में इस तरह के लोगों की हट्या नहीं की गई और वो भी सिर्व मेसिंग के कारण साल 1940 तक जिनों ने इस तरह के दावे किये थे उन में से कई लोग मारे गई थे लेकिन इस गठना के बाद स्टेलिन ने अपने वेग्यानिकों को आधेस दिया कि मेसिंग की हर बात को समझने की कोशिश करें क्योंकि इसका युद्ध में भी प्रियोग किया जा सकता है जिसको मेसिंग की स्टडी का काम सोपा गया था उसका नाम नामवव था उसने कहा कि जो अंतिम हथियार होगा वो मेसिंग की स्टडी से निकलेगा क्योंकि जिस राष्टर के हाथ में धालना को प्रभावित करने के फंडामेंटल फॉर्मूले आ जाएंगे उस राष्टर को अनू परमानू की शक्ती से भी नहीं हराया जा सकता और सच तो यह है कि जिसके हाथ में अनू बम हो उन्हें भी धालना से प्रभावित किया जा सकता है कि वह अनू बम अपने उपर ही फेंक ले एक हवाई जहाज बम फेंकने आ रहा हो और उसके पाइलेट को प्रभावित किया जा सकता है कि वहें वापिस लोट जाए और अपनी ही राजदानी पर बम किरा दे नामोव ने कहा कि यह जो धारना की शक्ती है आखिरी अस्तर सिद्ध होगा यह बात शायद आप समझ गए होंगे कि जैसे धारना हम बनाते हैं वैसे ही हम दूसरों को प्रवहवित कर सकते हैं इसलिए हमेसा अच्छा सोचें क्योंकि हमारी सोच हमारी जिन्दगी बदल सकती है आपको यह रियल स्टोरी अच्छी लगी हूँ तो प्लीज इसे अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें क्योंकि हो सकता है एक प्रेड़ना डायक कहानी किसी की भी जिन्दगी बदल सकती है इसलिए शेयर करने में कंजूसी ना करें आईए बात करते हैं चैप्टर आठ की आपने चैप्टर साथ में दिये गए पांस फंडामेंटल टूथ को सुना है अब आपके लिए करने योग्य सबसे पहला काम यह है कि अपने मेंटल इन्वॉर्मेंट में फंक्शनल लेवल पर इन्हें इंटीग्रेट कर लें एसा करने में आपकी हेल्प के लिए डगलस, बिलीव, इसके नेचर, गुणों और विशेस्ताओं पर गहराई से डिटेल में समझाएंगे लेकिन इसे शुरू करने से पहले डगलस अब तक प्रेजेंट किये गए मेजर कंसेप्ट का रीविव और उन्हें और्गनाईज करके एक अधिक क्लियर और ज्यादा प्रेक्टिकल फ्रेमवर्क में इस तरह से अरेंज करेंगे ताकि आप समझ सकें कि आप इसे क्या सीखे हैं और आने वाले अगले दो चैप्टर एक ट्रेडर के रूप में अपने गोल्स को अचीव करने के लिए आपको जो भी कुछ करने की अफशकता है उसे समझने के लिए आधार तयार करेंगे अपनी प्रोवलम को डिफाइन करना मार्केट के बारे में यह बात सबसे बेसिक है कि fundamental लेवल पर यह केवल up और down टिक की एक सीरीज है जो एक पैटर्न बनाती है टेकनिकल एनालिसिस इन पैटर्न को एज के रूप में डिफाइन करता है एज के रूप में डिफाइन कोई भी special पैटर्न केवल एक indicator है जो कि इस बात को indicate करता है कि इस बात की संभावना आधिक है कि market किस एक direction से दूसरी direction में आगे बढ़ेगा हालनकि यहाँ एक बड़ा mental paradox है क्योंकि एक pattern का मतलब यह consistency में है या कम से कम एक consistently outcome से है लेकिन reality यह है कि every pattern एक unique event है वे एक event से दूसरे event में बिल्कुल एक जैसे दिख सकते हैं लेकिन similarities केवल surface पर है हर pattern के पीछे underlying force केवल trader ही है और जो trader एक pattern की creation में योगदान करते हैं वे हामेशा उन trader से अलग होते हैं जो इससे अगले pattern में योगदान करते हैं इसलिए हर pattern का result एक दूसरे के relative random होता है हमारे mind में एक inherent design विशेष्था यानि association mechanism है जो इस paradox से निपटना मुश्किल बना सकती है अब ये edge या pattern जो वे represent करते हैं हर समय frame में flow करते हैं जिससे market में entry, out, profit उठाने, loss में कमी या plus minus के आउसरों की कभी ने खत्म होने वाली extreme बन जाते हैं दूसरे शब्दों में market के perspective से हर पल हम सभी trader को अपनी ओर से कुछ करने की opportunity देता है terms को define करना वह क्या है जो हमें हर now moment को अपने लिए कुछ करने के आउसर के रूप में मानने से रोकता है वह है हमारा डर, हमारे इस डर का source क्या है हम यह अच्छे से जानते हैं कि यह market तो नहीं है क्योंकि market के नजरिये से अप और down ticks और उनके द्वारा बनाए गए patterns ने तो positive है और ने ही negative रूप से चार्ज किये गए हैं अप और down ticks में swim में हमें किसी special state of mind के लिए जैसे हमारी objectivity खोने, error करने या हमें opportunity flow से बाहर निकालने की कोई capability नहीं है अगर हमें negative state of mind में पहुँचाने के लिए market responsible नहीं है तो इसका और क्या कारण हो सकता है हम experience की जाने वाले information को define करने में और इसकी interpretation करने में सुतंतर हैं अगर ऐसा है तो यह कौन निर्धारित करता है कि हम क्या अनुभव करते हैं और हम उस information को कैसे define करते हैं और इसके interpretation कैसे करते हैं क्या इसके लिए हम जो जानते हैं वह है responsible है या फिर जिसे हम सच मानते हैं वह है association और pain avoiding mechanism के conjunction में काम करने वाले हमारे belief हमारी पांच इंद्रियों पर एक force के रूप में कारिय करते हैं जिससे हम market की information को इस तरह से समझते हैं, define करते हैं और इसके interpretation करते हैं जो हमारी expectation के अनुरूप हो जिसे हम सच मानते हैं वह हमारी expectation का synonym यानि प्रयाइवाची है हमारी expectation future moment में हमारा projected belief है market के perspective से every moment unique है लेकिन अगर market वारा generated information गुणों या किसी ऐसी चीज़ की विसेस्ता के समान है जो पहले से ही हमारे दिमाग में है तो information के inner और counter दो set automatically रूप से आपस में जुड़ जाते हैं जब यह संबन बनाया जाता है तो यह मन की एक एसी स्थिति को trigger करता है जो बाहरी जानकारी से जुड़ी किसी भी धारना या स्मरती से मेल खाती है इससे ऐसा लगता है कि जो बाहर है वह ठीक वैसा ही है जैसा हमारे अंदर प और out of question लगता है हमारे state of mind हमेशा परम सत्य है अगर मैं self confidence महसूस करता हूँ तो मैं confident हूँ अगर मुझे डर लगता है तो मुझे डर लगता है हम किसी भी क्षण अपने मन और शरीर से बहने वाली power की quality पर विवाद नहीं कर सकते क्योंकि मैं एक undisputed fact के रूप में जानता हूँ जो मैं उस पल अपने बाहर महसूस कर रहा हूँ समश्या यह है कि हम कैसा महसूस करते हैं यह हमेशा पूर्ण सकते होता है लेकिन हमारे मन की स्थिती या भावना को trigger करने वाले विश्वास किसी भी समय मार्केट में मुझूद संभावनाओं के relative सही हो भी सकते हैं औ जो reality यह है कि इसमें हर पल हमेशा unknown force काम करती है समश्या यह है कि जिस पल हम सोचते हैं कि हम जानते हैं कि क्या उम्मीद की जाए हम एक साथ सभी unknown force को मानना बंद कर देते हैं और उन ताक्तों द्वारा बनाई गई विभिन संभावनाओं को ध्यान में रखते हुए बाहर जाते हैं मार्केट के unknown force वे अन्य ट्रेडर्स हैं जो future के बारे में अपनी मान्यताओं के आधार पर ट्रेड करते हैं या इससे बाहर निकलने की प्रतिक्षा कर रहे हैं दूसरे शब्दों में जब तक कि हम उन सभी ट्रेडर्स के माइंड को नहीं पढ़ सकते जो value moment पर ए मुझे पता है कि मार्केट से क्या उम्मीद करनी है इसके किसी भी रूप में खुद को शामिल करने का रिस्क नहीं उठा सकते हैं हम ठीक से जान सकते हैं कि एक limit कैसा दिखता है लगता है और हम जान सकते हैं कि हमें यह पता लगाने के लिए कितना रिस्क उठाने के जरूर कि वह एज काम करने जा रहा है या नहीं हम जान सकते हैं कि हमारे पास एक special plan है कि यदि कोई trade काम करता है तो हम कैसे लाव ले सकते हैं लेकिन इतना ही अगर हम सोचते हैं कि हम जानते हैं कि market क्या करने जा रहा है तो हम मुश्किल में है अबजेक्टिव क्या है आखिरकार पैस कमाने की बात होती तो इस के लिए किताबें पढ़ना जरूरी नहीं होता। जीतने वाले ट्रेड या यहां तक कि जीतने वाले ट्रेडर्स की एक सिरीज बनाने के लिए किसी भी स्किल की आशक्ता नहीं होती। दूसरी और कंसिस्टेंटली रिजल्ट के लिए और जो हमने अभी तक बनाया है उसे बनाए रखने में कैपेबल होने के लिए स्किल की आशक्ता होती है। लगातार पैसा कमाना, कुछ mental skill हासिल करने और उसमें महारत हासिल करने का बाई प्रोडेक्ट मात्र है जिस हद तक आप इसे समझते हैं वह वही डिग्री है जिस पर आप पैसे पर फोकस करना बंद कर देंगे और इसके बजाए इस बात पर फोकस करेंगे कि आप इन स्किल में महारत हासिल करने के लिए अपने ट्रेड को एक टूल के रूप में कैसे यूज कर सकते हैं स्किल क्या है कंसिस्टेंसी एक केर फ्री objective state of mind का result है जहां हम किसी भी now moment में market हमें जो कुछ भी present कर रही है उस पर विचार करने और कारिय करने के लिए खुद को provide कराना ही स्किल है केर फ्री state of mind क्या है केर फ्री का आर्थ है confidence लेकिन यूफोरिक नहीं जब आप केर फ्री state of mind की स्थिति में होते हैं तब आपको कुछ भी करने से डर नहीं लगेगा जी ज़के आप मजबूरी महसूस नहीं होगी क्योंकि आपने market की जानकारी को खतरनाक रूप से define और उसकी interpretation करने की क्षमता को प्रभावी डंग से समाप्त कर दिया है खतरे की भावना को दूर करने के लिए आपको risk को पूरी तरह से accept करना होगा जब आपने risk को accept कर लिया है तो आप किसी भी result से उतेजित नहीं होगी किसी भी result के साथ शांती से रहने के लिए आपको अपने mental environment में एसी किसी भी चीज के साथ adjustment करना होगा जो market के बारे में 5 fundamental truth के साथ संघर्स करती हो इसके अलावा आपको इन सचाईयों को अपने mental system में core belief के रूप में integrate करना होगा objectivity क्या है objectivity mind की एक एसी स्थिती है जहां market की गती की प्रकरती के बारे में आपने जो कुछ भी सिखा है उसके प्रती आपकी conscious पहुँच होती है दूसरे शब्दों में आपके pain avoiding mechanism के द्वारा कुछ भी block या altered नहीं किया जा रहा है खुद को उपलब्द करवाने से क्या मतलब है अपने आपको उपलब्द कराने का आर्थ यह है कि इस perspective से trade करना कि आपके पास साबित करने के लिए कुछ भी नहीं है आप जीतने या हारने से बचने की कोशिश नहीं कर रहे हैं आप अपना पैसा वापस पाने और आपके लिए उपलब्द आउसरों को पहचानने और उनका लाब उठाने के लिए सबसे अच्छे स्थिति में रहे Now moment क्या है Now moment में ट्रेडिंग करने का आर्थ है कि इसमें इस बात की कोई संभावना नहीं है कि आपके mental environment में पहले से मौजूद पिछले experience के साथ ट्रेड में शामिल होने बाहर निकलने या ट्रेड से अलग होने का आवसर संबंद करे fundamental truth कैसे skills से संबंदित है नमबर एक कुछ भी हो सकता है क्यों? क्योंकि हर समय हर मार्केट में हमेशा unknown force काम करती है इसलिए दुनिया में कहीं ने कहीं केवल एक ट्रेडर को आपकी बढ़त के positive result को खराब करने के लिए इसकी जरूरत होती है बस इतना ही केवल एक मार्केट के perspective से आपने अपने analysis में कितना भी समय प्रियास या पैसा लगया हो इस सचाई का कोई अपवाद नहीं है कोई भी अपवाद जो आपके दिमाग में मौजूद हो वह कंफलिक्ट का source हो सकता है और संभावित रूप से आपको मार्केट की जानकारी को खतरनाक रूप से समझने का कारण बन सकता है नमबर दो पैसा कमाने के लिए आपको यह जानने की जुरूरत नहीं है कि आगे क्या होने वाला है क्यों? इसलिए क्योंकि बढ़त को डिफाइन करने वाले वैरियेबल के किसी भी सेट के लिए जीत और नुकसान के बीच एक रेंडम डिस्टिबुशन होता है दूसरे शब्दों में आपकी बढ़त के पिछले प्रदर्शन के आधार पर आप जान सकते हैं कि अगले 20 ट्रेडों में से 12 वीजेता होंगे और 8 हारने वाले होंगे आप जो नहीं जानते हैं वह जीत और नुकसान का वह क्रम है या जीतने वाले ट्रेडों पर मार्केट कितना पैसा उपलब्द करवाने जा रही है बढ़त को परिवाशित करने वाले वैरियेबल के किसी भी सेट के लिए जीत और नुकसान के बीच एक रेंडम वितरन होता है अगर हर हार आपको जीत के इतना करीब ले आती है तो आप अपनी बढ़त की अगली घटना की पृतिक्षा कर रहे होंगे तयार और बिना किसी हिचक चाहट के पूदने के लिए तयार होंगे दूसरी और यदि आप अभी भी मानते हैं कि ट्रेड एनलिसिस के बारे में है या सही होने के बारे में है तो एक नुकसान के बाद आप गबरहाट के साथ अपने अगले एज की घटना का अनुमान लगाएंगे यह सोचकर कि क्या यह काम करने जा रहा है यह बदले में आपको ट्रेड के लिए या उसके खिलाब सबूत इकठा करना शुरू कर देगा आप ट्रेड के लिए सबूत इकठा करेंगे यानि आपके खोने का डर आपके खोने के डर से अधिक होगा और आप ट्रेड के खिलाफ जानकर यह कत्रिक करेंगे यदि आपके खोने का डर आपके छूटने के डर से अधिक है किसी भी मामले में आप लगातार परिणाम देने के लिए सबसे अनुकूल स्थिति में नहीं होंगी नमबर चार, एक एज एक चीज से दूसरे पर होने की higher probability के संकेत से ज़्यादा कुछ नहीं है consistency के लिए यह आवशक है कि आप पूरी तरह से यह accept करें कि यह निर्धारित करने के लिए कि अगला trade काम करने वाला है या नहीं इस बारे में उम्मीद, आश्चरिय या सबूत इकठा करने के बारे में नहीं है आपको केवल एक ही सबूत इकठा करने की जरूरत है कि क्या आप limit या edge को define करने के लिए उपयोग किये जाने वाले variable किसी भी समय मुझूद है या नहीं जब आप अन्य जानकारी का उपयोग करते हैं तो यह तै करने के लिए कि आप trade करेंगे या नहीं आप अपने trade system में random variable जोड रहे हैं random variable जोडने से यह निर्दारित करना बहुत मुश्किल हो जाता है कि क्या काम करता है और क्या नहीं यदि आप अपनी बढ़त में व्यवहारेता के बारे में निश्चित नहीं है तो आप इसके बारे में बहुत अधिक आश्वस्त महसूस नहीं करेंगे जिस हद तक आप में सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी है आप डर का अनुभाव करेंगे विडंबना यह है कि आप अन्रियलिस्टिक रजल्ट से डरेंगे यह महसूस किये बिना कि आपका चाहा गया अन्रियलिस्टिक दृष्टिकोन ठीक वही बना रहा जिससे आप डरते हैं दूसरी और यदि आप मानते हैं कि एक एज एक चीज के दूसरे पर होने की एक हाई प्रोबेबिलिटी है और एक एज को डिफाइन करने वाले वेरियेबल के किसी भी सेट के लिए नुकसान या जीतने के बीच एक रेंडम डिस्टिबुशन होता है तो आप अन्या क्यों इकठा करेंगे यह या तो एक ट्रेड के लिए होगा या फिर इसके खिलाफ एक सबूत होगा इन दो मानिताओं में काम करने वाले एक ट्रेडर के लिए दूसरे सबूत इकठा करने का कोई मतलब नहीं होता या फिर आप इसे इस तरह से समझ सकते हैं कि अन्या सबूत इकठा करना उतना ही समझ में आता है जितना की यह निर्धारित करने की कोशिश करना कि क्या सिक्के का अगला फिलिप हेड होगा आखिरी दस फिलिप आने के बाद इस बात के परवा किये बिना कि आप सामने वाले हेड का समर्थन करने के लिए क्या सबूत पाते हैं अभी भी 50% समभावना है कि अगली फिलिप टेल आएगी नमबर पांच मार्केट में हर पल अनुखा है एक शनले और विशिष्ट कि अवधार्ना के बारे में सोचें युनीक का अर्थ किसी और चीज की तरह नहीं है जो मुझूद है या अभी अस्तितों में है हम युनीकनेस की अवधार्ना को जितना समझ सकते हैं प्रेक्टिकली लेवल पर हमारा दिमाग उससे बहुत अच्छी तरह से निपट नहीं पाता है जैसा कि हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं कि हमारे माइंड आउटर इन्वार्मेंट में किसी भी चीज को ओटोमेटिक रूप से जोड़ने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं जो कि मेमरी, बिलीफ या एटिटूड के रूप में हमारे अंदर पहले से मुझूद किसी भी चीज के समान है यह दुनिया के बारे में हमारे स्वभाविक रूप से सोचने के तरीके और दुनिया के अस्तितों के बीच एक अंतर नहित वीरोदवास यानि पैराडोक्स पैदा करता है आउटर इन्वार्मेंट में कोई भी दोक्षण कभी भी एक दूसरे की नकल नहीं करेंगे एसा करने के लिए प्रतेक परमानू या प्रतेक अनू को ठीक उसी स्थिती में होना चाहिए जैसा वे किसी पिछले क्षण में थे इसकी बहुत संभावना नहीं है फिर भी जिस तरह से हमारे दिमाग को इन्फोर्मेशन को मैनेज करने के लिए डियाइन किया गया है उसके आधार पर हम इन्वार्मेंट में नव मॉमेंट का अनूभव करेंगे जैसा कि हमारे दिमाग के अंदर मौझूद कुछ पिछले पल के समान है यदि हर पल किसी दूसरे की तरह नहीं है तो आपके तरक संगत अनूभव के स्तर पर एसा कुछ भी नहीं है जो आपको निश्चित रूप से बता सके कि आप जानते हैं कि आगे क्या होगा तो डगलस फिर कहते हैं कि जानने की कोशिश करके क्यों परेशान हो रहे हैं जब आप जानने की कोशिश करते हैं तो असल में आप सही होने की कोशिश कर रहे हैं डगलस यहां यह नहीं कह रहे हैं कि आप भविश्यवानी नहीं कर सकते कि मार्केट आगे क्या करेगा और वो सही होगा क्योंकि आप निश्चित रूप से कर सकते हैं इस कोशिश में कि आप सभी समश्याओं में भाग लें यदि आप मानते हैं कि आपने एक मार्केट की सही भविश्यवानी की है तो आप स्वभाविक रूप से इसे फिर से करने का प्रियास करेंगे इसका रजल्ट यह रहेगा कि आपका दिमाग ओटोमेटिक रूप से उसी पैटर्न, परिस्थिती या स्थिती के लिए मार्केट को स्कैन करना शुरू कर देगा जो पिछली बार आपने सही डंग से इसके मोवमेंट की भविश्यवानी की थी, जब आप इसे पा लेते हैं, तो आपकी मनस्तिती ऐसी प्रतीत होगी, कि सब कुछ ठीक वैसा ही है, जैसा पिछली बार था, लेकिन समश्या यह है, कि मार्केट के नजरिये से यह समान नहीं है नतीजन आप निराशा में जाने की तयारी कर रहे हैं, जो सब से अच्छे ट्रेजर्स को बाकी सभी से अलग करता है, वह यह है कि उन्होंने अपने दिमाग को प्रते एक शन की विशिष्टता में विश्वास करने के लिए परशिक्षित किया है, यह confidence, automated accumulative system को निश्किरि करता है, जब आप वास्तों में मानते हैं कि every moment unique है, तो definition के अनुसार आपके mind में उस पल को जोडने के लिए organized system के लिए कुछ भी नहीं है, यह विश्वास एक internal power के रूप में करिये करता है, जिससे आप अपने mental environment में दर्ज किसी भी पिछले क्षण से market में 9 क्षण को अलग कर सकते हैं, every moment की uniqueness में आपका विश्वास जितना मजबूत होगा, association करने की आपकी क्षमता उतनी ही कम होगी, association करने की आपकी capability जितनी कम होगी, आपका दिमाग उतना ही खुला होगा, कि यह समझने के लिए कि market आपको अपने द्रिश्टी कोन से क्या पेशकर्ष कर रहा है, यानि आपका mind जोन की और बढ़ रहा है, जब आप market की manov organic वास्तिवताओं को पूरी तरह से स्विकार करते हैं, तो आप trade के risk को भी उसी रूप में स्विकार करते हैं, जब आप trade के risk को accept करते हैं, तो आप market की information को painfully तरीके से define करने की क्षमता को समप्त कर देते हैं, जब market की information को दर्दनाग तरीके से परिवासित करना और उसके interpretation करना बंद कर देते हैं, तो आपके दिमाग में बचने के लिए कुछ भी नहीं है, जब सुरक्षा के लिए कुछ भी नहीं है, तो आपके पास market के उतार चड़ाओं की प्रकरती के बारे में, जो कुछ भी आप जा और चुछ आपका दिमाग पावर के सच्चे आदान परदान के लिए खुला है, आप स्वभाविक रूप से अन्यस सभी संभावनाओ यानि एज की खोज करना शुरू कर देंगे, जो आप पहले से कर सकते थे, आपके माइंड को पावर के सच्चे आदान परदान करने के खुला रखने के लिए आप यह जानने या विश्वास करने की स्थिते में नहीं हो सकते हैं, कि आप पहले से ही जानते हैं कि आगे क्या होने वाला है, जब आप यह नहीं जानते कि आगे क्या होने वाला है, तो आप शान्ती में हैं, आप मार्केट के साथ हैं, एक करने के लिए अपने state of mind की सबसे अच्छी स्थिति में होंगे जहां आप now moment के opportunity flow में टैप किये जाते हैं धन्यवाद hindi audiobook.com आपका दिन शुब हो ट्रेडिंग इन्दा जोन चैप्टर 9 नेचर ओफ बिलीव hindi audiobook.com जैसा कि आपने पिछले चैप्टर में जाना कि हमारी धारना यानि बिलीव के साथ काम करना कितना आउशक है और इस चैप्टर में हम जानेंगे कि धारना की प्रकृति को कैसे बदला चासकता है इस बारे में मैंने दैनिक बासकर नियूज पेपर के चार साल पहले के डिजिटल आंक में एक धारना बदलने के बारे में एक लेक छपा था जिसे पढ़ा जिसका टाइटल है धारना बदलने के लिए कहीं से तो शुरुवात करनी जरूरी है आईए इसमें दी गई एक सची घटना के बारे में जानते हैं जो साल 1967 की है जब कैथरीन वरजीनिया स्वीटजर ने यह धारना तोड़ दी कि महिलाएं दुनिया में मेराथन दोड़ का हिससा नहीं हो चकती क्योंकि उन्हें नाजुक माना जाता था इस गटना से पहले तक महिलाओं को हमेशा साइड लाइन चेर लीडर से ही समझा जाता था उन्हें कभी मेराथन में भाग लेने की अनुमती नहीं दी गई कैथरीन ने साल 1967 की बोश्टन में होने वाली मेराथन में भाग लेने का फैसला किया जो पिछले सत्तर सालों से केवल पुरुशों का ही आयोजन था इसमें कैथरीन ने खुद को केवी स्वीड़र के नाम से रजिस्टर करवाया इस नाम से इस बात का कुछ पता नहीं लगता था कि भाग लेने वाला पुरुश है या महिला उनका कहना था कि यहें गेम ओफिसर्स को गुमरा करने के इरादे से नहीं किया गया था इसे यहां तक कि एड्मिस्टेशन ने भी मान लिया कि वे पुरुश हैं मेराथन वाले दिन ठंड और बारिश होने की वज़े से सारे धावकों ने अपने चेहरे डंकने वाली हुडीज पहन रखी थी इसलिए कैथरीन अपना जेंडर छिपाने में काम्याब रही मेराथन शुरू हो चुकी थी लेकिन अचानक बीच रास्ते में दोड़ते हुए उनके चेहरे पर लगी हुडी निकल गई जिससे उनके बाल नजर आने लगे तभी एक फोटोग्राफर ने यह सब देख लिया और जोर से चिलाना शुरू कर दिया और चिलाते चिलाते उनका पीछा करने लगा यह सब देखकर बाकी नियूज पेपर के रिपोर्टर्स भी उनका पीछा करने लगे इस समय कैथरीन का कोच और उनका बॉइफरेंड भी उनके साथ इस मेराथन में दोड रही थे इसी दोरान किसे ने उने रेश से बाहर करने के लिए धका भी दे दिया लेकिन वहाँ पर उनके बॉइफरेंड ने उनकी रक्षा की इस तरह के बिहेवियर से कैथरीन डरी हुई थी लेकिन फिर भी उन्होंने 26 मील की मेराथन में दोड जारी रखी उनके कोच ने कहा रन लाइक हेल जी जान लगा कर दोडो घवराने के जुरूरत नहीं है कैथरीन इसके बाद ऐसे दोडी जैसे उन्होंने सड़क को उधेड कर रख दिया हो और दोड पूरी करने का निश्चे कर लिया उन्होंने सोचा यदि आज मैंने दोड पूरी नहीं की तो दुनिया कभी यह नहीं मानेगी कि महिलाई यह कर सकती है और इसी संकल्प और धार्ना के साथ उन्होंने दोड पूरी की उस सालवे मैराथन का वैस्विक चेहराब बन गई आखिरकार 1972 में महिलाउं को अधिकारिक रूप से पहली बार बोश्टन मैराथन में दोडने की अनुवती दी गई कैथरीन को रणर वर्ल्ड मैगजीन ने फीमेल रणर आफदा डीकेट गोसित किया और बाद में 1984 के ओलंपिक वीमेन मैराथन से शुरुआत करके वे मैराथन के लिए टीवी कमेंटेटर बन गई और अपने काम के लिए एमी अवार्ड हासिल किया साल 1997 में उन्होंने एक किताब लिखी Running and Walking for Women over 40 अप्रेल 2007 में उन्होंने अपनी पहली मैराथन दोर की 40-वी सालगिरा पर मैराथन वूमन नाम से संस्क्रणों की किताब जारी की अप्रेल 2008 में मैराथन वूमन को खेलों में महिलाओं की प्रेरिक चित्रन के लिए बिली अवार्ड पोर जनलिजिम दिया गया आज जब वे किसी भी मैराथन में जाती है तो उनके कंधे गीले हो जाते हैं क्योंकि महिलाएं उनकी बाहों में आकर खूशी के आंसु बहाती है और कहती है दोड ने हमारी जिंदगी बदल दी और अब उन्हें लगता है कि वे कुछ भी कर सकती है फंडा यह है कि कोई भी धारना बना लेना बहुत आसान बात है यदि आप इसे बदलना चाहते हैं तो कहीं से तो इसकी शुरुवात करनी होगी यदि आप डगलस के द्वारा पिछले चैप्टर में बताए गई ट्रेड के बारे में पांच फंडामेंटल टूथ को एकसेप्ट करने के बेनिफिट को महसूस कर सकते हैं तो टास्क यह सीखना है कि इन टूथ को अपने मेंटल सिस्टम के और बिलिफ में कैसे ठीक से इंटीग्रेट किया जाए जो आपके किसी भी दूसरे बिलिफ के कनफलिक्ट में नहीं है ओ यह तो बहुत कठिन काम लग रहा है लेकिन डगलस के अनुसार यह उतना भी कठिन नहीं है जितना आपने रियक्ट किया है क्योंकि चैप्टर 11 में डगलस आपको एक सिंपल ट्रेडिंग एकसरसाईज देने वाले हैं जो विशेश रूप से इन टूस के बिलीफ के फंडामेंटल लेवल पर ठीक से इंस्टोल करने के लिए डिजाइन किया गया है फंडामेंटल लेवल वह लेवल है जहां पर आप अपने आपको नेचरली रूप से एक केर फ्री स्टेट ओफ माइंड की स्थिती से बाहर यह समझते हुए होते हैं कि आपको वास्तों में क्या करने की आवशकता है और यह आप बिना किसी हिज किचाहट या इंटरिनल कंफ्लिक्ट के इसे कर सकते हैं यहां डगलस कहते हैं कि उनके पास आप में से उन लोगों के लिए कोशन यानी सावधनी का एक वर्ड है जो पहले से ही इस एक्सरसाइज को देख चुके हैं वास्तों में सर्फेस पर ट्रेड एक्सरसाइज इतनी सिंपल दिखती है कि आप जो कर रहे हैं उसके इंप्लिकेशन को अच्छी तरह से समझने से पहले आप इसे अभी करने के लिए लल्चा सकते हैं डगलस इस बारे में ट्रोंगली सजेस्ट करते हैं कि आप इसे रिकंसिडर करें यानि सुक्षम लेकिन प्रोफाउंड डाइनमिक शामिल है जो इसे सीखना आसान बना देते हैं वैसे अपनी बिलिफ को बदलने के लिए एक्सरसाइज कैसे करनी है यह समझना पूरी तरह से दूसरा मामला है यदि आप इस चैप्टर और अगले चैप्टर में प्रेजेंटेड कंसेप्ट को समझे बिना एक्सरसाइज करते हैं तो आपको डिजाइर रेजल्ट नहीं मिलेंगे यहां यह है इंपोर्टेंट है कि सक्सेस के इन प्रिंसिपल्स को पूरी तरह से एक्सेप्ट करने के लिए अपने दिमाग को ट्रेंड करने के लिए आपको कितने मेंटल एफर्ट्स करने पड़ सकते हैं इस पर ध्यान नहीं दे चाहे आप उन्हें कितनी अच्छी तरह से ही क्यों नहीं समझते हो पिछले चैप्टर में डगलस के एक स्टूडेंट बोब सीटिय को याद रखे जो मानते थे कि वे प्रोबेबिलेडिस के कंसेप्ट को अच्छी तरह समझते हैं लेकिन उन में प्रोबेबिलेटिक्स प्रस्पेक्टिव से कारिय करने की एबिलिटी नहीं थी बहुत से लोग यह मानने की गलती करते हैं कि एक बार जब वे कुछ समझ जाते हैं तो उनकी नई समझ में नहीं इनसाइट यानि अंतर द्रेश्टी ओटोमेटिकली रूप से उनकी आइडेंटिटी का एक फंक्शनल पार्ट बन जाती है लेकिन most of the time किसी कंसेप्ट को समझना उस कंसेप्ट को फंक्शनल लेवल पर इंटिग्डेट करने की प्रोसेस में केवल first step ही होता है यह उन probabilities के लिए विशेश रूप से सच है जो possibility में कमी से निपढ़ती है हमारे दिमाग naturally रूप से objective या now moment में रहने के लिए wired नहीं है इसका मतलब है कि हमें उन प्रस्पेक्टिव से सोचने के लिए अपने mind को actively trained करना होगा इसमें शामिल exercise के अलावा काम करने के लिए कई परस पर conflicting belief हो सकते हैं इन परस पर विरोधी beliefs का effect आपके state of mind से operate करने या now moment opportunity flow का अनुभाव करने के लिए आपके best intention को बिगाड़ देगा उधारन के लिए मान लें कि आपने markets को पढ़ना सीखने में वर्सों बिताए हैं या technically system को develop करने या buying करने के लिए बड़ी रकम खर्च की है ताकि आप यह पता लगा सकें कि आगे क्या होने वाला है अब आप समझ गए हैं कि आपको यह जानने की जरूरत नहीं है कि आगे क्या होने वाला है और वह जानने की कोशिश करने से भी आपके detract होने या moment में बने रहने की ability कम हो जाएगी अब आपके पूराने और नए बिलिफ के बीच एक direct conflict पैदा हो जाएगा कि आपको यह जानना होगा कि successful होने के लिए आगे क्या करना होगा और यह सब आपकी नई समझ से possible है जिसे आप समझते हैं कि आपको जानने की आवशकता नहीं है क्योंकि आपको लगता है कि अब आपकी नई समझ अचानक उस विश्वास को मजबूत करने पर खर्च किये गए सभी धन, समय और पावर को बेहसर कर देगी जिसे आपको जानने की आवशकता है काश यहें एक्सेप्ट करना उतना आसान होता लेकिन कुछ बाग्या साली लोगों के लिए यहें बेहदा आसान हो सकता है यदि आपको याद होगा कि चैप्टर च्यार में डगलस ने सोफ्टेयर कोड के समझ में साइकलोजिकल डिस्टेंस के बारे में बात की थी उसमें कहा था कि कुछ ट्रेडर्स पहले से ही इन नए प्रस्पेक्टिव के इतने क्लोज हो सकते हैं कि उन्हें एक बनाने के लिए बस कुछ मिसिंग पीस को ही एक साथ रखना होगा ताकि माइंड आहम मॉमेंट को फील कर सके डगलस का कहना है कि हजार से ज़्यादा ट्रेडर्स के साथ काम करने के अपने एक्सपिरियंस के आधार पर वे कह सकते हैं कि आधिकांस ट्रेडर इन प्रस्पेक्टिव के बिल्कुल भी क्लोज नहीं है आप में से भी जो इनके क्लोज नहीं है उन्हें अपने मेंटल कि आखिरकार चैप्टर 11 में डगलस जो एक्सरसाइज प्रेजेंट करने जा रहे है वह है पांच फंडामेंटल ट्रूथ को इंस्टाल करेगा जो कई संभावित कंफ्लिक्ट को सॉल्म करेगा लेकिन यह केवल तभी संभव है जब आप वास्तों में यह जानते हों कि आप क्या कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं यही इसका सब्जेक्ट और नेक्स्ट चैप्टर है ओरिजन ओफ बिलिफ हम बिलिफ के नेचर के बारे में क्या सीख सकते हैं और हम उस नॉलिज का उत्यों कैसे कर सकते हैं ताकि हम एक एसा माइंड सेट तयार करें जो कंसिस्टेंट विनिंग ट्रेडर बनने की हमारी इच्छा को बढ़ावा दे। ये दो प्रशन है जिनका उत्तर डगलस इस चैप्टर में देने जा रही हैं। सबसे पहले आईए हम यह समझते हैं कि हमारी धारनाएं यानि पिलीफ कैसे और कहां से पैदा होती है। जैसा कि आपको याद होगा कि मेमोरीज, डिस्टिंक्शन और बिलीफ एक स्ट्रक्चर्ड एनरजी के रूप में मौजूद होते हैं। इसे आसानी से समझने के लिए डगलस ने इन तीन मेंटल कंपोनेंट्स को एक साथ चोड़ा था। नमबर एक, मेमरीज, डिस्टिंक्शन और बिलीफ फिजिकल प्रोडेक्ट के रूप में एक्जिस्ट नहीं करते हैं। नमबर दो, हमारे और एक्स्टरनल एन्वार्मेंट के बीच, मौजूद कौज और एफेक्ट यानि कारण और परभाव रिलेशनसिप इन कंपोनेंट्स को एक्जिस्टेंस में लाता है। नमबर तीन, कोज और एफेक्ट रिलेशनसिप कैसे इस तरह से रिवर्स हो जाते हैं ताकि हम एक्स्टरनल एन्वार्मेंट में यह आनुभव कर सकें कि हमने क्या सीखा है। हमें बिलीव के ओरिजन यानि मूल में जाने के लिए मेमरीज और बिलीव के बीज के डिफरेंस को समझने के लिए इन कंपोनेंट्स को अनबंडल यानि खोलना होगा। ऐसा करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप इस समय अपने आप के लिए एसी कल्पना करें कि आपके अंदर एक शिशू मन है। डगलस को लगता है कि एक बच्चे के जीवन की शुरुवात के एक्सपिरियन्स की यादें अपने प्यूरिस्ट फॉर्म में मुझूद होती है। इससे डगलस का तातपरिय यह है कि जो कुछ बच्चे ने देखा, सुना, सूंगा, चुआ या चखा है उसके यादें उसके दिवाग में प्यूर सेंसरी इनफॉर्मेशन के रूप में मुझूद है जो किसी स्पेसिफिक वर्ड या कंसेप्ट से और्गनाइजड या फिर अटेस्ट नहीं है इसलिए डगलस एक प्यूर मेमरी को उसके ओरिजन फॉर्म में स्टोर्ड सेंसरी इनफॉर्मेशन के रूप में डिफाइन करने जा रहे हैं दूसरी और एक बिलीफ एक्स्टरनल इनवार्मेंट के एक्सप्रेशन के तरीके के नेचर के बारे में एक कं से प्यूर सेंसरी इनफॉर्मेशन को एक सिंबल सिस्टम के साथ जोड़ता है जिसे हम लेंग्वेज कहते हैं उधरन के लिए अधिकान सिश्वों की यह एक प्यूर मेमरी होती है कि माता-पिता द्वारा प्यार से पाला जाने पर उसे कैसा महसूस होता है लेकिन वे इसे तब तक एक्सप्रेस नहीं कर सकते जब तक कि शिशू को कुछ वर्ड्स को उसकी मेमरी में स्टोर्ड प्यूर सेंसरी इनफॉर्मेशन के साथ आपस में एसोसियेट करना यानि जोडना नहीं सिखाया जाता कि लाइफ इस वंडरफॉन यह भी एक कंसेप्ट है अपने आप में शब्द एबस्ट्रेक्ट सिंबल का एक मिनिंगलेस कलेक्शन बनाते हैं लेकिन अगर किसी बच्चे को या तो पढ़ाया जाता है या इन वर्ड्स को उसकी पॉजिटिवली रूप से चार्ज करने वाली फिलिंग्स से जोडने का फैसला किया जाता है तो अब वर्ड् अबस्ट्रेक्ट प्रेज लाइफ इस वंडर्फूल एक्जिस्टेंस का नेचर या दुनिया के काम करने के तरीके के बारे में एक डेफिनेटिव डिस्टिंग्शन बन जाता है उसी तरह यदि बच्चे को उसकी नीड्स के अनुसार इन फ नर्चर नहीं किया गया तो वह है emotional pain की अपनी feelings को life is not fair या the world is a awful place जैसे concept से आसानी से जोड़ सकता है किसी भी मामले में जब हमारी memory या experience से positive या negative energy words के एक group से जुड़ जाती है जिसे हम एक concept कहते हैं यह concept active हो जाता है और परिणाम सोरूप reality के nature के बारे में उसके belief में बदलावा जाता है यदि आप मानते हैं कि concepts एक language के structure द्वारा energized होते हैं जो हमारे experience से active हैं तो यह clear हो जाता है कि डगलस belief को structured energy के रूप में क्यों refer करते हैं जब कोई belief existence यानि अस्तितों में आता है तो वह क्या करता है इसका function यानि कारिये क्या है डगलस इस बारे में कहते हैं कि कुछ माइनों में इन सवालों को पूछना हस्याश्पद लगता है आखिरकार हम सभी के अपने beliefs हैं हम अपने beliefs को verbally और अपने action यानि कारियों के माध्यम से लगातार present कर रहे हैं इसके अलावा हम लगातार अन्य लोगों के beliefs के साथ consistently interact करके उन्हें express करते हैं फिर भी अगर पूछा जाए कि एक belief reality में क्या करता है इसके ज़्यादातर संभावना यह है कि इस question पर आपका mind blank हो जाएगा दूसरी और यदि आपसे यही question आपकी आँख, कान, नाग या दान्तों के बारे में पूछा जाए तो आपको इसका उत्तर देने में कोई समझा नहीं होगी चुकि belief हमारे make-up का एक महतोपूर्ण गटक है यह निश्चित रूप से जीवन के great ironies में से एक है जिनके बारे में कम सोचा और समझा जाता है कम से कम विचार से डगलस का तात्परिय यह है कि यदि हमें अपने शरीर के किसी अंग में कोई समझ्या है तो हम naturally अपना ध्यान उस हिस्से पर focused करते हैं और सोचते हैं कि problem को ठीक करने के लिए अभी हमें क्या करने की आफशकता है हालां कि यह हमारे लिए जरूरी नहीं है कि हमारी life की quality के साथ होने वाली problems हमारे beliefs में rooted यानि नहित है यह lack of confidence एक universal phenomenon है beliefs की prominent विसेस्ताओं में से एक यह है कि वे जो हम आनुभाव करते हैं उसे self evident और beyond that question बनाते हैं वास्तों में यदि यह एक trader के रूप में आपको consistently success का आनुभाव करने की आपकी तिवर इच्छा के बारे में नहीं है तो इसकी कोई संभावना नहीं है कि इस subject में आपका मन लगेगा आम तोर पर लोग अपने difficulties के source के रूप में अपने beliefs को examine करने के लिए extreme frustration में सालों बिदा देते हैं हालांकि बले ही belief हमारी identity का एक intricate परत है फिर भी आपको self analysis की इस process को personal रूप से लेने की आवशक्ता नहीं है इस तथे पर विज़ार करें कि हम में से कोई भी हमारे किसी भी present belief के साथ पैदा नहीं हुआ इन्हें तो हमने काफी सारे तरीकों से सीखा और हासिल किया है हमारे जीवन पर profound impact डालने वाले कई belief को हमने स्वतंतर इच्छा के रूप में भी हासिल नहीं किया है ये तो दूसरे लोगों के द्वारा हमारे mind में install किये गए है और यह शायद किसी के लिए आस्चरिय की बात नहीं होगी कि आम तोर पर वे belief जो हमारे लिए सबसे अधिक difficulty का कारण बनते हैं वे हमारे conscious consent यानि सचेत सहमती के बिना दूसरों से प्राप्त किये गए है डगलस का इस से थात्परिय उन beliefs से है जो हमने तब हासिल की थी जब हम बहुत छोटे थे और हमें जो सिखाया जा रहा था उसके negative impact को महसूस करने के लिए हम अंजान थे हमारे beliefs के source के बाउदी एक बार जब वे अस्तितों में आ जाते हैं तो वे सभी मोल रूप से उसी तरह कारिये करते हैं beliefs के कुछ certain तरीके होते हैं जिन से वे अपना काम करते हैं वे वैसे ही हैं जैसे हमारे शरीर के विबिन हिस्से काम करते हैं उधारन के लिए यदि आप मेरी आंक और अपनी आंक या मेरे हाथ और अपने हाथ या मेरी red blood cell और अपनी red blood cell को compare करते हैं तो हम देख सकते हैं कि वे बिल्कुल समान नहीं है लेकिन उनके पास सामान नियविसिस्ताइं हैं जो समान रूप से काम करने के लिए पैदा होती है जिस तरह से हमारे शरीर के अंग काम करते हैं उसी तरह यह है belief कि life is wonderful भी अपना कारिय उसी तरह से करेगा जैसे यह है belief कि life is awful belief अपने आप में different है और इसे hold करने वाले की life quality पर हर एक का जो impact पड़ता है वह है बहुत अलग होगा लेकिन दोनों belief बिल्कुल एक समान तरीके से कारिय करेंगी belief और हमारी life पर उनका impact हमारे belief हमारी life को experience करने के तरीके को आकार देते हैं जैसा कि डगलस ने पहले ही कहा है कि हम अपने किसी भी धार्ना के साथ पैदा नहीं हुए हैं उन्हें तो acquired किया जाता है और जैसे जैसे वे accumulate होते हैं हम अपना जीवन इस तरह से जीते हैं जो यह दिखाता है कि हमने अपने belief से ही जीना सीखा है विचार करें कि आपका जीवन कितना आलग होगा यदि आप एक एसे culture, religion या political system में पैदा हुए होते जिसमें present life से बहुत कम हो यह कलपना करना कठिन हो सकता है लेकिन life के nature और दुनिया कैसे काम करती है इस बारे में आपने जो belief करना सीखा है वह है पहले से वैसा नहीं हो सकता जैसा आप present में मानते हैं फिर भी इन अन्य बिलीफ को अपने present belief के समान डिगरी के साथ accept करेंगे कैसे belief हमारे जीवन को आकार देते हैं नमबर एक, वे environment संबंदित information की हमारी धालना और interpretation को इस तरह से manage करते हैं ताकि हम जो belief करते हैं वह है उसके consistent हो नमबर दो, वे हमारी expectation पैदा करते हैं ध्यान रखें कि एक उमीद भविश्य के किसी moment पे प्रक्षपित एक belief है हालां कि हम किसी ऐसी चीज़ की उमीद नहीं कर सकते जिसके बारे में हम नहीं जानते हैं हम यह भी कह सकते हैं कि एक उमीद वह है जिसे हम जानते हैं कि भविश्य के किसी moment में उसे launch किया जा सकता है नमबर तीन, हम जो कुछ भी करने का नेने लेते हैं या behave करने का कोई बाहरी expression हमारे belief के consistent होगी नमबर च्यार, और अंत में हमारे belief, हमारी feeling को आकार देते हैं कि हम अपने action के result के बारे में कैसा महसूस करते हैं हम जिस तरह से काम करते हैं उसमें belief एक महतोपूर्ण भूमिका निभाते हैं डगलस इस बारे में एक उधारन देते हैं जिसका उपयोग उन्होंने अपनी पहली पुस्तक The Disciplined Trader में विभिन कारियों को सपष्ट करने के लिए किया था साल 1987 में वे गोचा शिकागो नमक एक locally produced television program देख रहे थे यह कुछ local celebrities के बारे में था जो एक दूसरे पर practical joke सुनाना खेल रहे थे प्रोग्राम के एक हिस्से में टीवी स्टेशन ने फुट बात पर खड़े होने के लिए एक आदमी को हायर करके काम पर रखा जो Michigan Avenue के पुटपात पर हाथ में एक चिन लेकर खड़ा था जिस पर लिखा था कि Free Money आज ही टीवी स्टेशन ने उस व्यक्ति को काफी मात्रा में नकत दिया जो किसी को भी पैसे दे सकता था उसे यह निर्देश दिये गए थे Michigan Avenue शहर के सबसे व्यस्त इलाकों में से एक है और सड़क पार करने वाले अधिकांस लोग ये Free Money वाला Sign Board पढ़ सकते थे तो आपको क्या लगता है कि कितने लोगों ने उससे पैसे मांगे होंगे वहां से गुजरने वाले सभी लोगों में से केवल एक व्यक्ति रुपा और कहा बहुत बढ़िया क्या मुझे बस पास के लिए एक क्वार्टर मिल सकता है आखिरकार वहे आदमी निराश हो गया क्योंकि उसने जिस तरह से उमीद की थी लोग उसे कोई रिस्पॉंस नहीं दे रहे थे वहे चिलाने लगा क्या तुमें कोई पैसा चाहिए करपिया मुझे से पैसे ले लो लोग उसके इर्दगिद ऐसे गुम रहे थे जैसे उसका कोई वजूद ही नहीं हो और हाला तो यहां तक खराब थे कि कई लोग उससे बचने के लिए रास्ता बतल रहे थे जैसे ही एक सूट पहने और अटैची लिए एक आदमी उसके पास आया वहे उसके पास गया और कहा क्या आपको कुछ पैसे चाहिए उस आदमी ने जवाब दिया आज नहीं अब वहे वास्तों में निराश होकर पलट कर जवाब दिया मुझे नहीं लगता कि आप फिर यहां आएंगे कि क्या आप करप्या पैसे लेंगे जैसे ही उसने उस आदमी को कुछ नगदी देने की कोशिश की उस आदमी ने नहीं में एक संक्षिप्त जवाब दिया और आगे बढ़ गया यहां पर क्या हो रहा था कोई भी उस बस पास वाले को छोड़कर पैसे क्यों नहीं मांग रहा है यदि हम मान लें कि ज़्यादातर साइन बोर्ड पर सकते हैं लेकिन फिर भी पैसे लेने के लिए कोई प्रयास नहीं किया तो उनके बिहेवियर के लिए एक पोसिबल एक्सपलेशन यह हो सकता है कि उन्हें पैसे की कोई परवान नहीं थी लोग ऐसा बिहेवियर तब कर रहे थे जब वे अपनी लाइफ का ज़्यादातर समय पैसे के लिए ही लगा रही है तब भी इन लोगों को खुद की मदद करने से क्या रोक रहा है एन्वार्मेंट उन्हें एक ऐसा एक्सपिरियंस प्रेजेंट कर रहा था जिसे ज़्यादातर लोग पाना पसंद करते हैं कोई उन्हें बिना काम के पैसे दे रहा है फिर भी हर कोई उसे नहीं ले रहा शायर वे यह देखने में एबल नहीं रहे होंगे कि क्या आवेलेबल था क्योंकि यह कल्पना करना कठिन है कि कोई उन्हें मुफ्त में पैसा वो भी अभी कैसे दे सकता है इस दुनिया में अधिकांस लोगों का यह विश्वास है कि कहीं भी मुफ्त धन मौजूद नहीं है यदि मुफ्त पैसा वास्तों में मौजूद नहीं है तो कोई उस बिलिफ और इंडिकेशन के भी क्लियर पैराडोक्स को देख सकता है जो कहता है कि यह काम करता है इस विश्वास को फिक्स करना बहुत आसान है बस यह तैकरें कि फ्री साइन दिखाने वाला व्यक्ति पागल है क्योंकि कहीं भी मूफ में पैसा उतलब्द नहीं है रिजनिंग प्रोसेस जो पैराडोक्स की भरपाई कर सकती है वह कुछ इस तरह हो सकती है हर कोई जानता है कि पैसा कमाना है इस तरह से पैसा कभी नहीं मिलता होता हम ज़्यादातर समय सोचते हैं कि यदि वह व्यक्ति वास्तों में पैसे दे रहा होता तो उसे पहले ही लूट लिया जाता यहां तक की वह अपनी जान को भी खत्रे में डाल सकता है शायद वह पागल होना चाहिए उससे तो थोड़ी दूरी बना कर ही निकल लिया जाए कौन जाने की वह पागल क्या कर बैठे ध्यान दें कि इस थोड़ प्रोसेस का हर कंपोनेंट इस बिलिफ के अनुरूप है कि मुफ्त का धन कहीं मुझूद नहीं है यह वर्ड फ्री मनी को ने तो माना गया और ने ही इसे इंटरप्रेट किया गया इसके यह कंपोनेंट्स है नमबर एक वर्ड फ्री मनी को ने तो माना गया और ने ही इसे इंटरप्रेट किया गया क्योंकि वे इन्वार्मेंट के प्रस्पेक्टिव से इंडेंडिट है नमबर दो साइन के साथ उस व्यक्ति को इस तरह से लोगों का देखना एक एसा कारिया है जो घत्रे की अपेक्षा के अनुरूप है नमबर च्यार रिजल्ट के बारे में हर व्यक्ति ने कैसा महसूस किया हर व्यक्ति को पर्सनली रूप से जाने बिना यह कहना मुश्किल है लेकिन एक अच्छा जनलाइजेशन यह होगा कि वे तब राहत महसूस करते होंगे जब वे एक पागल व्यक्ति से सफलता पूर्वक बचते हैं इस टक्राव से बचने के परिणाम सुरूप राहत की भावना एक स्टेट ओफ माइंड है याद रखें कि हम कैसा महसूस करते हैं यह हमेशा 100% ट्रू है लेकिन वे बिलीव जो किसी विशेश स्टेट ओफ माइंड को प्रॉम्ट यानी प्रेडित करते हैं हो सकता है कि उनके संबंद में सत्य नय हो जो एन्वार्मेंट के प्रोस्पेक्टिव से अवेलेबल पॉसिबिलिटी है इस स्थिति में टकराव से राहत ही एक मातर पॉसिबल रेजल्ट नहीं था कल्पना कीजिए कि वह एक्स्पेरियंस कितना अलग होता यदि वे मानते कि हाँ फ्री मनी अवेलेबल है उपर बताई गई पूरी प्रोसेस एकवल होगी सिवाए इसके कि यह है बिलीफ कि फ्री मनी अवेलेबल है जहां यह है आउट ओप क्वेस्टन से परेपरे रित होता है इसका एक आधर्स उधारन वह व्यक्ति है जिसने कहा बहुत बढ़िया क्या मुझे बस पास के लिए एक क्वार्टर मिल सकता है एक pen handler वह होता है जो निश्चित रूप से फ्री मनी के existence में विश्वास करता है इसलिए उनके belief और sign की interpretation ठीक वैसी ही थी जैसी TV station ने की थी उनकी expectation और behavior उनके इस belief के अनुरूप थे कि फ्री मनी exist करते हैं जब उनके फ्री मनी मिलती है तो इसके बारे में वे कैसा महसूस करेंगे उसे अपना quarter मिल गया इसलिए डगलस को लगता है कि उसने संतुष्टी की भावना को महसूस किया होगा बेशक उस समय वह नहीं जानता था कि वह और भी बहुत कुछ पा सकता था हमारे सेनरियों से एक और possible outcome हो सकता है आईए किसी ऐसे व्यक्ति के काल्पनिक उधारन को देखें जो मानता है कि मुफ्त धन मौजूद नहीं है लेकिन फिर भी वह इसे प्राप्त कर लेता है इस तरह से belief का S.I. suspend होना एक belief द्वारा बनाई गई boundaries के बाहर कारिये करने की अनुमती देता है जो कि यह देखने के लिए होता है कि क्या वास्तों में ऐसा है तो उस चिन वाले व्यक्ति को नजर अंदाज करने के बजाई जो हमारे काल्पनिक व्यक्ति का पहला जुकाव होगा वह उसके पास जाएगा और कहेगा कि मुझे 10 डॉलर दो वह आदमी तुरंट अपनी जेव से 10 डॉलर निकालेगा और उसे दे देगा यह क्या हुआ वह कैसा महसूस करेगा जब उसने कुछ अजीब experience किया जो पूरी तरह से उसके belief का खंडन करता है ज्यादातर लोगों के लिए यह विश्वास है कि मुफ पैसा मुझूद नहीं है वे इसे हलके डंग से ले लेते है जब इस तरह की कोई घटना उनके साथ घट जाती है सामान नेतिया बच्चा यह कितनी बार सुनता है कि आपको क्या लगता है कि पैसा पेडों पर उगता है दूसरे शब्दों में यह शायद एक negative belief है तब बिना किसी वायर से जुड़े और बिना किसी negative comment के उसे पैसे सोंपने का अलुहो संभवत है प्योर आनंद की स्थिति पैदा करेगा वास्तों में अधिकांस लोग इतने खुश होंगे कि वे उस खुशी और नई खोज को उन सभी के साथ शेयर करने के लिए मजबूर महसूस करेंगे जिने वे जानते हैं यहां हर कोई कल्पना कर सकता है कि जिस पल वह किसी ऐसे व्यक्ति से मिलता है जिसे वह जानता है उसके मूँ से पहला शब्ल यही निकलेगा कि आज जो मेरे साथ हुआ उस पर आपको विश्वास नहीं होगा और वास्तों में वे उस पर विश्वास नहीं करेंगे क्यों? क्योंकि उनका विश्वास है कि मुफ्क में पैसा कहीं भी मुझूद नहीं है यह है बिलीफ उने उनकी कहानी की इंटरप्रेटेशन इस तरह से करने के लिए प्रेरित करेगा जो इसकी वैलेडिटी को नकार दे इस उधारन को थोड़ा आगे ले जाने के लिए कल्पना कीजिये कि इस वैक्ति का स्टेट ओफ माइंड कैसा होगा जब उसे फ्री में पैसा मिला था वह बहुत पोजिटिव महसूस कर रहा होगा लेकिन तब उसके सेट ओफ माइंड का क्या होगा यदि उसे ऐसा लगे कि वह और पैसे मांग सकता था हालांकि जिस क्षण यह विचार या तो उसके दिमाग में आता है या कोई एसा व्यक्ति जो वह अपनी कहानी बताता है यह विचार प्रस्तूत करता है कि वह उस समय और अधिक धन की मांग कर सकता था उसका स्टेट ओफ माइंड तुरंत अफसोस या निराशा की नेगटिव रूप से चार्ज़ स्थिति में चला जाएगा क्यों? क्योंकि उन्होंने नेगटिव रूप से चार्ज़ बिलिफ में उसे टैप किया कि किसी चीज़ को याद करने या परियाप्त नए मिलने का क्या मतलब होता है परिणाम सोरूख उसे जो मिला उसे जो मिला उस पर खुश होने के बजाए वह शोक करेगा जो उसके पास हो सकता था लेकिन उसे नहीं मिला इन तीनों उधार्णों में सभी ने सिच्वेशन के अपने स्वयम के युनिक वर्जन का अनुभव किया यदि पूछा जाए तो प्रतेएक व्यक्ति अपने प्रस्पेक्टिव से जो अनुभव करता है उसका वर्णन करेगा जैसे कि यह है कंडिशन की रियलेटी का एकमातर सही और मन्य वर्जन था सत्य के इन तीन वर्जन के बीच का पैराडोग डगलस को एक ऐसे फिलोसिफिकल इशू का सुझाव देता है जिसे हल करने के आउशकता है यदि बिलीफ फिजिकल एनवार्मेंट द्वारा उत्पन की जा रही इनफोर्मेशन के बारे में हमारी अवेर्नेस को लिमिटेट करते हैं ताकि हम जो अनुभव करते हैं वह हमारे बिलीफ के अनुभव हो तो हमें कैसे पता चलेगा कि सत्य क्या है इस प्रशन का उत्तर देने के लिए हमें इन चार विचारों पर विचार करना होगा नमबर एक एनवार्मेंट स्विम को इनफानाइट तरीके से एक्सप्रेस कर सकता है जब आप नेचर की सभी पावर्स को मनुष्य द्वारा बनाई गई हर चीज के साथ इंटरेक्ट करते हैं तो उनमें कंबि को भी अभिगूत कर देंगे नमबर दो जब तक हम एनवार्मेंट को एक्स्प्रेस करने के पोसिबल तरीकों को समझने की एबिलिटी हासिल नहीं कर लेते तब तक हमारे बिलीफ हमेशा लिमिटेड वर्जन को रिप्रेजेंट करेंगे जो की एनवार्मेंट से संबाव है environment का attitude हमारे belief को reality के बारे में एक statement लगता है लेकिन ज़रूरी नहीं कि reality का एक निश्चित statement हो नमबर तीन यदि आप swim को दूसरे statement को अपवाद मानते हुए पाते हैं तो विचार करें कि यदि हमारी belief physical reality का एक सचा 100% reflection होती तो हमारी expectation हमेशा पूरी होती अगर हमारी expectation हमेशा पूरी होती तो हम हमेशा संतुष्टी की स्थिती में होते यदि physical reality लगातार ठीक उसी तरह दिखाई दे रही थी जैसे हम expectation कर रही थे तो हम खुश, हरसित, उत्साहित और पूर्ण कल्यान के अलावा अन्य कैसे महसूस कर सकते थे यदि आप तीसरी statement को valid मानते हुए यह accept कर सकते हैं तो result भी सत्य है यदि हम relax अनुबव नहीं कर रहे हैं तो हमें एक एसे belief से काम लेना चाहिए जो environmental condition के relative बहुत अच्छे तरह से काम नहीं करता है इन चार विचारों को ध्यान में रखते हुए इस प्रशन का उतर डगलस दे रहे हैं कि सत्य क्या है जवाब है जो कुछ भी काम करता है यदि belief हम जो कुछ भी संभव है उस पर सिमाई लगाते हैं और environment खुद को infinite तरीकों से express कर सकता है तो belief केवल किसी भी moment में हम जो हासिल करने का प्रयास कर रही हैं उसके relative ही सही हो सकता है दूसरे शब्दों में हमारे beliefs में नहीत सत्य की relative degree को इस बात से मापा जा सकता है कि वे कितने उप्योगी है हम मैंसे प्रतेक के पास आंतरिक रूप से उत्पन force जैसे जिग्यासा, जरूर्ते, चाहत, इच्छाएं, लक्षे और आकांक्षाएं हैं जो हमें physical environment के साथ interact करने के लिए मजबूर या प्रेरित करते हैं अपनी जिग्यासा, जरूर्तों, चाहतों, इच्छाएं, लक्षों और आकांक्षाएं के उदेश्य को पूरा करने के लिए हम जो कदम उठाते हैं वह किसी भी circumstances या condition में जिसे हम सच मानते हैं उसका एक कारिया है वह सत्य जो कुछ भी है, वह यह निर्धारित करेगा कि नमबर एक, environment के perspective से जो available है उसके संबन में हम जो possibilities देखते हैं नमबर दो, हम जो समझते हैं, उसके interpretation कैसे करते हैं नमबर तीन, हम जो decision लेते हैं नमबर चार, result की हमारी expectation नमबर पाच, हम जो action लेते हैं और नमबर च्छे, हम अपने efforts के results के बारे में कैसा feel करते हैं किसी भी समय, यदि हम जो कुछ भी हासिल करने का प्रियास कर रहे हैं उसके संबन में हम खुद को संतुष्टी, खुशी या कल्यान की स्तिदि में पाते हैं तो हम कह सकते हैं कि हमारी सचाई उपयोगी है क्योंकि process ने जैसा उपर कहा गया है, वैसा काम किया हमने जो अनुभव किया, वहें ने केवल हमारे उदेश्य के अनुरूप था बलकि environment के perspective से जो उपलब्द था, उसके अनुरूप भी था हमारे द्वारा अनुभव की गई जानकारी की, हमारे interpretation के परिणाम सुरूप, एक decision, expectation और एक action हुआ, जो environmental condition और circumstances के अनुरूप थे environment द्वारा या हमारे अपने दिमाग में कोई resistance या counter active force नहीं दिया गया था, जो उस result को कम कर दे, जिसे हम प्राप्त करने की कोशिश कर रहे थे नतीजन हम खुद को संतुष्टी, खुशी और कल्यान की स्थिति में पाते हैं दूसरी और, यदि हम स्वयम को ऐसंतोस, निराशा, कुंठा, ब्रहम और अपसोस की स्थिति में पाते हैं, तो हम कह सकते हैं कि environment की condition और circumstances के relative हम जिन beliefs से काम कर रहे हैं, वे अच्छी तरह से या बिल्कुल भी काम नहीं करते हैं, और इसलिए हुपयोगी भी नहीं है सीधे शब्दों में कहीं, तो सत्य किसी वीक्षन जो हम पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं, उसके संबन में जो कुछ भी काम करता है, वह है उसका एक कारिये हैं धन्यवाद, hindiaudiobook.com, आपका दिन शुब हो Trading in the zone, Chapter 10, Trading पर हमारे belief का प्रभाव, hindiaudiobook.com यदि internal environment, खुद को infinite तरीकों से express कर सकते हैं, तो हमारे nature of existence के बारे में, acquire करने के लिए, available belief की संख्या और types की वास्तों में कोई limit नहीं है हमारे लिए यहां पर हर पल सीखने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन यहां डगलस, humanity के nature के बारे में, एक general observation करते हैं, कि हम निश्चित रूप से, अपना जीवन उस तरीके से नहीं जी रहे हैं, जो इस बात के अनुरूप हो अगर यह सच है कि लगबग किसी भी चीज पर विश्वास करना संभव हैं, तो हम हमेशा एक दूसरे से बहस और लड़ाई क्यों कर रही हैं, हम अपने जीवन को इस तरह से क्यों व्यक्त नहीं करते हैं, जो यह दर्शाता हो कि हमने विश्वास करना सीख लिया है हमारा दूसरों को यह समझाना कि आपकी मान्यताओं यानि बिलिफ से ज़्यादा हमारे बिलिफ कैसे बहतर हैं, इस धारना के पीछे कुछ तो ऐसा है जिसे हमें समझना होगा विचार करें कि इस तरह के कंफलिक्ट सबसे छोटे से लेकर सबसे बड़े तक, सबसे लिस्ट से लेकर सबसे मोस्ट सिगनिफिकेंट तक, फिर चाहे वे इंडिविजूल के बीच हो या फिर कल्चर, सोसाइटी या नेशन के बीच हो उस कंफलिक्ट का कारण हमेशा परस पर बिरोधी बिलीफ ही होते हैं आएए विचार करें कि हमारे बिलीफ की वहे कौन सी विशेस्ता है जो हमें अलग बिलीफ के प्रती इंटोलरेंट यानि एस सहिशनुब बनाती है कुछ मामलों में तो हम इतने इंटोलरेंट हो जाते हैं कि अपनी बात मनवाने के लिए एक दूसरे को जान से मारने को भी तयार रहते हैं इस बारे में डगलस की परसनल थियोरी यह है कि बिलीफ नेकेवल स्ट्रक्चर्ड एनरजी है बलकि यह एक तरह की ऐसी पावर है जो हमें कुछ हद तक अपनी कंसियस अवेरनेस लग सकती है आखिर हम अपने उस अबिलिटी को कैसे पहचान सकते हैं जो बाहर से यह हिसाब लगाती है कि हमारे अंदर क्या है हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे इंटर्प्रडेशन पूरी हो रही है अगर वे पूरी नहीं हो रही है तो हमें कैसे पता चलेगा हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा सामना किसी ऐसी information या circumstance से हो रहा है जो हमारे belief के contradiction में हो यानि हमारे विश्वाशों के विपरीत हो डगलस कहते हैं कि उनके पास केवल एक explanation यह है कि हर व्यक्ति के belief में awareness या self-awareness की कुछ quality तो होनी चाहिए जो इसके काम करने के कारण बनते हैं आप मेंसे कुछ के लिए यह accept करना मुश्किल हो सकता है यहाँ जो power का विचार है वह कुछ हद तक awareness से है लेकिन ऐसे कई observation है जो हम अपने individual और collective nature के बारे में कर सकते हैं जो इस मरने मारने वाली possibility का support करते हैं इसमें सबसे पहले तो यह है कि हर कोई विश्वास करना चाहता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि विश्वास किस बारे में और क्या है क्योंकि विश्वास किये जाने का आनुभव अच्छा लगता है belief के बारे में यह positive feelings universal है यानि यह हर किसी पर लागू होती है इसके विपरीत यह भी उतना ही सही है कि कोई भी ऐ विश्वासी होना पसंद नहीं करता क्योंकि यह अच्छा नहीं लगता मान लीजिए अगर किसी ने आप से कहा कि मुझे आपर विश्वास नहीं है तो यह negative feeling जो हमारे पूरे शरीर और दिमाग में गुझती है वह भी universal है उसी तरह हम में से कोई भी अपने belief को challenge करना पसंद नहीं करता है क्योंकि हमारे belief के challenge हमें अपने उपर attack करने जैसा महसूस करवाते है हर कोई regardless of belief एक ही तरह से respond करता है इसका typical response argue यानि बहस करना हो सकता है खुद के belief का बचाव करना हो सकता है और situation के आधार पर counter attack भी हो सकता है जब हम किसी के सामने अपने आपको express यानि व्यक्त करते हैं तब हमें ऐसा लगता है कि हमें सुना जा रहा है अगर हमें ऐसा महसूस हो कि जिन से हम बात कर रहे हैं वे हमारी और ध्यान नहीं दे रहे हैं तब हमें कैसा लगेगा यह बिल्कुल भी ठीक नहीं लगेगा यहां डगलस का कहना है कि यह response भी universal होगा इसलिए कहा जाता है कि एक अच्छा लेशनर यानि शुरोता बनना इतना कठिन क्यों है क्योंकि एक अच्छा शुरोता होने के लिए हमें वास्तों में बिना यह सोचे सुनना होगा कि हम अपने आपको कैसे व्यक्त करने जा रही हैं क्या हम यहां तक ध्यान देते हैं कि बोलने वाले व्यक्ति को अगर हम इंटरेप्ट करना भी जाहें तो हम politely रूप से इंटरेप्ट करते हैं या फिर rudely तरीके से इंटरेप्ट करते हैं। बोलने वाले को बिना इंटरेप्ट किये सुनने में हमारी inability के पीछे कौन सी force काम करती हैं। क्या हम समान belief वाले लोगों के साथ रहना पसंद नहीं करतें क्योंकि यह हमें comfortable और secure feel होता है। क्या हम अलग या conflicting belief यानि परस पर विरोधी धारणाओ वाले लोगों से दूर नहीं रहते क्योंकि यह है uncomfortable या यहां तक कि यह हमें threatening वाला feel होता है। तो यहां bottom line यह है कि जिस पल हम एक belief acquire करते हैं तब ऐसा लगता है कि हम इसके और अपने में similarity को recognize कर इसकी और attract होते हैं और इसमें जो कुछ भी opposite या contradictory है हम उससे पीछे हट जाते हैं। हमारे आसपास की भिन भिन मानेताओं को ध्यान में रखते हुए यदि attraction या comfort की ये feelings, repel या threatening universal है तो प्रतेक belief को किसी ने किसी तरह अपने existence के प्रती सचेत होना चाहिए और इस सचेत, structured energy को विशिष्ट तरीकों से इस तरह से behave करना चाहिए जो हम सभी के लिए normal हो। बिलीफ के primary लक्षन आपके mental environment में functional level पर trading के बारे में 5 fundamental सत्य को effectively install करने के लिए आपको 3 basic विशिष्टाओं को समझने की आवशकता है। नमबर एक हमारे बिलीफ इस तरह से लगते हैं जैसे उनका अपना एक जीवन है जो उस किसी भी force का विरोध करते हैं जो उनकी present form को बदल देगा। नमबर दो सभी active belief expression की demand करते हैं और नमबर तीन हमारे belief हर समय काम करते रहते हैं फिर चाहे हम conscious रूप से अपने mental environment में उनके अस्थितों के बारे में जानते हो या नहीं जानते हो आईए अब इने detail में समझते हैं। पहला है इन विशेष्टाओं में पहली विशेष्टा है कि विश्वास हर उस force का विरोध करते हैं जो उनके वर्तमान रूप को बदलना चाहते हैं। और इस underlying dynamics यानि अंतर नहित गती सिलता को नहीं समझ सकते हैं। जिनका किसी मुद्दे या कारण पर विश्वास इतना शक्तिशाली था कि उन्होंने अपने beliefs का violation करने वाले तरीके से खुद को express या खुद को व्यक्त करने के बजाए आक्रोस, यातना या मृत्यू को अपना ना चुना था। यह निश्चित रूप से इस बात का demonstration है कि belief कितने powerful हो सकते हैं और किस हद तक वे किसी भी तरह के altered या violation करने के किसी भी प्रयास का विरोध कर सकते हैं। विश्वास एक प्रकार की ऐसी power या force से बना हुआ लगता है जो स्वभाविक रूप से किसी भी उस दूसरी force का विरोध करता है जो उन्हें अपने present forum के अलावा किसी भी दूसरी forum में बदलना चाहता हूँ। तो फिर इसका यह मतलब है कि उन्हें कभी भी नहीं बदला जा सकता। बिल्कुल नहीं। इसका सीधा सा मतलब है कि हमें यह समझना होगा कि हमारे beliefs के साथ हमें कैसे काम करना है। हमारी दारनाओं या कहें beliefs को बदला जा सकता है। लेकिन यह उस तरीके से नहीं होता जैसा कि अधिकांस लोग सूचते हैं। इस बारे में डगलस का मानना है कि एक बार विश्वास या धारना या कहें belief बन जाने के बाद उसे destroy नहीं किया जा सकता। दूसरे शब्दों में हमारे पास ऐसा कुछ भी नहीं है जो हमारे beliefs को खतम कर सके या वे ऐसे लुप्त हो जाएं जैसे कि वे कभी अस्तितों में थे ही नहीं। इस सिधानत का यह दावा physics के एक basic rule के अनुसार किया गया है जो Albert Einstein और scientific community के दूसरे लोगों के अनुसार कहा गया है कि power को नहीं तो बनाया जा सकता है और नहीं नश्ट किया जा सकता है इसे के वर transferred यानि इसे रुपांतरित किया जा सकता है इसे एक रूप से दूसरे में बदला जा सकता है यदि हमारे belief structured और conscious energy है जो अपने existence के बारे में aware है तो physics के इसी theory को हमारे belief पर लागू किया जा सकता है जिसका अर्थ है कि अगर हम उन्हें मिटाने के बारे में सोच रहे हैं तो यह काम नहीं करेगा यदि आप जानते हैं कि कोई व्यक्ति आपको destroy कर रहा है तो आप कैसे respond करेंगे आप अपने आपको defend करेंगे, fight करेंगे और आप पहले से ज़्यादा powerful बनने की practice करेंगे क्योंकि प्रतेक individual belief उस चीज़ का एक component है जिसे हम अपने identity यानि अपनी पहचान मानते हैं क्या यह है उम्मीद करना ठीक नहीं है कि अगर कोई threat हो या इस तरह से respond करें जैसे अगर इसके सभी parts collective रूप से respond करतें यदि हम कोई ऐसा कारिय करते हैं जिसमें कोई विशेस रूप से परेशान करने वाला belief मौजूद नहीं है तो फिर यही principle सही है मान लेजिए कि आप एक सुबह उठे और आपने महसूस किया कि आपके सभी जानने वाले आपको पहचानने से मना कर रहे हैं जैसे आपका कोई अस्थित भी नहीं है इस situation में आप कैसे respond करेंगे इस पर आप अपने किसी भी जानने वाले को रोकेंगे और उसे कहेंगे कि देखो मैं हूँ आप मुझे पहचान क्यों नहीं रहे हो हम उन्हें यह accept करने के लिए मजबूर करने का परियास करेंगी कि वह हमें पहचाने और यदि कोई हमें जब जानबूज कर अंदेखा करता है तब भी हर व्यक्ति का belief इसी तरह कर ये करेगा यह हमारी सचेत थोट प्रोसेस या बिहेवियर में अपनी प्रेजेंस को एक्सप्रेस करने का एक रास्ता खोजेगा हमारे beliefs के साथ काम करने का सबसे आसान और सबसे प्रभावी तरीका यह है कि उनमें से पावर निकाल कर उने धीरे से इनेक्टिव या नोन फंक्शनल बना दिया जाए डगलस इस प्रोसेस को deactivation कहते है इस deactivation के बाद हमारे belief का original structure बना रहता है हालांकि टेक्निकली रूप से यह बदला नहीं है लेकिन इस belief में अब कोई power नहीं है और power के बिना यह हमारे information के perception या हमारे behave पर force के रूप में act करने यानि काम करने की अपनी क्षमता यानि potential खो देता है आईए यहाँ एक individual illustration देखते हैं यहाँ डगलस अपने बच्पन की information के बारे में बताते हैं कि जब वे चोटे बच्चे थे तब उन्हें Santa Claus और Truth Fairy दोनों में विश्वास करना सिखाया गया था लेकिन अब जब वे बड़े हो गए हैं और यह जान चुके हैं कि ऐसा कुछ नहीं होता तब ये दोनों belief अब उनके mind में inactive non-functional belief के रूप में पड़े हैं जो कि inactive belief का एक perfect example है हालांकि आज भले ही वे inactive हो फिर भी वे उनके mental system में मौझूद हैं बस अब वे बिना पावर वाले belief के रूप में मौझूद हैं यदि आप पिछले chapter को थोड़ा remind करेंगे तो डगलस ने belief को इस तरह define किया है कि sensory experience और words का combination ही हमारे active belief बनाते हैं power को belief से बाहर निकाला जा सकता है लेकिन concept अपनी original form में exist रहता है लेकिन power के बिना यह काम नहीं करता और नहीं यह हमारी information के perception को affect कर सकता है डगलस आगे कहते हैं कि जैसे मान लीजिए कि वे अभी अपने computer में type कर रहे हैं और अगर कोई उनके पास आता है और कहता है कि Santa Claus अभी आपके दरवाजे पर खड़ा था तो आपको क्या लगता है कि डगलस इस information को कैसे define करेंगे और इसे कैसे interpret करेंगे उनके अपने शब्दों में वे इसे irrelevant या एक मजाक के रूप में लेंगे बिलकुल आगे वे कहते हैं कि हालांकि जब वे पांच साल के थे तब उनकी माने उन्हें बताया था कि Santa Claus सामने पडोसियों के गेट पर आया था तब उनकी मा के ये वाड्स उन्हें तुरंत positive रूप से charged की गई पावर के एक विशाल भंधार में डाल दिया होगा जो उन्हें तुरंत जब करके सामने वाले पडोसियों के गेट पर जितनी जल्दी हो सके दोडने के लिए मजबूर कर देता होगा और उन्हें ऐसा करने से कोई नहीं रोक सकता था वे अपने रास्ते में आने वाली किसी भी obstacle को पाढ़ कर लेते लेकिन किसी विशेश टाइम पर उनकी parents ने उन्हें समझाया होगा कि Santa Claus जैसी कोई चीज नहीं होती यह सब बच्चों को बहलाने की एक कालपनिक कहानी मातर ह उस समय हर उस बच्चे की तरह भी जिने पहले इसके existence के बारे में belief करवाया गया था उसकी तरह उनका पहला reaction इसमें de-belief ही ही था उन्होंने उन पर विश्वास नहीं किया नए ही वे उस पर विश्वास करना चाहते थी आखिरकार उनके parents ने उन्हें इस तरह से आस्वस्त किया हलांकि उन्हें इस तरह समझाने की process ने सेंटा क्लोज में उनके belief को destroy नहीं किया उन्होंने तो बस उनके सिर्फ belief की सारी power निकान दी अब उनका यह belief एक non functional inactive concept में बदल गया था कि दुनिया कैसे काम करती है उन्हें यकीन नहीं हुआ कि वह सारी power कहां गई लेकिन उन से कुछ को इस belief में transfer कर दिया गया था कि सेंटा क्लोज के वल एक कहानी मात्र है यह वास्तों में exist नहीं करता है अब डगलस के mind के system में मौझूद दुनिया के nature के बारे में दो contradictory distinction है एक सेंटा मौझूद है और दूसरा सेंटा मौझूद नहीं है इसके 20 का difference उतना ही है जित दूसरे में power है तो functional perspective से इस बारे में कोई paradox या conflict नहीं है डगलस का आगे इस बारे में कहना है कि यदि एक belief को inactive करना possible है तो किसी भी belief को deactivate करना भी possible है यह भी इस fact के बावजूद कि सभी belief किसी भी उस force का विरोध करते हैं जो उन्हें उनकी present forum यानि उनके वर्तमान स्वर रूप को बदल सकता है अब हमारे beliefs को प्रभावी डंग से बदलने का secret हमारे सामने है यह केवल इतना ही विश्वास करना नहीं है कि हम अपने belief को बदल सकते हैं हम तो केवल simply power को एक belief से दूसरे belief में transfer कर रहे हैं जिने हम अपने desire यानि इच्छाओं को पूरा करने या हमार गोल्स को अचीव करने में अपने help के लिए अधिक useful पाते हैं दूसरा हमारे सभी active beliefs expression की demand करते हैं beliefs दो basic category में आते हैं active और inactive दोनों के बीच distinction यानि भेद simple है active belief energy से भरे होते हैं इनके पास information के बारे में हमारे perception और हमारे behavior पर force के रूप में act करने के लिए enough energy होती है और एक inactive belief इसके बिलकुल opposite होते हैं यह एक एसा belief है जिसमें अब power नहीं है या इतनी कम power है कि यह अब एक force के रूप में act करने में सक्षम नहीं है कि हम information को कैसे perceive करते हैं या हम खुद को कैसे express करते हैं जब डगलस कहते हैं कि सभी active belief expression की demand करते हैं तो इससे डगल हैं कि हमारे mental environment में जितने भी belief मौजूद हैं वे सभी खुद को एक साथ express करने की demand कर रही हैं उधारन के लिए यदि आप से यह सोचने को कहा जाए कि आज की दुनिया में गलत क्या है तो गलत वर्ड आपके mind में दुनिया के nature के बारे में एसे विचार सामने लाएगा जिस आपको परिशान करें बात यह है कि अगर कुछ एसा है जिसे आप गलत मानते हैं उसके लिए यह जरूरी नहीं कि आप उन विचारों के बारे में सवाल पूछने से पहले सोच रहे थे लेकिन जैसे ही आप से सवाल पूछा गया तब इसके बारे में आपका belief तुरंत आपक प्रोशेस में सबसे आगे आगया असल में उन्होंने अपने आप में सुनवाई की मांग की है यानि expression की demand की है डगलस कहते हैं कि belief की demand को express करने की आफशकता है क्योंकि एक बार जब कुछ हमें अपने belief में tap करने यानि उलजहने का कारण बन जाता है तो एसा लगता है जैसे हम release होने वाली power की बाड को रोक नहीं पा रहे हैं यह उन emotional रूप से sensitive मुद्दों या धार्णाओं के बारे में सच है जिनके बारे में हम विशेश रूप से भावुक महसूस करते हैं यहां आप पूछ सकते हैं कि मैं अपने belief को क्यों express नहीं करूँ यह कई करनों से हो सकता है एक scenario पर विचार करें जिसमें आप से कोई व्यक्ती कुछ कह रहा है जिससे आप पूरी तरह से disagree हैं और इतना ही नहीं यहे आपको पूरी तरह से बेतुका भी लगता है क्या आप यहां पर अपनी सचाई व्यक्त करेंगे या इससे पीछे हटेंगी यहे आपके beliefs पर नि दार्नाओं की तुलना करना चाहा रहे हैं और वे ज्यादा powerful हैं जिनका आप खंडन करना चाहा रहे हैं तो आप शायद पीछे हट जाएंगे और इस बारे में खुले तोर पर बहस करने से भी बचेंगी मान लीजिए आप शायद अभी अपने बोस को देख रहे होंगे और आप अपने इन विचारों को बाहरी रूप से एक्सप्रेस नहीं कर सकते क्योंकि आपके दूसरे बिलिफ काउंटर फोर्स के रूप में कर्य कर रहे हैं लेकिन आपके ये विचार जल्द ही बाहर निकलने का रास्ता खोज लेंगे है ना जैसे ही आप इस सिच्वेशन से बाहर निकलेंगे आप शायद इन्हें अनलोड करने का तरीका खोजने निकल पड़े या अपने तर्क खुद ही उगल देंगे आप शायद इसे डिटेल में एक्सप्रेस करेंगे जो आपको सहना पड़ा यह इस बात का एक उधरन है कि जब हमारे बिलिफ एक्स्टरनल इन या इच्छाओं के विरोध में होते हैं इस तरह के कंफ्लिक्ट के आउटकम्स हमारी ट्रेडिंग पर गहरा प्रभाव डाल सकते हैं जैसे कि हम पहले ही सीख चुके हैं कि बिलिफ इस बात में अंतर पैदा करते हैं कि एक्स्टरनल इन्वार्मेंट खुद को कैसे एक्सप मानव चेतना का यह बड़ा गुर हमें हमारे द्वारा चुनी गई किसी भी दिशा में सोचने की क्षमता देता है यह या तो हमारे बिलिफ्स द्वारा त्या की गई सीमाओं के अंदर होता है या फिर उनसे बाहर हमारे बिलिफ की सीमाओं के बाहर सोचने को ही creative thinking कहा जाता है जब हम जान बूज कर किसी बिलिफ पर सवाल उठाना चुनते हैं और इमानदारी से इससे एक उत्तर चाहते हैं तब हम अपने दिमाग को एक ब्रिलियंट आइडिया, इंस्पिरेशन या सोलुशन प्राप्त करने के लिए वास्तों में प्रियोग करना शुरू करते हैं औ तो हमारे रेशनल माइन यानि तरग संगत दिमाग में पहले से मौजूद बिलिफ या मेमरी के रूप में मौजूद नहीं है इस बारे में डगलस का कहना है कि आर्टिस्ट, इन्वेंटर्स या रिलिजियस और साइन्टिफिक कमिनुटी के बीच कोई आम सहमती नहीं है कि क्रेटिव रूप से उत्पन जानकरी कहां से आती है हालांकि इस बारे में डगलस का कहना है कि क्रेटिविटी की कोई लिमिट नहीं है और नए ही कोई बाउंडरी है तो हम निश्चित रूप से उन्हें अभी तक ढूंड ही नहीं पाये हैं ध्यान देने वाली बात यह है क की पिछले 50 वर्सों में जिस आश्च रेजनक गती से टेकनोलजी का विकास हुआ है उतनी ही तेजी से मानवता के विकास के लिए हर invention और development उन लोगों के mind में हुआ जो out of boundary सोचने को तयार थे यदि हम सभी में creative रूप से सोचने की inherent ability है और विश्वास है कि मैं भी कुछ कर सकता हूँ तो आपके पास creative experience कहे जाने वाले थोट का सामना करने की क्षमता भी है यहां डगलस एक creative experience को हमारे belief के द्वारा boundaries से बाहर किये जाने वाले काम या कुछ भी नया experience करने के रूप में define करते हैं यह आपके लिए एक नया नजारा हो सकता है जैसा आपने ऐसा कुछ पहले कभी नहीं देखा लेकिन environment के नजरिये से यह हमेशा मोजूद था या यह एक नई sound, taste या touch हो सकता है आपके creative experience में creative thoughts, inspiration, hunches और brilliant ideas surprise के रूप में हो सकते हैं या हमारी conscious direction का outcome हो सकते हैं किसी भी मामले में जब हम उनका आनुभव करते हैं तो हमें एक बड़े psychological dilemma का सामना करना पड़ सकता है एक creative घटना चाहे वह थोट या experience के रूप में हो हमें किसी ऐसी चीज की और attract या उसे चाहने का कारण बन सकती है जो हमारे एक या अधिक धालनाओं के साथ सीदे conflict में है आप अब जानते हैं कि सभी belief स्वभाविक रूप से किसी भी उस force का कोशिश करेगा लेकिन जैसा की उपर बताया गया है कि इसका उचित द्रिश्टिकोन यह है कि यह belief को बदलने की कोशिश नहीं है बलकि इसे उस और attract करना है जिससे power निकलती है और उस power को दूसरे belief में प्रवाहित करती है जो हमारे उदेश्यों के लिए बेहतर और अनुक कर खुद को इसमें रखने के लिए प्रेरित होते हैं हालांकि वे सचेत रूप से इससे आवगत नहीं होते हैं जो लोग बचपन के डर के माध्यम से काम करते हैं वे आम तोर पर वर्सों कुछ हद तक बेतर्तीब ढंग से एसा करते हैं वो भी बिना यह जाने कि उन्होंने यह कैसे किया बाद में यदि उन से पूछा जाता है या यदि उन्हें एस स्थितिका सामना करना पड़ता है जो उन्हें अपने अतीत की याद दिलाती है तो वे आम तोर पर उस प्रोसेस की विशेश्ता के बारे में कहते हैं कि मुझे याद है जब मैं उस डर से डरता था मैं इसके साथ ही बड़ा हुआ हूँ इसे डगलस एक एक्टिव पैराडोक्स कहते हैं जिसमें जब दो एक्टिव बिलीफ एक दूसरे के कनफलिक्ट में होते हैं और दोनों ही एक्सप्रेशन की डिमांड करते हैं हमारे बिलीफ हमारे mental environment में हमारे जन्म से लेकर मृत्यू तक हर पल हमारे mind में तब तक मौझूद रहते हैं जब तक हम जान बूच कर उन्हें इनेक्टिव करने के लिए कदम नहीं उठाते हैं हमारी नई awareness या research में information की हमारी धारना पर एक विश्वष्णिय फोर्स के रूप में कारिये करने के लिए परियाप्त पावर हो सकती है जिससे हमें उन सभी संभावनाओं का अनुभव होता है जो दूसरे समय में हाइड होती है लेकिन हमारे behavior पर एक विश्वशनिय force के रूप में कारिये करने के लिए इसमें परियाप पावर नहीं हो सकती है इसमें Douglas कहना चाहते हैं कि वे इस दारना से काम कर रहे हैं कि किसी भी चीज को देखने के लिए जितनी पावर लगती है उससे अधिक पावर कारिये करने या खुद को व्यक्त करने में लगती है दूसरी और अगर हमारे अंदर उस समय उनके conflict में कुछ भी नहीं है तो नई awareness और सर्च तुरंत और सहस्ता से force पर परभावी हो जाती है लेकिन अगर कहीं पर paradox है और हम उस पावर को इनेक्टिव करने के लिए तयार नहीं है तो हमने जो सर्च किया है उस पर काम करना बहुत मुश्किल होगा शायद यह असंभव भी हो सकता है यह बात हमारे अंदर एक psychological conflict पैदा कर रही होगी जिसे लगबग हर ट्रेडर को solve करना पड़ता है मान लिजी के आप के पास possibility के nature की अच्छी समझ है और जिससे आप जानते हैं कि अगला ट्रेड ट्रेडों की एक सिरीज में एक और ट्रेड जिसका एक possible result है फिर भी आप पाते हैं कि आप अभी भी उस अपने ट्रेड को शुरू करने से डर रहे हैं या आप अभी भी कई fear-based trading error के लिए sensitive हैं जिसकी डगलस ने पिछले chapters में चर्चा की है याद रखें कि डर का मूल कारण मार्केट की जानकारी को खतरनाक रूप से define करना यह है हमारी उम्मिदेंग जब मार्केट एसे जानकारी उत्पन करता है जो हमारी अपेक्षा के अनुरूप नहीं होती है तो उपर और नीचे के ticks हमें खतरनाक लगने लगते हैं और हम भै, तनाव और चिंता का अनुभव करने लगते हैं हमारी इन अपेक्षाओं का मूल सोर्स क्या है यह है हमारे विश्वास यानि belief जिने हम हमारी धारनाई भी कहते हैं धारनाओं के नेचर के बारे में अब आप जो समझते हैं उनके अनुसार यदि आप अभी भी ट्रेड के रिजल्ट के बारे में नेगिटिव फिल कर रहे हैं तो आप मान सकते हैं कि संभावित परिनामों के बारे में आप जो जानते हैं और आपके mental environment में किसी भी दूसरी धारनाओं के बीच एक conflict है जो किसी और चीज के लिए बहस यानि अभिव्यक्ती यानि एक्सप्रेशन की डिमांड कर रहे हैं ध्यान रखें कि सभी active belief एक्सप्रेशन की डिमांड करते हैं भले ही हम उन्हें ने चाहें संभावनाओं में सोचने के लिए आपको यह विश्वास करना होगा कि market का हर पल unique है या हम कह सकते हैं कि हर edge का एक unique result होता है जब आप एक actionable level पर विश्वास करते हैं कि हर ending यानि edge का एक unique result होता है तो आप एक एसे state of mind का अनुभव करेंगी जो डर, तनाव और चिंता से मुक्त होकर trading करता है एक unique result ऐसा कुछ नहीं है जिसे हम पहले ही अनुभव कर सकें या उसे जान सकें यदि इसे हम पहले से ही जानते होतें तो फिर यह unique कैसे हो सकता है जब आप मानते हैं कि आप नहीं जानते कि आगे क्या होने वाला है तो आप market से वास्तों में क्या उमीद कर रहे हैं यदि आपने इसके उत्तर में कहा कि मुझे नहीं पता तो आप बिल्कुल सही है और यदि आप मानते हैं कि कुछ होगा और आपको यह जानने की जरूरत नहीं है कि पैसा बनाने के लिए क्या करना है तो मार्केट के जानकारी को खतरनाक और दर्दनलाक रूप से डिफाइन करने और इसके इंटर्पेटेशन करने की क्षमता कहा है यदि आपने कहा कहीं नहीं है तो आप फिर से बिल्कुल सही है डगलस के अनुसार हमारी एक्जिस्टेंस के नेचर के बारे में एक फंडामेंटल ट्रोथ मार्केट में हर पल मुझूद है साथी साथ सदा बाहर जीवन में हम जो चाहते हैं उसके तत्व हैं और एसे तत्व हैं जिने हम नहीं जानते या नहीं जान सकते क्योंकि हमने अभी तक इसका अनुभव नहीं किया है जब तक हम अपने दिमाग को एक युनीक रेजल्ट की उमीद करने के लिए एक्टिव रूप से ट्रेंड नहीं करते हम केवल वही अनुभव करते रहेंगी जो हम जानते हैं बाकी सब कुछ हमारे पास से गुजर जाएगा जब आप वास्तों में मानते हैं कि आपको जानने की आवशकता नहीं है तो आप मार्केट के प्रस्पेक्टिव में सोच रहे होंगी और आपके पास किसी भी चीज को ब्लोक करने, रिलीज करने या इनकार करने का कोई कारण नहीं होगा जो मार्केट अपनी क्षमता के बारे में किसी भी डिरेक्शन में पेश कर रहा है यदि आप मेंटल फ्रीडम की क्वालिटी को फील नहीं कर रही हैं और ऐसा करने की आपकी इच्छा है तो आपको अपने दिमाग को ट्रेंड करने में एक्टिव भूमी का निभानी होगी अगर आप प्रतेक्शन की युनिकनेस में बिलिफ करते हैं तो आपको किसी भी दूसरे बिलिफ को इनेक्टिव कर देना चाहिए जो आपको इससे कुछ अलग करने का तर्क देता हो यह एक ट्रेडर के रूप में कंसिस्टेंट सक्सेस पाने का रहश्य है तीसरा, हमारे बिलिफ इस बात की परवा किये बिना काम करते रहते हैं कि हम अपने mental environment में उनके अस्तितों के बारे में सचेत रूप से जानते हैं या नहीं दूसरे शब्दों में, information की हमारी धारना या हमारे behavior पर एक force के रूप में कारिये करने के लिए हमें किसी विशेश विश्वास के लिए सक्रिय रूप से याद रखने या जागरुक पहुँच की आवशकता नहीं है इस बारे में डगलस का कहना है कि वे जानते हैं कि यह विश्वास करना कठिन है कि जिसके बारे में हम जानते तक नहीं उसका हमारे जीवन पर प्रभाव पड़ सकता है लेकिन जब आप इसके बारे में सोचते हैं तो हम जीवन भर जो कुछ सीखते हैं वह आचेतन या आउचेतन स्तर पर स्टोर हो जाता है यदि यहाँ पर आपसे आपकी उस खास स्किल को याद करने के लिए कहा जाए जिसे आपको इसलिए सीखना था ताकि आप आत्म विस्वास के साथ कार चला सके तो संभावना है कि आपको लर्निंग प्रोसेस में फोकस करने के लिए आउशक सभी चीजें याद नहीं होंगी पहली बार जब किसी को गाड़ी चलाना सीखने का आउसर मिलता है तो इस बात से हर कोई चकित होता है कि सीखने के लिए कितना कुछ है सीखने के बाद हर कोई इसे हलके में ले लेता है और सचेत स्तर पर इसके बारे में सोस्ता तक नहीं इस विशेस्ता को दर्शाने वाला सबसे अच्छा उधारन वे लोग हैं जो शराब के नशे में गाड़ी चलाते हैं कभी भी शायद एसे हजारों लोग हैं जिनके पास पीने के लिए इतना कुछ है कि उन्हें इस बात का कोई अंदाजा नहीं या इस बात की उन्हें कोई जानकारी नहीं है कि पॉइंट A से पॉइंट B तक कैसे पहुँचें यह कल्पना करना मुश्किल है कि यह कैसे संभव है जब तक आप यह नहीं मानते कि driving skill और drive करने की उनकी क्षमता में किसी का belief जागरत चेतना की तुलना में बहुत deep level पर automatic रूप से operate होता है निश्चित रूप से इन नशों में धुत driverों में से कुछ प्रतिसत accident का शिकार हो जाते हैं लेकिन जब आप accidental दर की तुलना शराब के प्रभाव में driving करने वाले लोगों की अनुमानित संख्या से करते हैं तो बहुत अधिक दुरगटनाई नहीं होती है वास्तों में एक नशे में धुत चालक के दुरगटना का कारण बनने की संभावना सबसे अधिक होती है जब वह या तो सोजाता है या फिर किसी चीज के लिए active decision और fast reaction की आवशकता होती है Self Evaluation or Trading यह विशेषता हमारी ट्रेडिंग पर कैसे लागू होती है यह भी काफी गहरी बात है ट्रेडिंग एन्वार्मेंट हमें पैसे इकठे करने की unlimited opportunity का एक sector data देता है लेकिन सिर्फ इस लिए कि पैसा उपलब्द है और हम इसे प्राप्त करने की संभावना को समझ सकते हैं इसका मतलब यह नहीं है कि हम self evolution की unlimited भावना रखते हैं दूसरे शब्दों में हम अपने लिए कितना पैसा चाहते हैं हम कितना अनुभव करते हैं और हम वास्तों में कितना मानते हैं कि हम कितने के लाइक हैं इसके बीच एक बड़ा अंतर हो सकता है हर व्यक्ति में self evolution की भावना होती है इसके आर्थ का वर्णन करने का सबसे आसान तरीका हमारे दोनों सचेत और आवचेतन माइंड के हर active belief को listed करना है जिसमें सफलता और समर्दी के अधिक से अधिक level को collect करने या प्राप्त करने की क्षमता होती है आप यहां अपने negative charge किये गए belief से power के खिलाफ positive charge किये गए belief से power का मिलान करें यदि आपके पास negative charge की तुलना में सफलता और समर्दी के लिए बहस करने वाली अधिक positive charge power है तो आपके पास self evolution की positive भावना है अन्य था आपके पास self evolution की negative भावना है ये विश्वास कैसे एक दूसरे के साथ interact करते हैं इसकी गतिश हिलता लगबग इतनी सरल नहीं है जितनी यहां पर बताई जा रही है वास्तों में यह इतना जटिल हो सकता है कि इसे manage करने और सुलजहने में वर्सों के mental experience लग सकते हैं आपको यह जानने की ज़रूरत है कि किसी भी social environment में बड़ा होना लगबग तब तक असंभाव है जहां negative रूप से थोपेगे belief काम करते हैं इन में से आधिकान self destroy करने वाले belief लंबे समय से बुला दिये गई हैं और वे अब आउचेतन लेवल पर काम करते हैं से यह बेहदासान है संभवत है सबसे आम तरीका यह है कि जब कोई छोटा बच्चा किसी ऐसी गतिविदी में सलंगन होता है जो माता पिता या शिक्षक नहीं चाहते कि वह करे और फिर उससे बच्चा गलती से खुद को घायल कर ले तब इस स्थिति में कई माता पिता बच्चे तक अपनी बात पहुंचाने के लिए इस तरह की स्थिति का जवाब यह कह कर देंगे अगर तुम ऐसा नहीं करते तो यह तुम्हारे साथ नहीं होता या देखो तुमने मेरी बात नहीं मानी और परमेश्वर ने तुमें इसका धंड दिया है इस तरह के बयान देने से या सुनने में समश्या यह है कि बच्चे के लिए भविश्य की हर चोट को इन्ही बयानों से जोडने की क्षमता है और बाद में यह विश्वाश पैदा होता है कि वहे एक अयोग्य व्यक्ति होना चाहिए वहे सफलता, खुशी या प्यार के योग्य नहीं है हम जिस चीज के लिए दोशी महसूस करते हैं वहे हमारे सेल्फ एवलिशन की भावना पर प्रतिकूल प्रभाव डाल सकती है आम तोर पर अपराद गोद एक बुरा व्यक्ति होने से जुड़ा होता है और ज्यादातर लोगों का मानना है कि बुरे लोगों को पुरुषकर्ट करने की बजाए दंडित किया जाना चाहिए कुछ धर्म बज्जों को यह सिखाते हैं कि बहुत सारा पैसा होना इश्वर्य या अध्यात्मिक नहीं है कुछ लोगों का मानना है कि कुछ खास तरीकों से पैसा कमाना गलत है भले ही यह समाज के नजरिये से पूरी तरह से कानूनी और नैतिक हो आपने जो भी सीखा है हो सकता है कि आपको वह याद नहीं हो लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आपने जो सीखा है उसका आप कोई प्रभाव नहीं है जिस तरह से ये अवचेतन सेल्फ डिस्ट्रोई करने वाले बिली हमारे ट्रेडिंग में खुद को प्रकट करते हैं वह आम तोर पर फोकस या एकागरता में चूक के रूप में होता है जिसके परिणाम सोरो किसी भी संख्या में ट्रेडिंग गलतियां होती है जैसे कि बेचने के लिए खरीददारी करना या इसके वीपरीद ध्यान भंग करने वाले विचारों में जो आपको स्क्रीन छोडने के लिए मजबूर करते हैं केवल यह पता लगाने के लिए कि जब आप वापस लोडते हैं तो आप दिन के बड़े ट्रेड से चूक जाते हैं डगलस ने कई ट्रेडर्स के साथ काम किया है जिनोंने कंसिस्टेंटली सक्सेस के विभिन लेवल्स को हासिल किया है लेकिन उनमें यह एक खास बात देखने को मिली थी कि वे एक्विटी हासिल करने में कुछ सिमाओं को तोड़ नहीं सके उन्होंने एक एद्रश है लेकिन बहुत रियल हर्डल की खोज की हर बार जब वे ट्रेडर्स इस हर्डल से टकराते हैं तो उन्हें मार्केट की स्थितियों की परवा किये बिना एक महतवपूर्ण गिरावट का अनुभव होता है हालांकि जब उनसे इस बारे में पूछा गया कि क्या हुआ तो उन्होंने आम तोर पर अपने दुरभग्य के लिए बस उसी किस्मत या मार्केट की एनिस्चिता को जिम्मेदार ठहराया इसमें दिल्चस्प बात यह है कि उन्होंने आम तोर पर कई महिनों तक एक लगातार बढ़ता एक्विटी करव बनाया और गिरावट हमेशा उनके इक्विटी करव में एक ही स्थान पर हुई डगलस इस साइकलोजिकल गठना का वर्णन नेगेटिव सेक्टर में होने के रूप में करते हैं जब वह जोन में होता है तो जादोई रूप से पैसा ट्रेडर के खाते में परवाहित हो सकता है और यहे आसानी से बाहर भी निकल सकता है अगर वहे एक नेगेटिव सेक्टर में है जहां अंसुल जे सेल्फ एविलिशन के मुद्दे रहश्य में तरीके से इन्फॉर्मेशन और बिहेवियर की उसकी धारणा पर कारिय करते हैं डगलस यहां यह नहीं कह रहे हैं कि आपको हर उस बिलिफ को इन्एक्टिव करना होगा जो सेल्फ एविलेशन की आपकी लगातार बढ़ती पोजिटिव भावना के खिलाफ होगा क्योंकि आप एसा नहीं करते हैं लेकिन आपको इस तरह के बिलिफ की प्रेजेंस के बारे में पता होना चाहिए और जब वे खुद को प्रेजेंट करना शुरू करते हैं तो इसकी ख्षति पूर्ती के लिए अपने ट्रेडिंग सिस्टम में कुछ खास कदम उठाएं धन्यवाद हिंदि ओडियोबुक डोट कॉम आपका दिन शुब हो ट्रेडिंग इन दा जोन चैप्टर ग्यारा एक ट्रेडर की तरह सोचना हिंदि ओडियोबुक डोट कॉम यदि आप डगलस को कहते हैं कि ट्रेडिंग को एक लाइन में समझाईए तो डगलस कहते हैं कि यह एक पैटरन रिकोगनेशन नंबर गेम है हम पैटरन की पहचान करने रिस्क को डिफाइन करने और प्रोफिट कमाने के लिए मार्केट एनलिसिस का यूज करते हैं यह बस इतना ही आसान है लेकिन जब हम वास्तों में ट्रेडिंग करते हैं तो यह निश्चित रूप से हमें इतना आसान नहीं लगता है जब आप ट्रेडिंग में सकसेस होने का प्रयास कर रहे होते हैं तब आपको यह शायद सबसे कठिन चीज महसूस होती है ऐसा इसलिए नहीं है कि इसके लिए बुद्धी की आवशकता होती है यह इसके बिल्कुल विप्रित सही है यानि आप जितना ज़्यादा यह सोचते हैं कि आप जानते हैं उतने ही आप कम सकसेस होंगे कभी कभार चाहे आपका एनलिसिस पूरी तरह से सही साबित हो फिर भी ट्रेडिंग इसलिए टफ लगती है क्योंकि आपको जिस बारे में पता नहीं है उस स्थिति में काम करना पड़ता है इस बिना जानने के स्थिति में काम करने के लिए आपको अपनी अपेक्षाओं को ठीक से मैनेज करना होता है अपनी अपेक्षाओं को ठीक से मैनेज करने के लिए आपको अपने mental environment को फिर से और्गनाईज करना चाहिए ताकि आप बिना किसी संदे के पांच fundamental truths में विश्वास कर सकें इस चैप्टर में डगलस आपको एक ट्रेडिंग एकसरसाईज देने जा रहे हैं जो मार्केट के बारे में इन सभी सचाईयों को आपके mental environment में functional लेवल पर integrate करेगा इस प्रोसेस में डगलस आपको एक ट्रेडर के development के तीन स्टेज के बारे में बताती हैं जिसमें पहला स्टेज है mechanical स्टेज इस स्टेज में आप नमबर एक unlimited environment में काम करने के लिए आउशक self-trust यानि आत्मविश्वास बिल्ड करें नमबर दो किसी trading system को perfect तरीके से execute करना सीखें नमबर तीन अपने mind को probability में सोचने के लिए train करें और नमबर चार एक trader के रूप में अपनी consistency में एक मजबूत और अडिक विश्वास पैदा करें एक बार जब आप इस पहली stage को पार कर लेते हैं तो आप trading के subjective stage यानि व्यक्ति परक stage में आगे बढ़ जाते हैं इस stage में आप जो कुछ भी करना चाहते हैं उसे करने के लिए market की गती के nature के बारे में आपने जो कुछ भी सीखा है उसका उप्योग करना शुरू कर देते हैं इस stage में बहुत ज़्यादा freedom है इसलिए आपको सीखना होगा कि पिछले chapter में बताई किसी भी unresolved self evaluation issue की वजह से होने वाली trading गलतियों की निगरानी कैसे करें तीसरी stage है intuitive stage यानि सहज ग्यान युक्त stage सहज रूप से trade करना development का सबसे advanced stage है यह martial art में black belt पाने के बराबर है लेकिन इसमें अंतर यहां आ जाता है कि आप trading में बहुत बार सहज होने की कोशिश नहीं करते हैं क्योंकि intuition spontaneous है यानि अंतर ग्यान सहज है यह rational level पर यानि तर्क संगत स्तर पर हम जो जानते हैं उससे नहीं आता है हमारे mind का rational part किसी एसे source से प्राप्त information के प्रती स्वभाविक रूप से mistrustful यानि एविश्वाशी लगता है जिसे हम नहीं समझते हैं यह महसूस करना कि कुछ होने वाला है यह जानने का एक रूप है जो उस चीज से बहुत अलग है जिसे हम rationally जानते है डगलस ने कई ऐसे ट्रेडर्स के साथ काम किया है जिनके पास अक्सर आगे क्या होने वाला था इसके बारे में बहुत मजबूत सहज ग्यान था यह है तो बस केवल खुद के rational part से सामना करने के लिए जो लगातार action के किसी दूसरे course के लिए तर्क देते थे बेशक अगर उन्होंने अपने अंतरग्यान का पालन किया होता तो उन्हें एक बहुती संतोस जनक परेणाम का अनुभव होता इसके बज़ाए उन्हें जो मिला वहे आम तोर पर बहुत ऐसंतोस जनक था खास कर जब उनकी तुलना उस चीद से की जाती है जिसे वे अन्यता संभव मानते थे डगलस कहते हैं कि आप तब सहज होने का प्रियास कर सकते हैं जब आप अपने सहज आवेगों को प्राप्त करने और उन पर सबसे अनुकूल state of mind बनाने पर काम कर रहे होते हैं ट्रेड के मेकेनिकल स्टेज को विशेश रूप से ट्रेडिंग स्किल जैसे ट्रस्ट, सेल्फ कॉन्फिडेंस और प्रोबेबिलिटी थिंकिंग को बिल्ड करने के लिए डिजाइन किया गया है जो आपको कंसिस्टेंट रिजल्ट क्रियेट करने के लिए मजबूत करेगा डगलस कंसिस्टेंट रिजल्ट को लगातार बढ़ते इक्विटी कर्व के रूप में डिफाइन करते हैं जिसमें केवल मामुली गिरावट होती है जो एंड्स के निचुरल रिजल्ट हैं जो वाकई काम नहीं करते हैं एक पैटर्न खोजने के अलावा जो जीतने वाले ट्रेड की बाधाओं को अपनी फेवर में रखता हो यह लगातार बढ़ती कर्व अचीव करना किसी भी समवेदन सील्टा को सिस्टमेटिकली तरीके से एलिमिनेट करने का एक कारिया है जो आपको फियर, यूफोरिक या स अध्य करते हैं जिसका डगलेस ने इस बुक में वर्नन किया है अपनी गलतियों को दूर करने और सेल्फ एवलेशन की आपकी भावना का विस्तार करने के लिए उन स्किल्स को अपनाने की आवशकता होगी जो सभी नेचर में साइकलोजिकल है सभी स्किल्स साइकलोजिकल ह क्योंकि हर एक अपने प्यूरेस्ट फोर्म में है बस एक बिलीव यानि विश्वास ही तो है याद रखें कि जिन धार्णाओं से हम काम करते हैं वे हमारे स्टेट ओफ माइंड यानि मन की स्थिति को निर्धारित करेंगे और हमारे एक्सपिरियंस को इस तरह से आकार दें कि जो हम पहले से ही सत्य मानते हैं उसे लगातार मजबूत करते हैं एक विश्वास कितना सचा है यह इस बात से निर्धारित किया जा सकता है कि यह हमारे लिए कितने अच्छे से काम करता है यानि यह किस हद तक हमें अपने उदेश्यों को पूरा करने में मदद करता है ट्रेडर हूँ यह भावना एक power के primary source के रूप में कारिय करेगा जो आपके perception, interpretation, expectation और कारियों को उन तरीकों से manage करेगा जो अपने विश्वासों को इस तरह से संतुष्ट करते हैं ताकि आपका objective पूरा हो सके अपने आप में एक प्रभावशाली विश्वास पैदा करना कि मैं एक consistent successful trader हूँ इसमें लगातार सफलता के लिए कई सिधांतों का पालन करने की आवशक्ता होती है इसमें से कुछ सिधांत निसंदे ट्रेड के बारे में आपके द्वारा पहले से अपनाई गई धारनाओं के साथ सीधे conflict में हो सकते हैं यदि आपको लगता है कि ऐसा है तो आपके पास जो कुछ है वह उन धारनाओं का एक best उधारन है जो आपकी इच्छा के साथ सीधे conflict में है किसी एक point पर यदि आपकी यह इच्छा है तो आपको अपने आपको एक consistent winner में बदलने की process में कदम रख पूर्ण तत्व है आपकी बदलने की इच्छा आपके इरादे की सपस्टता और आपकी इच्छा की ताकत अन्ततै इस प्रकिरिया के साथ काम करने के लिए आपको ट्रेड के लिए आपके पास मौजूद किसी अन्यकारण या ओचित्य पर consistency को चूज करना होगा यदि ये स चाहते हैं वह अन्ततै प्रबल होगा अपने आपको उफजरू करें consistency बनाने की process में first step यह देखना है कि आप क्या सोच रहे हैं क्या कह रहे हैं और क्या कर रहे हैं क्योंकि एक trader के रूप में हम जो कुछ भी सोचते हैं कहते हैं या करते हैं उसमें हमारे mental system के विश्वास को push करने में बहुत बड़ा योगदान होता है इसका relevant बनने की process नेचर में psychological है इसलिए यह कोई आस्चरिय की बात नहीं है कि आपको अपनी विभिन psychological process पर ध्यान देना शुरू करना होगा असल में विचार यह है कि आपको अपने स्वम के विचारों शब्दों और कारियों का एक objective monitor बनना सीखना है ट्रेडिंग गलतियां करने से आपकी रक्षा की पहली defense line यह है कि आप अपने आपको इसके बारे में सोचते हुए खुद को पकड़ने और defense की last line यह है कि अपने आपको act में पकड़ना है यदि आप इन process के observer बनने के लिए खुद को प्रतिबत नहीं करते हैं तो आपको आम तोर पर गहरे अफसोस और निराशा की स्थिति की अनुभूती हमेशा experience के बाद आएगी अपने आपको निश्पक्स रूप से देखने का अर्थ है अपने बारे में निर्ने किये बिना इसे करना हो सकता है कि आप मेंसे कुछ लोगों के लिए जीव भावनात्मक दर्द से जोड़ना सीख जाता है और कोई भी भावनात्मक दर्द की स्थिति में रहना पसंद नहीं करता है इसलिए हम आम तोर पर यह स्विकार करने से बचते हैं कि हमने जितना संभव हो सके इसे एक गलती के रूप में define करना सीखा है हमारे दैनिक जीवन म गलतियों का सामना नहीं करने के आम तोर पर उतने विनाशकारी परिणाम नहीं होते हैं यदि हम एक ट्रेडर के रूप में अपनी गलतियों का सामना करने से बचते हैं उधारन के लिए जब डगलस एक फ्लोर ट्रेडर के साथ काम करते थे तो वे जिस एनलोजी का उप्यो की संख्याक से संबंदित है इसलिए उधारण के लिए एक अनुमंद वाले ट्रेडर के लिए पुल बहुत चोड़ा है माल लेजिए यह 20 फिट है 20 फिट चोड़ा एक पुल आपको तुरूटी के लिए बहुत अधिक सेहन सिल्ता की अनुमति देता है इसलिए आपको अपने प्रतेक कदम पर अत्यदिक सावधानी या ध्यान केंदरित करने की आवशक्ता नहीं है फिर भी यदि आप ठोकर खाते हैं और किनारे पर यात्रा कर रही होते हैं तो यह गाटी एक मील गहरी है डगलस का आगे कहना है कि वे नहीं जानते कि कितने लोग बिना रेलिंग वा पर ट्रेडिंग से जुड़े जोखिमों को उठाएंगे निश्चित रूप से एक कॉंट्रेक्ट का ट्रेडर खुद को बहुत नुकसान पहुंचा सकता है यह एक मील उंचे पुल से गिरने से अलग नहीं है इसलिए एक कंट्रेक्ट वाला ट्रेडर खुद को गलतियां गलत अनुमानों या ऐसामाने रूप से हिंसक मार्केट चालों के साथ चिपका रह सकता है जहां वह खुद को गलत साइड में खड़ा पा सकता है दूसरी ओर एक समय में 500 ट्रेजरी बॉंड्स योचर की ओसत स्थिती के साथ डगलस अपने स्वयम के खाते के लिए ट्रेड 31,500 डॉलर परती के बराबर है बेशक टी बॉंड वाइदा बहुत ऐस्थिर हो सकता है और कुछ ही सेकंड में किसी भी दिशा में इस ट्रेड कर सकता है जैसे जैसे ट्रेडर की स्थिती का आकार बढ़ता है हमारे पुल की चोड़ाई कम होती जाती है बड़े बॉंड ट्र के आकार तक संकूचित यानि श्रिंक हो गया है जाहिर है उसे हर कदम पर बेहत संतुलित और बहुत ध्यान के इंद्रित करना होगा जरासी चूक या हवा के जोंके से वहत तार से गिर सकता है जिसका अगला पढ़ाव एक मिल नीचे होगा जब एक ट्रेडर गड़े में हो होता है तो वह चोटी सी गलती या हवा का हलका जोंका एक विचलित करने वाले विचार के बराबर होता है बस इतना ही सिर्फ एक विचार या कुछ और जहां वह खुद को एक या दो सेगंड के लिए भी अपना ध्यान केंद्रित करने देता है व्याकुलता के उस क्षण मे वह है अपने इस्तिति को समाप्त करने के अपने अंतिम अनुकूल आउसर को चूक सकता है। उसे अपने ट्रेड से बाहर निकलने के लिए परियाप्त मात्रा के साथ अगला value लेवन कई टिक्स दूर हो सकता है। जो या तो एक बड़ा नुकसान पैदा कर सकता है, या उसे मारकेट में परियाप्त जीतने वाला ट्रेड वापस देने के लिए मजबूर कर सकता है। यदि लगातार परिणाम उत्पन करना गलतियों को दूर करने का एक कारिय है, तो यह कहना एक खामोशी है कि यदि आप एक गलती को स्विकार नहीं कर सकते हैं, तो आपको अपने उदेश्यों को प्राप्त करने में बड़ी कठिनाई का सामना करना पड़ेगा। जाहिर है यह कुछ एसा है जो बहुत कम लोग कर सकते हैं और यही कारण है इतने कम कंसिस्टेंट वीनर हैं। वास्तों में किसी गलती को स्विकार नहीं करने की प्रवर्ति मानो जाते में इतने व्यापक है कि हम यह मान सकते हैं कि यह मानो सोभाव की एक अंतर नहित डगलस कहते हैं कि उन्हें यह विश्वास नहीं है कि यह कोई मामला है और नहीं उन्हें विश्वास है कि हम गलती करने गलत अनुमान लगाने या एरर के लिए उपहास करने या खुद को कम करके आंकने की क्षमता के साथ पैदा हुए हैं। गलतियां करना जीने का एक अब तक जारी रहेगा जब तक हम उस पॉइंट पर नहीं पहुंच जाते जिस पर नमबर एक हमारे सभी बिलीफ हमारी डिजायर की absolute harmony यानि संपूर्ण समझश्य में हो और नमबर दो हमारे सभी बिलीफ को इस तरह से structure किया गया है कि वे environment के perspective से काम करने वाले के साथ पूरी तरह से संगत में हो जाएं जाहिर है अगर हमारे विश्वास environment के perspective से काम करने के अनुरूप नहीं है तो गलती करने की संभावना बढ़ जाती है हम यह नहीं समझ पाएंगे कि हमारे उदेश्यों के लिए कौन से कदम उठाना उचित होगा इससे भी बद्तर यह होगा कि हम यह महसूस ही नहीं कर पाएंगे कि हम जो चाहते हैं वह हमें मिल भी सकता है दूसरी और गलतियां जो हमारे objective के conflict में हमारी धार्णाओं का outcome है वे हमेशा स्पष्ट नहीं होती है हम जानते हैं कि हमारी चेतना पर सत्य के हमारे वर्जन को व्यक्त करते हुए विरोधी ताक्तों के रूप में कारिय करेंगे और वे ऐसा कई तरीकों से कर सकते हैं इससे यह पता लगाना सबसे कठिन हो जाता है कि एक विचलित करने वाला विचार हमारे focus या concentration के एक momentary lapse यानि चनिक चूक का करण बनता है या एकागरता हो सकता है कि यह इतना महतोपूर्ण नहीं लगता हो लेकिन जैसा कि हमने valley यानि गाटी के उपर बने पुल की तरह जब बहुत कुछ दाओं पर लगा होता है यहां तक कि focused रहने की थोड़ी कम क्शमता के परिनाम सोरू बहेंग कर विनाशकारी गलती हो सकती है यह सिदान्त हर जगय लागू होता है फिर चाहे वह ट्रेडिंग हो, बिजनस हो, स्पोर्ट्स इवेंट हो या फिर कम्प्यूटर प्रोग्रामिंग हो जब हमारा इरादा स्पष्ट हो और किसी विरोधी पावर से बढ़ा हो तब हमारी focused रहने की ख्शमता अधिक हो जाती है और इस बात की संभवना बढ़ जाती है कि हम अपने उदेश्चों को पूरा करेंगे इस से पहले डगलस ने इस विजयी बनोवर्ती को हमारे प्रियासों के positive अपेक्षा के रूप में define किया था यह इस acceptance के साथ था कि हमें जो भी result मिलते हैं वे हमारे development के level के सही reflection है और इससे यह भी समझने में help मिलती है कि और बहतर करने के लिए हमें क्या सीखने की आवशकता है जो चीजें consistently great athlete हो और performer को बाकी सभी से अलग करती है वह है गलती करने के डर के बारे में उनके अंदर की निर्भेता उनके इस निर्भेता का कारण यह है कि जब वे गलती करते हैं तो उनके पास खुद को कम करके आँखने का कोई कारण नहीं होता है जिसका आर्थ है कि उनके पास negative charged power का storage नहीं है जो हमेशा इस बात के इंतजार में रहता है कि आप कब गलती करें और कब आपको वह मानसिक रूप से जखड़ ले स्वम की आलोचना किये बिना अपनी गलतीयों से सीख कर शिख्रता से आगे बढ़ने की इस uncommon capacity यानि ऐसा मन्य क्षमता का क्या कारण है इसे शायद हम इस तरह से भी explain कर सकते हैं कि वे बेहद ऐसा मन्य माता पिता, शिक्षकों और परशिक्षकों के साथ बढ़े हुए जिनोंने अपने शब्दों और उधारनों से उन्हे सच्चे प्यार, स्नेव और स्विकरती के साथ अपने गलत अनुभवों और गलतीयों को ठीक करना सिखाया डगलस कहते हैं कि कुछ लोग इसका कारण बेहद ऐसा मन्य कंडिशन इसलिए मानते हैं क्योंकि हम में से कई लोग इससे बिलकुल विपरित अनुभव के साथ बढ़े हुए हैं हमें क्रोध, अधिर्ता और स्विकरती के एक स्पष्ट कमी के साथ अपने गलतियों या गलत अनुमानों को ठीक करना सिखाया गया था क्या यह संभव है कि महान एथिलेटों के लिए गलतियों के संबंद में उनके पिछले सकारात्मक अनुभव ने उन्हें यह विश्वास प्राप्त करने के लिए प्रेरित किया कि गलतियां केवल उस मार्ग की और इशारा करती है जहां उन्हें अपने विकास और सुधार के प्रियासों पर ध्यान केंदरित करने की आवशकता है इस तरह की धारना के साथ नकारात्मक रूप से चार्ज की गई पावर का कोई सोर्स अवेलेबल नहीं है और इसके फल्सोरूप आत्मनिंदा करने वाले विचारों का कोई भी सोर्स अवेलेबल नहीं है हालांकि हम में से बाकी जो हमारे कारियों के लिए नकारात्मक प्रतिकिरियाओं की अधिकता का अनुभव करते हुए बड़े हुए हैं स्वभाविक रूप से हम भी अपनी गलतियों के बारे में इस तरह से विश्वास रखते हैं कि नमबर एक गलतियां करने से हर कीमत पर बचा जाना चाहिए नमबर दो अगर मैं गलती करता हूँ तो मेरे साथ भी कुछ गलत अवश्य होना चाहिए नमबर तीन मुझे इसके बदले में दंड अवश्य होना चाहिए या नमबर चार अगर मैं गलती करता हूँ तो मुझसे बुरा व्यक्ति दूसरा कोई नहीं है याद रखें कि प्रतेक विचार, शब्द और कारिय हमारे अपने बारे में किसी ने किसी विश्वास को पुष्ट करते हैं यदि हम अपनी बार बार नकार आत्मक आत्म अलोचना करते हैं तब हमें आउचेतन रूप से अपने बारे में यह विश्वास होने लगेगा कि मैं हर गलती के लिए जिम्मेदार हूँ, मुझे इसकी सजा मिलनी ही चाहिए, तो वह विश्वास स्वते ही हमारे विचारों में स्वयम को व्यक्त करने का एक तरीका खोज लेगा, जिससे हम ड विवहार करने के लिए प्रेरित करता है, जो स्पस्टर रूप से हमारे सेल्फ डिस्टर्बैंस का कारण बन जाता है, यदि आप कंसिस्टेंट वीनर बनने जा रहे हैं, तो गलतियों को उस तरह से नकारात्मक रूप से चार्ज किये गए, सोर्स के रूप में मौजूद नहीं हो सकती, जैसे वे अधिकांस लोगों द्वारा समझी जाती है, आपको कुछ हाद तक खुद पर नजर रखने में सक्षम होना चाहिए, और अगर आप गलती करते हैं, तो इस से अपने भावनात्मक दर्द का अनुभव करने पर इसका असर स्पस्ट रूप से दिखे यदि यह क्षमता आप में मौझूद है, तो आपके पास दो विकल्प होंगे, पहला है, आपके गलती करने का क्या मतलब है, इसके बारे में सकारात्मक रूप से चार्ज किये गए अवधारनाओं के एक नए सेट को पाने पर काम कर सकते हैं, साथ ही किसी भी नकारात्मक च और नमबर दो, यदि आपको यह पहली गलती सही नहीं लगती है, तो आप अपने ट्रेडिंग सिस्टम को बनाने के तरीके से गलतियों की संभावना की भरपाई कर सकते हैं, इसका मतलब यह है कि यदि आप ट्रेडिंग करने जा रहे हैं और खुद की निगरानी नहीं कर लेकिन साथ ही आप कंसिस्टेंट रेजल्ट भी चाहते हैं, तो विशेश रूप से मेकेनिकल स्टेप से ट्रेड करने से दूवी धा का समाधान होगा, लेकिन गलतियों से जुड़ी नकारात्मत चार्ज पावर से छुटकारा पाने के बाद अपने आपको मोनिटर करना सी जिसका आर्थ है कि आपको पहले एक स्पष्ट उदेश्य को ध्यान में रखना होगा, जब आप अपने उदेश्य के बारे में स्पष्ट हों, तो बस अपना ध्यान आप सोचते हुए, कहते हुए या करते हुए उस और लगाना शुरू करें, जब आप यह महसूस करें कि आप अपने उदेश्य पर ध्यान केंदरित नहीं कर रहे हैं, तब आप जो हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, उसके अनुरूप अपने उदेश्य को पूरा करें, अपने विचारों, शब्दों या कारियों को इस तरह से रिडारेक्ट करना चुनें, आप जितना अधिक द पूदेश्यों के अनुरूप होगा, सेल्फ कॉन्फिडेंस का रोल, डगलस के अनुसार सेल्फ कॉन्फिडेंस को एक मेंटल टेकनिक के रूप में डिफाइन किया जा सकता है, जब वहल लक्षय या इच्छा हमारे मेंटल इन्वर्मेंट के किसी अन्य विश्वास के साथ कन्फिलिक्ट में हो तो हमारा ध्यान अपने लक्षय या इच्छा की वस्तू पर से रीडाइरेक्ट हो जाता है, इस परिभाशा के अनुसार आत्म अनुशाशन एक नई मानसिक रूपरेखा बनाने की तकनिक है, यह कोई व्यक्ति परक विशेष्टा नहीं है क्योंकि लो नहीं है, हालांकि परसनल ट्रांस्फोर्मेशन की प्रोसेस में उप्योग की जाने वाली टेक्निक के रूप में कोई भी आत्म अनुशाशन का उप्योग करना चुन सकता है, यहां बुक में डगलस ने अपने जीवन का एक उधारन दिया है, जो इस टकनिक के काम करने की अ जाद नहीं है कि इसके पीछे उनकी अंतर नहित प्रेणा क्या थी, शिवाए इसके कि उन्होंने पिछले आठ वर्सों तक एक बहुती निश्करिय जीवन सहली में बिताए थे, वे किसी भी खेल या शोक में शामिल नहीं थे, वैसे देखा जाए तो टेलिविजन देखने को शोक नहीं कह सकते, वे पहले हाइ स्कूल और कालेजों के खेलों में बहुत सक्रिय थे, खासकर आइस होके में, हलांकि कालेज से बाहर होते ही, उनकी जिन्दगी उस तरह से सामने आ रही थी, जो उनकी उमिदों से बहुत अलग थी, यहें उनकी पसंद का नहीं था, ले तो वे गंभीर रूप से उदास थे, लेकिन उन्हें यकिन नहीं हो रहा था, कि उन्हें अचानक फिर से एक धावक बनने के लिए किसने प्रेरित किया, या एसा हो सकता है कि उनकी इस रूची को किसी टीवी कारिकरम ने जगाया हो, लेकिन उन्हें अच्छे से याद है कि यह प्रेर्णा क्रिया बेहत मजबूत थी, इसलिए वे बाहर गए और अपने लिए रनिंग शूज खरीदे, उन्हें पहना और दोडने के लिए बाहर निकल गए, इस दोरान जो पहली चीज उन्होंने खोजी, वह यह थी कि वे यह भी नहीं कर सकते थे, क्योंकि उन्हें मुश्किल से 50 या 60 गज से ज्यादा दोडने की शारिरिक शमता नहीं बचे थी, उन्हें इसका एहसास तब नहीं था, और नहीं उन्हें कभी विश्वाश होगा कि वे इतने आउट आप साइज थे, कि वे सोगस भी नहीं दोड सकते थे, यह एह एहसास इतना निराशा जन अगली बार दोडने का प्रियास किया, तो वे अभी भी पचास या 60 गज से अधिक नहीं दोड सके, अगले दिन फिर से कोशिस की, जाहिर है रजल्ट वही रहा, अब वे अपनी बिगरती, शारिरिक स्थिति से इतना निराश हो गए, कि वे फिर चार महिने तक नहीं दोड समय इतनी तेजी से भी था, कि अब वर्स 1979 का बसंद आ चुका था, वे एक बार फिर से एक धावक बनने के लिए द्रड संकल्पित हुए, लेकिन साथ ही अपने प्रगती की कमी से बहुत निराश हुए, जब वे अपने दूविधा पर विचार कर रहे थे, तो उन्हें बहुत अच्छी बात थी, लेकिन इसका क्या मतलब था, वे वास्तों में इसका उत्तर नहीं जानते थे, यह बहुत ऐस्पष्ट था, उन्हें इसके लिए कुछ और ठोस करना था, इसलिए उन्होंने फैसला किया, कि वे गर्मियों के अंत तक पांच मील दोड़ने में शक ख्षम हो सकते हैं, उन्हें बहुत उत्सा पैदा हुआ, उत्सा के इस बड़े हुए लेवल ने उन्हें उस सप्ता चार बार दोड़ने के लिए प्रयाप्त प्रोच साहन दिया, इस पहले सप्ता के अंत में उन्हें यह जानकर वास्तों में आस्चरिय हुआ, कि थोड़े इसी एक्सरसाइज भी उनकी सहन पावर और हर बार थोड़ा आगे दोड़ने की क्षमता में सुधार करता है, इसने और भी अधिक उत्सा पैदा किया, इसलिए वे बाहर गए और एक स्टोप वाच्च और एक खाली डायरी खरीद लाए, जिसका उन्होंने रनिंग डायरी के रूप में प्रियोग किया, उन्होंने दो मील का एक कोर्स अस्थापित किया और हर थर्ड मील को चिनित किया, डायरी में उन्होंने डेट, अपनी दूरी, अपना समय और हर बार दोड़ने पर शारेरिक रूप से कैसा महसूस किया, उसे रिकोड किया, अब उन्हें लग कि वे अपने पांच मिल के अपने टारगेट पर ठीक हैं जब तक कि वे सच्मुच अपने अगली समझाओं से उलज नहीं जाते इस मामले में उनके सबसे बड़े परस पर विरोधी और विचलित करने वाले विचार यह थे कि हर बार जब उन्होंने यह तै कि वे रनिंग करना चाहते हैं तो उनकी चेतना में बाड़ा गई वे इसे नहीं करने के कारणों की संख्या और स्पीड पर आश्रिय चकित थे उनके मन में इस तरह के विचाराने लगते थे नमबर एक मेरा रूम गर्म है लेकिन बाहर बहुत ठंड है नमबर दो ऐसा लगता है कि बाहर बारिश होने वाली है नमबर तीन पिछली बार की दोड़ से मैं अभी भी थोड़ा थका हुआ हूँ भले ही यह दोड़ तीन दिन पहले थी नमबर चार मुझे पता है कि कोई और यह नहीं कर रहा है नमबर पांच या जो सबसे प्रसलित है जैसे कि यह टीवी प्रोग्राम खत्म हो जाएगा फिर मैं दोड़ने निकल जाऊँगा जो कभी खत्म नहीं हुआ डगलस जो हासिल करने की कोशिश कर रहे थे उस पर अपने सचेत ध्यान को री डारेक्ट करने के अलावा उन्हें इस परस पर विरोधी मानसिक पावर से निपटने का कोई और तरीका नहीं पता था वे वास्तों में गर्मियों के अंत तक पांच मिल तक पहुँचना चाहते थे उन्होंने पाया कि कभी-कभी उनकी इच्छा उनके इस संगर से अधिक प्रबल हो जाती है जिसके कारण वे अपनी रनिंग वाले जूते पहनने में कामियाब रहे उन्होंने बाहर कदम रखा और दोड़ना शुरू कर दिया हालांकि कई बार उनके परसपर विरोधी और ध्यान भंग करने वाले विचारों ने उन्हें शान्त रखा वास्तों में शुरुवाती स्टेप्स में उनका अनुमान था कि वन थर्ड बार वे परसपर विरोधी पावर को पार करने में ऐसमर्थ रहे अब उनके सामने अगली समश्या यह है थी कि जब उन्होंने उस पॉइंट तक पहुंचना शुरू किया जहां वे एक मील दोड़ने में सक्षम थे तो वे अपने आप से इतना रोमान्चित हो उटे थे कि उनके साथ ऐसा हुआ कि उन्हें पांच मील तक पहुंचने के लिए एक एक्स्ट्रा सिस्टम की आवशक्ता पढ़ने वाली थी इस पर उन्होंने तर्क दिया कि एक बार जब वे उस मुकाम पर पहुंच गए नियम बनाया आप इसे पांच मील का नियम भी कह सकते हैं यह रूल यह था कि अगर वे अपने दोडने के जूते लाने में काम्याव रही और सभी परस पर विरोधी विचारों के बावजूद उन्हें कुछ करने के इच्छा रही तो उन्होंने पिछली बार दोडने की तुलना में कम से कम एक कदम आगे चलने के लिए खुद को परतिबद किया यदि वे एक कदम से अधिक आगे दोडे तो ठीक परन्तु यह एक कदम से कम नहीं हो सकता चाहे कुछ भी हो जाए उन्होंने कभी भी इस नियम को भंग नहीं किया और गर्मियों के अंत तक उन्होंने इसे पांच मिल तक बना दिया लेकिन फिर उनके पास पहुंचने से पहले वास्तों में कुछ दिल्चस्प और पूरी तरह से ऐ प्रत्यासित गटित हुआ जैसे जैसे वे अपने पांच मिल के उद्श्या को पूरा करने के करीब पहुंचे दीरे दीरे परस पर विरोधी विचार हवा होने लगे और आखिरकार वे बिलकुल साफ हो गए थे उस समय उन्होंने पाया कि अगर वे दोड़ना चाहते थे तो वे बिना किसी मानसिक प्रतिरोध, संघर्स या प्रतिसपर्दी विचारों के एसा करने के लिए पूरी तरह से सुतंतर थे यह देखते हुए कि यह कितना बड़ा संघर्स था वे चकित थे इसका रजल्ट यह है रहा कि वे अगले सोला वर्सों तक बहुत नियमित रूप से दोड़ते रहे लेकिन वे अब इतना नहीं दोड़ते क्योंकि पांच साल पहले उन्होंने फिर से आई सहोकी खेलना शुरू करने का फैसला कर लिया था होकी वास्तों में एक अत्यंत कठिन खेल है कभी कभी वे इसे सब्ता में चार बार भी खेल लेते हैं अब यदि आप इन अनुभवों को अपनाते हैं और उन्हें बिलीव के नेचर के बारे में अब हम जो समझते हैं उसके संदर्ब में सोचते हैं तो हम कई अउलोकन कर सकते हैं जैसे नमबर एक शुरू में धावक बनने की उनकी इच्छा का उनके मानसिक तंतर में समर्थन का कोई आधार नहीं था दूसरे शब्दों में उनकी इच्छा के अनुरूप पावर का कोई अन्य सोर्स नहीं था और नमबर दो उस समर्थन को बनाने के लिए उन्हें वास् याद रखें कि हम जो कुछ भी सोचते हैं, कहते हैं या करते हैं, वह हमारे मानसिक तंत्र में कुछ विश्वास के लिए पावर का योगदान देता है। हर बार जब उन्होंने एक परस्पर विरोधि विचार का आनुभव किया और अपने उदेश्य पर सफलता पूर्वक ध्यान के अंदरित करने में सफल हो गए, तो उन्हें अपने दोडने वाले जूते और दर्वाजे से बाहर निकलने के लिए परियाप्त द्रड विश्वा के साथ उन्होंने इस विश्वास में एक पावर जोड़ दी कि मैं एक धावक हूँ और उतना ही महतोपोर्ज उन्होंने अंजाने में उन सभी धारणाओं से पावर को दूर कर लिया था जो अन्यता बहस करने वाले थे, वे अंजाने में ही कहते हैं कि क्योंकि विभिन तक किरिया की अंतर नहित गती शिलता को नहीं समझ पाई थे, जिससे वे गुजर रहे थे, इसलिए इस तरह की तकलिफों का लाव उठाने के लिए उनके साथ ऐसा नहीं होता अब यहां डगलस सहस्ता से, यानि अपने मानचिक द्रिष्टिकोंड से खुद को एक धावक के रूप में व्यक्त कर सकते हैं क्योंकि मैं एक धावक हूँ, यह उर्जावान आवधारना अब उनकी पहचान का एक कार्यशिल हिस्सा हो चुकी है जब उन्होंने पहली बार शुरुवात की, तो उन्हें दोडने के बारे में कई परसपर विरोधी विश्वास महसूस हुए जिसके परिणाम सोरुप, उन्हें इनसे निपटने के लिए आत्म अनुशाशन की तकनीक की आवशकता थी अब उन्हें आत्मा अनुशाशन की आवशकता नहीं है, क्योंकि वे अब उनसे अच्छे से निपटना सीख चुके हैं जब हमारे बिलीफ्स, हमारे लक्षों या इच्छाओं के साथ पूरी तरह से जुड़ जाते हैं, तो परस्पर विरोधी पावर का कोई सोर्स नहीं होता है यदि परस्पर विरोधी पावर का कोई सोर्स नहीं है, तो विचलित करने वाले विजारों, बहानों, युक्तिकरण, ओचित्य या गलतियों का कोई सोर्स नहीं है नमबर चार, धारणाओं को बदला जा सकता है और यदि एक विश्वास को बदलना संभव है तो किसी भी विश्वास को बदलना संभव है यदि आप समझते हैं कि आप वास्तों में उन्हें नहीं बदल रहे हैं लेकिन केवल पावर को एक अवधारना से दूसरी अवधारना में ट्रांसफर कर रहे हैं यह चेंज के लिए लक्षित विश्वास का रूप बरकरार रखता है इसलिए आपके मेंटल सिस्टम में दो पूरी तरह से विरोधाबासी विश्वास एक साथ मुझूद हो सकते हैं लेकिन अगर आपने एक विश्वास से पावर खिंची है और दूसरे को पूरी तरह से सक्रिय किया है तो कारियात्मक दृष्टि कोण से कोई विरोधाबास मुझूद नहीं है केवल यह है विश्वास कि पावर आपके मन की स्थिती है आपकी धारना और सूचना की व्यक्या और आपके व्यभार पर एक बल के रूप में कारिया करने की ख्षमता रखती है अब ट्रेड का एकमात्र उदिश्य है अपने आपको कंसिस्टेंट विनिंग ट्रेडर में बदलना है यदि अपने मानसिक वातावर्ण में कुछ ऐसा है जो इस विश्वास के निर्मान के सिधांतों के वीपरीट है कि मैं एक कंसिस्टेंट सक्सेस्पूल ट्रेडर हूँ तो आपको इन सिधांतों को एक प्रभावी कारियशील भाग के रूप में इंटिग्रेट करने के लिए आत्मानुशाषन की तखनीक को नियोजित करने के आवशक्ता होगी जो आपकी पहचान बनेगी एक बार जब सिधां आप कोन हैं बन जाते हैं तो आपको आत्म विश्वास की आवशक्ता नहीं होगी क्योंकि रेलेवेंट होने की प्रकिरिया सरल हो जाएगी याद रखें कंसिस्टेंसी जीतने वाले ट्रेड को करने की क्षमता के समान नहीं है यह कोई स्किल नहीं है आपको बस सही अनुमान लगाना है जो यह अनुमान लगाने से अलग नहीं है कि एक सिक्का उछलने का नतीज़ा क्या होगा जबकि स्थिर्टा मन की एक स्थिती है जो एक बार हासिल हो जाने पर आपको किसी अन्य तरीके से होने के अनुमती नहीं देगी आपको कंसिस्टेंट बने रहने की कोशिश नहीं करनी पड़ेगी क्योंकि यह आपकी पहचान का एक स्वभाविक कारिया होगा वास्तों में यदि आपको प्रियास करना है तो यह इस बात का संकेत है कि आपके लगातार सफलता के सिधान्तों को प्रभावी एसंबंद धार्णाओं के रूप में पूरी तरह से इंटिग्रेट नहीं किया है उधारन के लिए आपने रिस्क को पूर्व निर्धारित करना संगत होने की प्रिकिरिया में एक कदम है यदि यह आपके रिस्क को पूर्व निर्धारित करने के लिए कोई विशेश प्रियास करता है यदि आपको सचेत रूप से इसे करने के लिए खुद को याद दिलाना है यदि आप किसी भी परस पर विरोधी विचारों का आनुभव करते हैं या यदि आप खुद को एक ट्रेड में पाते हैं जहां आपने अपने रिस्क को पहले से डिफाइन नहीं किया है तो यह सिध्धान्त आपकी पहचान का प्रमुक कारियसेल हिस्सा नहीं है और यह आप कौन है नहीं है यदि ऐसा होता तो यह आपके लिए भी नहीं होता कि आप अपने जोखिम को पूरो निर्धारित नहीं करें यदि और जब विचार के सभी सोर्स निस्करिय कर दिये गए हो तो अब आपके लिए किसी अन्य तरीके से होने की कोई संभावना नहीं है एक बार जो संगर्स था वह लगवग सहज हो जाएगा उस समय यह अन्य लोगों को लग सकता है कि आप इतने अनुशाशित हैं लेकिन वास्तों में यह हैं कि आप बिलकुल अनुशाशित नहीं है आप बस धारनाओं के एक अलग सेट से काम कर रहे हैं जो आपको इस तरह से व्यभार करने के लिए मजबूर करता है जो आपके इच्छाओं, लक्षों और उदेश्यों के अनुरूप हो कंसिस्टेंसी में विश्वास पैदा करना यह विश्वास पैदा करना कि मैं एक कंसिस्टेंट वीनर हूँ प्रात्मिक उदेश्य है लेकिन डगलस के इरादे की तरह एक दावक बनने के लिए इसे स्टेब बाइ स्टेब परकिरिया में तोड़े बिना इसे लागू करना बहुत मुश्किल साबित होने माला है तो लेखक यह जो करने जा रहे है वह इस विश्वास को उसके सबसे छोटे निश्क्रिये भाव में तोड़ देगा और फिर आपको प्रतेग भाग को एक प्रमुक विश्वास के रूप में इंटीग्रेट करने की योजना देगा मैं लगातार विजेता क्यों हूँ? मैं कंसिस्टेंट वीनर हूँ क्योंकि नमबर एक मैं वस्तु निश्ट रूप से अपने किनारों की पहचान करता हूँ नमबर दो मैं प्रतेग ट्रेड के जोखिम को पूरो निर्धारित करता हूँ नमबर तीन मैं पूरी तरह से जोखिम को स्विकार करता हूँ या मैं ट्रेड को छोड़ने के लिए तयार हूँ नमबर चार, मैं बिना किसी हिच की चाहट के अपने किनारों पर कारिय करता हूँ नमबर पांच, मैं खुद बुगतान करता हूँ क्योंकि मार्केट मुझे पैसा उकलब्द कराता है नमबर चै, मैं गलतियां करने के लिए अपने संवेदन सीलता की लगातार निगरानी करता हूँ और नमबर साथ, मैं निरंतर सभलता के लिए सिधानतों की परम आवशकता को समझता हूँ और इसलिए मैं उनका कभी उलंगन नहीं करता ये मान्यताएं संगती के साथ सिधानत हैं कारियात्मक स्तर पर उन सिधानतों को अपने मानसिक प्रनाली में इंटिग्रेट करने के लिए आवशक है कि आप जान बूज कर उन अनुभवों की एक सिरीज बनाएं जो उनके अनुरूप हो कंसिस्टेंसी का पहला सिधानत यह विश्वास है कि मैं वस्तू निष्ट रूप से अपने किनारों की पहचान करता हूँ यानि मैं अबजेक्टिव रूप से अपने एज की पहचान करता हूँ यहां मुख्य शब्द अबजेक्टिव है अब्जेक्टिव होने का मतलब है कि किसी भी मार्केट की जानकारी को दर्दनाक या उदेश्यपूर्ण दृष्टिकोंड से डिफाइन करने, व्याख्या करने और समझने की कोई ख्षमता नहीं है वस्तु निष्ट होने का तरीका उन बिलीफ से बाहर निकलना है जो आपकी अपेक्षाओं को ततस्त रखते हैं और हमेशा अग्यात शक्तियों को ध्यान में रखते हैं याद रखें आपको अपने दिमाग को विशेश रूप से उदेश्य पूर्ण होने और नाव मॉमेट अपॉर्चिनिटी फ्लो में केंद्रित रखने के लिए परशिक्षित करना होगा इस तरह से सोचने के लिए हमारे दिमाग सोभाविक रूप से ट्रेंड नहीं है इसलिए कि objective प्रवेक्षक होने के लिए आपको मार्केट के दृष्टिकोन से सोचना सीखना होगा मार्केट के नजरिये से वेल्यू मोमेंट पर कारवाई करने के लिए हमेशा अग्याब ताक्तें इंतजार कर रही है इसलिए मार्केट के दरिश्टिकोन से एवरी मोमेंट वास्तों में यूनिक है भले ही वह क्षन ठीक उसी तरह दिख, द्वनी या महसूस हो सकता है जैसे आपके मेमरी बेंक में किसी क्षन लोगिन किया गया हो जिस पल आप या तो निर्ने लेते हैं या मान लेते हैं कि आपको पता है कि आगे क्या होने वाला है आप स्वते ही सही होने की अपेक्षा करेंगे हालांकि आप जो जानते हैं कम से कम सोच के तर्ग संगत लेवल पर केवल आपके युनिक अतीत को ध्यान में रखा जा सकता है जिसका मार्केट के दृष्टिकोंड से वास्तों में क्या हो रहा है इसका कोई संबन नहीं हो सकता है उस समय कोई भी मार्केट जानकारी जो आपकी अपेक्षा के अनुरूप नहीं है उसे डिफाइन और दर्दनाक रूप से उसकी व्याख्या करने की ख्षमता है दर्द का अनुभव करने से बचने के लिए आपका दिमाग सचेत और आउचेतन दर्द निवारक तंत्र दोनों के साथ ओटोमेटिक रूप से च्षति पूर्ति करेगा जो आप उमीद करते हैं कि मार्केट की पेशकस के बीच किसी भी अंतर के लिए आप जो अनुभव करेंगे उसे आम तोर पर ब्रहम के रूप में जाना जाता है ब्रहम की स्तिती में आप ने तो उदेशयपूर्ण है और ने ही नाव मोमेंट के अपोर्चुनिटी फ्लो से जुड़े हैं इसके बजाए आप अभी टिपिकल ट्रेडिंग एरर के लिए अतिस समवेदन सील हो जाते हैं और जिजगते हुए जंपिंग करते हुए अपने रिस्क को प्री डिफाइन नहीं करते हैं आप तो अपने रिस्क को इस तरह से डिफाइन करते हैं जिसमें आप लोस को एकसेप्ट ही नहीं करते जिससे एक जीतने वाले ट्रेड को भी आप एक बड़े हारे हुए ट्रेड में बदल लेते हैं जो एक विनिंग ट्रेड से प्रोफिट नए उठाते हुए इसे लोस में बदलना स्टोप क्लोजर को अपने एंट्री पोइंट के करीब ले जाना ट्रेडिंग बंद करना और मार्केट ट्रेड को अपने पक्ष में होने का इंतजार करते हुए देखते रहेना इसके लक्षन है मार्केट के बारे में पांच फंडामेंटल टूथ आपकी अपेक्षाओं को स्टैबल रखेंगे आपके दिमाग को अपने पास्ट से प्रेजेंट को अलग करके नाव मोमेंट फ्लो में फोकस करेंगे और ट्रेडिंग एरर को करने की आपकी ख्यमता को स्माप्त कर देंगे जब आप ट्रेडिंग गलतियां करना बंद कर देते हैं तो आप खुद पर बरोसा करना शुरू कर देते हैं जैसे जैसे आपका self-trust बढ़ेगा वैसे वैसे आपके आत्म विश्वास की भावना भी बढ़ेगी आपका आत्म विश्वास जितना अधिक होगा आपके ट्रेडों को execute करना उतना ही आसान होगा ये पांच fundamental truth आप में एक ऐसे state of mind को develop करेंगे जिसमें आप वास्तों में ट्रेड के risk को accept करना शुरू कर देते हैं जब आप वास्तों में risk को accept करते हैं तो आप किसी भी outcome के piece में रहेंगे जब आप किसी भी outcome को सहस्ता से accept करते हैं तो आप carefree objective state of mind की स्थिति का अनुभाव करेंगे ज़हां आप किसी भी now moment पर market जो कुछ भी आपको अपने perspective से present कर रही है उस पर विचार करने और कारिय करने के लिए आप खुद को present रखते हैं आपका पहला objective अपने आपको इस एक dominant belief के रूप में integrate करना है कि मैं निश्पक्स रूप से अपने edge की पहचान करता हूँ लेकिन अब चुनोती यह है कि आप वहां कैसे पहुंचें आप अपने आपको एक ऐसे विक्ति में कैसे बदलेंगे जो consistent market के perspective में सोच सकता है यह transformation की process आपके desire और आपके desire की वस्तू पर refocus करने की इच्छा से शुरू होती है और आप यह तो जानते हैं कि इच्छा सकती यानि desire एक power है इसका किसी भी चीज से मेल खाना या सहमत होना कोई जुरूरी नहीं है जिसे आप वर्तमान में trade के nature के बारे में सच मानते हैं एक specific objective पर पूरी तरह से focused clear desire एक बहुती powerful tool है आप अपने इच्छा के बलका उप्योग अपनी पहचान के लिए एक बिलकुल नया वर्जन या dimension बनाने के लिए कर सकते हैं फिर चाहे आप दो या दो से अधिक परस पर विरोधी दहरनाओं के बीच power को shift करना या अपनी यादों के संदर्व में नकारात्मक से सकारात्मक में बदलें डगलस को पूरा यकीन है कि आप अपना मन बना ले कहावत से अवश्य परिचित होंगे जिसका आर्थ यह है कि हम वास्तों में इतनी स्पष्टता और द्रडविश्वास के साथ यह तै करते हैं कि हम क्या चाहते हैं यदि हमारे संकल्प के पीछे परियाप्त पावर है तो हम अपने mental structure में लगबग तुरंत ही एक बड़े बदलाव का अनुभव करेंगे हमारे internal conflict को inactive करना समय का function नहीं है यह तो एक function focused desire है वहाँ पहुँचने के लिए आपको जितना संभव हो उतना द्रडविश्वास और स्पष्टता के साथ अपना मन बनाना चाहिए कि किसी भी चीज से अधिक आप अपने trade से स्थिरता चाहते हैं यह आवशक है क्योंकि यदि आप आधिकांस trader की तरह हैं तो आप बहुत ही दुर्जय कन्फिलिक्ट फोर्च के खिलाप होने जा रहे हैं उधारन के लिए यदि आप उत्सा से उपर उठने के लिए अपने परिवार और दोस्तों को प्रभावित करने के लिए एक हीरो बनने के लिए रेंडम रिवार्ड की लट को पूरा करने के लिए या फिर अपनी भविश्यवाणियों के बारे में सही होने के लिए ट्रेड कर रहे हैं तो आप पाएंगे कि इन अन्य प्रेणाओं का बल ने केवल एक बाधा के रूप में करिये करेगा बलकि आपको ट्रेडिंग एक्सरसाइज करने में बहुत मुश्किल देने वाला साबित होने वाला है और यह इतना मुश्किल हो सकता है कि आप बिल्कुल भी एक्सरसाइज ने करें जब तक आप इसे बदलना नहीं चाहते तब दक इन दोनों धार्णाओं के बीच पावर का इंबैलेंस ठीक वैसा ही रहेगा जैसा कि किसी भी आम ट्रेडर के पूरे जीवन में रहता है इस ट्रांसपर प्रोसेस को शुरू करने के लिए आपको इतनी अधिक निरंतरता चाहनी होगी कि आप ट्रेड के किसी अन्य सभी कारणों, प्रेर्णाओं या एजेंडे को छोड़ने के लिए तयार हो जाएं जो कि स्थिर्ता बनाने वाले बिलिफ को इंटीग्रेट करने की प्रोसेस के अनुरूप नहीं है यदि आप इस प्रकिरिया को अपने लिए कारगर बनाने जा रहे हैं तो एक स्पष्ट तिवर इच्छा पर परम शर्त है यहां डगलस आपके लिए एक एकसरसाइज बता रहे है जो है एक कैसिनो की तरह ट्रेड और बढ़त सीखना इस एकसरसाइज का उदेश है अपने आपको यह विश्वास दिलाना है कि ट्रेडिंग केवल संभावनाओ यानि संख्याओं का एक सरल खेल है जो स्लोट मशिन के हैंडल को खीचने से बहुत ज्यादा अलग नहीं है माइक्रो लेवल पर अलग-अलग एज के रिजल्ट्स केवल स्वतन तरगठनाई है जो एक दूसरे के संभन्द में रेंडम है मैक्रो लेवल पर ट्रेडों की एक सीरीज के आउटकम कंसिस्टेंट रिजल्ट देंगे यहाँ Probabilities Perspective का मतलब है कि आप एक स्लोट मशीन खेलने वाले व्यक्ति होने के बजाई एक ट्रेडर के रूप में आप कैसी नो हो सकते हैं यदि नमबर एक आपके पास एक बढ़त है जो वास्तों में आपके पक्ष में सफलता की संभवना रखती है नमबर दो आप उची तरीके से ट्रेड करने के बारे में सोच सकते हैं तथा नमबर तीन आप ट्रेडों की एक सीरीज में वहे सब कुछ कर सकते हैं जो आपको करने की आवशकता है फिर कैसीनों की तरह आप खेल के मालिक होंगे और एक कंसिस्टेंट वीनर होंगे एकसरसाइज की शुरुवात करें एक मार्केट चुने ट्रेड के लिए एक एक्टिव कारोबार किया गया स्टोक या फ्यूचर कॉन्ट्रेक्ट यानि वाइदा अनुबंध चुने यहां इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह क्या है जब तक यह लिक्विड है और आप प्रती ट्रेड कम से कम तीन सो शेरों या तीन वाइदा अनुबंधों के ट्रेड के लिए मार्जिन आवशक्ताओं को अफोर्ड कर सकते हैं मार्केट वैरियेबल का एक सेट चुने जो एक एज को डिफाइन करता है यह कोई भी ट्रेडिंग सिस्टम हो सकता है जो आप चाहते हैं आपके द्वारा चुना गया ट्रेडिंग सिस्टम या मैथाडोलोजी, मैथमेटिकल, मैकेनिकल या वीज्वल जो प्राइस चार्ट में पैटर्न के आधार पर हो सकती है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप परसनली लेवल पर सिस्टम को डिजाइन करते हैं या इसे किसी और से खरीदते हैं नहीं आपको सबसे अच्छा या सही सिस्टम खोजने या विक्सित करने की कोशिस में लंबा समय लेने या बहुत चुस्त होने की आवशक्ता है यह exercise सिस्टम डेवलेप्मेंट के बारे में नहीं है और नहीं यह आपकी analytic ability की परिक्षा है आपके द्वारा चुने गए variables को अधिकांस traders के standard के अनुसार ओसत दरजे का भी मना जा सकता है क्योंकि इस exercise को करने से आप जो सीखने जा रहे हैं वहे इस बात पर निर्वर नहीं करता है कि आप वास्तों में इस से पैसा कमाते हैं या नहीं यदि आप इस exercise को एक education expense मानते हैं तो यह उस time और efforts में कटोती करेगा जो आप otherwise सबसे profitable age को खोजने की कोशिस में खर्च कर सकते हैं डगलेस इस बारे में कोई विसेस अनुशन शान नहीं करने जा रहे हैं कि आपको किस system या variable का उप्योग करना चाहिए क्योंकि उनका मानना है कि इस book को पढ़ने वाले अधिकांस लोग पहले से ही technical analysis में अच्छी तरह से trained हैं यदि आपको किसी भी तरह की अतिरिक्त साहेता की आवशकता है तो इस subject पर सेंकडों books उपलब्द हैं और साथी system seller भी है जो आपको अपने विचार बेजने के इच्छुक हैं और अगर आपने इसे स्युम करने का एक वास्त्युक प्रयास किया है लेकिन फिर भी system चुनने में समश्या आ रही है तो आप mark douglas.com या trading in the zone.com पर संपर कर सकते हैं जहां आपके लिए कुछ सिफारेसें की गई है आप जिस भी system का उपयोग करना चुनते हैं उन्हें निम लिखित विशेस्ताओं के अंदर फिट होना चाहिए आपके edge को define करने के लिए आपके दुआरा उपयोग किये जाने वाले variable बिलकुल सटीक होने चाहिए system को इस तरह से design किया जाना चाहिए कि आपको इस बारे में कोई subjective निरने या judgment लेने की आवशकता नहीं हो कि इसमें आपकी बढ़त मुझूद है या नहीं यदि market इस तरह से aligned है जो आपके system के rigid यानी कठोर variable के अनुरूप है तो आपके पास एक trade है यदि यह नहीं है तो आपके पास कोई trade भी नहीं है periods यानी audit के अलावा कोई अन्य बाहरी या random factor इस equation में entry नहीं कर सकता है काम ने करने वाले trade से बाहर निकलने के लिए भी यही शर्त लागू होती है आपकी methodology को आपको यह बताना होता है कि trade काम करने जा रहा है या नहीं और यह पता लगाने के लिए आपको कितना risk उठाने के अवशकता है हमेशा एक optimum point यानि एक इस्टतम बिंदू होता है जिस पर किसी trade के काम ने करने की संभावना इतनी कम हो जाती है कि विशेश रूप से profit के संबंद में कि आप अपना नुकसान उठाने और अगले age पर कारिय करने के लिए अपने दिमाग को स्पष्ट करना बेहतर समझते हैं market structure को यह निर्धारित करने दें कि यह इस्टतम बिंदू कहा है किसी भी मामले में आप जो भी सिस्टम चुनते हैं उसे बिलकुल सटीक होना चाहिए जिसमें किसी subjective निर्णे लेने की आवशकता नहीं हो फिर से कोई भी बाहरी या random variable equation में प्रवेस नहीं कर सकता है आपकी trading methodology किसी भी समय सीमा में हो सकती है जो आपको उप्यूक्त बनाती है लेकिन आपके सभी entry और exit signal को एक ही समय सीमा में blink होना चाहिए उधारन के लिए यदि आप 30 minute के बार चार्ट पर एक विशेज support और resistance pattern की पहचान करने वाले variable का उप्योग करते हैं तो आपके risk और profit के उदेश्य की गणना भी 30 minute की समय सीमा में निर्धारित की जानी चाहिए हालांकि एक समय सीमा में trading आपको अन्य समय सीमा को filter के रूप में उप्योग करने से नहीं रोपता है उधारन के लिए आपके पास एक filter के रूप में एक नियम हो सकता है जो बताता है कि आप के वल उन ट्रेडों को लेने जा रहे हैं जो major trade की दिशा में हैं जो एक पुराना trading axiom यानि swim-sid trade मित्र है इसका मतलब है कि जब आप major trade की दिशा में trade करते हैं तो आपके पास सफलता की संभावना अधिक होती है वास्तों में सबसे कम risk वाला trade success की higher probabilities के साथ तब होता है जब आप एक up trading market में dips खरीद रहे हो या down trading market में rallies बेच रहे हो यह नियम कैसे काम करता है यह समझने के लिए मान ले कि आपने 30 मिनिट के time frame में sports और resistance pattern की पहचान करने का एक सटीक तरीका चुना है नियम यह है कि आप major trade की direction में trade करने जा रहे हैं एक trading market को एक up trading market के लिए higher high और higher low की एक series के रूप में define किया जाता है और एक down trading market के लिए lower high और lower low की एक series के रूप में define किया जाता है टाइम फ्रेम टाइम फ्रेम जितना लंबा होगा ट्रेंड उतना ही अधिक महतपूर्ण होगा तभी daily bar chart पर एक trading market 30 मिनिट के बार चार्ट से trading market की तुलना में अधिक महतपूर्ण है इसलिए daily bar chart पर रूजहान 30 मिनिट के बाद trade पर चार्ट से अधिक होगा और इसे प्रमुक ट्रेंड माना जाएगा major trend की दिशा निर्धारित करने के लिए देखें कि daily bar chart पर क्या हो रहा है यदि trend daily उपर है तो आप केवल 30 मिनिट के चार्ट पर सपोर्ट के रूप में आपकी बढ़त को define करने के लिए बेजने या retracement की तलाश करने जा रहे है और वहीं से आप खरीदार बन जाएंगे दूसरी ओर यदि trend daily नीचे है तो आप केवल 30 मिनिट के चार्ट पर सेलर होने के लिए एक resistance लेवल के रूप में define करने के लिए एक rally की तलाश करने जा रहे है तब आपका उदेश्य है एक down trading market में यह निर्धारित करना है कि यह intraday आधार पर कितनी दूर तक rally कर सकता है और फिर भी यह लंबी ट्रेड की समरूपता का उलंगन नहीं करता है एक up trading market में आपका objective वह निर्धारित करना होता है कि लंबी ट्रेड की समरूपता का उलंगन किये बिना यह intraday आधार पर कितनी दूर तक भिख सकता है इन intraday sports और resistance power के साथ आम तोर पर बहुत कम रिस्क जुड़ा होता है क्योंकि आपको यह बताने के लिए market को उनसे बहुत आगे जाने की आशकता नहीं है कि trade काम नहीं कर रहा है सभी skills में से इस एक को थो consistently success होने के लिए हर trader को ही नहीं बलकि सभी को सीखने की आशकता है लाव लेना सीखने में mastery करना शायद सबसे कठिन है इसमें कई personal बहुत सरे complicated psychological factor और साथ ही साथ किसी के market analysis की effectiveness equation में enter करती है unfortunately इस complex matrix को सुलजाना इस book के दाइरे से परे है Douglas ऐसा इसलिए कहते हैं ताकि आप मेंसे जो loss के लिए खुद को पीटने के एचुक हों वे आराम कर सकें और खुद को आराम दे सकें दूसरे सभी skills सीखने के बाद भी आपको इस एक को समझने में बहुत लंबा समय लग सकता है लेकिन निराशने हो profitable system develop करने का एक तरीका है जो कम से कम consistency के पांचवे सिधानत के उदेश्य को पूरा करता है जो है कि मैं खुद को बुगतान करता हूँ क्योंकि market मुझे पैसा उखलब्द कराता है यदि आप अपने आप में एक विश्वास करने जा रहे हैं कि आप एक consistent winner है तो आपको उस विश्वास के अनुरूप अपने अनुभव बनाने होंगे क्योंकि विश्वास का उदेश्य consistent winning है आप एक जीतने वाले ट्रेड में लाब कैसे लेते हैं यह सरोपरी है यह अभ्यास का एक मत्र हिस्सा है जिसमें आप जो कुछ भी करते हैं उसके बारे में आपके पास कुछ हद तक विवेक होगा इसका अर्थ यह है कि एक जीतने वाले ट्रेड में आप कभी नहीं जानते कि मार्केट आपकी दिशा से कितनी दूर जा रहा है मार्केट शायदी कभी सीधे उपर या सीधे नीचे जाती है आम तोर पर मार्केट उपर जाती है और फिर उपर की और बढ़ने के कुछ इसे को वापस लेते है या नीचे जाए और फिर नीचे की और की चाल के कुछ इसे को फिर से ट्रेस करें यह proportional recycling एक winning trade में बने रहना बहुत कथिन बना सकती है सामने रीट्रेस्मेंट के बीच अंतर करने के लिए आपको एक extremely sophisticated और objective analyst होना होगा जब मार्केट में आपके ट्रेड की मूल दिशा में आगे बढ़ने की क्षमता हो और एक रीट्रेस्मेंट नार्मल ने हो तब यह आपके ट्रेड की मूल दिशा में आगे बढ़ने की गती को भी बहुत कम कर देता है यदि आप यह नहीं जानते कि मार्केट आपकी दिशा में कितनी दूर जाने वाला है तो आप कब और कैसे प्रोफिट ले सकते हैं सवाल यह है कि मार्केट को पढ़ने और इसे रोकने के लिए सबसे संभावित स्थलों को चुनने की आपकी क्षमता पर कारिये कब होगा इसे निस्पक्ष रोप से करने की क्षमता के अभाव में मनो वैग्यनिक दृष्टिकोंड से कारवाई का सबसे अच्छा तरीका है कि आप अपने स्थिति को तीहाई या तीमाहियों में विभाजित करें और स्थिति को मापें क्योंकि अभी मार्केट आपके पक्ष में चल रहा है यदि आप फ्यूचर्स में ट्रेड कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि ट्रेड के लिए आपके नियुनतम स्थिति कम से कम तीन या चार कोंट्रेक्ट तो है और शेरों के लिए नियुनतम स्थिती शेरों की कोई भी संख्या है जो तीन या चार से डिवीजिवल है जब डगलस ने पहली बार ट्रेड करना शुरू किया खास कर पहले तीन वर्षों यानि 1989 से 1981 के दोरान तब उन्होंने अपने ट्रेडिंग एक्टिविटी के रेजल्ट्स का अच्छी तरह से और नियमित रूप से एनलिसिस किया इससे उन्होंने जो कुछ खोजा उन में से एक यह था कि वे शायदी कभी किसी लोस के लिए एक ट्रेड से बाहर निकले बिना मार्केट के पहले उनकी डिरेक्शन में कम से कम एक छोटा सा रास्ता हर समय उपलब्ध था ओसतन हर दस ट्रेडों में से केवल एक तत्काल लोस वाला था जो उनकी डिरेक्शन में कभी नहीं गया लेकिन अन्य 25 से 30% ट्रेडों में से जो अंततै हारे हुए थे पर बार मार्केट द्वारा वे तीन या चार टिक्स देने पर अपनी मूल स्थिती का कम से कम एक टियाई लेने की आदत पड़ जाती है तो वर्स के अंत में accumulated winning उनके खर्चों का भुगतान करने की direction में एक लंबा रास्ता तै करेगी और यहां डगलस सही थे आज तक जब भी मार्केट उन्हें लेने के लिए कुछ देता है वे हमेशा बिना किसी हिच्चाहट के जीतने की स्थिती के एक हिस्से को हटा लेते हैं यह कितना हो सकता है यह मार्केट पर निर्भर करता है यह प्रतेक मामले में एक अलग राशी होगी उधारन के लिए ट्रेजरी बॉंड्स फ्यूचर्स में जब उन्हें चार टिक मिलते हैं तो वे अपनी पोजिशन का एक टियाई हटा लेते हैं S&P फ्यूचर में वे डेड़ से दो पूर्ण अंकों के जलाव के लिए एक टियाई की छूट लेते हैं एक बॉंड ट्रेड में वे आम तोर पर यह पता लगाने के लिए 6 से अधिक TIC का रिस्क नहीं उठाते कि क्या ट्रेड काम करने वाला है एक उधारन के रूप में टीन फ्यूचर ट्रेड का उप्योग करना यह कैसे काम करता है यदि वे किसी स्थिति में आते हैं और मारकेट तुरंत उनके खिलाप जाती है तो उन्हें कम से कम 4 TIC दिये विना उन्हें 18 टिक लोस के लिए ट्रेड से बाहर कर दिया जाता है लेकिन जैसा कि उन्होंने संकेत दिया है एसा अकसर नहीं होता है अधिकान संभावना यह है कि नुकसान होने से पहले ट्रेड कुछ छोटी रासी से उनके पक्ष में जाता है यदि यह उनके पक्ष में कम से कम 4 TIC में जाता है तो वे उन 4 TIC को एक कॉंट्रेक्ट पर लेते हैं उन्होंने जो किया है वह अन्य दो कौंट्रेक्ट पर उनके टोटल रिस्क को 10 TIC से कम कर देता है। अगर मार्केट उन्हें पिछले 2 कौंट्रेक्ट से रोखता है तो ट्रेड पर शुद्ध नुक्सान केवल 8 TIC होता है। अगर वे पिछले दो कॉंट्रेक्ट पर नहीं रुके और मार्केट उनकी डिरेक्शन में आगे बढ़ता है तो वे किसी पूर्व निर्धारित लाब उदिश्य पर स्थिति के अगले तीजरे हिस्से को बंद कर देते हैं। यह कुछ लोंग टाइम फ्रेम सपोर्ट और रेजिस्टेंसिया। इससे महतोपूर्ण हाई या लो के परिक्शन पर आधारित है। जब वे दूसरे कार्टर पर प्रोफिट लेते हैं तो वे स्टोप लोस को अपनी ओरिजिनल एंट्री पॉइंट पर भी ले जाते हैं। रिस्क परी अपर्चनेटी हो तब तक खोने का कोई रास्ता नहीं है जब तक कि कुछ बहुत ही ऐसा मन्य ने गटित हो जाए। यदि सामान्य स्थितियों में खोने का कोई रास्ता नहीं है तो आपको यह अनुवह होता है कि आराम से केरफरी स्टेट ओफ माइंड के साथ ट्रेड में वास्तों में कैसा महसूस होता है इस point को स्पष्ट करने के लिए कलपना कीजिए कि आप एक winning trade में है और market ने आपके direction में काफी महतपून कदम उठाया है लेकिन आपने इससे कोई profit नहीं लिया क्योंकि आपको लगा कि यह और भी आगे जा रहा है हालांकि आगे बढ़ने के बजाए market आपके original starting point पर या उससे बहुत करीब तक trade करता है आप गभरा जाते हैं और आप trade से बाहर निकल जाते हैं क्योंकि आप नहीं चाहते कि एक बार जीतने वाला trade हारे हुए में बदल जाई लेकिन जैसे ही आप बाहर होते हैं market ठीक उसी तरह वापस आ जाता है जो एक winning trade होता है यदि आपने खुद को risk free opportunity की स्थिति में रखते हुए scaling करके कुछ मुनाफे में बंद कर दिया था तो इस बात की बहुत कम संभावना है कि आप उस मामले के लिए किसी तनाव या चिंता से गवरा गए होंगे या महसूस करेंगे डगलस के पास अभी भी उनकी स्थिति का one third share है लेकिन अब क्या हो सकता है वे market के रुखने की सबसे संभावित जगे की तलाश में अभी भी है यह आम तोर पर लंबी समय सीमा में एक महतोपूर्ण हाई या लो होता है वे अपने order के ठीक उपर या ठीक नीचे होते हैं क्योंकि उन्हें ट्रेड के आखरी टिक को निचोडने की परवा नहीं है उन्होंने वर्षों से पाया है कि एसा करने की कोशिश करना इसके लाइक नहीं है एक अन्यकारक जिस पर आपको ध्यान देने की आवशकता है वह है आपका risk to reward ratio risk to reward ratio पैसे की value है कि आपको लाब ख्षमता के relevant कितना रिस्क उठाना है आदर सरूप से आपका risk to reward ratio कम से कम तीन अनुपात एक होना चाहिए जिसका आर्थ है कि आप प्रतेक तीन रुपे की लाब ख्षमता के लिए केवल एक रुपे का risk उठा रहे है यदि आपकी बढ़त और जिस तरह से आप अपने ट्रेडों से बाहर निकलते हैं आपको तीन अनुपात एक risk to reward ratio देते हैं तो आपका जीतने वाला ट्रेड पचास प्रतिसत से कम हो सकता है और आप अभी भी लगातार पैसा कमाएंगी एक तीन अनुपात एक risk to reward ratio आदर से है हलांकि इस अभ्यास के provision के लिए इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि यह क्या है और नहीं इससे कोई फरक पड़ता है कि आप इसे कितना प्रभावी धंसे करते हैं जब market में पैसा उपलब्द हो तो उचित लाबस्त्रों पर कुद को बुगतान करने के लिए जितना हो सके उतना अच्छा करें एक ट्रेड का हर हिस्सा जिसे आप एक विजेता के रूप में लेते हैं आपके विश्वास में योगदान देगा कि आप एक निरंतर विजेता हैं सभी संख्याएं अंततय बेहतर अलाइनमेंट में आ जाएंगी क्योंकि आपके लगातार बने रहने की क्षमता में आपका विश्वास मजबूत हो जाता है सबसे हालिया ट्रेड के रजल्टों पर टिपिकल व्यापारी व्याभारिक रूप से रहता है या भावनात्मक रूप से स्टोप हो जाता है अगर वहे विजेता होता तो वहे खुशी-खुशी अगले ट्रेड में जाता अगर एसा नहीं होता तो वहे अपनी बढ़त की कार्य व्यवहारता पर सवाल उठाना शुरू कर देता यह पता लगाने के लिए कि कौन से वेरियेबल काम करते हैं वे कितनी अच्छी तरह से काम करते हैं और क्या काम नहीं करते हैं हमें एक व्यवस्थित द्रिष्टिकोन की आवशकता है एक एसा जो किसी भी रेंडम वेरियेबल को ध्यान में नहीं रखता है इसका मतलब यह है कि हमें विशिष्ट ट्रेडर के लिमिटेड ट्रेड बाई ट्रेड रिस्पेक्टिव से सफलता या विफलता की आपनी परिवाशा को 20 ट्रेडों या उससे अधिक के सेंपल साइज तक विश्थारित करना होगा आपके द्वारा तै की गई कोई भी बढ़त कुछ सिमित संख्या में market variable या उन variables के बीच संबंदों पर आधारित होगी जो market के ख्षमता को ऊपर या नीचे ले जाने की ख्षमता को नापते हैं मार्केट के दृष्टिकोंड से प्रतेक व्यापारी जिसके पास ट्रेड करने या बंद करने की ख्षमता है वहे वैल्यू मुमेंट पर एक फोर्स के रूप में कारिय कर सकता है और इसलिए वहे एक मार्केट वैरियेबल है कोई भी बढ़तिया तकनीकी परनाली, प्रतेक व्यापारी और किसी ट्रेड को शुरू करने या बंद करने के उनके कारणों को ध्यान में नहीं रख सकती है नतीजन मार्केट वैरियेबल का कोई भी सेट जो एज को डिफाइन करता है वहे बहुत लिक्विड के स्नैप सोट की तरह होता है जो सभी संभावनाओं के केवल एक सीमित हिस्से को कैप्चर करता है जब आप मार्केट में वैरियेबल के किसी भी सेट को लागू करते हैं तो वे लंबे समय तक बहुत उपर अच्छी तरह से काम कर सकते हैं लेकिन थोड़ी देर बाद आप आप आएंगे कि उनकी प्रभाव शिलता कम हो गई है एसा इसलिए है क्योंकि सभी प्रति भागियों के बीच इंट्रेक्शन की अंतनिहित गती शिलता बदल रही है नए ट्रेडर मार्केट में अपने अनूठे विचारों के साथ आते हैं और अन्य ट्रेडर चले जाते हैं धीरे धीरे ये परिवर्तन मार्केट के चाल की अंतनिहित गती शिलता को प्रभावित करते हैं कोई भी स्नैपशोट इन सुक्षम परिवर्तनों को ध्यान में नहीं रख सकता है आप मार्केट के उतार चेड़ाओ की अंतर नहित गती सिलता में उन सुक्षम परिवर्तनों की बरपाई कर सकते हैं और फिर भी सेंपल साइज में ट्रेड करके एक सू संगत द्रिष्टिकोन बनाई रख सकते हैं आपके सेंपल का साइज आपके वैरियेबल को निश्पक्ष और परियाप्ट परिख्षन देने के لिए परियाप्त बड़ा होना चाहिए लेकिन साथ ही साथ इतना छोटा भी होना चाहिए कि यदि उनके परभाव सिलता कम हो जाए तो आप इसका पता लगा सकते हैं इससे पहले कि आप एक अत्यधिक बड़ी राशिक हो दें। डगलस ने पाया है कि कम से कम 20 ट्रेडों का एक सेंपल साइज उन दोनों आफशकताओं को पूरा करता है। एक बार जब आप इन विशिष्टताओं के अनुरूप वेरियेवल के एक सेट पर नेरने लेते हैं तो आपको यह देखने के लिए उनका परिक्षन करना होगा कि वे कितनी अच्छी तरह काम करते हैं। यदि आपके पास ऐसा करने के लिए उप्यूक्त सोफ्ट्वेर हैं तो आप शायद पहले सी परकिरियाँ से परीचित हैं। यदि आपके पास तेस्टिंग सोफ्ट्वेर नहीं है तो आप या तो अपने वेरियेबल्स का परिक्षन अग्रेसित कर सकते हैं या इसे आपके लिए करने के लिए एक परिक्षन सेवा हायर कर सकते हैं। यदि आपको किसी परिक्षन सेवा के लिए अनुशंशा की आवशक्ता है तो इसके रेफरेल के लिए markdouglas.com या tradingindajone.com पर संपरक करें। किसी भी मामले में ध्यान रखें कि अभ्यास का उदेश्य ट्रेड को एक वाहन के रूप में उपयोग करना सीखना है कि कैसे निश्पक्स रूप से सोचना है। इस अभ्यास की एक आउशक्ता यह है कि आप पहले से ही जानते हैं कि आपके 20 ट्रेड के सेंपल साइज में एवरी ट्रेड पर आपका रिस्क क्या है जैसा कि अब आप जानते हैं रिस्क को जानना और रिस्क को एकसेप्ट करना दो अलग-अलग चीजे हैं। डगलस चाहते हैं कि आप इस अभ्यास में जो रिस्क उठा रहे हैं उसके रुपए की वैल्यू के साथ आप यथा संभाव सेहज रहें। क्योंकि अभ्यास के लिए आउशक है कि आप 20 ट्रेड सेंपल साइज का उपयोग करें। संभावित रिस्क यह है कि आप सभी 20 ट्रेडों पर हार जाएंगी। जाहिर तोर पर यह सबसे खराब स्थिती होगी। यह एक घटना के रूप में होने की संभावना है क्योंकि आप सभी 20 ट्रेडों पर जीतेंगे जिसका आर्थ है कि आपकी बहुत संभावना नहीं है। फिर भी यह एक संभावना है। इसलिए आपको एकसरसाइज को इस तरह से सेट करना चाहिए कि आप रिस्क को एकसेप्ट कर सकें। उधारन के लिए यदि आप S&P वाइदा कारोबार कर रहे हैं तो आपके एज की आवशकता हो सकती है कि आप यह पता लगाने के लिए प्रती अनुबंद तीन पूर्ण अंक रिस्क में डाल सकते हैं। चुकि एकसरसाइज के लिए आवशक है कि आप प्रती ट्रेड कम से कम तीन कॉंट्रेक्ट की ट्रेडिंग करें यदि आप बड़े कॉंट्रेक्ट का उप्योग करते हैं तो प्रती ट्रेड रिस्क का कुल डॉलर मुल्य बाइस सो पचास डॉलर हैं। जोखिम का एक्युमिलेटिव डॉलर प्राइस यदि आप सभी 20 ट्रेडों में हार जाते हैं तो 45,000 डॉलर हैं। आप इस एक्सरसाइज पर 45,000 डॉलर का रिस्क उठाने में सहज नहीं हो सकते हैं। यदि आप सहज नहीं हैं तो आप S&P मीनी कॉंट्रेक्ट्स यी मीनी की ट्रेडिंग करके रिस्क के डॉलर मुल्य को कम कर सकते हैं। वे बड़े अनुबंदों के मुल्य का पांचवा हिस्सा है। इसलिए प्रती ट्रेड रिस्क का कुल डॉलर मुल्य 450 हो जाएगा और सभी 20 ट्रेडों के लिए संचित जोखिम 9,000 डॉलर है। यदि आप स्टोक में ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आप वही काम कर सकते हैं। बस प्रती ट्रेड शेरों की संख्या को कम करते रहें जब तक कि आप एक एसे बिंदू पर ने पहुंच जाएं। जहां आप सभी 20 ट्रेडों के लिए कुल संचित जोखिम के साथ सहज हो। मैं नहीं चाहता कि आप अपने कमफर्ड जोन को संतुष्ट करने के लिए अपने स्थापित जोखिम मांदंडों को बदल दे। एनलिसिस के दृष्टि कोन से इसकी आवशकता हो। यदि आपने अपने स्थिति के आकार को कम करने के लिए हर संभव प्रयास किया है और आप पाते हैं कि आप अभी भी 20 ट्रेडों पर खोने के संचित डॉलर मुल्या के साथ सहज नहीं है तो डगलस का सुझाव है तो आ पुछ वास्तिक ब्रोकरेज फर्म के समान ही है सिवाई इसके कि ट्रेडों को वास्तों में मार्केट में प्रवेस नहीं किया जा सकता परिणाम सो रूप आपके पास वास्तों में कोई पैसा जोखिम में नहीं है एक नकली ब्रोकरेज सेवा वास्तिक बाजार परिस्थित प्रकृतियों के तहर वास्तु के समय में अभ्यास करने के लिए एक उतक्रश्ट उपकरण है। यह एक ट्रेडिंग सिस्टम के आगे परिक्षन के लिए एक उतक्रश्ट उपकरण भी है। अन्य हो सकते हैं। लेकिन इस प्रकृति के एकमात्र सेवा, जिसे डगलस जानते ह वह है Auditrack.com यानि A-U-D-I-T-R-A-C-K.com नमबर आठ एक्सरसाइज करें जब आपके पास variable का एक set होता है तो आप जानते हैं कि प्रतेक trade की लागत क्या है यह है पता लगाने के लिए कि क्या काम करने जा रहा है आपके पास love लेने की योजना है और आप जानते हैं कि आप एक के रूप में क्या उमीद कर सकते हैं आपके sample के size के लिए जीत हानी अनुमान तो आप अभ्याद सुरू करने के लिए तयार है नियम सरल है अपने system में ठीक उसी तरह trade करें जैसे आपने इसे design किया है इसका मतलब है कि आपको अपने बढ़त के कम से कम अगले 20 कठनाओं के trading के लिए खुद को प्रतिबत करना होगा ने के उल अगले trade या अगले कुछ trade बलकि सभी 20 चाहे कुछ भी हो आप किसी अन्य outer factor से विचलित, उप्योग या प्रभावित नहीं हो सकते हैं या वे variable बदल सकते हैं जो आपके किनारे को परिवाशित करते हैं जब तक कि आप एक पूर्ण sample size पूरा नहीं कर लेते rigid variable के साथ अभ्यास की स्थापना करके जो आपकी बढ़त, अपेक शाकरत, निश्चित बाद हो और आपके sample size में प्रतेएक trade को लेने की प्रतिबद्ता को परिवाशित करता है आपने जो एक मनाया है एक AC trading व्यवस्था है जो एक कैसिनो के संचालन की नकल करती है कैसिनो एक AC गटना पर लगातार पैसा क्यों कमाते है जिसका एक first result होता है क्योंकि वे जानते हैं कि इवेंट्स की एक सीरीज में ओर्ड्स उनके पक्ष में है वे यह भी जानते हैं कि अनुकूल बाधाओं के लाभों का एहसास करने के लिए उन्हें एक आयोजन में भाग लेना होगा वे इन subjective गटनाओं में से प्रतेक के result की अग्रीम भविश्यवानी करने की कोशिश करके तास की गड़ी के किसी हाथ, रूले वील के spin या पासा फैंकने के रोल को चुनने की प्रकिरिया में सलंगन नहीं हो सकते हैं यदि आप पांच मूलगूत सत्यों में विश्वास करते हैं और आप मानते हैं कि ट्रेडिंग के वल एक संभावना का खेल है तो आप पाएंगे कि यह अभ्यास, सहज और सरल होगा क्योंकि आपके इच्छा के माध्यम से इसकी पालन करने के इच्छा है क्योंकि प्रतैक व्यापार को अपने सैंबल साइज में लेने की आपकी प्रतिबत्ता के साथ और व्यापार की संभावय प्रकरती में आपका विश्वास पूर्ण सदभाव में होगा जिसका नतीजा यह होगा कि कोई भै, प्रतिरोध या विचलित करने वाले विचार नहीं होंगे बीना किसी जिजक के जब आपको इसे करने की आवशकता हो तो आपको ठीक वही करने से कौन रोक सकता है जो आपको करने की आवशकता है? कुछ भी तो नहीं दूसरी और, यदि यह आपके साथ पहले से नहीं हुआ है तो यह एक्सरसाइज संभावनाओं में निश्पक्स रूप से सोचने की आपके इच्छा और इस इच्छा के विरोध में आपके अंदर की सभी ताक्तों के बीच एक आमने सामने टक्राव पैदा करने वाला है इस एक्सरसाइज को करने में आपको जितनी कठिनाई होगी वहे उस मात्रा के सीधे अनुपात में होगी जिस पर ये कन्फलिक्ट मौजूद है यदि आप इस एक्सरसाइज को करने के अपने पहले दो परियासों को लगवग असंभव पाते हैं तो आश्रय चकित नहों आपको इन संघर्सों को कैसे संभालना चाहिए अपने आपकी निग्रानी करें और अपने उदेश्य पर फिर से ध्यान के इंद्रित करने के लिए आत्मा अनुशाशन की तकनीक का उप्योग करें पांच फंडामेंटल टूथ और निरंतरता के साथ सिधानतों को लिख लें और जब आप ट्रेडिंग कर रहे हो तो उन्हें हर समय अपने सामने रखे दरड विश्वास के साथ उन्हें बार बार दोहर आएं हर बार जब आप नोटिस करते हैं कि आप सोच रहे हैं कह रहे हैं या कुछ एसा कर रहे हैं जो इन सत्यों या सिधानतों से ऐसंगत हैं तो संगर्ष को स्विकार करें, परश पर विरोधी ताक्तों के अस्तितों को नकारने की कोशिश ने करें, वे केवल आपके मानस के हिस्से हैं, जो सत्य के अपने संस्क्रणों के लिए बहस कर रहे हैं, जब एसा होता है, तो ठीक उसी पर ध्यान केंद्रित करें, जिसे आप आपको बाधित करें, गलत होने, पैसा खोने, गुम होने और टेबल पर पैसे छोडने के अपने डर के माध्यम से कदम उठाएं, तब आपको पता चल जाएगा कि आपको क्या करना है, जितना हो सके, अपने ट्रेडिंग व्यवस्ता के नियमों का पालन करें, पांच फंड होगा, हर बार जब आप वास्तों में कुछ हैसा करते हैं, जो पांच मौलिक सत्यों में से एक की पुष्टी करता है, तो आप परस पर विरोधी मान्यताओं से उर्जा खींच रहे होंगे, और संभावनाओं में विश्वास और लगातार परिणाम उत्पन करने की आपकी ख्षमता में उर्जा जोड रहे होंगे, आखिरकार आपके नई मान्यताओं इतने शक्तिशाली हो जाएंगी कि यह आपके उदेशों के अनुरूप सोचने और कारिया करने के लिए आपकी और से कोई सचेत प्रियास नहीं करेगा, आपको निश्चित रूप से पता चल ज कि संभावनाओं में सोचना आपकी पहचान का एक कारियासिल हिस्सा है, जब आप बिना किसी कठिनाई, प्रतिरोध या परस पर विरोधी विचारों के कम से कम, 20 या अधिक ट्रेडों के एक सेंपल साइज से गुजरने में सक्षम होंगे, जो आपको ठीक वही करने से उनत व्यक्ति परक या सहज चर्णों में जाने के लिए तयार होंगे, एक अंतिम नोट, बिना किसी विचलन, विचलित करने वाले विचारों या कारिये करने में जिचक के आपकी योजना का पालन करते हुए, ट्रेडों के कम से कम एक सेंपल साइज के माध्यम से प्राप् पर बनना चाहते हैं, तो दस अजार या अधिक गोल्स गेंदों को मारने के लिए खुद को समर्पित करना ऐसा मन्यन नहीं होगा, जब तक कि आपके स्विंग में मॉमेट का सटीक आयोजन, आपकी मास पेशियों के स्वरती में हिश पूर्वक इतना अंतर नहित नह हो कि आपको इसके बारे में सोचना नहीं पड़े, जब आप उन गोल्फ गेंदों को मार रहे होते हैं, तो आप किसी के खिलाब वास्तवी खेल नहीं खेल रहे होते हैं, या बड़ा टूर्नामेट नहीं जीत रहे होते हैं, आप ऐसा इसलिए करते हैं, क्योंकि आप मानते हैं क और कहते हैं कि शुब काम नहीं लेकिन यदि आप उप्योक्त स्किल प्राप्त करने के लिए काम करते हैं तो आपको वास्तों में भाग्य की आउशक्ता नहीं होगी। धन्यवाद हिंदी-ओडियोबुक.com आपका दिन शुब हो।